हाई एवरीवन वेलकम तो दिस वीडियो दिस आरती विश्रा वन आप दी टॉप एन वेरिफाइड एजुकेटर वेलकम तो दिस न्यू लेक्चर सीरीज जो की मेडिवल इंडियन हिस्ट्री को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करती है मैं हूँ आरती मिश्रा वा कवर करेंगे मेडिवल इंडियन हिस्ट्री के स्कोर्स को जिसमेन हम सपीष चंद्र की बुक को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे मांकी हमारे live quizzes regularly चलते रहते हैं आप जो भी मेरे live quizzes है और मेरी special classes है और मांकी के जो हमारे courses हैं अगर आप उन्हें join करना चाहते हैं तो सभी links description box में दिये गए हैं आप उन links पर click करें और हमारी classes को वहां से आप join कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का session आज हम medieval Indian history का सबसे पहला जो chapter है वो cover करेंगे तो हमारा पहला chapter है India and the world तो आप जब ये book हो लेंगे तो सबसे पहले आपको contents देखते हैं तो index में से जो आपका पहला chapter है वो cover कर लेंगे और इस book के अंदर मतलब सब कुछ है आप ये मान के चरे कि इसमें इसलाम के rise से ले करके Mughals और Advent of Europeans तक का जो पूरा part है उसे discuss किया गया है तो हम जो है इसमें अपना पहला chapter है India and the world जिसे आज शुरू करने जा रहे हैं तो ये जो chapter है इसके अंदर बात की जा रही है कि भारत एक attraction का source क्यूं था ऐसा क्या था हमारे देश में कि दुनिया भर से लोग यहां आना चाते थे यहां invasion करना चाते थे और भारत पर इतने सारे attacks क्यूं हो रहे थे ऐसा क्या था भारत में जिसकी वज़े से दुनिया के सभी important rulers भारत को एक destination की तरह देखने लगे थे आपको क्या लगता है आप मुझे comments में बताईएगा Let me check how many of you are there and if I am live or not Yes, good evening guys, good evening कौन-कौन excited है इस नए series के लिए I hope you guys are excited for this new series Okay ठीक है, तो guys मैं आपको एक चीज बता दूँ कि 14 September से हमारे Hindi, English, Bilingual और सभी one year batches जो है शुरू हो रहे हैं UPSC, CSE के लिए तो ये सारे जो plus batches है ना उनका link दिया हुआ है description box में आप click करके उन्हें join कर सकते हैं ठीक है, जिनको भी अगर subscription लेना है तो आप जरूर एक बार click करें और join कर सकते हैं महाँ से अच्छा मैं देख सकती हूँ कि काफी सारे लोग live हैं and it's working fine चले बढ़िया Good to see you all, कैसे हैं guys आप सब? अच्छा में देख सकते हैं because मुझे अपनी तरफ से भी कुछ connections check करने है just give me one more minute ah yes I can see I am live and I can see it's going fine right अभी ठीक है चलिए thank you so much guys for joining and कई सारे students की आज first session है ठीक है बहुत अच्छी बात है आज ये पहली ही class है I am also good thank you so much for asking guys thank you so much और मैं बिल्कुल इसे complete करूँगी चिंता ना करें जो लोग बोल रहें की मैं complete कीजेगा मैं बिल्कुल complete करूँगी guys ये course बिल्कुल complete होगा ठीके चलिए guys आगे बढ़ते हैं तो अगर हम बात करें इस दुनिया की तो ऐसा क्या था जिसकी वज़े से भारत एक attraction का source था हम इस बात को समझने की कोशिश करेंगे तो आप अगर इस तरह यहाँ पे देखें तो हमारा ये जो है ये इंडिया यहाँ पे एक तो सबसे अच्छी चीश थी की resources बहुत जादा थे काफी सारे अच्छी resources थे और सबसे बड़ी बात ये एक खुली तिजोरी था खुली तिजोरी का क्या मतलब है कि ये एक ऐसा देश था जिसका कोई भी political या central administration नहीं था ऐसा कोई strong political central administration एक strong union जो की पूरे देश की रखवाली करता हो ऐसा नहीं था एक unstable government और एक lack of central governance के चकर में हमारा जो इंडिया है यहाँ पे सभी लोगों को एक opportunity दिखने लगी थी सबको एक opportunity दिख रही थी कि भारत पर आकरमण करके इसे जीता जा सकता है क्योंकि यहाँ पर कोई भी central administration नहीं है इस देश में regionalism की भावना जादा थी अलग-अलग regions में, अलग-अलग kingdoms में हमारा देश divided था शुरवात होती है यहाँ से आप देख सकते हैं यह जो Arab empire है आप देख सकते हैं यहाँ क्या हुआ था? 7th century में यहाँ पे इसलाम का rise हुआ था और इसलाम का बहुत ज़्यादा conflict हुआ था Christian world से आप यहाँ देख सकते हैं यह जो है यह Roman empire हुआ करता था यहाँ पिये पूरा Roman empire जो है ना यह decline हो जाता है यह decline हो जाता है Roman Empire decline हो जाता है और Islam का rise होता है तो यहां से जब Islam rise होता है तो इनकी बहुत टक्कर होती है Christian world के साथ और Christian leaders के साथ तो यह जो है Islam फैलाना चाहते थे और देखेंगे हम यह कैसे इंडिया की तरफ आते हैं चले शुरू करते हैं सबसे पहले जानेंगे इंडिया के बारे में कि इंडिया के relations कैसे थे तो जाहिर सी बात है कि हमारा balance of trade काफी positive था हम एक self sufficient country थे हम export बहुत जादा करते थे और हम import बहुत कम करते थे तो इंडिया जो है इसके बहुत लंबे बहुत दूर से और बहुत पुराने जो trade और cultural relations थे वो चले आ रहे थे और ये जो है ये उन सारी countries के साथ थे जो around Mediterranean Sea है Mediterranean Sea के आसपास के देशों की बात हो रही है यानि कि किन देशों की बात हो रही है European देशों की बात हो रही है वो जो countries ये उरोप में थी उनके साथ हमारा बहुत ज़्यादा trade होता था यानि कि ये जो particular part है map में ये वाले part से हमारा बहुत ज़्यादा trade होता था हमारा Roman Empire से बहुत ज़्यादा अच्छा trade होता था Romans जो है हमें क्या देते थे Romans हमें gold coin देते थे ठीक है gold coins जो उनके होते थे वो हमारे देश में मिले हैं और हमसे वो क्या-क्या खरीदते थे specially black pepper, spices, cotton, silk ये सब चीजे वो हमसे खरीदते थे तो बहुत सारे अलग-अलग empires के साथ हमारा बहुत trade होआ करता था जिसमें से एक बहुत बड़ा empire था Roman empire और Persian empire Persian empire यानि की जो इरान का इलाका है आज वहाँ पे जो जो empires हुआ करते थे सामराज्ज हुआ करते थे उनके साथ हमारा ययापार था empire का मतलब क्या होता है empire का मतलब होता है एक बहुत बड़ा सामराज्ज जो कि कई सारे kingdoms को मिला करके बनता है kingdom जो है न वो comparatively छोटा होता है अगर मैं आप से कहूं kingdom तो kingdom का मतलब आप समझेंगे एक छोटा इलाका है जहां एक राजा रूल कर रहे हैं लेकिन कई सारे kingdoms को मिला करके कई सारे kingdoms को जोड़ करके एक empire बनता है तो empire बड़ा होता है empire पे कौन रूल करते हैं emperor रूल करते हैं तो बहुत सारे kingdoms को मिला करके एक empire बनता है empire काफी बड़ा होता है तो आप समझ सकते हैं कि कितने बड़े-बड़े empires के साथ हमारे trade relations थे अगर युरोब की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत जादा migration की activities चल रही थी ठीक है युरोब में कई सारी migration की activities चल रही थी specially यहाँ पर जो Germanic tribes हैं इनका migration हो रहा था यह जो tribal group था यह Russia और Germany की side से आ रहा था on the western part of Europe Europe के western part पर यह आ रहा था जिसकी वज़े से कई सारे modern जो European nations हैं उनकी नीव रखी गई और जो पूरी पुरानी population थी उसके साथ नए लोगों का मिश्रन हुआ जिसकी वज़े से पुरानी चली आ रही population का जो पूरा character है वो change हो गया उनकी languages change हो गई उनके रहने का सली का change हो गया उनकी lifestyle बदल गई उनके government का pattern change हो गया यानि की एक fusion हो गया आप देखेंगे कि मान लीजे दो अलग-अलग प्रकार के लोग हैं या दो अलग-अलग प्रकार के culture हैं जब वो आपस में एक दूसरे से मिलते हैं तो ऐसे में बहुत जादा chances होते हैं कि वो एक दूसरे से अपने तौर तरीकों को share करेंगे और अपने तौर तरीकों को share करते होए fusion के जरीए एक नए culture की नीम रखेंगे जैसे कि Indian art जब Islamic art से मिला तो बना Indo-Islamic art तो Indo-Islamic art जो अपने आप में एक नया style डेवलाप हो गया वो दो पुराने styles को मिला करके बना तो ऐसा ही यूरोप में भी हुआ जब वहां पे जर्मनिक tribes का migration हो रहा था तो अब जो ये सारे migrations हो रहे थे इसमें आप कहेंगे कि जो जर्मनी है और ये सारे देश थे ये सब तो अल्रेटी यूरोप में ही है ध्यान दीजे आज आप जब इसको modern जो हमारा समय है इस हिसाब से देखेंगे और आज का जो हमारा map और boundary है उस हिसाब से देखेंगे तो हो सकता आप confused हो जाएं पहले ऐसी maps और boundaries नहीं होती थी पहले कि maps, boundaries और देशों के बीच की जो सीमाएं थी वो अलग प्रकार की हुआ करती थी और आज की जो सीमाएं हैं वो अलग हैं, वो बदल गई हैं उसमें बहुत सारे changes हैं तो पुराने समय में होता क्या था आप यहाँ पे यूरोप का map देख सकते हैं बेसिकली यह जो है, यह इटली है तो आप देख सकते हैं इटली का map याद रखना बहुत असान है क्योंकि यह बिल्कुल एक shoes जो होते हैं boots होते हैं, जूते होते हैं boots वाले जूते उसके जैसा दिखता है तो इस वेरी easy to remember this particular map कोई इसे भूल नहीं सकता है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कौन-कौन से kingdoms हैं पूरा Europe चोटे-चोटे parts में divided था तो यहाँ पे wishing gods के kingdom थे यहाँ पे franks थे, यहाँ पे saxons थे यहाँ पे balds थे, यहाँ पे salves थे यहाँ पे capitals थे तो आप देख सकते हो हर जगा अलग-अलग kingdoms में यह पूरा divided है तो जो हमारा eastern part हुआ करता था मतलब यह रोग का जो eastern part हुआ करता था इस eastern part पर Capital Thies की Basin Temple जिसको Constantipol भी बोलते थे इसको जो है Istanbul का इलाका भी आप मान सकते हैं तो आप यहाँ पे ध्यान दीजे red color से circle किया हुआ है can you see मैं इसको दूसरे color से आपको circle करके दिखाती हूँ शायद आप देखना पाए मैं ink color change कर लेती हूँ I'll use मैं black color use कर लेती हूँ इससे आपको जादा असानी से दिखेगा यह देखे मैं यह वाले जगह की बात कर रही हूँ गा तो आप देख सकते यह जो है यहाँ पे इनका Byzantine Empire था और जो जो इलाका है Istanbul का वो पहले Roman Empire के पास था और यहाँ पे Christian World का कबजा हुआ करता था तो यहाँ पे इस जगह को जो Constantin Pole है इसको Istanbul आप समझ सकते हैं यह Istanbul का ही नाम है और इसको पहले Byzantine Empire कहते थे यह वो हिस्सा था जो Eastern Europe का हिस्सा था और इसमें जो आज का जो modern Turkey, Syria, Africa और Egypt के कुछ इलाके हैं वो भी आ जाते हैं अब यह जो पार्ट है यह आपको बहुत ध्यान से समझना है क्योंकि आप देख सकते हैं यह जो पार्ट है यहाँ पे अभी पूरा एक अलग तरीके का इंपायर चल रहा है जैसे ही इसलाम का उदै होगा तो इसलाम के राइस के बाद यहाँ पर अरब्स का कबज़ा हो जाएगा यानि की जो अरब Muslim rulers हैं उनका इन इलाकों पर कबज़ा हो जाएगा इस्ताम्बुल पर भी इनका कबज़ा हो जाएगा और जब इनका कबज़ा हो जाएगा तो जितने भी important land routes थे सारे land roots को ये लोग capture कर लेंगे सारे land roots को Arabs जो हैं वो capture कर लेंगे और उसकी वज़े से Europeans जो हैं वो directly इंडिया के साथ contact नहीं कर पाएंगे trade relations established नहीं कर पाएंगे कोई भी समान import नहीं कर पाएंगे और इसलिए उनकी Arab से लड़ाई होगी और इसलिए Europeans और Arabs एक दूसरे से लड़ते रहते हैं तो हम देखेंगे कि ये लड़ाई कैसे शुरू होती है अभी तक यहां तक सब चीजे clear है I hope आप समझ पा रहें यहां तक कोई doubt It's easy ना यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए I hope यहां तक सारी चीजे clear है ओके ठीक है ठीक है तो येस मैं काफी सारे messages देख रहे हूं गाइस गुड इवनिंग के हैं जो सभी को good evening I may not reply you individually as you can see the class is having a lot of crowd तो कुछ resources के बारे में जैसे की बताया अनीश ने की बिल्कुल क्योंकि हमारे पास बहुत सारे resources थे तो लोग हमारे देश की तरफ attracted थे ठीक है तो बिल्कुल बिल्कुल सही बात है तो यहां तक सभी को सब कुछ clear है सभी लोग जो भी इस lecture को enjoy कर रहे हैं और अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए ऐसे ही free series लेकर के आएं तो इस वीडियो को like जरूर कीजेगा guys and support कीजेगा इस channel को आप subscribe जरूर करें ताकि आप हमें free lessons लाने के लिए motivate कर सकें और हम सभी को काफी अच्छा लगता है जब आप likes करते हैं and जब भी आप comments करते हैं तो we really appreciate that तो जैसा कि हम बात कर रहे थे अब तक कि ये लोग जो हैं हमारा यहां पे युरोप के साथ पहले तो बहुत अच्छा rate था ये वो समय था जब इसलाम का उदय नहीं हुआ है ये 7th century से पहले की बात हो रही है ठीकि अभी हम लोग क्या डिसकस कर रहे है 7th century से पहले की बात कर रहे है अभी इसलाम का राइज नहीं हुआ है जब इसलाम का राइज हो जाएगा तब चीजे बदल जाएंगी पर पहले हम एक background समझ लेते हैं क्योंकि पहले background समझ जाएंगे तो आगे की कहानी और अच्छे से हम लोग समझ पाएंगे तो अभी हम लोग उस समय की बात कर रहे है जब Roman Empire ठीक चल रहा था और यहाँ पर Roman Empire का जो Eastern वाला पार्ट है जो की Eastern Europe वाला पार्ट है उसे हम लोग Byzantine Empire कहते थे तो इसमें Istanbul इतना जरूरी क्यों है Istanbul का इलाका यह एक ना center था यह एक link था जो बहुत सारे trade routes को connect करता था बहुत सारे जो important trade routes होते थे बहुत सारे जो important रास्ते आते थे व्यापारिक रास्ते होते थे वो सब Istanbul से होकर के गुजरते थे तो अब यहाँ से क्या हो रहा था कि Roman Empire का Asia के साथ बहुत बढ़िया trade हो रहा था तो हमारा trade भी अच्छा था लेकिन जब 7th century में Roman Empire का collapse हुआ Roman Empire जब खतम हो गया जब यह गिर गया, decline हो गया तो अचानक से चीज़े बदल गई सब कुछ change हो गया हमारे trade relations खराब हो गया हमारा market जो है वो खराब हो गया और हर जगा पर Muslim Intermediaries का कबज़ा भी हो जाएगा तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे Roman Empire disappear होने लगेगा और finally 15th century के middle तक आते आते जो तुर्क्स थे यानि कि जो Muslim Rulers थे उनका कबज़ा हो गया Istanbul पर Istanbul को ही यहाँ पर Constantin Pole बोला जा रहा है तो don't get confused यह Istanbul को ही बोला जा रहा है Istanbul का ही नाम है तो Constantin Pole जो है यह तुर्क्स के कबज़े में आ गया यानि कि तुर्की Rulers का कबज़ा यहाँ पर हो गया जब तुर्की Rulers का कबज़ा यहाँ पर हो गया तो अब आप देखेंगे कि यह लोग middle men के तरह हर चीज़ में commission मांगेंगे यह लोग क्या बन जाएंगे middle men बन जाएंगे middle men क्या होता है जैसे कि आप देखेंगे brokers होते हैं वो क्या कहेंगे कि अगर आपको कोई समान यहाँ से लेकर के जाना है तो यह सारा इलाका हमारा इलाका है यह मैं जो black color से mark कर रही हूँ map में यह सारा इलाका इन्होंने घेर लिया था सारा इलाका इन्होंने कबजा कर लिया था तो इन्होंने का कि अब क्योंकि यह सब इलाका हमारा है तो यहाँ से कोई भी अगर जाएगा आएगा तो उसको हमें tax देना पड़ेगा पैसा देना पड़ेगा तो ऐसे में लोगों के लिए व्यापार करना मुश्किल हो रहा था अब आप देखेंगे कि लोगों के अंदर जो धार्मिक जो भावना थी उसमें भी बहुत सारे बदलाव देखे गए तो आप देखेंगे कि जो belief और rituals थे उसमें बहुत सारे differences हमारे सामने आए एक्जामपल Catholic Church Catholic Church यानि कि ये एक church system होता है इसमें जो Christians होते हैं ये West में इनका जो है headquarter होता था Rome में तो Roman Empire में ये जो है ये चल्दा था और इस church के अंदर क्या system था इसे dark age भी कहते हैं इसमें क्या होता था लोग बहुत ही superstitious होते थे यानि कि लोग धर्म के अनुसार उनकी आखें जैसे आप कहलो कि उनकी आखें बंद थी उन्हें जो है धर्म ही उनके लिए सब कुछ था आप ये मान लीजे कि religion was constitution religion was equal to constitution इनका constitution ही religion था धर्म के नाम पर ये लोग अंधे हो गए थे और इतने अंधे हो गए थे कि science and technology को बिलकुल भी promote नहीं करते थे science and technology के promotion करने से डरते थे इनको ये डर था कि लोगों को अगर पता चल गया science and technology के बारे में तो विज्ञान के प्रभाव में आने के बाद लोगों का धर्म से विश्वास उठ जाएगा और लोग धार्मिक नहीं रहेंगे और धार्मिक जो institutions है जो religious institutions है उनको नहीं follow करेंगे जो कि धर्म के लिए एक बहुत बड़ा संकट बन सकता है और ऐसे में बहुत सारे जो फादर हुआ करते थे पोप हुआ करते थे चोर्ष के अंदर वो ये लोगों के मन में बात डालना जाते थे कि जितना तुम्हें धर्म बता रहा है उसी को follow करो और आखे मूंद करके उसके उपर विश्वास करो तो blind एक जो है observance थी लोगों के आखों के उपर पट्टियां बदी हुई थी लोगों ने अपनी आखे मूंद रखी थी लेकिन कब तक कोई ना कोई एक ऐसा होगा जो अपनी आखे खोलेगा और जब वो अपनी आखे खोलेगा तो वो देखेगा कि दुनिया में तो बहुत कुछ है जो कि हमें discover करने की जरत है जो कि हमें invent करने की जरत है और इस तरीके से शुरुवात होगी रेनाइसेंस की यानि की पुनह जागरन मैं रेनाइसेंस के बारे में भी आपको बताऊंगी कि क्या होता है उसमें हाला कि अभी के लिए इतना देखे कि जो Catholic Church था West में यानि की Western Europe की बात हो रही है वहाँ पे इसका Headquarter था Rome में और जो Church होते थे East में इनको हम Greek Orthodox Church कहते थे ठीके तो East में जो Church है वो है Greek Orthodox Church और जो West में जो Church है उसको कहते है Catholic Church ठीके ये दो अलग-अलग Church होते थे तो Western पार्ट में क्या था? Roman Empire था जो की Fall हो चुका है और उसके अंदर चीज़े बदल रही है उसके अंदर क्या हो रहा है? Renaissance हो रहा है तो Renaissance आप देखेंगे कि कैसे होगा Revival हम देखेंगे तो Western Roman Empire का Fall हुआ आप देखेंगे कि ये 6th century से शुरू हो गया तो 6th से 10th century के बीच में एक ऐसा समयकाल है जिसे Dark Age कहा जाता है ये वो समय था जब Agricultural Expansion हो रहा था Agricultural Expansion मतलब खेती बाड़ी बढ़ती जा रही थी प्रोड़क्शन बढ़ रहा था और लोगों की जिंदगी में एक नए प्रकार की लाइफ और एक नए प्रकार का जो सिस्टम है वो डेवलाप हो रहा था 10th century तक आते आते लोगों की जो मन की भावना है वो बदल गई थी और foreign trade बहुत जल्दी ग्रो हो रहा था विदेशी व्यापार काफी तेजी से बढ़ रहा था अब आप देखेंगे कि आगे चलकर के 12th से 14th century के वीच में renaissance हो रहा है और science and technology की growth हो रही है renaissance renaissance का मतलब होता है पुनह जागरण तो अब आप देखेंगे कि एक पुनह जागरण का काल शुरू होता है जहां science and technology की growth होती है शेहरों का विकास होता है नए नए विश्व विद्याले खुलते हैं बहुत सारे शेहरों में learning की teaching की ideas की जो एक शुरुवात है वो होती है ये जो learning है ये जो नए आइडिया है ये जो नए विकास है इसके द्वारा renaissance होता है renaissance मतलब की rise of a new Europe renaissance मतलब क्या है rise of a new Europe एक नए यूरोब का rise होता है यानि की एक ऐसा यूरोब जो धार्मिक अंद विश्वास से निकल करके विग्यानिक तोर तरीकों को समझना चाहरा है विग्यानिक कला को विग्यानिक तरीकों को विग्यानिक विकास की तरफ बहुत ज़ादा looking forward है और उस तरफ जाना चाहता है तो अब हम देखेंगे कि जब ये विग्यान के तरफ जाएंगे और धर्म को छोड़ करके जब ये विग्यान का हाथ पकड़ते हैं तो क्या-क्या इनके सामने चुनौतियां आती हैं क्या-क्या इनके सामने challenges हैं और उन challenges को ये कैसे टाकल करते हैं एक बहुत बड़ा challenge था feudalism feudalism की बहुत तेजी से growth हो रही थी feudalism क्या है इसका मतलब होता है सामन्तवाद ठीके इसे हम हिंदी में कहते हैं सामन्तवाद तो सामन्तवादी जो विवस्था होती है इसके अंदर क्या होता है एक सामन्त होता है जो की कई सारे गाओं का management सम्हालता है तो सबसे उपर होते हैं राजा, king ठीके ऐसा होता है king होते है king के नीचे होता है feudal lord feudal lord यानि की सामन्त ठीके feudal lord यानि की सामन्त और सामन्त की नीचे होते हैं कई सारे गाओं कई सारे villages ठीके तो राजा, फ्यूडल लॉड और सामन्थ तो अब आप देखेंगे कि फ्यूडलिज्म का बड़ा ग्रोथ होता है तो जो रोमन इंपायर था इसके अंदर आप देखेंगे एक नया सिस्टम आफ कॉर्मन जो है वो शुरू होता है इसे हम फ्यूडलिज्म कहते हैं सामन्थवादी विवस्था कहते हैं तो यह जो है यह एक लाटिन वर्ड है फ्यूडल यहां पर I think spelling गलत है तो इसमें से यह लिया गया है एक लाटिन वर्ड है ठीके feudum इसमें से लिया गया है जिसमें से एक नया English word thief आया था तो इसका मतलब क्या होता है एक ऐसी society जहां पे जो राजा है the king acted as a feudal chief उसके वो एक feudal chief की तरह काम करेगा तो इसमें होता क्या है देखें बहुत सारे powerful chiefs होते हैं सामन्त होते हैं जो कि राजा के बहाफ में सारा जो गाउं का administration है military है, land है, law and order है, tax का payment है वो सब लेते हैं तो military इसके आगे होती है और military के basis पर जो feudal lords थे वो एक बहुत बड़े area पर dominant करते थे तो इनके पास एक बहुत बड़ा मतलब land area होता था, इसमें बड़ा important ये role निभाते थे और इससे जो state है और जो social एक अनाकी है वो हमें देखने को मिलने लगी थी, तो ये social अनाकी क्या है इसको समझते हैं देखे, मान दीजे कि मैं आपको यहाँ समझाती हूँ आप देख सकते हैं, serve term के बारे में है, serve term है यानि की feudal system के अंदर एक association होता था तो इसमें जो है, एक lord यानि की एक सामंत है, जो की अपने साथ एक आमी रखे हुए है और वो क्या करता है, वो अपने अंडर जितने भी गाओं है, उसके अंदर रहने वाले किसान हो गए, लोग हो गए, उनसे taxes का collection करता है तो ये जो lord है, ये landlord जो है, ये lands को own करता है, उसके पास responsibility है कि वो वहाँ का law and order maintain करेगा और वहाँ पे justice रखेगा साथी, servdom में क्या होता है, cultivation वेगेरा का काम होता है तो इसमें क्या होता है, कि जो किसान होगा, वो किसान payment करेगा उस feudal lord को cash में या kind में तो ये एक organization होता था, ये एक system होता था इसमें क्या है, कि जो राजा है, वो अपने behalf में एक सामंत को बोल देंगे कि ये तुम्हारा area हुआ, तुमें से area को maintain करोगे, यहां से taxes collect करके मुझे दोगे और तुम अपने साथ एक army भी maintain कर सकते हो तो government जो है, ये dominated है by a landed aristocracy यानि कि जमिनदारों का एक बहुत बड़ा, आप से कह सकते हैं, उनकी जो है शाही चल रही है वो अपनी मनमानी कर रहे हैं, और इतनी मनमानी कर रहे हैं कि कई बार जो उनके उपर emperor हैं, उसकी भी बात नहीं सुन रहे हैं मतलब अपने आपको ये लोग जब देखते थे कि भई, राजा बहुत weak है तो independent अपने आपको घोशित कर देते थे, अपने आपको स्वतंतर घोशित कर देते थे तो ये जो है, ये राजशाही, ये aristocracy जो है, ये hereditary होने लगी यानि कि एक सामन्त जो है, उसका बेटा अगला सामन्त बना, फिर उसका बेटा अगला सामन्त बना तो इसकी वज़े से feudalism की growth हुई, political feudalism, economic और military हर जगा पे इसकी वज़े से आप देखेंगे बहुत सारे factors हैं जो कि grow हुए तो अब हम देखेंगे कि जो किसान है, वो अपना काम करने खेती बाड़ी कर रहे हैं तो जो किसान है, जो land पर काम करते थे, वो अपना profession बदल नहीं सकते थे ना ही वो दूसरी जग़ पे marry कर सकते थे, ना ही migrate कर सकते थे जो किसान जहां रहेगा, उसको वही पे अपना घर बसाना है, वही रहना है, वही जीना है वहां से वो बाहर नहीं जा सकता ना बाहर के किसी इंसान से शादी कर सकता है और ना ही उसे कोई permission है कि वो वहां से निकले बिना अपने उस सामन्त की जो उसके उपर सामन्त है उसके गाउं के उपर बिना उस सामन्त की रजामंदी के किसान कुछ नहीं कर सकता था military organization जो था इनका वो कैसा था इसमें एक chief wing होती थी जिसमें बहुत ज़ादा जो पैदल सेनिक होते हैं infantry infantry का मतलब होता है पैदल सेनिक वो रहते थे heavy and light infantry रहती थी और फिर एक ऐसे जो है army के soldiers होते थे जिनके पास कई सारे हथियार होते थे जो बड़े वाले भी हथियार होते चुटे छोटे इंके पास तलवारें भी होती थी भाले होते थे ये सब लेकर के चलते थे आमी इनकी decentralized थी तो आमी was decentralized फिर दूसरी होती थी cavalry cavalry जो है वो घुड़ सवार सैनिकों को कहते हैं तो जो घुड़ सवार सैनिक होते हैं जो घोड़े पर होते हैं कैवेल्री कहते हैं तो इनका यह जो है यह जब युद्ध होता था ना तो युद्ध में सबसे जादा कैवेल्री को यूज करते थे क्योंकि कैवेल्री जो है वह वारफेर के लिए होता था यह प्रिंसिपल मोड ऑफ वारफेर होता था तो इनका जो है इन्होंने कुछी किया जाए आमी के लिए उसकी तैयारी की जाए कि वो आमी में अच्छे से काम कर सके वो सब ये लोग करने लग गए थे तो अब आप देखेंगे कि धीरे धीरे आमी है फ्यूडलिज्म है और बहुत सारे और भी हमें जाएं इंपायर था वेस्ट में है अब वह खतम हुई है मतलब की textbooks की वान झारी है रोमें उपायर रोमन इंपायर हो रहा है तो जैब रोमन इंपायर डिकलाइन हो रहा है उसकी आत्सिंस है तो जो चैथलिग च्रच है Catholic Church ने वो काम करना शुरू कर दिया जो एक राजा का होता है यानि कि जो government के functions होते है न वो सारे functions Church ने अपने हाथों में ले लिये और जो Church के father होते जो main होते न जो Church को चलाते हैं Pope कहते हैं उनको तो जो Pope होंगे वो head होंगे Catholic Church के जो जो है सारा deal जो political और moral authority का होता है उसको आगे भड़ाएंगे अब ये आपको सुनकर के थोड़ा अजीब भी लग सकता है कि भई एक जो इनसान का काम religious activities का maintenance का है वो politics में कैसे आ गया वो politics को कैसे lead कर रहा है ध्यान दीजे हमारा ये जो polity का system है पॉलिटी कभी भी religion से अलग नहीं रही है ये जो है न ये भी एक धर्म है ठीक है जैसे कि अगर आप हिंदू धर्म के जो sculptures हैं चीजें हैं उसको थोड़ा observe करें या हमारे जो epics हैं उसमें आप देखें तो राज धर्म की बात की जाती है कि जो राजा है उसका ये राज धर्म है कि उसका ये राज धर्म होगा या उसका ये शत्रिय धर्म होगा कि वो लोगों की सेवा करें अपनी प्रजा को सबसे पहले देखें प्रजा के अंदर जो जो vulnerable section है जो weaker section है जो सबसे निचले से निचला तबका है उसको राजा जो है देखे और वहां तक अपने वेलफेर को पहुँचाए तिके वहां तक अपने वेलफेर को लेकर के जाए ये जो है राजा का काम होता है ये राजा का राज धर्म होता है तो कभी भी धर्म को राज पार्ट से अलग जब उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ा इंपायर अब नहीं है और वैसा पॉलिटिकल सिस्टम अब नहीं है तो इन्होंने खुद ही पॉलिटी अपने हाथ में ले ली और खुद ही जो पॉलिटिकल और मोरल जो अथौरिटी होती है उसको चलाना शुरू कर दिया इस ब माले यह कोई ट्रावलर है तो उनको ध्यान देना उनको हेल्प करना जो यहां से वहां जाने आने वाले लोग होते हैं लंबे-लंबे यात्राएं करते हैं तो उन लोगों को शिल्टर देना शेरण देना तो यह लोग जो है एक ऐसे सेंटर के रूप में अमर्ज हुए जो को ना सिर्फ help कर रहे हैं बलकि educate भी कर रहे हैं शिक्षित कर रहे हैं सिक्षा दे रहे हैं और उनके साथ बहुत सारे विचारों का आदान प्रदान कर रहे हैं तो जो Monasteries होती थी वो universities का काम करने लग गई Monasteries जो थी वो पढ़ाई लिखाई का एक center बन गई एक केंद्र बन गई जहां लोग आकर के काफी कुछ सीख सकते थे और समझ सकते थे और जीवन का सही मतलब क्या है इसे जान सकते थे Monasteries के अंदर आप देखेंगे बहुत अच्छी wealth थी बहुत ही बढ़िया पैसा और बहुत ही जादा अच्छा fund इनके पास आने लग गया क्योंकि Monasteries में रुक करके कई सारे Travelers भी शरन लिया करते थे और जब वो देखते थे कि उन्हें इतना सारा ग्यान मिल रहा है इतनी अच्छी अच्छी बाते हो रही है तो उससे खुश हो करके वो बहुत जादा डोनेशन देते थे और डोनेशन और funding की कोई कमी ना होने की वजे से पैसा ही पैसा है Monasteries के पास काफी अच्छी wealth है काफी बढ़िया wealth है और धीरे धीरे जब पैसा आ गया तो फिर discipline खतम हो गया और धीरे-धीरे Monasteries भी Feudal Lords की तरह काम करने लग गई और एक सामंत की तरह चलने लग गई जो लोगों के उपर कबजा करके उसको रूल करना चाहता है और लोगों के उपर दब दबा बनाना चाहता है इसके वज़े से एक internal जो discord है एक जो आंतरिक conflict है वो शुरू हो गया रूलर्स की बीच में अंदर ये अंदर लडाईयां शुरू हो गई और जो popes के church हैं यो नो चर्च के जो popes हैं जो popes हैं यो कि father हैं वो भी आपस में लड़ने लग गए मतलब कि जब बात आ जाती है राजनीती की तो यह सब जो लोग धर्म से जुड़े होए थे वो कहने लगए कि मैं जादा एरिया रखो मैं जादा पार्ट रखो मैं जादा चीज़े रखो तो यह जो conflict है वो reflect होने लग गया और इसी के वज होने इस देश को खड़ा कर दिया है इसके बात जो है अब आप देखेंगे कि इसलाम का उदय हुआ और इसलाम के उदय के साथ ही दुनिया अंभर में एक नई रोशनी आती है आप कहेंगे कि जो लोगों का thought process था उसमें चीज़ें बदल जाती है क्योंकि इसलाम का idea अपन चेक कौन सही answer दे रहा है चलो मैं देख सकते हूँ काफी लोग देख रहे हैं और more than 80 students जो है इस वीडियो को पसंद कर रहे हैं बट मेरा ये था कि आज हम लोग 200 likes अचीव करें I really wanted to get it कि हम live class के अंदर ही 200 likes को अचीव करें तो जिन जिन लोगों ने like नहीं किया है they should like the video Hi guys आईए जानते हैं हमारे नए UPSC CSE batches के बारे में जो कि Unacademy Plus पर 10th मार्ट से शुरू हो रहे हैं इन batches में खास बात ये है कि ये सभी aspirants के लिए काफी helpful होंगे 2021, 22 और 23 के जो aspirants है उसके लिए काफी ज़ादा helpful है Ultimate UPSC CSE 2022 का ये batch Hindi English Bilingual सभी भाशाओं में available है जो कि 10th मार्ट से शुरू हो रहा है Complete syllabus coverage by top educators NCRT plus other standard books पूरा coverage मतलब आपका prelims, mains, interviews सब कुछ cover होगा इसके अलावा हमारा जो ये batch है ये अलग-अलग भाशाओं में है तो आप अपने convenience के accordingly अपनी timing के अनुसार कोई भी batch देख सकते हैं एक बार अगर आपने subscription ले लिया तो आप सारे batches का access ले लेते हैं आप सभी batches को देख सकते हैं इसके अलावा हमारा जो ये prelims का 2021 का batch है ये भी Hindi English bilingual तीनों भाशाओं में available है ये prelims focused batch है इससे आपका prelims easily crack हो जाएगा 2 year का batch भी है हमारे पास ये UPSC CC 2023 के aspirants के लिए है ये जो है ये एक बहुती lengthy बहुती complete coverage वाला batch है इन batches को जोईन करने के लिए यूज कीजिए code arm live, arm live के इस code से आपको मिलेगा 10% का extra discount साथी साथ unacademy combat है जो कि prelims के test series के accordingly बनाया जाता है questions बहुत ये ची quality के होते हैं जो कि आपको UPSC level पर तयार करते हैं इसमें 1 crore का scholarship pool है आपको अपने share का scholarship इसमें मिलता है और ये हर Sunday होता है यानि कि अगर आप चाहें तो इसे next Sunday 14th March को 11 बजे जोईन कर सकते हैं 11 a.m. every Sunday तो code use कीजिए arm live और इसके द्वारा आप enroll कर सकते हैं इन सारे नए batches का link और combat का जो link है वो नीचे description box में दिया गया है आप link पर click करके इसे join कर सकते हैं तो इसलाम की rise की अगर हम बात करें तो ये 7th century में हुआ और उसके बाद ही हम देखते हैं कि equality की बाते fraternity की बाते होने लगी इसलाम को follow करने वाले लोग जो है वो दूसरों को भी इसलाम के बारे में बताना चाहते थे और इसे spread करना चाहते थे तो जो अरब empire है ये शुरू हुआ था early caliphs के द्वारा और caliphs मतलब है खलीफा ठीके जो खलीफा एक authority है जो की पूरे management को पूरे political administration को देखते हैं उसके वो head होते हैं तो ये लोग जो है अरेबिया, सीरिया, एराक, एरान, एजेप्ट, नौर्थ अफरिका, स्पेन इन सब जगाओं को छोड़ दें अगर तो the Arab empire ये जो है ये शुरू हो चुका था by early caliphs and ये सारे area में ये फैला हुआ था 8th century के बाद एक नई dynasty जो abbasid dynasty है उसने पूरा दबदबा स्थापित कर लिया था और पूरा Arabic इलाका जो है वो वहाँ पर इन्होंने अपने आपको set up कर लिया था इनकी capital थी बगदाद में आप यहां map में देख सकते हैं इसमें जो North Africa है Egypt है and Syria, Iran, Iraq ये सारे parts इसमें शामिल है तो बगदाद इनकी capital हुआ करता था ये abbasid dynasty थी जो कि 750 से 1258 के बीच में रही थी और ये बहुत ही important part था इसको control कर रहे थे West Asia North Africa के trade routes के region तो आप देख सकते हैं कि ये Mediterranean जो world है Mediterranean world को world of prosperity भी कहते हैं क्योंकि Mediterranean Sea जो है यहां पर ये पूरा का पूरा जो Europe का जो घेर है हुआ ये समुत्र है Mediterranean Sea उसी को कहते हैं तो Europe के part को इस टाइम में wealth and prosperity का एक हिस्सा माना जादा था Mediterranean world को and बहुत important ये हिस्सा हुआ करता था तो यहां से इनके सारे trade routes जो है वो link को रहे आप देख सकते हो कोई भी अगर Europe जाना चाता है या Europe से आना चाता है तो उनको अब बासर डाइनस्टी के थ्रू ही आना पड़ेगा तो आप देख सकते हैं ये सारे इलाके इनोंने ले लिए पूरा control किया हुआ है सारे trade routes पर अब जो Arabs का establishment था वो कैसे हुआ जब भी हम बोलते है Arabs तो Arabs का मतलब क्या है कि हम Arab rulers की बात कर रहे है Arab traders की बात कर रहे है तो जो gold दिनार था इनका सोने का सिक्का और silver का दिरहम जो चान्दी का सिक्का होता है तो दिरहम और दिनार ये जो है इनकी currency बन गई और ये दुनिया की currency बन गई जैसे आज आप देखते हूं न dollar है न dollar का कैसे use किया जाता है dollar मतलब dollar में बात होती है तो बिल्कुल वैसे ही पहले जो है दुनिया भर के लिए gold दिनार और silver दिरहम जो है वो currency of trade बन गई all over the world आप देखेंगे हर जगा मतलब book keeping रखी जारी है कौन आ रहा है entry हो रही है किसकी नहीं हो रही है advance accountancy जिसमें की पूरा account रखा जाता है calculate किया जाता है large scale पर जो है elaborated banking और credit system है loan लेना loan देना और जो bills of exchange है जैसे कि government securities होती है जिसके basis पे एक दस्तावेज आप दिखाते हैं और वो दस्तावेज जो है वो एक amount का प्रमान होता है पैसे का प्रमान होता है इसको hundi कहते हैं तो bills of exchange जिसे कहते हैं ये भी शुरू हो चुका है तो आप कह सकते हो कि proper जो banking system है वो शुरू हो चुका था and administration को manage करने के लिए ये लोग अलग अलग लोगों को काम पे रखते थे जो कि non muslim लोग हुआ करते थे जैसे कि Christian हो गए Jews हो गए जो non Arab से आते थे और particularly अगर आप देखे तो Iranians जो है वो ये काम कर रहे थे and बहुत सारे इसमें से लोग जो है Zoroastrians थे और कुछ बुद्धिस्ट भी थे जो कि इनके administration में काम किया करते थे Zoroastrian भी एक प्रकार का religion होता है this is also one kind of religion तो जो कैलिफ अल-मामून थे ये एक खलीफा थे इन्होंने एक चीज शुरू की थी जो बहुत important है prelims के perspective से इसे कहते हैं house of wisdom बगदाद में इन्होंने अपने capital में house of wisdom शुरू किया था house of wisdom को बैतुल हिकमत भी कहते हैं इसका काम क्या था यहां पर जितने भी दुनिया के best to best जो literature है उसको जो है translate करने का काम होता था तो बगदाद में क्या करते थे ये लो Arabic में अरभी भाशा में जो learning है अलग-अलग civilization की वो होती थी और translation होता था जहा है Greek, Byzantine, Egyptian, Iranian, Indian इन सारी भाशाओं में इन सारे देशों में जो भी learning activities के द्वारा text हैं चीजे हैं उसको translate करना तो यह हमें क्या दर्शाता है इससे क्या फाइदा होगा अगर अलग-अलग जगहों की जो civilization की चीजें हैं उसको पढ़ा जाएगा उसको सीखा जाएगा तो इससे क्या इससे क्या फाइदा है इस इस उसफुल आज था दूपे ने लिखा है यूँ हाव मेड दी हिस्टी टॉपिक्स मच एजियर फॉर अस थांक यू माम थैंक यू आस्था फॉर यूर प्यूटिफुल कॉमेंट आइड आरे शर्मा की बुक मैं आल्रेडी कवर कर चुकी हूं आप सर्ज कर सकते हैं आरे शर्मा बाइ आर्थी मिष्टा आप देख लेंगे तो मिल जायेगा आपको ठीक है आरे शर्मा बाइ आर्थी निश। यू can certू इस ने आरे शर्मा की जो भुक है उसे कवर कर दिया है ऐक्य तो मैं यहां देख सकती हूं सबसे पहली चीज सुप प्रिया बिल्कुल सही कहा आपने the trade relationships यानि कि कौन कौन से देश कहां कहां से कैसे कैसे हैं उनसे trade relationship और अच्छे हो जाएंगे और international relations में यह हमें help करेगा साथी आगे के लिए future में कभी भी कोई research है कोई development है किसी भी प्रकार का काम करना है कोई इतिहास जानना है तो हमारे पास सारे की सारे दस्तावेज मौजूद रहेंगे ठीके काफी अच्छे दस्तावेज जो है वो हमारे सामने मौजूद रहेंगे जो कि बहुत ही जादा helpful हो जाएगा इतने सारे दस्तावेज रहेंगे तो हम किसी भी देश के बारे में पढ़ पाएंगे जान पाएंगे जो कि क सामान था जैसे की कंपाश ससे दिशाओं का पता लगा सकता है तब के कगया है प्रिंटिंग में बहुत होता ल пригगता है बारूद और वील बैरो विल बैरो होता है जो कि पहिय उती है दो पहिय वाहन होता है चोटासा को आप कहीं इसमें थोड़ा बहुत समानलाद करके यहां वहां ले जा सकते हैं तो ऐसी wheelbarrow वेगर जो है यह लोग बना लेते थे तो जैसे कि आप समझे जैसे कि आज कल आप देखते हो न जो trolley bag होती है जिसमें नीचे पईया लगा होता है तो उसी तरीके का होता था wheelbarrow पहले तो compass, paper, printing, gun powder, wheelbarrow यह सब जो है यह यह यूरोप में ले जाते थे तो Chinese जो inventions हैं वो इनके बहुत काम आने लग गए और बहुत अच्छा इनका व्यापार हो रहा था अरब्स का बहुत एक famous हमारे Venice के ट्रावलर थे जिनको हम Venice ट्रावलर कहते हैं जिनका नाम था Marco Polo यह China गए थे क्योंकि इन्होंने देखा कि China और अरब का relation तो बहुत अच्छा हो रहा है बहुत ही बढ़ता जा रहा है तो वो जानना चाहते थे कि क्या relation है चाहिना के बारे में और जादा वो पता लगाना चाहते थे और अरब्स की जो एक Monopoly है ना उस Monopoly को खतम करना चाहते थे क्योंकि जो अरब्स की Monopoly है चाहिना के साथ के Trade में एक्चुली क्या था ना अरब हर जगा Monopoly क्रेट कर चुके थे तो जो यूरोप का भी Trade होता था चाहिना के साथ उसमें जो भी वस्तूओं में Trade होता था जो भी सामान होता था वो अरब Intermediaries के द्वारा होकर के जाता था क्योंकि अरब्स ने हर जगा कबजा किया हुँ था लास्ट क्लास में भी मैंने आपके साथ के डिसकर्स किया था कि अरब्स जो है सारे लांड रूट्स पर सारे important जो पोर्ट्स हैं Red Sea का जो इलाका है सारे इलाके पर कबजा कर चुके थे एक decimal system जो है वो डेवलाप हुआ था इंडिया में 5th century में और ये जो decimal system है वो अरब में फिर ट्रावलर हुआ ठीक है अरब में फिर ये ट्रावल हुआ और अरब वर्ल्ड में इसको बहुत यूज़ किया था तो यहां पर 9th century में ये बड़ा popularize हुआ था अरब में तो अरब mathematician थे जिनका नाम था अल-Khwarizmi इन्हों ने introduce किया था इस चीज़ को यूरोप में 12th century में बाई अ मॉंक उस मॉंक का नाम था Abilard जिन्होंने इंडिया के decimal के बारे में सबको बताया और इंडिया में जो decimal system निकला हमारी ये जो एक नई खोज थी वो दुनिया भर में प्रसिद्ध हो गई तो आप देख सकते हैं कि भारत ने हर एक field में दुनिया को बहुत कुछ दिया है चाहे वो mathematics हो चाहे वो science हो आयुरवेदा हो हर एक system जो है उसकी origin यहीं से हो रही है famous जो translations है जो कि Arabic में हुए उसमें क्या क्या आता है सूर्य सिध्धान्त और जो चरक चरक समिता और सुश्रत समिता है इसके अलावा जो पंच तंत्र जैसे किताबे हैं इन सब को Arabic भाशा में अरबी में translate किया गया था 10th century में जो Arabs थे वो बहुत बड़े leader बन जाते हैं science के इस इस पार्ट में मतलब वो एक बहुत बड़ी leader के रूप में emerge होते हैं वो लोग जो हैं बहुत अच्छा काम कर रहे थे 10th century की शुरुआत तक आते आते ये जो हैं बहुत ही जादा तेजी से ग्रो हुए लेकिन अचानक ही 12th century के बाद इनका decline शुरू हो गया इनका decline क्यों हुआ ये लोग इतना अच्छा व्यापार कर रहे थे लेकिन हुआ ये क्योंकि इनकी जो political and economic developments हैं वो रुख गई इनकी quality unstable हो गई और इनके जो rulers हैं वो बदलते हुए समय के साथ अपने आपको और अपनी technology को update नहीं कर पाए जिसके कारण इनके अंदर एक orthodoxy develop हो गई orthodoxy के अंदर क्या होता है कि आप पुराने जो चले आ रहे रीती रिवाज हैं उसी अनुसार काम करते हैं नई चीज़ों को accept नहीं करते हैं और नया जो एक change आ रहा है उसके अनुसार खुद को नहीं बजलते हैं update नहीं करते हैं तो ये लोग भी orthodox हो रहे थे ये लोग अपने आपको update नहीं कर रहे थे जिसके कारण eventually European's powerful होए और European's ने हर जगा अपना दब दबा पैला लिया अफरिका की लिए अगर हम जो अरब ट्रेड अफरिका में हुआ था उसमें बहुत जादा slaves का export भी होता था slaves जो है ये लोग बहुत एकसपोर्ट करते थे gold भी लोग बहुत जादा जो है export करते थे ivory भी ये लोग जो है बहुत जादा export करते थे अच्छा what do you mean by ivory क्या किसी को पता है आईवरी क्या है वू विल टेल मी ये जो क्लास है ये NCRT की ही है और आपको सारा जो PDF है वो Unacademy Articulate पे मिल जाएगा Unacademy Articulate का हमारा एक YouTube चैनल है आप वहाँ पर देख सकते Unacademy Articulate के YouTube चैनल पर तेलिग्राम चैनल पर आपको जो है मिल जाएगा PDF ठीक है इस सीरीज का PDF आपको मिल जाएगा वहाँ से आप ले लीजेगा हाँ बिलकुल हाथी दांत इशिका और काजल शेजवर ने सबसे पहले राइट आंसर दिया है elephant teeth होता है हाथी दांत होता है ivory सफेध होता है ये और बहुत बहुमूल ये चीज होती है बहुत महंगा ये बिकता था इस वीडियो को like जरूर करें guys आज हमारा 100 likes का target है कि हम इसे achieve करें इस life session को it really motivates अस जब आप लोग हमारे free sessions को like करते हैं तो हम और ज़्यादा free sessions लाने के लिए encourage होते हैं motivate होते के आपके लिए हम अच्छे से अच्छे courses ले करके आएं तो चलिए बात करते हैं इसमें एक Ethiopian kingdom की ये जो Ethiopian kingdom हुआ करता था इसको हापशीस भी करते थे यहाँ पे जो Christians थे वो बहुत तेजी से grow हो रहे थे और यहाँ के जो Christians थे उनका Indian Ocean से बहुत ज़्यादा व्यापार होता था Indian Ocean trade ये लोग करते थे और ये जो है across एडन जो है ये एक बहुत बड़ा center हुआ करता था ट्रेडिंग center हुआ करता था एक port हुआ करता था यहाँ पे ये बहुत बड़ा port center होता था तो यहाँ से लोग trade करते थे तो ये लोग बहुत ज़ादा associated थे Byzantine Empire से and Indian Ocean trade से तो ये बहुत तेजी से grow हो रहे थे इनकी economic position जो है बाद में जब बाइजंतिन empire decline हुआ तो इनकी तरीके से जो Muslim intermediaries और Europeans थे उनके बीच में तनाव देखने को मिल रहा था अब हम जानेंगे कि जो हमारा North India था उसमें किस तरीके का struggle चल रहा था South India के struggles को भी हम समझेंगे North India के struggles को भी हम समझेंगे तो ये जो है ये हमारा second chapter है सतीश चंद्रा का 800 to 1000 AD के बीच का समयकाल है जिसे आज हम discuss करेंगे इसमें हम जानेंगे कि North India के उपर power struggle और domination को स्थापित करने के लिए कौन कौन से kingdoms आपस में लडाई कर रहे थे और three-partite struggle क्या था ये कौन से struggle था कौन थे वो तीन लोग कौन थे वो तीन kingdoms जो की लडाई कर रहे थे तो पालास, प्रतिहारास और राष्ट्रकूटास इनके बीच में जो एक लडाई थी उस struggle को हम समझेंगे उस संघर्ष को हम समझेंगे तो क्या आपको पता है कि ये लोग क्या पाना चाहते थे? किस चीज के रहे स्ट्रगल कर रहे थे बेसिकली डू यू नो? लेट मी नो इफ यू नो दी आंसर चलिए एक बार आप देख लीजे कौन कौन कहां कहां है ये हैं आपके पालास ठीके ये आपके हो गए प्रतिहारास और यहां आ गए आपके राष्ट्रकूटास ठीके ये तीनो जो है लड़ रहे थे अब देखिए इनका आप देख सकते हो कि ये जो मैंने बाउन्डरी बनाई है वो इस कलर से बनाई हुई है तो ये फ्लक्टूइटिंग फ्रेंटियर है मतलब क्या था ना कि कभी तो जो पालास थे वो और जादा आगे चले जाते थे ठीके वो इधर और एक्सपेंशन कर रहे है और गुर्जर प्रतिहार जो है वो इधर और एक्सपेंशन करने की कोशिश कर रहे है और डाश्ट्रकूटास और जादा आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे है तो हर किसी की लड़ाई चल रही है नीचे आप देख सकते चोलाज, चेराज, पांडियाज का इलाका और यहाँ पे आप देख सकते अरब्स जो है अपने आपको स्थापित कर चुके हैं यह जो है इस तरफ आएंगे तो यही है जो आज हम लोग डिसकस करने वाले और स्पेक्ट्रम का लाइन टो लाइन सीरी शुरू हो रहा है तो इन केस यू वांट टो जोईन आप आर्टी टेन का रेफरल कोड यूज करके अनकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं और मुझे जोईन कर सकते हैं हमारे नए बैचे शुरू हो रहे हैं एक तारिक से जहां NCRT का नएा बैच और स्पेक्ट्रम का नएा बैच शुरू होगा और उस नए बैच में मैं आपको 6-12 की सभी NCRT इसको कवर करूंगी और आपको नोट्स भी मिलेंगे आपको इसके बाद NCRT पढ़ने की जुरूत नहीं पढ़ेगी साथ ही अगर आप जो है स्पेक्ट्रम के कोर्स को जोईन करते हैं तो आप पूरा स्पेक्ट्रम पढ़ पाएंगे और आपको Modern Indian History कवर करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी Line to Line coverage आपको मिल जाएगा तो आप इसको अगर जोईन करने में इंट्रेस्टेंड है तो Unacademy Plus का सब्स्क्रिप्शन लीजे और सब्स्क्रिप्शन लेते वक्त मेरा Code यूज़ कीजे आपको मौका मिलेगा तो ऐसा नहीं है कि आपने एक बार मेरा Code यूज़ किया तो आप सिर्फ मेरी Classes देख सकते हो तो बस आप मेरा Code याद रखो डबल अ आर्ती डबल ई वन जीरो आर्ती टेन दिस इस मैं Referral Code जो आप प्लस सब्सक्रिप्शन में यूज़ कर सकते हो ठीके तो मैं देखती हूँ किसने सही आंसर दिया है अभी हम लोग Main जो हमारा Medieval Indian History है उसका जो Core है टॉपिक वो डिसकस करेंगे ओके बहुत ही है सही आंसर कन्नौज is the right answer बिलकुल सही तो चलिए इसे समझते हैं कि ये लोग क्यों लड़ना चाते हैं और क्यों उस चीज़ के बीचे पड़े हुए थे तो हर्श वर्धन जो है हमारे आखरी Ancient History के हिंदू जो शाषक थे जिन्होंने North India पर कबज़ा किया हुआ था उनकी death हो जाती है तो जब हर्शा का Empire खतम हुआ 7th century की ये बात है तो 7th century जो है ये एक बहुत important time है यहाँ पर बहुत सारी चीज़ हो लिए एक तो हर्श वर्धन की death हो गई है दूसरा इसलाम का उदे हो चुका है Roman Empire खतम हो चुका है ये ये रोप में सारे बड़े बड़े states जो हैं वो डेवलाप हुए और कई सारे अलग-अलग प्रकार के kingdoms आगे आए South India में भी ऐसा ही हुआ Deccan और South India में भी ऐसा ही हुआ South India में कौन था South India में थे चोलास जो की कृष्ण गोधावरी का आवेरी का जो एरिया है डेल्टा है उसको पूरा कंट्रोल कर चुके थे पाला इंपायर था जो की Eastern India में बहुत dominating था in the middle of 9th century प्रतिहारा इंपायर था जो की Western India को काबू किया हुआ था और Upper Gangetic पूरा वैली को काबू किये हुए था राष्ट्रकूटा इंपायर जो है यह सबसे powerful था यह पूरा dominated था Deccan में इसने सारी North से लेकर South तक की जो सबसे ज़ादा areas है सबसे ज़ादा territories है उसको इसने कंट्रोल किया हुआ था और बहुत लंबा एक area था और यह एक bridge का काम कर रहा था between North and South India in the economic as well as cultural matters तो culture में और economy में एक बहुत अच्छा सा मंजस्य एक बहुत अच्छा transition हमें देखने को मिलता है राश्ट्रकूटा empire की presence की वज़े से आप देख सकते हैं यहाँ पर राश्ट्रकूटा empire जो है इसकी location कितनी strategic है ठीक है तो आप देखेंगे की यह सबब लड़ेंगे तो सबसे पहले हम जानेंगे पाला उसके बारे में तो पाला क्या है पाला empire के founder थे गोपाला गोपाल जो है वो 750 AD में इसको शुरू करते हैं प्रोबाबली इन्होंने बंगाल के सारे इलाके को युनिफाइ किया और यहां पर अपना कंट्रोल करना शुरू किया इन्होंने जो मगद का इलाका है जो बिहार का इलाका है उसको भी अपने कंट्रोल में ले लिया इसके बाद जो अगले इनके उत्रा धिकारी आए उनका नाम था धर्मपाल धर्मपाल ने भी बहुत अच्छा काम किया और इन्होंने जो है आगे AD 770 में कोपाल को सक्सीड करते हुए रूल किया AD 810 तक इनका रूल रहा इसके बाद जो है एक 3-perdite struggle शुरू हो जाता है between पालाज, प्रतिहाराज और राष्ट कूटाज तो ये जो है ये एक struggle जो शुरू हुआ ये क्यों शुरू हुआ ये कन्नौज को कंट्रोल करने के लिए शुरू हुआ कन्नौज में लेकिन ऐसा क्या था नौर्थ इंडिया में ये जो कन्नौज का इलाका था ये इतना important क्यों है ऐसा क्या है कन्नौज में जो की हर कोई कन्नौज को काबू करना चाता है ठीके वाय कन्नौज is so important यहाँ पर ये समझना होगा क्योंकि इस त्रिपर्टाइट स्ट्रगल के अंदर पालाज प्रतिहारास राष्ट कूटास लड़ रहे हैं और जो धर्म पाल हैं इन्होंने प्रतिहारा के एक राजा थे नागभट सेकिंड जिनको मुंगेर के पास हर विद्धिस्त के रूप में इन्होंने जो बुद्धिस्त एक स्टैबलिश्मेंट है उसको आगे बढाया he was a very very keen follower of बुद्धिस्म तो वो बुद्धिस्त थे और उन्होंने जो फेमस जो बुद्धिस्त एक युनिवरसिटी है उसको शुरू किया जो कि विकरम शिला अगलपुर के डिस्टिक्ट में शुरू हुई और इनको कहा जाता है कि इन्होंने एक जो है सोमपुरा में विहार भी बनाया था विहार में क्या होता है जो बुद्धिस्ट मौंक्स होते हैं वो रहते हैं ठीक है विहार में क्या होता है बुद्धिस्ट मौंक्स जो होते हैं उनके रहने के लिए residential house होता है वो residential area होता है तो monks वहाँ पे रहते हैं चीके तो आप मुझे बताइए जो सोमपुरा में विहार बनाया ये तो ठीक है लेकिन कन्नौज क्यों वाई कन्नौज ऐसा क्या है कन्नौज में लेट्स डिसकस है जितना हम इंट्राक्ट करेंगे डिसकस करेंगे उतने सही से आपको चीज़े याद भी होती रहेंगे strategic location पे है गंगा यमुना वहाँ से जा रही है ठीक है मतलब फॉर्टाइल इलाका है और क्या था कन्नौज एक सेंटर कापिटल थी काजल बोल रहे हैं कि माम विपिन चंद्रा भी complete करा दीज़े ठीक है काजल मैं एक एक करके सभी जो important books है उसके summary's लेकर के आऊंगी बिल्कुल काजल जैसे आपने बोला कि कन्नौज उस टाइम इतना ही important था जितनी important आज दिल्ली है सही बात है ये बात तो बिल्कुल ठीक है लेकिन एक बार इसको map में देखिए ये है आपका कन्नौज का इलाका ठीक है पहले क्या था एक व्यापार के लिए बहुत important रास्ता हुआ करता था silk route ठीक है और वो यहां से North India के कुछ इलाकों से होते हुए गुजरता था तो ये जो पूरा कन्नौज का हिस्सा है ना यहां पर ये एक ट्रेडिंग सेंटर था ये एक commercial hub था यहां पर commercial activities बहुत होती थी और यहां पर बहुत ज़्यादा व्यापार होता था तो व्यापार के लिए दूर दूर से व्यापारी कन्नौज आते थे और कन्नौज की strategic location की वज़े से इसको हर कोई capture करना चाता था क्योंकि यहां पर अगर जो रहेगा उसको बहुत सारा tax मिलेगा ठीक है उसे बहुत सारा tax मिलेगा उसे बहुत सारा समान मिलेगा क्योंकि कन्नौज में सबसे ज़्यादा exposure था ठीक है इसी लिए यह बहुत important है इसी लिए यह बहुत जरूरी है ओके तो अब हम इस चीज को समझेंगे कि किस तरीके से यह चीज एक important location के वज़े से आगे बढ़ती है तो आप देखिए देवपाल जिनकी हम बात कर रहे थे जो की काफी एक बड़े empire पे रूल कर रहे है तो देवपाल जो है वो sun है धर्मपाल के तो आप देख सकते हैं पहले जो थे गोपाल ठीक है गोपाल के बेटे हैं धर्मपाल धर्मपाल के जो बेटे हैं वो हैं देवपाल देवपाल कौन है वो उत्तरा धिकारी है धर्मपाल के जो की सकसेसर है धर्मपाल के and 810 AD में इन्होंने फिर आगे है चीजों को समाला और अगले 40 साल तक रूल किया देवपाल इसलिए जरूरी है क्योंकि इन्होंने जो असम का इलाका है उसको उस टाइम में प्राग जो तिश्पूर कहते थे तो इस इलाके तक इन्होंने अपने कंट्रोल को एक्सेंट कर लिया था और उडीसा के हिस्से तक ये पूरा फैल चुके थे और इन्होंने जो मौडर्ण नेपाल का पार्ट है वो भी अपने अंडर ले लिया था तो बहुत बड़े इलाके को अपने अंदर इन्होंने कैप्चर किया और इन्होंने बुद्धिस्ट लर्निंग और डिलीजन को काफी जादा संगरक्षन दिया काफी उसके लिए दान दिया विक्रमशिला युनिवर्सिटी की फाउंडेशन रखी थी और नालंदा युनिवर्सिटी को रिवाइव भी किया था इन्होंने कई सारे और भी जो विहार हैं उन्हें बनाया था और विहारों में कई सारे बुद्धिस्ट मॉंक रहा करते थे तो बुद्धिस्ट मॉंक्स को ये लोग बहुत जादा पैटोनेज दे रहे थे आप देख सकते हैं इन्होंने कितना जादा एक्स्रेंड कर लिया आपने आपको और अब आप देख सकते हैं राष्ट कूटा इंपायर के साथ इनकी डिरेक्ली टककर होती रहेगी ठीक है ये चल रहा था तो अब जो ये समय है इसमें आप देख सकते हैं पालास कितने पावरफुल हो चुके हैं पालास की जो पावर है वो तब थोड़ी सी रुक जाती है जब अरब मर्चंट जो है वो यहाँ पे आने लगे सुलेमान नाम के एक अरब मर्चंट थे एक व्यापारी थे सुलेमान ने इंडिया को विजिट किया यह जो है नाइन्थ सेंचुरी के बीच में उने विजिट किया और वो यहाँ पर आकर के सारी चीजों को देखते हैं वो कहते हैं कि जो पाला किंडम है इसको यह कहते थे रूमा यानि कि अधर्म शॉट फॉर धर्मपाल ठीके शॉट में इसको कहते थे ऐसा कहा जाता था कि जो पाला रूलर्स थे इस-tम में इनकी वोर चल रही थी प्रतिहार और राश्ट्रकूटाज थे तो प्रतिहाराज और राश्टकूर्टाज के साथ ये लड़ रहे थे और जो पाला रूलर्स थे इनका बड़ा close cultural relation था तिबत के साथ और साउथ इस्ट एशिया में बर्मा, मलाया, जावा, सुमात्रा सबके साथ इनका व्यापार भी हो रहा था और सबके साथ इनका ट्रेट भी हो रहा था अब यह जो है यह देखो यहां से हमें एक बुद्धिस्ट एंगल भी मिल रहा है आप देख सकते हो कि बुद्धिस्म इंडिया से ही इन सब देशों में गया था तिबद बर्मा मलाया जावा सुमात्रा में बुद्धिस्म का बहुत ज़्यादा प्रफोगेशन तो हुआ ही था अशोका ने तो कितना ज़्यादा फैलाया ही था तो जाहिर सी बात है कि ऐसे इलाके जो बुद्धिस्म को फॉलो कर रहे हैं और पालास क्योंकि वो खुद भी बुद्धिस्ट है तो इनके तो इनके साथ अच्छे relation हों गई, अच्छे cultural relation, close cultural relations तो इनके हों गई हों गई, तो वो हो रहे थे और बुद्धिस scholars थे जैसे की संत रक्षित थे और दिपांकर थे जिनको अतीसा भी कहा जाता है, इनको तिब वज्रयान, बुद्धिस्म, वज्रयान, ठीके वज्रयान बुद्धिस्म में जो है बहुत सारे charms और spells होते हैं, बहुत सारे rituals उसमें follow किये जाते हैं, पालास जो है ये बुद्धिस्म के बहुत बड़े supporter थे, उन्होंने शेविस्म और वैश्नविस्म को भी patronage दिया था, इसका मतलब वो बहुत tolerant थे, tolerant का मतलब है कि खुद जो अपना धर्म, जिस धर्म को वो खुद से follow कर रहे हैं, जिस धर्म को वो बसंद करते हैं, जो बुद्ध धर्म हैं, उसको तो ये मान ही रहे हैं, उसको तो ये follow कर ही रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसर को भी ये लोग दे रहे तो यह हुआ पालास के बारे में यहां तक सब क्लियर है यहां तक कोई डाउट से तो आप पूर सकते हैं इसके बाद हम प्रतिहारा के बारे में बात करेंगे फिर हम राश्ट्रकूटास के बारे में बात करेंगे तो अभी हमने एक पार्ट कवर कर ल I hope you are able to get all the points Okay, great, great ठीके guys, तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, यहां तक के तो मुझे कोई doubts नहीं दिख रहे हैं अभी बाकी मैं questions पर आती हूं, one by one I'll come to your doubts also तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं, next is the प्रतिहाराज, तो प्रतिहाराज जो हैं इनको गुर्जर प्रतिहार के नाम से भी जाना जाता था तो देवर also called गुर्जर प्रतिहार तो ये जो हैं ये इसलिए क्योंकि ये जो गुर्जर का इलाका है जिसे गुजरात्र बोल सकते हैं तो ये जो गुर्जरात्र का इलाका था, साउथ वेस्टन राजिस्थान का जो इलाका था, वहां उस एरिया में ओरिजनेट हुए थे, सिलिए इनको गुर्जर प्रतिहाराज भी कहते हैं इनकी राष्ट्रकूटास से भी लड़ाई थी, क्योंकि ये मालवा और गुजरात का जो इलाका है उसे कंट्रोल करना चाते थे और फिर ये कन्नौज को भी आगे जीतना चाते थे, इसलिए इनकी लड़ाई होती थे तो earliest जो well-known king थे, जो इस प्रतिहारा kingdom के सबसे बड़े राजा थे, इस डाइनस्टी के उनका नाम था नागभट वन ठीके नागभट इनका नाम था, इनको जो है कहा जाता है कि इन्होंने काफी अच्छे से इस एरिया को समहाला था और बहुत सारे जो, बहुत सारे से अटाक्स हुआ करते थे, उन अटाक्स से भी ये जो है सामना कर रहे थे तो he was well-known king of this dynasty, नागभट वन, इन्होंने जो है, जो मलिच्छास थे, उनके अटाक्स से बचाया था possibly जो अरब्स थे, सिंद के, उनसे भी इन्होंने जो है बचाया था तो मलिच्छास जो है, ये मलिच्छ जो है, ये एक प्रकार की जन जाती थी, जिसका अटाक होता था इस एरिया में अरब्स का जो इलाका है, अरब्स ने सिंद पर इस समय तक में जीत हासित कर ली थी क्योंकि अरब कंके स्टॉप सिंद 712 AD में हो चुका था तो अरब्स जो है, उनसे भी ये बचा रहे थे इस एरिया को इसके बाद जो है, जो रियल फाउंडर थे इस पूरे पार्ट के वो थे भोज भोज, उनका नाम महीर भोज है एक्चुली में, ये राजा भोज बड़े इंपॉर्टन्ट है इन्होंने मतलब इस इंपायर के अंदर बहुत बड़ा मतलब एरिया अपने पास रखा हुआ था एक्चुली में इनके हाथ से पहले कन्नौज भी निकल गया था, लेकिन इस कन्नौज को इन्होंने रिकवर कर लिया था AD 836 में उने रिकवर किया था कन्नौज को और उसके बाद फिर कन्नौज प्रतिहारा इंपायर की किंग्डम रहा इनकी कैपिटल रहा और मोस्ट अ सेंचुरी तो प्रतिहारा असका कन्नौज के उपर सारा जो राज है वो रहता है एक और बैटल हुई थी इना सेंग्यूनियरी बैटल जो की नर्मदा नदे के किनारे हुई थी इसमें जो भोज हैं उन्होंने मालवा का और गुजरात का बहुत बड़ा इलाका कैप्चर कर लिया था और भोज विश्नु के बहुत बड़े भक्त थे और इन्होंने जो है टाइटल लिया था आदी वरहा का ठीके आदी वरहा इनका टाइटल था बहुत इंपोर्टन्ट है तो ये बहुत इंपोर्टन्ट टाइटल इन्होंने लिया हुआ था और विश्नु के ये डिवोटी थे विष्णू के ये भक्त थे राजा भोज तो ये मेन मतलब इनको माना जाता है वस दे रियल पाउंडर जिन्होंने इस पर्टिकुलर पार्ट को शुरू किया था तो आप देख सकते हैं माप में गुर्जर प्रतिहारा की लोकेशन और इनी के अंडर कंट्रोल में कनौज रहा कनौज इनकी क्यापिटल रहा तो राजा भोज जो हैं इनके जो बेटे थे ठीके उनके बेटे का नाम था महेंदर पाल वन तो महेंदर पाल वन जो है इनके बेटे थे जिन्होंने आगे उत्रादिकारी बन करके चीजों को सम्हाला और अपना इंपायर जो है इन्होंने बेंगौल और मगद के पार्थ नौर्थ मेंगौल तक मगद तक पूरा फैला लिया आप देख सकते हो कि जो पालाज का इलाका हुआ करता था वो इन्होंने छीन लिया है औ इसके बाद फिर महिपाल आये थे जो की राष्ट्रकूटा रूलर इंद्र थर्ड जो है इस टाइम में आये थे जिन्होंने कंप्लीटली जो कन्नौज की सिटी है उसको डिवास्टेट कर दिया था तो जो महिपाल का रीन था जब महिपाल राजा थे कुर्चर प्रतिहारा के अंतरगर्थ उस टाइम में दूसरे राष्ट कूटा रूलर थे इंद्र थर्ड तो इंद्र थर्ड की तो इनसे लड़ाई होती ही है तो इंद्र आये और इंद्र ने कंनौज को डिस्ट्रॉय कर दिया लास्ट जो प्रतिहारा रूलर थे उनका नाम था राज जेपाल इ हीरो ऑफ इसलाम इसी लिए क्योंकि इसलाम का सबसे जादा प्रचार प्रसार महमूद ऑफ गजनी ने ही किया था महमूद ऑफ गजनी ने समय में कनौज को इन्वाइट किया और प्रतिहारा जो हैं इस टाइम में लर्निंग और लिटरेचर के बहुत बड़े पैटरन भी के राजशेखर ने कई सारी रचनाएं लिखी थी और राजशेखर के द्वारा लिखी गई रचनाएं काफी प्रसिद्ध हुआ करती थी उन्होंने बहुत सारे ट्रामाज भी लिखे थे तो वो महीपाल के समय में रहते थे महीपाल जो है वो भोज के ही ग्रांट संते उनक तो यह सब चल रहा था तो यह गुर्जर प्रतिहार के बारे में रहा तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यह जो इलाका है गुर्जर प्रतिहार का है इस टाइम में आप देख सकते हैं गजनी से जो है महमूद आ चुका था अभी जिसके बारे में हम बात भी कर रहे थे बार बार अटाक होता है तो यह इंडिया पर इस तरीके से आएंगे आप यहां पर देख सकते हैं राष्ट्र कूटा अभी भी बने हुए बेसिकली कहा जाता है कि जब यह लोग आये थे तो राश्ट्रकूटा ही थे जो कि मेन पावर में थे यहां पे आप देख सकते हैं कि सारा कौन-कौन से इलाकों से कहां-कहां पे जो सेंटर्स थे हमारे चल रहे थे चोलाज भी यहां पर हैं ठीके तो यह कुछ हैं आपकी कु राश्ट्रकूटा के बारे में हम जानेंगे जो कि डेकन में रूल कर रहे थे यानि कि यह जो है यह वाला पार्ट है जिसके बारे में अभी हम लोग डिसकस करेंगे राश्ट्रकूटा तो यह जो है यह डेकन में रूल कर रहे थे इनका जो किंडम है से शुरू किया था द इस एरिया पर डॉमिनेट करते हैं और नदन महाराश्टर के पूरे लीडर बन जाते हैं constantly इन्होंने चालुक्यास के साथ भी लड़ाई लड़ी थी और जो चालुक्यास थे वेंगी के जो के करनाटका में उस टाइम में सिच्वेटेट थे इन्दी modern आंदरप्रदेश का इलागा भी इनके पास हुआ करता था उनको इन्होंने हटा दिया था और फिर साउथ में पल्लवाज के साथ इनके लड़ाई होती थी पल्लवाज ओफ कांची और पांडियास ओफ मदुराई इनके साथ इनके लड़ाई होती थी सबसे बड़े जो राजा थे राष्ट्रकूटा रूलर थे उनका नाम था गोविंदा थर्ड गोविंदा थर्ड जो है 793 से 814 के बीच में रूल करते हैं और उसके बाद एक और जो बहुत बड़े राजा आये थे वो थे अमोग वर्ष अमोग वर्ष ने 814 से 878 के बीच म पोयम की जो पोयम्स होती हैं जो कविताय होती है का नड़ भाशा में लिखकर कि उसकी किताब इन्होंने पूरी बनाई थी तो अमोग वर्ष यो है बहुत इंपोर्टन है साथ ही कहा जाता है कि इन्होंने जो कैपिटल सिटी है मनखेत का उसको बनाया था और उसके लिए एक बहुत बड़े ग्रेट बिल्डर माने जाते हैं और इन्होंने जो है इस सिटी को दे सिटी आफ इंद्रा के नाम से इसको कहा इसलिए ये बहुत इंपोर्टन है ये बहुत ही जादा जरूरी है ये जानना कि ये जैन धर्म को फॉलो करते थे लेकिन बागी सभी दूसर धर्मों को भी पैट्रोनाईज करते थे सभी धर्मों की तरफ इनका टॉलरेंस रहा था तो अमोग वर्ष बहुत इंपोर्टन राष्ट कूटा राजा थे इसमें जैसे कि मैंने आपको बताए क्रिश्न थर्ड के बारे में तो क्रिश्न थर्ड जो है ये ब्रिलियंट रू आया था और उसके बाद जो नदर्न पार्ट था चोला इंपायर का वो इन्होंने कैप्चर भी कर लिया था हाला कि राष्ट्र कूटा हर किसी रिलीजिन के तरफ बहुत टॉलरेंट थे और ये जो है बहुत अराम से शांती से रहते थे और ये शेविज्म वैश्न विज्म जैनिज्म हर किसी धर्म को पैट्रोनाईज कर रहे थे मुस्लिम ट्रेडर्स को भी इन्होंने अलाओ किया था मुस्लिम ट्रेडर्स यहां पर आ करके सेटल हो सकते थे इन्होंने इसलाम की प्रीचिंग इसलाम का जो एक यूनो डेवलाप्मेंट है उसको भी स्विकारा और इन्होंने इसलाम के बारे में अगर किसी को प्रचार प्रसार करना है तो इन्होंने रोका ने इन्होंने बोला कि ठीक है जिसको जो प्रचार प्रसार करना है करने दो इस समय में बहुत ही फेमस रॉक कट टेंपल जो सिवर का रॉक कट टेंपल है अलोरा में वो बनाया गया था और इसको जिसने बनवाया था 9th सेंचुरी में उनका नाम था कृष्णा वण कृष्णा वण ने ये बनवाया था और राष्ट कूटा राजा जो है आर्ट और लेटर्स के बहुत बड़े पैटरन थे इन्होंने जो है अप भ्रम्ष पोईट एक बहुत बड़े अपर भ्रम्ष पोईट थे जिनका नाम था सवायमभू इनको इन्होंने जो है पैटोनेज दिया था और उनका बेटा था जो की राष्ट कूट में रहा करता था तो सवायमभू का नाम आप याद रखें सवायमभू was a very very important अप भ्रम्ष पोईट और ये प्रिलिम्स में आपके लिए आ सकते हैं तो प्रिलिम्स में ऐसी चोटी चोटी factual details पूछी जा सकती हैं तो political ideas and organization कैसा रहा था आप देख सकते हैं कि राष्ट कूटा जो हैं उस इलाके पर कायम थे जहां पे पहले कभी एक गुपता rulers का rule हुआ करता था जैसे कि गुपता काल में हमने एक decentralized kind of administration देखा था वही decentralization इन्होंने भी follow किया था तो गुपता राजा हो गए हर्शा kingdom हो गया और जो चालुक्या kingdom है डेकन का उन्हीं की practice उन्हीं की idea से इन्होंने चीज़े ली हुई थी और जो राजा है उनकी position बहुत important है और वो hereditary है राजा का बेटा फिर राजा बनेगा और आगे law and order को maintain करने के लिए kingdom से और भी करते थे और आप देखेंगे कि जो princesses थी यानि की जो राजकुमारियां थी उनको government के अंदर government के जो official post होते हैं उस पर उनको कभी भी अपॉइंट नहीं किया जाता था मतलब rarely अपॉइंट होती थी कि लड़कियों को भी political right मिले बहुत ही कुछ इसके छोटे चोटे exceptions हैं ज जो है देखा गया जो राइच और दुवाब का इलाका है सम्टाइम्स वहाँ पर यह गई तो यह एक exception है वैसे अगर देखा जाए तो as such महिलाओं की condition में कोई improvement नहीं हुई थी राजाओं की अगर हम बात करें तो यह generally जो है इनको कई सारे ministers advice करते थे क्योंकि देखे जाहि इसी बात है कि राजा हर एक चीज का decision हर एक काम खुद नहीं कर सकता उनको assistance की जरुत होती है उनको ministers की जरुत होती है जो उनको advice करे जो help करे जो administration होता है इसके अंदर जो है foreign affairs भी included थे and एक revenue minister होंगे जो कि revenue का सारा काम देखेंगे treasurer होंगे जो कि राजकोश को देखेंग armed forces को maintain करने के लिए सेनबती होते थे chief justice भी हुआ करते थे और पुरोहित भी हुआ करते थे पाला प्रतिहारा और राश्टर कूट किंग जो होते थे इनकी मतलब बहुत well organized army होती थी बहुत बड़ी इनकी infantry और cavalry होती थी infantry का मतलब होता है पैदल चलने वाले सैनी cavalry का मतलब हो उनी की army में हुआ करते थे बहुत सारे horses जो है वो राश्टर कूटा अज के पास और प्रतिहारा अज के पास हुआ करते थे क्योंकि ये Arabia से बहुत सारे horses लेकर के आते थे और ये सारे horses imported होते थे Arabia and West Asia से and over the land from Khurasan जो East Persia का इलाका है यानि कि इरान के East में जो इलाका है Khurasan क Central Asia का वहां से ये लोग जो है बहुत सारे घोड़े मंगवाते थे प्रतिहार राजा कहा जाता है कि उनकी सबसे अच्छी cavalry थी उनकी सेना उनके घोड़े सबसे अच्छे होते थे country के अंदर प्रतिहारा kingdom का दबदबाव सबसे जादा था क्योंकि इनहीं की वज़े से जो अ केस्ट ऑफ सिंध हुआ उसके बावजूद ये इंडिया में आगे नहीं आपा रहे थे आगे बढ़ने से ये ड़ते थे क्योंकि इनको पता था कि पावरफुल प्रतिहारा kingdom है जो कि अगर ये आगे बढ़ने की कोशिश करेंगी तो इनको छोड़ेगा नहीं और प्रतिहा रूलर्स उस समय में काफी जादा जो है important हुआ करते थे और बहुत जादा strong हुआ करते थे directly ये जो है administered territories हुआ करती थी पालाज और प्रतिहाराज के अंदर इसको ये इन्होंने अपने पूरे राज्य को अलग-अलग इलाकों में divide किया था भुक्ती में divide किया था भुक्ती उपारिका एक governor होते थे प्रोविंस के जो की tax collection का काम करते थे तो land revenue collect करने का काम होता था उपारिका का और law and order maintain करना with the help of army तो उपारिका एक officer होंगे जो governor का काम करेंगे और प्रोविंस को maintain करेंगे विसे पती जो हैं वो district के head होते थे और jurisdiction में जो भी उनके area के अंदर आता था बाकी सारा काम वो ना देखते थे district को head कर दे थे इस period में छोटे-छोटे chief men और सामन्तों का बहुत तेजी से उदय हुआ और इनको सामन्त या भोग पती आप कह सकते हैं क्योंकि ये धीरे-धीरे कई सारे गाउं को अपने control में लेने लग गए और बाद में होने अपनी independence भी declare करना शुरू कर दिया था जो विश्य पती होते थे वो छोटे-छोटे chiefs होते थे और भोग पती जो है वो इनके साथ मौर्ज हो जाते थे और इनको साथ में सामन्त कहा जाता था तो जो विश्य पती है वो अपने अंदर कई सारे जो है chiefs को और भोग पती इसको अप प्रुविन्स अपने अंदर मिला लिया करते थे और वो सामंत बन जाते थे, तो सामंत मतलब क्या है, सामंत मतलब वो एक एसा इसा इन्सान है जिसके अंदर एक बहुत बड़ा इलाका है कई सारे गाँं का वो मालिख है, वो यहाँ तक हमने जो है काफी हद तक सारा देख लिए हैं कि यह लोग कैसे रह रहे थे अब हम जानेंगे राश्ठकूटा किंडम के administration के बारे में तो यहाँ से हम लोग next class में cover करेंगे next class में हम राश्ठकूटा kingdom के administration को जानेंगे और फिर हमारा जो अगला chapter है दचोला empire यह फिर हम लोग cover करेंगे South India का दचोला empire ठीक है तो वैसे तो ज्यादा slides है नहीं दो-तीन slides ही हैं एक काम करते हैं वरना हम यह lesson आज ही cover कर लेते हैं let's cover it वरना फिर यह रह जाएगा दो-तीन slides और है let's cover it and इसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं लेकिन यहां तक कोई doubt से तो पहले आप पूछ लीजे let's take a break यहां तक कोई question से तो आप पोछ लो फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे is there any doubt I hope यहां तक सारी चीज़े clear है कुछ लोग जो अभी हमारे साथ नए जॉइन हुए है yes good evening guys good evening all of you देखिए mcqs जो है वो होंगे मैं आपको बता दूँ कि mcqs हम लोग करेंगे and all the mcqs would be there ठीक है तो mcq जो है यह हम करेंगे और mcq का मैंने आपको बताया daily test series हम लेंगे शुरू करेंगे इसको तो अलग-अलग topic का test होगा जैसे आज जो मैंने आपको यह पढ़ाया medieval Indian history इसका test होगा तो mcq medieval Indian history का आज आपको मिलेगा और यह आपको 9 o'clock 9 p.m मिलेगा यह quiz और अगर आप इस quiz में participate करना चाहते हैं तो telegram channel पर आपको link मिलेगा तो आपको वो code यूज करना होता है तो telegram पर आपको आना है telegram channel का नाम है ncrt artimishra ठीक है तो आप एक बार जो है इस channel पर आ सकते हैं ओके हाँ राश्ट्रकूटा इंडियन थे बिलकुल अनुभव ने पूछा है कि क्या राश्ट्रकूटा इंडियन थे बिलकुल अनुभव राश्ट्रकूटा इंडियन ही थे और वो डेकन के एरिया में रूल कर रहे थे काजल ने पूछा है कि जो NCRT सीरीज यूट्यूब पर होगी October से स्टार्ट हो रही है देको YouTube पर नहीं हो रही है जो NCRT और स्पेक्ट्रम की सीरीज है वो on Academy Plus पर स्टार्ट हो रही है दाट वुट बी देर ओन अन Academy Plus ठीक है बाद में फिर में बाकी के डाउट्स पर भी आती हूं पहले मैं आगे टॉपिक को बढ़ाऊंगी मैं देख सकते हूं कि और कोई डाउट्स नहीं तो जस्ट दो तीन स्लाइट्स और हम कवर कर लेते हैं और काईज आज हमारा 100 लाइक्स का टागेट है तो प्लीज इस 100 लाइ करते हो तो हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और भी सारे फ्री लेसंस और कोर्स लाने के लिए ठीके तो अब हम जो है एरिया की बात करेंगे तो एड्मिस्टेशन बहुत अच्छा था राश्ट्र कूटा किंग्डम के अंदर जो एरिया डिवाइड था उसको हम राश्ट में देखते थे तो राश्ट्र मतलब प्रोविंस यानि की एक स्टेट और जैसे की एक स्टेट को अलग-अलग डिस्टिक्स में डिवाइड किया जाता है वैसे ही इन्होंने प्रोविंसेज फिर विश्यास फिर भुक्ती में पूरा का पूरा इलाका डिवाइड किया था तो चोटी-चोटे स्टेट्स चोटी-चोटी प्रोविंसेज को फिर इन्होंने विश्यास में डिवाइड किया फिर विश्यास को इन्होंने भुक्ती में डिवाइड किया तो राश्ट्र की जो हेड होंगे वो होंगे राश्ट्र पती तो इनके जो बहुत सारे राश्ट कंगे कई सार प्रोविंस occurred उप्हार की तरह सारे काम करेगा है जैसे उपारिका जो पाला और का इंपयर में होते थे अपनी सियामी करना टाक्स क जो है σी फिरी person जिसमें कई सारे गाओं इलाके आजाते थे और भुक्ति जो है वो एक ब्लॉक की तरह हुआ करता था एक स्मॉलर यूनिट की तरह हुआ करता था तो पाला प्तिहारा इम्पाइर में भी जो वस्याश की नीचे का जो एरिया था विस्यास की नीचे का जो यूनिट था उसको ये लोग पटल कहते थे तो पटल and भुक्ती are the same thing तो यहाँ पर क्या है विस्यास के बाद जो अगला सब डिवीजन है वो भुक्ती है तो वहाँ पर पाला और प्रतिहारा में जो अगला सब डिवीजन था विस्यास का वो पटल था तो officials को जो है rent free land grants दे दी जाती थी rent free land grants देने से क्या होता था कि उनको हर महीने salary नहीं देनी पड़ेगी उनको एक जमीन का टुकरा दे दिया जाता था वहाँ पर उनको कोई rent नहीं देना होता था वो जमीन का टुकरा उनका हो जाता था जो territorial division था गाउं का वो उनका basic unit था administration के लिए और village headman के द्वारा जो है वो सारा सब कुछ होता था देखा जाता था तो जो village के accountant होते थे उनको सारा काम होता था कि भई वो सारा गाउं का सारा account handle करेंगे और ये position कई बार hereditary होती थी इनको land grants जो है दे दिये जाते थे जमीन का हिस्सा दे दिया जाता था जहां पर इनको कोई पैसा कोई rent या कोई tax नहीं देना होगा rent free lands इनको दे दी जाती थी तो ये territorial division जो है गाउं के अंदर होता था आप देख सकते हैं कि decentralized kind of administration है जो headman होगा गाउं का उसको सारी duties एक गाउं की करनी होगी जैसे एक सरपंच होता है उस तरीके से तो इसमें जो है जो headman होता था वो duties जब भी करता था कोई भी काम करता था तो गाउं के बड़े बड़े जो बुढ़े बुजर्ग लोग हैं उनके साथ पूच करके उनके हिसाब से करता था तो जो village के elders होते थे जिनने ग्राम महाजन या ग्राम महात्रा कहा जाता है उनके साथ मिल करके काम करता था कोष्ट पाल या कोतवाल एक प्रकार का एक ऐसा इनसान होता था जो कोतवाल का काम करेगा एक security guard की तरह सारा law and order town में maintain करेगा नाड गावंडास या देश ग्रामुकताज हुआ करते थे ये जो है ये revenue officers होते थे जो कि south इंडिया में deccan का इलाका ज state and religion में क्या यहां पर relation था बहुत सारे rulers जो इस समय में थे वो शिव के भक्त थे वो शिव के followers थे या आप कैसकते हैं विश्नु के followers थे और ये जो बुद्धिज्म और जैनिज्म की teaching है उसको follow करते थे इन्होंने muslimों को भी welcome किया कभी भी उनको जो है उनके उपर attack करना य हमेशा से religious tolerance होती थी तो राजा जो है वो कभी भी interfere करते ही नहीं थे किसी भी custom में किसी भी धार्मिक मामले में कोई code of conduct में या किसी भी तरीके से law books में ये prescribed था जो कि धर्म शास्त्र में ये prescribed था कि किसी के internal matters में conflict नहीं करना है पुरोहित राजा को guide करते थे कि भई इस matter में कैसे काम करना है कोई religious activity आपको कैसे करनी है मेधा थिती जो है ये एक बहुत बड़े expounder थे धर्म शास्तर के और ये कहते हैं कि राजा के पास ये authority है कि उसको धर्म शास्तर और वेदा ये authority दे रहे हैं और अर्थ शास्तर जो है जिसे science of quality कहते हैं कि ये authority है कि राजा सब को ले करके चलेगा उसको public duty को यानि कि अपने राज धर्म को पूरी तरीके से ले करके चलना है और अर्थ शास्तर में ये सारे सिध्धान्त लिखे गए हैं तो राजा जो है वो कभी भी priest के द्वारा dominated नहीं होगा राजा उपर है उसको priest dominate नहीं करेंगे उसके उपर पंड को legitimize कर रहा है strengthen कर रहा है जो राजा जितना बड़ा यग्य कर रहा है हवन कर रहा है वो उतना ही बड़ा राजा है कई सारे rulers ने जो है बहुत बड़े-बड़े temples भी बनवाए थे उन्होंने अपने जो capital है वो बनवाए थे और काफी बड़ा काफी अच्छा amount जो है land grants में इन्होंने दिया था टेंपल्स की maintenance और management में इन्होंने दिया था ब्राह्मनों को यह लोग बहुत सारी जमीने दान में दिया करते थे ऐसी जमीन को ब्रह्म देय कहा करते थे ब्रह्म देय यानि की ब्रह्मनों को दान में दी जाने वाली जमीन तो यह ब्रह्म देय हुआ करत हमारे नए UPSC-CSE batches के बारे में जो कि अनक आडमी प्रस पर 10th मार्च से शुरू हो रहे हैं इन batches में खास बात ये है कि ये सभी aspirants के लिए काफी helpful होंगे 2021, 22 और 23 के जो aspirants है उसके लिए काफी जादा helpful है Ultimate UPSC-CSE 2022 का ये batch Hindi English bilingual सभी भाषाओं में available है जो कि 10th मार्च से शुरू हो रहा है Complete syllabus coverage by top educators, NCRT plus other standard books, पूरा coverage मतलब आपका prelims, mains, interviews, सब कुछ cover होगा इसके अलाबा हमारा जो ये batch है ये अलग-अलग भाषाओं में है तो आप अपने convenience के accordingly अपनी timing के अनुसार कोई भी batch देख सकते हैं एक पर अगर आपने subscription ले लिया तो आप सारे batches का access ले लेते हैं आप सभी batches को देख सकते हैं इसके अलाबा हमारा जो ये prelims का 2021 का batch है ये भी Hindi English bilingual तीनो भाषाओं में available है ये prelims focused batch है इससे आपका prelims easily crack हो जाएगा टू येर का batch भी है हमारे पास ये UPSC CAC 2023 के aspirants के लिए है ये जो है ये एक बहुती lengthy बहुती complete coverage वाला batch है इन batches को जोईन करने के लिए यूज़ कीजे code arm live, arm live के इस code से आपको मिलेगा 10% का extra discount साथी साथ unacademy combat है guys जो कि prelims के test series के according भी बनाया जाता है questions बहुत एची quality के होते हैं जो कि आपको UPSC level पर तयार करते हैं इसमें 1 crore का scholarship pool है आपको अपने share का scholarship इसमें मिलता है और ये हर Sunday होता है यानि कि अगर आप चाहें तो इसे next Sunday 14th March को 11 बज़े जोईन कर सकते हैं 11 a.m. every Sunday तो code use कीजे arm live और इसके द्वारा आप enroll कर सकते हैं इन सारे नए batches का link और combat का जो link है वो नीचे description box में दिया गया है आप link पर click करके इसे join कर सकते हैं Yes, okay I can see many of you are there Yes, hi guys, hi everyone, कैसे हैं आप सब? Good evening, good evening guys Okay, तो मैं देख सकते हूं कि काफी सारे लोग live हैं तो जितने लोग live हैं उतने likes नहीं हैं लेकिन Please like the video, please support to the series देख सकते हैं कि कितना एक important part है जिसे की चोलाज ने cover किया था और कितने सारे दूर दराज के हिस्सों पर इन्होंने अपना दबदबा कायम किया था आप देख सकते हैं ये इनका trade route है ये जो blue color की line आप देख रहे हो Bay of Bengal को cross करके ये देखे आप कहां कहां तक ये लोग चले जाते थे आप देख सकते हैं और आप ये देख सकते हैं कि ये जितना blue part है ये चोलाज की territory है जो की चोलाज ने पूरा लिया हुआ था जहां पर directly ये लोग control कर रहे थे और इसके अलावा ये जो part आप देख रहे हैं pink वाला हिस्सा देख रहे हैं ये जो पेगू है ठीके चाया है कदारम है सामबोर है चमपा ये सारे वो इलाके हैं जहां तक इनका influence था मतलब जहां इनका बहुत जादा रोल था जहां पर एक तरीके से ये imperialism कर रहे थे imperialism का मतलब होता है जब एक देश अपनी खुद की सीमाओं को लांग कर दूसरे देशों में प्रभाव डालता है और वहां पर economically अपनी colonies स्थापित करने की कोशिश करता है और economically उन जगाओं के resources को उन जगाओं के जितने भी natural resources है economical जो भी चीज़ें वहां पर उपलब्ध है उसमें व्यापार करता है उसको use करता है और उससे अपना खुद का development भी करता है तो overall आप देख सकते की चोलाज ही थे जो की ऐसा कर रहे थे बाकी इंडिया की history में हम किसी और के बारे में या किसी और dynasty में इस प्रकार का development नहीं देखते हैं जैसा चोलाज ने किया था तो यह बहुत ही ज़ादा fascinating चीज है जो आज हम cover करेंगे तो basically आप देख सकते हैं यह है हमारा चोला kingdom अब देखें यहाँ पे तुखभंदरा river है यहाँ पे कृष्णा नवर है और यहाँ पे कावेरी river है यह आपका है मदूरई जो की पांडियास की capital था मदूरई ठीक है और यह आप देख सकते हैं यह है गंगाई कोंड चोलबुरम यहाँ पे बहुत important मंदिर बनवाया गया था और बाकी यहाँ पे जो है आप देख सकते कृष्णा रिवर का flow फिर यहाँ पे उडिसा के कलिंगर रूलर्स का राज हुआ करता था यहाँ पे सेनाज का रूल हुआ करता था पहले यहाँ पे सेनाज थे फिर पालाज भी आजाते हैं तो ओवराल इस मैप को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है जब हम चोला किंडम के बारे में पढ़ते हैं क्योंकि अपने आप में यह मैप काफी इंपॉर्टेंट है तो चलिए शुरू करते हैं इस आज के हमारे नए डिसकेशन को I hope you guys are excited for the class Yes चल यह ठीक है And मैं देख सकते हूं कि कुछ-कुछ लोगों के questions भी मुझे देख रहे हैं comments में आपके सवाल जो भी है वो मैं जरूर लूँगी And PDF आपको Unacademy Articulate पर मिलेगा Unacademy Articulate पर आपको यह सारे PDF मिल जाएंगे आपको notes बनाने की जरुरत नहीं है यह सारा PDF आपको मिल जाएगा Unacademy Articulate के Telegram चैनल पर हमारे Monday से जो नए बैचे शुरू हो रहे न Guys Plus के और जो हमारा Unacademy Articulate का Telegram चैनल है सब कुछ है उसका link दिया हुआ है description box में You can click and you can join that ठीके वहीं से आपको सारे मिल जाएगा सारा content ओके बहुत बढ़िया तो चलिए समझते हैं हम की चोला जो इंपायर था हमारा इसके founder कौन थे founder थे विजे लेया इन लोगों ने जो है पहली बार जो है चोला इंपीरियलिस्म की लाइन के अंदर इस इंपायर की शुरुआत की थी और actually में ये पल्लवास के अंदर feudal lords का का काम करते थे feudatory का काम करते थे मतलब की सामन्त वादी जो विवस्था थी उसमें से ये जो चोलाज के ये जो लाइन है पहले ये खुद ही पल्लवास के अंदर कंट्रोल में सामन्तों का काम कर रहे थे और जब इन्होंने देखा कि पल्लवा empire week हो गया है तो खुद इन्होंने तंजोर को capture किया 8850 में और उसके बाद यहां पर इन्होंने अपनी एक नई डाइनस्टी की शुरुआत की 9th century के अंत तक आते आते आप देखेंगे कि जो चोलाज हैं उन्होंने पल्लवास को हरा दिया था यह जो पल्लवास ऑफ कांची हैं यह 9th century के अंत तक आते आते हार जाते हैं और उसके बाद से imperial चोलाज की लाइन शुरू होती है तो basically 10th century से आप मान सकते हो कि चोलाज की जो power है वो शुरू होती है पल्लवास कौन थे? पल्लवास के बारे में हम पिछले वीडियो में भी बात कर चुके थे पल्लवास की power और हमने पल्लवास चालुकियास के conflict को already cover कर लिया है I hope you remember last वीडियो में हमने वो सब चीजें discuss की हुई है पर फिर भी मैं आपको short में बता देती हूँ यहाँ पर यह जो पूरा पार्ट आप देख रहे हो जहाँ पर अभी चोला किंग्डम आपको नजार आ रहा है यहाँ पर पल्लवास की लाइन थी और पल्लवास जो है वो पहले वो थे जिन्नोंने साउथ इंडिया में टेंपल आकिटेक्चर की शुरुआत की थी इन लोगों ने बहुत ही बड़िया काम किया हुआ था और इनको हरा करके अब चोलाज आ चुके हैं और चोलाज जो हैं पूरे तमिल कंट्री में एक आप कहेंगे कंट्रोल करेंगे और इसे अपने अंदर जो है रखेंगे काफी ज़्यादा पावरफुल तरीके से और एक डी सेंटरलाइज एड्मिंस्टेशन के जरिए इस इलाके को मानेज करेंगे साथ ही आपको मैंने बताया था कि उपर यहाँ पर राश्ट्र कूटाज जो है उनका भी उदय हो जाता है यहाँ पर आप देख सकते यह जो चालुक्याज है इनको रिप्लेस करके राश्ट्र कूटाज आ गए थे तो राश्ट्र कूटाज जो है उनके एक राजा थे जिनका नाम था कृष्ण थर्ड तो कृष्ण थर्ड जो थे ना राश्ट्रकूटा डाइनस्टी के लास्ट में उन्होंने चोला किंग को हरा दिया था इन दी बैटल ओफ तोक कॉलम 949 AD में ये बैटल हुई थी और इसके बाद जो चोला इंपायर का नदर्ण पार्ट है वो इन्होंने कैप्चर कर लिया था लेकिन जब कृष्ण थर्ड की डेथ हो गई थी उसके बाद से हम देखेंगे कि एक डाउनफॉल शुरू होगा और डाउनफॉल स्टार्ट होगा और फिर आप देखेंगे कि सारी चीज़े बदल जाती है तो इसमें बहुत सारे बैटल्स होंगे यहां पे इनके बैटल्स सबसे जादा हो रहे हैं अपने आस पडोस के किंग्डम से क्योंकि साउथ इंडिया के टेरिटरी पे बाहर से कोई इन्वेशन या अटाक कभी नहीं हो रहा था यह लोग आपस में ही साउथ इंडियन टेरिटरी जो रूलर्स हैं वो लड़ते रहते थे तो दो बहुत इंपोर्टेंट राजा आए राज राज और राजेंदर वन तो इनके बीच में क्या-क्या चीज़ें डेवलाप होई इसको हम समझेंगे तो चेराज की जो नेवी थी वो थी त्री वंद्रम में यहाँ पर राज राज ने चेराज की नेवी को डिस्ट्रॉय किया था क्यूंकि आपको यह पता होना चाहिए कि चोलाज, चेराज और पांडियाज यह तीन थे जो की साइमल्टेनसली रूल किया करते थे साउथ इंडियन टेरिट्रीज में तो चेराज की जो नेवी है उसको खतम किया था और अटाक किया था केलन को इसके अलावा जो मदुरई का इलाका है जो की पांडिया राजाओं के अंदर था मदुरई इनकी कैपिटल थी पांडियास की उस मदुरई के इलाके को भी जीत लिया था राज राज ने और वहाँ पर जीतने के बाद इन्होंने श्रिलंका की तरफ अपनी नजर रखी और श्रिलंका को इन्वेट किया और श्रिलंका के नदरन पार्ट को भी अपने एंपायर में मिला लिया इसके बाद फिर ये कोर मंडल कोस्ट और मलाबार का जो इलाका है वहाँ पर भी गए और ये सेंटर उस टाइम में हुआ करते थे भारती ट्रेड के जो भारत का ट्रेड होता था साउथीस्ट कंट्रीज के साथ वो इसी पर्टिकुलर कोस्टल इलाके से होता था इस एरिया को भी इन्होंने कंट्रोल कर लिया राज राज जो हैं वो शिव के बहुत बड़े भक्त थे इन्होंने शिवजी का एक मंदिर बनवाया था जो कि इनके द्वारा बनाया गया एक बहुत ही बड़ा बहुत ही भव्य मंदिर था तो ये बिर्यधेश्वर टेंपल इन्होंने बनाया था इसे राज-राज टेंपल के नाम से भी जाना जाता है जो कि थंजागुर में है इसे कंप्लीट किया गया था 1010 AD में और ये कंसिडर किया जाता है कि South Indian Style जो है जिसे कि हम कह सकते हैं कि Dravidian Style of Architecture Dravidian Style of Temple Architecture उसकी ये सबसे खूब सूरत एक ये नमूना है उसका Dravidian Style of Temple Architecture तो Dravidian Style of Temple Architecture जो है हम वो मानते हैं कि पल्लवास के अंदर ही Temple Architecture की जो शुरुवात हुई थी उसके अंदर एक सिस्टम डेवलाप हुआ था रथाज का सिस्टम तो पल्लवास जब मंदिर बनाते थे तो उसमें रथ यानि कि अलग अलग सेक्शन्स में मंदिरों को डिवाइड करके Temples बनाना उसमें एक रथ होता था धर्मराज रथ जो सबसे बड़ा सेक्शन होता था मंदिर का धर्मराज रथ ही आगे चल करके Dravidian Style of Temple Architecture में कनवर्ट हो गया था और Dravidian Style of Temple Architecture को चोलाज ने डेवलब किया राज राज जो हैं ये बहुत बड़िया तरीके से रूल कर रहे थे और आगे इनके उत्रादिकारी जो थे इनके बेटे उन्होंने फिर कमान समाली राजेंद्र वन उनका नाम था और ये फिर 101480 से काम करते हैं इस बीज में जो राजेंद्र वन हैं उन्होंने बेंगौल में भी अटैक किया था और वहां के जो पाला रूलर्स थे महीपाल महीपाल के बारे में आपको याद होगा हमने लास्ट क्लास में भी डिसकुशन किया था तो पाला रूलर जो थे महीपाल उनको अटैक किया था उनको हरा दिया था 1022 AD में तो आप देख सकते हैं कि राज राज और राजेंद्र दोनों ही बहुत ही पावरफुल रूलर्स हैं अपने आसपास के पडोसियों में किसी को छोड़ने रहे हैं किसी भी जगा को छोड़ने के लिए सोच नहीं रहे हैं हर एक एरिया कंकेस्ट कर रहे हैं सभी बाटल्स में जीत रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है चोला किंग्डम है यहाँ पे पांडियाज है और यहाँ पे चेराज थे उस टाइम में तो चेराज को भी इन लोगों ने कैप्चर करके खतम कर लिया है पांडियाज को भी खतम कर दिया है और चोला किंग्डम पूरा फैल चुका है हर जगा चोला किंडम है और ये जो पार्ट आप देख रहे हैं श्रिलंका का उसको भी इन्होंने क्याप्चर कर लिया है अब आप देखेंगे कि जब बंगॉल में हमारे राजेंद्रवन जो है जब बंगॉल में गये और बंगॉल के राजा महीपाल को जब इन्होंने हराया तो इसी उपलक्ष में उन्होंने एक टाइटल लिया जिसे कहते हैं गंगाई कोंड चोलपुरम गंगाई कोंड चोला यानि की गंगा को कनकर करने वाला चोला एक ऐसा चोला जो की गंगा तक पहुंच चुका है और उसको जीत चुका है तो गंगाई कोंड चोला इसी नाम से यहां पे जो है एक गंगाई कॉंड चोलपुरम का इलाका है जो की इसी नाम से पढ़ा है The City of Chola, who conquered गंगा तो गंगाई कॉंड चोलपुरम शहर का नाम है और गंगाई कॉंड चोल इनका नाम है जिन्होंने जीता है शहर को, हमारे बंगॉल की इलाके को तो आप देख सकते हैं ये वाला जो पार्ट है गंगाई कॉन्चोल पुरम मैं आपको इसे मार्ग करके दिखाती हूँ So you can see here गंगाई कॉन्चोल पुरम मैंने इसे मार्ग भी किया हुआ है ठीक है ये यानि कि ये जो है इलाका है जिसकी बात हो रही है इनका शेहर था रिवर के किनारे इन्होंने शुरू की जिसे कि ये गंगाई कॉन्चोल पुरम कह रहे हैं और इसका मतलब ये है The City of the Chola who conquered Ganges ये दोनों पॉइंट्स ठीक है कि गंगाई कॉन्चोल टाइटल उन्होंने क्यों लिया था राजेंद्रवन ने और गंगाई कॉन्चोल पुरम की City का क्या मतलब होता है कावेरी नदी के किनारे ये City जो किस उबलक्ष में शुरू हुई थी ये आपको पता होना जी It's very very important यहाँ पे इन्होंने कई सारे मंदिर भी बनवाए थे तो ऐसी चोटी चोटी डीटेल्स होती है जो प्रिलिम्स में आ सकती है अब इनकी जो नेवी है वो बहुत स्ट्रॉंग है तो इन्होंने फिर क्या किया जो मलाया पेनिंसुला है उसको इन्वेट किया पूरा बे ओफ बिंगॉल ये लोग क्रॉस करते है ठीक है और उसके ब इंपायर था ठीक है मलाया पेनिसुला और श्रीवेजिया एंपायर था तो ये जो पार्ट है सुमात्रा जावा और दूसरे नेवरिंग आइलांड टक जाता था इन्होंने उस जगह को कंट्रोल किया उन आइलेंड को कंट्रोल किया और जो है चाइना के साथ भी इन्होंन इन्होंने कंट्रोल किया और हर ट्रेड या कोई भी चीज़ अगर होगी कोई भी चीज़ अगर बनेगी तो क्या कहां ट्रेड होगा कैसे ट्रेड होगा ये सारा डिसीजन चोला अपने कंट्रोल में रखते थे और कई सारे इन्होंने चाइना में अपनी एमबैसीज भी ब का सहारा ले रहे हैं और commercially भी बहुत powerful हैं और यह नहीं है कि सिर्फ quality को देख रहे हैं सिर्फ culture को देख रहे हैं सिर्फ art को देख रहे हैं यह लोग जो है economy में भी balance लाना चाहते हैं और politically जो international relations हैं उसमें भी एक बहुत बड़ी superpower की तरह emerge होना चाहते हैं चोला embassies चाइना में दो बार गई हैं 116 में और 133 में इसके बाद हम देखेंगे कि इनके चालुक्यास के साथ भी clash होते हैं तो उस time में पहले इनके चालुक्यास के साथ clash होए पिर चालुक्यास जो हैं replace होकर के राश्टकूताज आ जाते हैं फिर इनके clash राश्टकूताज के साथ भी होंगे तो चालुक्यास के साथ जो है constantly इनकी लडाई होती थी चालुक्याज की capital जो है कल्याणी वहाँ पर इनकी लड़ाई होती थी और फिर बाद में चालुक्याज को replace करके राश्ट्रकूटाज ने उनकी जगर ले रही थी फिर राश्ट्रकूटाज के साथ भी चोला इंपायर की लड़ाईयां होती रहती थी तो ये जो चोलाज हैं ठीक है चोलाज जो हैं वो हमेशा लड़ते रहे लेटर चालुक्याज से भी लड़े और इनकी जो लड़ाई है वो किस बात पे हो रही है कि कौन कितनी जादा लांड को capture करेगा कौन कितनी बड़ी जमीन को हासिल करेगा यहां पे एक बहुत important land area था जो की वेंगी के नाम से जाना जाता है वेंगी यानि की रयाल सीमा का इलाका यहां जो है यह इलाका जो है यिसे तुंग भंदरा दुआब भी कहते हैं यहां पर गंगाज रूल किया करते थे यह जो गंगा है गंगा जो है वो एक और डाइनेस्टी का नाम है यह गंगा नदी का नाम नहीं है ध्यान रखे गंगाज जो है एक और डाइनेस्टी थी जिसने कुछ समय रूल किया था वो नॉर्थ वेस्ट करनाटका के इलाके में उस टाइम में रूल कर रहे थे तो इधर जो है लड़ाई बहुत होती है चालुक्यास जो है वो भी लड़ रहे है चोलास भी लड़ रहे हैं लेकिन जीत किसी के भी नहीं होती है नीदर साइड वास एबल टू गेन अ डिसीजिव विक्टरी मतलब दोनों ही लड़ते रहे गए लेकिन दोनों में से किसी को फायदा हुआ नहीं खैर अगर हम देखे चोला एडमिस्टेशन में किस तरीके का एडमिस्टेशन था तो यहाँ पर यह लोग लोकल सेल्फ गौवर्मिंट को بहत encourage करते हैं तो गाओं गाओं में जो लोकल सेल्फ गौवर्मिंट है जैसे कि आज हम पंचायती राज देखते हैं बिल्कुल वैसे ही यह बहुत उस चीज़ को encourage करते थे इनका मानना था कि गाओं को self-vormant का पूरा अधिकार देना चाहिए और चोला empire जो है काफी अच्छे से सी वज़े से flourish हुई और decentralized administration की वज़े से इनका administration बहुत बढ़िया था 12th century तक ये बहुत तेजी से flourish हुए लेकिन 12th century के बाद से इनका decline शुरू हुआ और इनको फिर pandya's जो हैं और होई सालाज वो replace कर देते हैं pandya's and होई सालाज replace कर देते हैं और उसके बाद अंत में फिर यहां विज़े नगर empire आ जाता है लेटर जो चालुक के नगर empire था वो भी 12th century में ही end हो गया था और इस जगा को replace करके फिर बाद में यादव्स आ गए थे यादव्स and ककातिया तो यादव्स and ककातियाज एक बहुत बड़ी डाइनस्टी की रूप में आपको आगे emerge होते हुए दिखेंगे जिस समय में देली सल्तनत चल रहा था इंडिया में उस समय में यादव्स ककातियाज होए साला किंडम ये सब साउथ इंडिया में चल रहे थे फिर आप देखेंगे कि कैसे देली सल्तनत जो है इन सभी किंडम्स के ऊपर भी capture करने की कोशिश करती है तो चोला गौर्मेंट लोकल सेल्फ गौर्मेंट किस तरीके का था इसको हम समझेंगे और जो राजा थे वो कितने important है राजा supreme authority में है the king was the most important person चोला administration में उनकी authority सब से उपर है राजा जो है सब से उपर है और हर चीज दिनी के हाथ में रहती थी और इनकी council of ministers भी होते थे जैसे कि आज हमारे council of minister होते है पूरा एक मंत्री मंडल होता है मंत्री परिशर्द होता है तो वैसे ही यहाँ पे भी होता था जो कि इनको assist करते थे advice करते थे help करते थे राजा के कई सारे bodyguards भी होते थे जो कि राजा को help करेंगे और वो अपनी जान देने के लिए भी तैयार है साथ ही आप देखेंगे कि एक Venice City से एक ट्रावलर आये थे Veniceian ट्रावलर थे जिनका नाम था Marco Polo इनके बारे में हमने last class में भी चर्चा की थी Marco Polo जो हैं ये केरला आते हैं 13th century में और वो बताते हैं कि राजा के कई सारे bodyguard हुआ करते थे और वो bodyguard अपनी जान पर खेल करके राजा की जान बचाते थे तो इसके बारे में Marco Polo ने भी mention किया है अगर हम बात करें Military Administrations की तो जाहिर सी बात है कि चोलास के पास आमी बहुत अच्छी थी और आमी के साथ साथ नेवी भी बहुत अच्छी है बिना नेवी के यहाँ पर काम चल नहीं सकता है क्योंकि अगर अच्छे जहाज नहीं होगे अच्छी नेवी नहीं होगी तो समुद्री इलाके में ये टिक नहीं पाएंगे तो इनकी बहुत बड़ी आमी थी इसमें इनके पास हाथी भी थे इनके पास पैदल सैनिक भी थे इनके पास कैविल्री भी थी कैविल्री का मतलब घुर सवार सैनिक भी थी और आमी की ये तीन हिस्से होते थे तो कौन से तीन हिस्से हैं आमी के एलिफेंट्स, कैविल्री, इन्फेंट्री ठीके, infantry जो है वो पैदल सेनिको को कहते हैं लेकिन पैदल है तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल ऐसे ही चल रहे हैं इनका जो है हाथ में कई सारे इनके हतियार होते थे ठीके, तो ये लोग भी spairs वगेरा लेकर के armed weapons वगेरा लेकर के चलते थे और बहुत ही strong इनकी navy होती थी नेवी तो इनकी काफी अच्छी थी, काफी सारे इनके पास जहाज हुआ करते थे और इसी कारण ये इतने बड़े एरिया को capture कर पाए चोला इंपायर अलग-अलग provinces में बटा हुआ था इन provinces को मंडलम कहा जाता था फिर मंडलम को जो है इन्होंने वलनाडूस में divide किया था वलनाडूस का मतलब एक बहुत बड़ा district नाडूस का मतलब भी होता है district और फिर छोटे-छोटे जो गाउं होते हैं उसको कुर्रम बोलते थे तो इसको कहते थे villages कुर्रम सबसे नीचे है कुर्रम basic unit administration का एक गाउं से इस शिडू होता है कुर्रम के बाद नाडूस नाडूस के बाद वलनाडूस और वलनाडूस के बाद मंडलम इस प्रकार से चोला empire divided था कई बार जो royal family को अगर हम देखें तो जो royal family के राजकुमार होते थे वो जो है प्रोविंसेस के गवर्नर्स को अपॉइंट करते थे और जादा तर राजकुमारों को ही गवर्नर्शिप दी जाती थी क्योंकि जाहिर सी बात है अब भाई राजकुमार है तो उसको जादा पावर देनी चाहिए और राजा है प्रिंस है तो जो भी royal blood के लोग होंगे तो उनको तो of course अच्छी अच्छी उच्छी positions पे रखा ही जाएगा जादा तर ये जो officials होते थे उनको assignment दिया जाता था revenue का और एक जमीन का हिस्सा दे दिया जाता था इनको regular कोई salary नहीं दी जाती थी regular salary का कोई ऐसा चकर नहीं होता था इनको assignments दे दिये जाते थे और जमीन का देखरेक करना जमीनों को सम्हालना और revenue को collect करना ही इनका काम हुआ करता था तो इनके जो गाउं थे उसके कई सारे प्रकार होते थे पहला प्रकार होता था जहांपे inter-cast population यानि की अलग-अलग प्रकार के लोग रहते थे अलग-अलग कास्ट के लोग जो है रहा करते थे और जो land है वो सभी classes के बीच में divided थी सब लोग यहां पे tax देते थे और राजा को tax दे करके land revenue के रूप में फिर यहां पे रहते थे ठीके तो यह सबसे ज़ादा इस प्रकार के गाओं हमें देखने को मिले है second है जो ब्रह्मदेय है ब्रह्मदेय जो है इसको अग्रहार के नाम से भी जाना जाता है अग्रहार villages जाने की वो गाओं जहां पे ब्रह्मदों को जो जमीन दे दी जाती है और जहां पे केवल ब्रह्मद रहा करते हैं तो यह केवल ब्रह्मदों की area होता था ब्रह्मदों की यह जमीन होती थी वहां पे केवल ब्रह्मद ही रहते थे और उनको कोई tax नहीं देना पड़ता था वो काफी अमीर होते थे और ब्राह्मनों को जो है हमेशा जो वर्ण विवस्ता है उसमें सबसे प्रथम वर्ण में रखा गया है तो उनको कई सारे इसके वज़े से privileges मिल रहे हैं आप देख रहे हैं कि यहाँ पे social discrimination है थर्ड टाइप आप विलेज जो है वो है देवधन देवधन यानि कि वो गाउं जो की मंदिरों को जमीन में दे दी जाती थी यानि कि यह जो है देवदान यानि कि देव को दे दी गई है गरांटेट टू गॉड तो इसमें जो है revenue जो लिया जाता था in villages से वो donation में डाल दिया जाता था तो temple को वो donate कर दिया जाता था या गरीबों को वो donate कर दिया जाता था तो यह बहुत popularity ले लेता है क्योंकि इससे जो temples हैं वो एक center of life बन गए थे और मंदिर जो है हमेशा से ही center of art, culture and education रहे हैं क्योंकि मंदिरों में पढ़ाई लिखाई भी होती है, मंदिरों के अंदर कई सारे open theaters की performance भी होती है मंदिरों के अंदर art and culture का display भी होता है अगर एक जगा पे मंदिर है तो उसे कई सारे लोगों को employment मिल रहा है वहाँ पे माला बनाने वाला भी है, मूर्ती बनाने वाला भी है, सफाई करने वाला भी है, पंडित भी है अलग-अलग लोगों को मंदिरों के होने से employment opportunities मिल रही है तो temples जो हैं, वो एक center बन चुके हैं, इन सारी social activities का और पूरी society को बांध के रखने के लिए, जोड के रखने के लिए, एक center का काम भी कर रहे है अगर हम बात करें trade की, तो जो चोला rulers थे, इन्होंने बहुत सारे royal roads बनाए हुए थे जिसके द्वारा trade करना काफी आसान हो चुका था, इनके बहुत सारे network हुआ करते थे तो आप यहाँ पर map में देख सकते हैं इनके जो network है, कैसे जो है इन्होंने दूर दूर तक के लाके को capture किया हुआ है और यह बहुत जादा important होता था क्योंकि army की movement के लिए यह जो trade routes है, उसको use किया जाता था और इनके कुछ ऐसे guilds थे, guild का मतलब होता है group, ठीक है तो इनके trade के guilds होते थे, group होते थे जो की Java और सुमात्रा तक trade करते थे, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से यह जो है island तक पहुँचे हुए और चोला जो है irrigation का भी बहुत ध्यान रखते थे, यह बात यह बिलकुल अच्छे समझते थे कि भारत के जो लोग हैं, वो खेती पर निर्भर हैं, और खेती तब और अच्छी सी होती है, और बढ़िया खेती होती है, अगर सिचाई की सुविदा हो, अगर irrigation की सुविदा हो हैं, वो बनाए गए थे, ताकि लोगों को सिचाई की सुविदा मिले, और बहुत अच्छी तरीके से यहां पर खेती बाड़ी हो, यहां पर जो assemblies थी, village की assemblies, जो village के अंदर जो assembly होती है, उसको उर कहा जाता था, ठीक है, उर, सभा और महा सभा, अब इन में क्या difference है, इसक इसमें एक committee थी, executive committee, जो की laws को execute करती थी, जो एक ruling group का executive committee होती थी, इस committee का नाम था, अलूंग नत्तर, अलूंग नत्तर जो है, यह executive head हुआ करते थे, जो की उर ग्रूप के, उर general assembly के group के head होते थे, या आप यह कह सकते हैं कि यह वो लोग होते जो most important executive powers रखते थे, और rule करते महा सभा जो है, वो council होती थी, distribute करती थी, जो की नए-नए lands को, और जो किसके क्या rights है, किसकी क्या ownership है, किसके पास कौन सी जमीन है, ठीक है, अगर किसी की कोई जमीन को गिरवी रखके कोई loan लेना चाता है, या किसी भी कोई tax लगाना है, तो वो सारा पैसों का जो lane देन है, वो सारा revenue का जो lane देन है, वो महा सभा के द्वारा होता था, तो महा सभा जो है, वो नए जमीनों को बाटना, जो land की ownership है, उसके उपर क्या-क्या rights होंगी, क्या-क्या अधिकार होंगे, loans देना, ये सारे काम जो है, करती थी, taxes भी लगाती थी, ठीक है, इसके अलावा जो ती होता था, जो भी law and order है, उसका management करना, and executive committee को देखना, उसकी देखभाल करना, तो तीन साल के लिए ये लोग जो है, आते थे, executive committee का management करते थे, और तीन साल बाद ये retire हो जाते थे, इसके बाद जब feudalism की growth होने लगी, तो self-government जो है, वो थोड़ा सा restriction में आ गया, आंचोला villages में self-government कम हो गया, क्योंकि हर जगा सामंतों का कबजा हो गया, सामंत जो है, वो राजा के under control में थे, लेकिन फिर भी, वो अपने अंतरगत आने वाले गाओं को, और गाओं में रहने वाली self-governance के system को, बार-बार खतम करने की कोशिश करते थे, हर चीज को directly control करन की कोशिश करते थे, और सामंत वादी विवस्था की वज़े से, आगे हम कई सारे जो villages हैं, उसमें self-government को खतम होते हुए देखते हैं चोलाज की जो cultural life थी, इसमें आप देखेंगे की काफी जादा अच्छी growth रही, क्योंकि जब भक्ती movement हुआ था, तो कई सारे मंदिर बने, और मंदिरों के निर्मान और भक्ती movement का एक बहुत अच्छा mail हमें यहाँ पे देखने को मिलता है तो भक्ती movement जो है, वो क्या था, do you know what was भक्ती movement, भक्ती movement के बारे मापको पता है, क्या था यह भक्ती movement, किस प्रकार का अंदोलन था यह, क्या था इसका idea, क्या कह रहा था, भक्ती movement का क्या idea था, what was about this काजल शेजवार ने बिल्कुल सही answer दिया है, कि मारको पोलो जो कि चाइना और अरब के बीच में जो trade relation है, इसको समझने के लिए गए थे और वो जो है, अलग-अलग ruler से मिले थे, मंगोलिया के ruler से भी मिले थे, और वो जानना चाहते थे कि चाइना में क्या-क्या चल रहा है, ठीक है, बिल्कुल सही and yes, I can see काफी सारे बढ़िया response आ रहे हैं comments में, ठीक है, तो देखे, जो हमारा ये भक्ती movement था, ये idea discuss करता है pure devotion का, कि आपको जो है कोई कर्मकांट करने की जरुरत नहीं है, just devotion चाहिए, just श्रद्धा चाहिए, किसी middle man की जरुरत नहीं है, salvation को अचीव करना है अगर, तो किसी middle man की जरुरत नहीं है, कोई elaborated rituals नहीं करने है, सिर्फ भक्ती करने है, ठीक है, यानि कि मन से भगवान को मानना है, अच्छे काम करने है, donation करने है, समाज में humanity को इससे बढ़ावा मिला, स्त्रियों की स्थिती जो है वो भी अच्छी हुई और temples के साथ तो इसका link है ही, बिल्कुल, temples के साथ तो इनका link बिल्कुल है, एंड वैशनविज्म और शेर्विज्म जो है इसके दो sects हुआ करते थे, जो विश्नु की भक्ती करेंगे, उनको अलवार कहा गया, और जो शिव की भक्ती करेंगे, उनको नयनार कहा गया था, नहीं नहीं यहाँ पे एक कोशन पूछा है काजल ने कि क्या वुमेन को भी कोई सभा का पार्ट बनाया गया था या उन्हें इग्नोर में रखा जाता था यहाँ पे महिलाओं को अधिकार नहीं दिये जा रहे हैं ध्यान दीजे महिलाओं को अभी जो है फॉलिटिकल राइटस नहीं दिये गए हैं अच्छा टेलिग्राम के बारे में बहुत सारे स्टुडेंस पूछ रहे हैं जो इस चैनल का नाम है न अनकार्डमी अर्टिकुलेट उसी नाम से आपको टेलिग्राम चैनल मिल जाएगा आप देख सकते हैं और वहीं पर आपको सारे PDF भी मिलेंगे अभी तो मैंने PDF अपलोड नहीं किये हैं वेकाज मैं एक साथ combined PDF अपलोड करूँगी तो मैं जब ये पूरा कोर्स हमारा next week खतम होगा तब मैं आपको combined PDF अपलोड कर दूँगे ओके You can just join the telegram channel ठीके तो pure devotion का ये idea था तो चोला rulers जो हैं आप ये देखेंगे कि इन्होंने जो है कई सारे capitals भी बनाए थे तो इनके जो capitals हैं वो तंजोर में था और गंगाई कोंड चोलपुरम में था फिर कांची का जो इलाका है वो भी इनके अंदर आ जाता है और कांची जो है बहुत important है क्योंकि ये जो है यहाँ पर university हुआ करती थी घटी का ठीके ये South India की एक university यहाँ पर हुआ करती थी South का जो temple architecture है वो चोलास के अंदर climax पे पहुँच गया जैसे कि मैंने आपको बताया था Dravidian style of temple architecture वो बहुत तेजी से इस टाइम में ग्रोव हुआ काफी जादा अच्छी उसमें ग्रोथ देखने को मिली ये जो temple था इसके जो main feature है वो ये है कि बहु मनजिला इमारत बनाई जाती थी मंदिर के कई सारे chambers हुआ करते थे कई सारे जो है मनजिल हुआ करते थे और गर्बग्रिया के उपर जो है गर्बग्रिया क्या होता है ये वो हिस्सा होता है जहां पे main duty जो chief duty है उनकी मूर्ती रखी जाती है तो उनका ये घर होता है जिसे गर्भ ग्रिय कहते हैं ये इनर मोस चैमबर होता है मंदर जो चीफ डीटी का होता है तो गर्भ ग्रिय के उपर कई सारे मंजिल बनाये जाते थे और कई सारे मंजिलों से जो है अगर देखा जाए तो पांच या साथ मंजिल हो सकते हैं इसको शि एखर को विमान के नाम से जाना जाता था थीकnię तो यह जो टिपिकल स्टािल आफ शिखर है जिसमें पांथ से साथ मंजिलें आपको देखने को मिलती है इसे विमान कहते हैं मंदिर के जो उपर वोता है ना मंदप इसलिए बनाया जाता है मंदिर में ताकि कई सारे लोग वहां पर असेंबल हो सके और दर्शनार्थी अराम से आ करके दर्शन कर सके बहुत ही अच्छे से नकाशी करके इन पिलर्स को तयार किया जाता था बहुत ही elaborately carved out पिलर्स हुआ करते थे इन पिलर्स को जो है in front of sanctum यानि की जो गर्ब गरिये है उसके बाहर इन पिलर्स को लगाया जाता था और इस तरीके से flat roof होती थी ठीक है pillars वो एक roof को support करेगा stump जो है बो चचत को support करेगे flat चत होती थी और यह sanctum के सामने generally placed in front of sanctum जो है यह होता था sanctum sanctorum यानि की गर्ब गरिये है थीक है संक्टम सेंक्टोरोम का मतलब क्या होता है गरवगरिया गरवगरिया यहाने की जाने की जिसके अंदर main जो dT है उनकी मूर्ती होती है तो यह जो पूरा स्थम्भों से जोड़ करके hall बनाया जाता है यह एक ऐसा audience hall है जहांपे कभी बी कोई ceremony है कोई dance है कोई function है तो वो सब perform किया जाएगा इसमें जो है एक तरीके की ceremonial dance होता था जो perform होता था इसे देवदासियां perform करती थी तो ये जो देवदासि system होता था इसमें क्या होता था देवदासी में एक जो है महिला अगर देवदासी बन जाती थी तो उसको मंदिर में ही रहना होता था और उनको माना जाता था कि वो dedicated है to give this service to the God and वो सेवा में लगी रहनी थी मंदिरों में साफसफाई करना वहीं पर रहना और वहीं पर अपना जीवन बिताना जो भी ये देवदासियां हुआ करती थी ये मंदिर में ही रहतना और इनके कोई ऐसे fundamental rights नहीं होते थे तो मंदिरों में ये लड़कियां रहा करती थी और वहाँ पर ये dance performance करती थी तो ये जो देवदासी system था इसमें कई बार महिलाओं का काफी सोशन होता था और इस लेकिन देवदासी system के अंदर जो ये ceremonial dance performance करते थे उस dance performance के जरिये आज हमारा इंडिया के जो आठ classical dance form है उसमें से एक हमारा इंडियन classical dance form है जो की देवदासी system से निकला है Do you know the name of that dance style? हमारे आठ classical dance styles हैं इंडिया के जो dance forms है उसमें से कौन सा ऐसा dance form है जो की देवदासी system से निकला है What is the name of that classical dance style in India? Let me see who is giving the right answer Okay, I can see की काफ़ी लोग try कर रहे हैं हाँ, देवदासी dance style को क्या कहते हैं? जिसके basis पे आज हमारा एक बहुत important जो है classical dance style है जो की practice हो रहा है अब इंडिया में Yes हाँ, ये जो है ये worship करना, serve करना ये female artist होती थी जो worship करती थी and serve करती थी ठीक है? भरत नाटियम is the right answer येस, भरत नाटियम बिल्कुल सही, right answer है तो भरत नाटियम is the right answer ओके, जो जो लोगों ने मोहीनी आट्टम बताया, कथाकली बताया that is wrong guys, no जो है ये नहीं था मोहीनी आट्टम एक अलग होता है मोहीनी आट्टम जो है वो एक graceful dance होता है तो वो एक अलग चीज है ठीक है? that's a different thing तो classical dance forms में जो भरत नाटियम है भरत नाटियम एक ऐसा dance style है जो कि देवदासी पॉलो किया करती थी चोला empire के अंतरगर हाला कि Supreme Court ने देवदासी system को अभी ban कर दिया है ठीक है? अभी Supreme Court ने ये जो देवदासी system है इसको ban कर दिया है अभी ये नहीं जलता तो आप यहाँ देख सकते हैं कि होता क्या था? एक पूरा ये assembly hall जो है मंदिर के अंदर बनाया जाता था और मंदिर का ये जो पूरा structure है ठीक है? इसमें जो पूरा इनका ये जो courtyard है वो बहुत बड़ी बड़ी उची दिवारों से घिरा हुआ होता था एक इनका जो main gate होता था मंदिर का उस gate को ये लोग गोपूरम बोलते थे बहुत बड़े बड़े गोपूरम बनाये जाते थे बहुत बड़े बड़े gates बनाये जाते थे मंदिर के जो मंदिर है यहाँ पर आप देखेंगे कि जो मंदिर की जमीन है उस पर कोई इनको tax नहीं देना होता था ये revenue free grants of land होते थे और इनका जो भी expenses होंगे जो भी खर्चा है सारा खर्चा निकल जाता था grants के जरिये बहुत इनको rich donations मिलती थी तो जो भी बड़े बड़े wealthy merchants होते थे businessmen होते थे वो सब बड़े बड़े businessmen मंदिर में चढ़ावा चढ़ाते थे काफी पैसा चढ़ाते थे तो temples की importance क्या है temple जो है बहुत rich हो गए और temple जो है इनके पास काफी पैसा आ गया इतने रिच हो गए कि ये लोग business में चले गए कई लोग मंदिरों से जाकर loan लेने लग गए तो temple जो है money देना पैसा loan में देना और business enterprises को support करना investment करना ठीक है ये सब भी करने लग गए और उन्होंने काफी पैसा जो है spend किया cultivation improve करने में कई सारे tanks बनवाए कुएं खुदवाए सिचाई के लिए सुविधाएं जो होती है उन सुविधाओं को मुहया करवाया तो मंदिर जो है उसके पास इतना पैसा आ गया कि अब उसको खुद ही जो है इतना पैसा है कि वो लोगों को loan दे सकती है investments कर सकती है और जो services है अलग अलग प्रकार की कई सारी जो सुविधाएं हैं वो भी दे सकती है तो मंदिर के अंदर बहुत capacity है टेमपल जो है वो बहुत बड़ा source बन चुके है तो अगर हम बात करें द्रविट स्टाइल टेमपल आकिटेक्चर की तो इसके अंदर कुछ examples है जैसे कि जो कैलाशनाट का टेमपल है कांचीपुरम में वो इसका एक example है 8th century में बनाया गया था ब्रिहदेश्वर टेमपल जो शिवजी का मंदिर है ये तंजोर में राज राज वन के द्वारा बनवाया गया था इसे राज राज टेमपल के नाम से भी जाना जाता है गंगाई कॉंड चोलपुरम का भी एक मंदिर है और जो नटराज की मूर्ती है ब्रांसिंग फिगर ऑफ शिवा जिसमें की अर्ध नारिश्वर देखने को मिलता है हमें ये कई सारी नटराज की मूर्तियां ब्रॉंज में ब्रॉंज मिटल में सबसे जादा बनाए गई थी और ये इस समय का एक ऐसा मास्टर पीस था जिसे सबसे जादा चोला एंपायर के अंतरगत बनाया गया था चोलाज के फॉल के बाद जो टेंपल बिल्डिंग एक्टिविटी है वो चालुक्याज ने कंटिन्यू की उसके बाद चालुक्याज ने जो टेंपल आकिटेक्चर है उसे आगे बढ़ाया फिर होए सालाज ने भी टेंपल आकिटेक्चर को आगे बढ़ाया तो आप देखेंगे कि जो चालुक्याज और होए साला है वो अपना खुद का टेंपल आकिटेक्चर आगे डेवलप करते हैं होई सलिश्वर टेंपल जो है वो चालुक्यन स्टाइल का best example है ठीके best example of चालुक्यन स्टाइल of temple architecture is the होई सलिश्वर टेंपल बात करेंगे कि चोलास की language कैसी थी language और literature मिलनोंगा का जो contribution था वो कैसा था तो Sanskrit भाषा जो है ये एक बहुत ही high culture की भाषा मानी जाती थी उच्चवर्ग के लोग अभी भी Sanskrit भाषा का ही प्रयोग करते थे और जहां तक बात है language और literature की तो यहां बर उतना जादा Muslim influence नहीं है और उतना जादा foreign influence नहीं है जितना North India में था North India के अंदर कई सारा fusion आपको देखने को मिलता है चाहे वो music में हो, dance में हो, language में हो, चाहे वो literature में हो लेकिन वैसा fusion South India में देखने को नहीं मिलता क्योंकि South India में बिल्कुल इस तरीके के direct attacks और invasions हुए ही नहीं थे लेकिन local languages का भी बहुत जादा development हुआ है सबसे जादा local languages का जो development हुआ, इसका क्या reason था, क्या कारण था कौन सी वो चीज थी जिसने local languages और local literature के अंदर development किया और उसमें अपना contribution दिया सबसे important जो चीज थी वो थी भक्ती movement जो ये भक्ती movement हुआ था ना, इसमें जो संत लोग हुआ करते थे वो जान भूश करके आम लोगों की भाषा बोलते थे आम लोगों से उनसे उनी की भाषा में इंट्राक्ट करते थे और local languages में लोगों को ग्यान देते थे local languages में भजन गाते थे, गीत गाते थे, कथाएं सुनाते थे, कहानिया बोलते थे जिसके कारण local language का local जो literature है वो develop हुआ और कई सारी local languages के literature's develop हुए इस समय में नयानार यानि की जो शिव के भक्ते हैं उसमें बहुत सारे popular संत होते थे जो आए और अलवार यानि की जो विश्नु के भक्ते हैं विश्नु की जो पूजा करते हैं वो भी आए और तमिल किंडम में ये लोग काम कर रहे थे और ये 6th से 9th century के बीच में काफी सारा काम कर रहे थे और तमिल भाषा में इन लोगों ने कई सारी रचनाएं लिखी जिसकी वज़े से तमिल literature डेवलप हुआ इसमें जो शिव के भक्त थे उसमें शिव के बहुत बड़े-बड़े संत हुआ करते थे उन संतों ने मिलकर के जो है एक बहुत अच्छी रचना लिखी है जिसे हम कहते हैं तिरू मुरई ठीक है ये जो रचना है तिरू मुरई इसे ग्यारा वॉल्यूम्स में कलेक्ट गिया गया है जो की 12th century के early part में हमें देखने को मिलता है और ये बहुत important है इसे इतना पवित्र माना जाता है कि इसे 5th Veda का दर्जा भी दिया गया है ये इतना पवित्र है कि इसको 5 वा वेद माना जाता है तो अगर कभी आप से पूछा जाए कि 5th Veda का दर्जा किसे दिया गया है which sacred text is considered as the 5th Veda so you should know the name तिरू मुरई is that text तिरू मुरई एक ऐसी writing जो की शेवित के संतों ने की है उस रचना का नाम है तिरू मुरई जिसे की 5th Veda माना जाता है ठीके so this is very very important you should know the name इसके बाद जो कंबन है the age of कंबन जो की second half of 11th century में शुरू होता है and 12th century के शुरुवात में शुरू होता है उसे Tamil literature का golden age कहा जाता है तो आप देख सकते हैं कि 11th से 12th century के बीज में जब हम देखते हैं कि चोला empire decline हो रहा है और उनके कुछ successors जो हैं वो काफी वीक successors थे तो उस age में Tamil literature का growth सबसे जादा हुआ उसे golden age of Tamil literature कहते हैं कर्नड की अगर हम बात करें तो कर्नड एक literary language इसी period में बन गई थी तो कर्नडा भाशा जो है आज आप देखते हैं कर्नाटका में बोली जाती है राश्ट कूटा चालुक्याज होए साला rulers जो हैं वो कर्नड और तेलगू language को बहुत जादा संग्रक्षन देते थे पैट्रोनेज देते थे और इससे जुड़े हुए जो लोग हैं उनको ये काफी संग्रक्षन दे रहे थे राश्ट कूटा राजा जिनका नाम हमने पहले भी पढ़ा था लास्ट क्लास में हमने इनके बारे में डिसकस किया था इनका नाम था अमोग वर्षप इन्होंने जो है कर्नड भाशा में कई सारी poems लिखी थी और कर्नड poetry के तीन gems हैं जो की बहुत important हैं वो तीन लोग जिनोंने सबसे जादा काम किया है कर्नड भाशा में ये आपके prelims के सबसे जादा important है ये याद रखिए Pampa, Pona और Rana ठीक है Pampa, Pona और Rana ये जो हैं ये gems है ठीक है Pampa, Pona and Rana निन्या राना निन्या जो है यह छालुक्यन किंग जो हैं उनके दरवार में रहा करते थे तो निन्यां जो है चालुक्यन राजा के पास रहा करते थे इन्हों ने जो महाभारत का तेलगू वर्जन है वो लिखा था और 13th century में ये इन्हों ने फिर complete किया था तेलगू वर्जन ओप महाभारत था It was completed in 13th century by तिकन्ना तो कोई चीज ऐसी होती है कि कोई इनसान शुरू करता है बट वो उसको पूरा नहीं कर पाता तो निन्हा ने शुरू किया था तेलगू वर्जन को लिखना He started it बट जो complete करने का काम है वो तिकन्ना ने किया था तिकन्ना completed this तेलगू वर्जन ओफ महाभारत था 13th century तो ये नाम आपको याद रखने है और तीन जेम्स कनट कोईटरी के जो है वो याद रखने है Pumpa, Puna और Rana तीके तो Pumpa, Puna और Rana ये तीनों जो हैं जेम्स है त्रीरतन हैं कनट कोईटरी के निन्निया जो है वो महाभारत के तेलगू वर्जन को शुरू करने वाले एक बहुत important writer है इस काम को खतम करने वाले writer का नाम है तिकन्ना ये जो समय काल है ये एक बहुत बड़े परिवर्दन का काल माना जाता है क्यों? क्योंकि ना सिर्फ जो हिंदू धर्म है और हिंदू धर्म से जुड़े हुए लोगों के लिए बदलाव है बलकि जो मुस्लिम धर्म है उसका rise और उसके अंदर जो चीजे है वो भी develop हो रही थी तो ये एक बहुत बड़ा changes वाला समय माना जा सकता है rapid changes वाला समय माना जा सकता है और especially जो हमारा एशिया का हिस्सा था उसमें west and central एशिया का जो इलाका है वहाँ पे जो तुर्क्स हैं वो बिलकुल तेजी से grow हो गए है और तुर्की rulers का कबजा है और इंडिया में भी नौर्थ इंडिया के अंदर जो तुर्क्स हैं वो invade कर रहे हैं और धीरे धीरे आप देखेंगे कि 9th century के अंत तक आते आते जो abbasid caliphate है वो decline हो जाएगा actually हुआ क्या था कि जब इसलाम का उदै हुआ उसके बाद दो important जो हैं commanders थे एक थे abbasid और एक थे umiats ठीके तो abbasid and umiats दो जो हैं ये commanders थे जिनके अंतरगत ये खलीफा system rise हो रहा था तो abbasid caliphate system जो था इनका जो caliph था वो decline हो गया था और इसकी जगह पर जो तुर्क्स है islamized तुर्क्स याने की islamic तुर्की rulers जो हैं वो आ जोके हैं और जो rulers हैं उन्होंने इस ताइम में कई सारे titles लिये जैसे कि Amir and Sultan ये सब titles ये लोग ले रहे थे दूसरी तरफ North India के अंदर जो powerful प्रतिहार kingdom था वो जो है उसका break up हो जाता है वो तूट जाता है गुर्जर प्रतिहार kingdom जब तूटा ये empire जब तूटता है तो जो political uncertainty है वो आ जाती है North India में क्योंकि North India के एक बहुत बड़े strong empire को लोगों ने देखा कि वो अब बिखर रहा है और अब क्योंकि North India में एक central administration की कमी है तो कौन जो है यहाँ पे dominating होगा, कौन यहाँ पे rise करेगा इस चीज को लेकर के काफी struggle शुरू हो गया इसमें जो हमारा काबुल, कंदाहर का इलाका हुआ करता था जो की आपके अफगानिस्तान वाले पार्ट में चला जाता है और उसके आसपास की जो neighboring areas है जिसमें की south का पार्ट आ जाता है जिसको की जाबुल या जमिन दावार कहा जाता था उस area पर जो है considered पार्ट जो था अलहिंद का या उस टाइम के इंडिया का till the end of the 9th century वहाँ पर आप देखेंगे कि चीजें बहुत तेजी से बदल जाएंगी क्योंकि ये जो हिस्सा है इसके ओपर Islamic rulers का कबज़ा बढ़ रहा है हुआ ये था कि 9th century के अंति तक आते आते जो ट्रांस ओक्सियनिया और खुरासान का इलाका था और साथी जो इरान का इलाका था वहाँ पर जो समानित्स नाम के इरानियन्स थे उनका रूल था तो वो इलाका सामनेत नाम के रूलर सके दोरा इरानियन के दोरा रूल किया जाता था लेकिन पिर इनकी जो बैटल है वो नौन मुसलिम तुरकिश ट्राइबसमें जे शूरू हो जाती है तो आप यह देखेंगे कि यह जो ट्रांस ओक्सियनिया वाला इलाका है इसको लेकर के मेभी यूचेट कन्फियूज वट इस दिस यह जो ट्रांस ओक्सियाना और खुरासान का इलाका है यह सेंट्वल एशिया का एक बहुत इंपोर्टन्ट हिस्सा था इसके अंदर आपके जो है किर्जिस्तान, कजाकिस्तान वो सारे जो देश हैं वो आ जाते थे तो ये एक बड़ा ही इंपॉर्टन्ट जो है स्ट्राटिजिक लोकेशन पर ये एरिया आ जाता था और बाकि आपका इरान का जो इलागा है वहाँ पर भी आप देखेंगे कि सारी चीज़े बदल रही हैं और पुराने समय से जो चलता हुआ इंपायर है जिसके अपना एक रिलीजिन जिसका अपना एक अलग कल्चर था वो भी बदल रहा है उसमें भी हमें चेंजिस देखने को मिल रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि कई सारे बदलावों के बीच में ये एरिया था तो जब भी आपको ये वर्ड आगे रिपीट होगा ट्रांस ऑक्सियाना तो आपको इसका मतलब क्या समझना है कि इसका मतलब है कि वो इलाका है जिसमें की बहुत बड़ा इलाका जो है सेंटल एशिया का आ जाता था जिसके अंदर उस्बेकिस्तान तजीकिस्तान यहाँ पे मैं लिख देती हूँ उस्बेकिस्तान ठीके और साउथ का जो किरजिस्तान था कजाखस्तान था ये सारे इलाके जो है वो आ जाते थे तो ये सेंटरल एशिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा था इरान का इलाका भी इसमें शामिल है ठीक है इरान का इलाका भी जो है वो समानित्स के द्वारा रूल होता था तो इनकी जो बैटल है वो बार बार नौन मुसलिम तरकिश ट्राइपस्में के साथ होती रहती थी और नदरन और इस्टरन फरंटियर पे इनकी लड़ाईयां चलती रहती थी इसमें एक नए प्रकार के सोल्जो थे जो की ग्रो होते हैं जैने गाजी के नाम से जाना गया तो इनका जो काम था वो ये था कि ये धर्म के लिए और धर्म को स्थापित करने के लिए ही आए हैं इस दुनिया में दे वर लाइक बॉर्ण फॉर स्ट्रगल्ड फॉर रिलीजन और हमारे जो ये इलाके की हम बात कर रहें सेंट्रल एशिया में उस पर्टिकुलर एरिया के अंदर स्टेट की सेफटी और धर्म की सेफटी उसको आगे बढ़ाने के लिए ये आये थे तो गाजी जो हैं इनका जो हैंकी रेगुलर आमीज होती थी और ये जो आमी को पेमेंट करते थे वो प्लंडर के थ्रू करते थे तो इनका में जो काम था वो प्लंडरिंग था अलग अलग जगा जाना प्लंडर करना और टाकों की तरह जाकर के समानों को लूटना तो लूट मार ये लोग बहुत जादा करते थे तो जो गाजी थे गाजी जो है वो एक missionary fighter की तरह आ गए थे and missionary जो activities करते हैं यानि कि एक धर्म को फैलाने के लिए तेजी से कहीं जाते हैं और fighting करते हैं उस तरीके के ये लोग थे तो इसमें अल्पतिगिन एक समानित गवर्नर थे जिन्होंने जो है आप मानके चलें की he was a Turkish slave तो जो ये अल्पतिगिन जो समानित गवर्नर थे इनमें एक Turkish slave हुआ करते थे तो इन्होंने एक independent kingdom शुरू किया इस kingdom का नाम जो है इन्होंने जो है गजनी के साथ चोड़ करके रखा गजनी इसकी capital है तो if this is the map of India यहाँ पे आपको कहीं पे गजनी देखने को मिलता है तो गजनी जो है वो था तो अब यहाँ पे जो समानित kingdom है वो बाद में end हो जाता है और इसको जो गजनवित्स थे जो की गजनी kingdom से जुड़े हुए हैं वो उसको take over करके आगे बढ़ाएंगे और Islamic lands को defend करेंगे Central Asian tribesmen से उसको बचाएंगे और Islamic land को आगे grow करेंगे तो इसमें जो सबसे बड़े जो लीडर निकल के आते हैं इस जगह से वो थे महमूद आफ गजनी जिसें hero of Islam भी कहा जाता है तो hero of Islam he was known as hero of Islam महमूद आफ गजनी 998 से 1030 AD के बीच में इन्होंने अपनी शुरुवात की थी और वो centration जो तुरकिश tribal invaders थे जो की जान भूश करके Islamic इलाका जो था इनका उस जगह पर Islamic state पर जो है हमला करते थे और बार बार इन लोगों को तंग करते थे इन सभी तुरकिश tribal invaders से महमूद आफ गजनी ने काफी अपने empire को बचाया और जो ये खुरासान वाला इलाका था उसको जो है प्रोटेक्ट किया जादातर इनको closely associate करके देखा जाता है इरानियन spirit की renaissance के साथ जब इरान में एक पुनह जागरन का समय आ रहा है जिसमें की एक बहुत ही बड़ा एक आपको देखेंगे एक water mark आपको देखने को मिलेगा फिर्दौसी के शाह नामा के अंदर तो फिर्दौसी जो है ये एक बहुत बड़े literature थे एक बहुत बड़े कवी थे ये poet थे और इन्होंने अपने शाह नामा में अपनी इनकी रचना का नाम है जिसमें काफी कुछ बताया है कि किस प्रकार से renaissance हुआ करता था और Iranian spirit जो है वो कैसे grow हो रही थी एरान के अंदर किस तरीके से जो है एक Islamic धर्म का और Islamic idea का growth हमें देखने को मिलता है फिर दौसी जो है वो महमूद के राजकवी थे वो उनके राजदर्बार में रहा करते थे और महमूद जो है वो ना सिर्फ कोई एक आप उनको इस तरीके से देखेंगे कि प्लंडरिंग कर रहे हैं और यहां वहां जा रहे हैं और बहुत बड़े इलाके को कबजा करने की कोशिश कर रहे हैं तो वहां आप इनको देखते हैं कि यह बहुत जादा furious type से फैलना चाहते थे और इसलाम को फैलाना भी चाहते थे तो यह बहुत जादा patronage भी देते थे literature को और art को तो अब क्या हुआ कि जो तुर्की rulers थे और जो तुर्क से जिसमें की ट्राइबल्स लोग भी आ रहे थे धीरे धीरे उन लोगोंने भी इसलाम को समझ लिया और जो Persian culture है उसमें वो घुल मिल गए और वो लोग इसलामाइज़ हो गए, पर्शिनलाइज़ हो गए अब जो है उनके अंदर एक Iranian patriotism ग्रो हुई यानि की इरान को लेकर के एक देश भक्ती की जो भावना होती है वो आ गई उनका जो Persian language है और culture है वो उनके लिए काफी important हो गया और उसकी protection भी इनकी duty हो गई क्योंकि गजनवित्स जो है उनका empire जो main पर्शिया और उसके आसपास के इलाके हैं उसी में फैला हुआ था जब भी यहाँ पर हम पर्शिया बोलते तो पर्शिया का मतलब है इरान ठीक है you should understand that Persia means एरान तो जो एरान और उसके आसपास के इलाके हैं मतलब जैसे की हम यहाँ इंडिया में तो यह इंडिया हो गया पिर यहाँ पर पाकिस्तान आ जाता है फिर उपर अफगानिस्तान फिर इधर इरान आता है तो इरान और इंडिया के बीच में ये दो कंट्री जोर आपको देखने को मिलती है अफगानिस्तान और पाकिस्तान तो इरान के साथ तो इंडिया का ट्रेड बहुत पुराने समय से होता ही था इरानियन कॉंटाक्ट तो ह हमारे बहुत पुराने हैं, एंशेंट हिस्टी से ही हम देखते आए हैं, जब मौरियन काल था, तो मौरियन इंपायर के समय भी एरान से हमारा काफी व्यापार था, तो अब जो है, इनके लिए ये जो कल्चर है, उसको प्रोटेक्ट करना और अपना पॉर्शियन आर्ट उसक खुद कलेम करते थे कि वो जो इरानियन राजा हैं, उनके अंदर जो लेजेंड हैं, अफ्रासियाव, उनहीं के डेसेंट के हैं, उनहीं के वनशत से ये आ रहे हैं, और महमूद ने सत्रा बार भारत में रेड डाली थी, और सत्रा बार भारत के अंदर जो है, यहां आ करके रेड करके डिरेक्टली जो हिंदु शाही रूलर्स थे उनके खिलाफ अटाक किया और उनको हराया भी था और स्पेशली जो पार्ट था उस टाइम में पेशावर और पंजाब का वहां पे हिंदु शाही राजा रहा करते थे और उनको कई बार जो है महमूद ने हराया और काफी जादा यहां के जो रूलर्स हैं धीरे धीरे महमूद से तंग आने लग गए थे क्योंकि रिपीटेड रेड्स की वज़े से आमी के उपर और जो है अजान और माल का काफी जादा एक हानी जो हो जाती है इसके बाद आप देखेंगे कि जो काबल का और जलालबाद का जो एरिया था उसे गजनी के अंदर मिला लिया गया और ये बहुत बड़ा इलाका था और इंडिया के काफी करीब ये जो है पहुँच गए थे इसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया जो हिंद शाही इलाका था यहां पे जैपाल थे जो कि एक शाही रूलर थे और वो इस फ्यूरियस बाटल में हार गए थे इस हार के वज़े से मतलब वो इतने दुखी हुए थे कि उन्होंने मतलब सोचा कि उनकी जब जिन्दगी ही जैसे किसी काम की नहीं है और काफी दुखी होके काफी अपसिट होकर कि उन्होंने जो है अपने आपको जला लिया था उन्होंने अपने आपको सुसाइड मतलब उन्होंने कर लिया था एक बहुत बड़ी ये बैटल हुई थी जो कि पेशावर के पास हुई थी ये 1001 AD की बात है और जैपाल जब इसमें हार गए थे तो इस बैटल में मतलब उनको बहुत जादा एक सेट बाक मिला और ही वस लाइक वेरी अपसेट तो इसके बाद फिर एक बार बैटल हुई जो कि इंडस नदी के किनारे हुई थी और ये जैपाल के बेटे थे आनंद पाल उन्होंने इस लड़ाई में इस युद्ध में आगे चीजों को संभाला तो 1009 की बात है आनंद पाल अपने पिता की मौत का बदला भी लेना चाहते थे और महमूद को हरा देते हैं और इनकी जो नई कैपिटल है नंदन जो कि इनका एक पूरा एक एरिया था जो कि नगर कोट के आसपास का इलाका था और उनका फोर्ट भी था वहाँ पे उसके लोग इसके लिए को ये लोग डिवास स्टेटिट कर देते और सारा खतम कर देते हैं तो आप इसमे कि मौत के पीछे अगर कोई है तो वो एक्चिली में जो है महमूद ही है तो क्योंकि महमूद जो है यहां पर मेन वही थे जिनकी वज़े से यह सब कुछ हुआ था और महमूद एक रीजन माने जा रहे थे जैपाल के सुसाइट के पीछे तो इसलिए आनंदपाल वास वेरी के लिए तो वो हार जाते हैं और महमूद इस लड़ाई में जीत जाते हैं तो एक्चिली ही वास डिफीटेड और वेरी बैड सेट बाग ही नेवर इमाजिन की ऐसा कुछ हो सकता है और इस लड़ाई में आनंदपाल का जो है साथ भी दिया था दूसरे इंडियन रूलर्स ने राजस्थान और कनौज के रूलर्स ने भी इनका साथ दिया था तो जो दूसरे इंडियन रूलर्स ने आनंदपाल का साथ दिया था अब वो भी महमूद के दुश्मन आटोमेटिकली बन जाएंगे और अब महमूद उनके ऊपर जो है कबजा करने की कोशिश करने लग तो आप देखेंगे कि आनंदपाल जो है वो इस बैटल में हार गए और उसके बाद फिर 1015 में जो महमूद है अब वो आगे बढ़ते हैं और जो गंगा नदी का इलाका है और इंडो गैंगेटिक वैली का एरिया है वहां पर ये बहुत तेजी से जाएंगे और बहुत ही जाए जो है सीरियस इन्होंने जो है बैटल्स लड़ी एक्सपेडीशन किये काफी सारे इलाकों को लूटा भी और जो इंडो गैंगेटिक प्लेंज हैं वहां तक सीरीज ओफ इन्होंने जो है अटाक्स लाँच किये इन रेट्स और प्लंडरिंग की वज़े से जो बहुत जान और माल की हानी है वो देखने को मिली भारत में और इन रेट्स के वज़े से कई सारे जो है बड़े बड़े मंदिरों को इसके अंतर गत लूटा गया था तोड़ा गया था और कई सारे शेहरों को और लोगों को जो है यहां पे बहुत जादा प्रॉब्लम्स छेलनी प वो करनाज के खिलाफ रही जो कि 1018 AD में रही इसमें कहा जाता है कि करनाज और मतुरा दोनों को ही लूटा गया था और फिर सोमनाथ है गुजरात में 1028 में वहां पर भी जाकर के रेड डाली गई थी और वहां पर जो शिवलिंगम है उसको तोड़ दिया गया था और भी कई स सारे मंदिरों को तोड़ा गया था और उसके बाद जो शिवलिंगम है उसको तोड़ करके इसके हिस्सों को वो वापस गजनी अपने साथ लेकर के लोट गए थे और वो लोग जो है फिर वापस उन सारे टुकरों को लेकर के रखते हैं और गजनी में जब वो रिटर्ण इंडिया की जो आमी है और बाकी जो पैसा बेगरा है वो सब एक्जास्ट हो चुका है और कहीं न कहीं भारत के जो रूलर्स हैं वो इस चीज़ को समझ नहीं रहे हैं कि एक कॉमन एनमे के खिलाफ उन्हें साथ में आने की जरत है आवश रखता है कि वो एक जो है नैशनलि और महमूद्स थे इन्होंने जो कंकिस्ट किया इन्होंने पंजाब का और मुल्तान का इलाका कंप्लीटली जो है अपने अंडर कंट्रोल में ले लिय और यहां का सारा जो काम करने का तरीका है जो पुरी तरह से बदल दी थी अब महमूद की फिर डेथ हो जाती है और महमूद की डेथ के बाद यह जो इनका पावरफुल इंपायर बनाया गया था यह जैसे कि हम सेल्जुक इंपायर कहते हैं यह जो है आप देखेंगे कि चीजें इसमें काफी बदल जाएंगी और जो अब सेल्जुक इंपायर है इसमें जो है वो सारा इलाका आ रहा है जिसमें की सीरिया, इरान, जो ट्रांस आकसियाना है ट्रांस आकसियाना मतलब जो मैंना भी आपको बताया किरजिस्तान बेगेरा जो सारे इलाके हैं तुर्कमेनिस्तान, किरजिस्तान और सारा जो गजनवित्स का पूरा इलाका खुरासान का पूरा इलाका था ये सारा जो इलाका था वो इनके खुरासान के पूरे इलाके में इनका कंट्रोल हुआ करता था तो बाद में जो है मसूद जो की महमूद के बेटे थे एक बैटल होती है उसमें ये कमप्लीटली ही वास डिफीटेड और उसको फिर लाहौर भागना पड़ा था रिफ्यूज लेने के लिए धीरे धीरे ये इमपायर तूटने लग गया बिखरने लग गया श्रांग करने ल जिसे हम महम्मद गौरी के नाम से जानते हैं लेकिन महम्मद गौरी के बारे में हम जानेंगे और इस बीच में फिर कैसे दुबारा फिर ये जो इसलामिक इलाका है उस पर महम्मद गौरी ने जीत हासिल की और गजनी को दुबारा कैसे कंट्रोल किया वो कहानी भी हम समझे लेकिन इस बीच में राजपूत स्टेट्स की क्या हालत थी राजपूत क्या कर रहे थे और इनके बीच में किस तरीके की कंडीशन्स थी ये हमें समझना है क्योंकि जो प्रतिहार इंपायर था इसमें कई सारे नंबर आफ राजपूत स्टेट्स जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपस में बढ़ चुके हैं तूट चुके हैं और एक दूसरे से काफी जेलिसी भी रखते हैं और ये जेलिसी ही इनकी हार का कारण बन जाती है इसमें कुछ most important जो थे उनको हम देखें अगर तो इसमें जो है गहदवलास थे कन्नौज के कन्नौज के रूलर थे दिन परमार्स जो है वो मालवा में थे चौहान अजमीर में थे तोमर दिल्ली में थे चंदेलास जो है बुंदेल खंट के इलाके में थे काल चुरिया जबलपुर और सेना जो है बेंगॉल में थे इसमें जो गहदबार थे इनका जो गहदबार किंडम था वो मुंगेर जो है बिहार का वहां से लेकर के दिल्ली तक पूरा एक्स्टेंड करता है तो दिल्ली से मुंगेर तक ये जो है एक्स्टेंडेट थे जो चौहान थे उनके अंदर जो है कई सारे रूलर्स सर्व करते थे गुजरात के इनका कैपिटल जो है नादॉल में था और 10th सेंचुरी के एंड तक ये काफी तेजी से ग्रो भी हुए थे इस पूरे डाइनस्टी के जो सबसे बड़े राजा थे वो थे विग्रहराज और इन्होंने चित्तौर का इलाखा एक्चुली में कैप्चर किया था और अजमेर में जो है वो स्टाबलिश हुए थे अजमेर को अजय मेरू के नाम से भी जाना जाता है अजमेर को इन्होंने अपनी कैपिटल बना लिया था और काफी अच्छे से अजमेर को इन्होंने ग्रो किया था अब हम देखते हैं कि फिर बाद में इन्होंने अजमेर में एक संस्कृत कॉलेज भी बनवाया था एक लेक है वहाँ पे अना सागर लेक वहाँ पे इन्होंने एक लेक भी बनवाई थी फिर्थवी राज थर्ड जो है ये बहुत इंपॉर्टन पेमस जोहान डूलर्स थे इन्होंने बहुत ही कम आयू में 11 साल की छोटी सी आयू में ही जो है अपने थ्रोन पर कबजा आप कह सकते हैं की कबजा नहीं बड़ उस चीज को समभाला और काफी समझदारी से उसे आगे बढ़ाया तो ये समय था 1177 का जब ये चीजें होती हैं और उसके बाद इन्होंने एक्सपेडिशन के बुंदेन खंड के खिलाफ बुंदेन खंड के इन्होंने अपने अंडर कंट्रोल में लिया और इसकी कैपिटल उस्टाइन महोबा में थी चंदेल रूलर्स जो थे महोबा के ऐसा कहा जाता है कि उनको इस लड़ाई में सपोर्ट किया जा रहा था जैचंदर के द्वारा जो कि कन्नौज के राजा थे और जो राजपूत स्टेट्स थे वो अपने आपको ग्रो करना चाते हैं लेकिन जब वो एक्सपेंसेज उसमे बाहर इन्वेट करें बाहर का इलाका जो है वो जीते जबकि वो जो उनकी राइवल्री है वो इंटर्नल राइवल्री है जिसकी वज़े से ये जो है ये बाहर नहीं जा रहे हैं और इसी वज़े से जो गजनवीज थे जो कि पंजाब की तरफ से आगे बढ़ते हुए आ र स्टेशन नहीं है इसलिए ये लोग जो है बार बार आते थे भारत को लूटते थे और उज्जेन तक के लाके में लूट मार करके ये लोग पर चले जाया करते थे अब राजपूत सोसाइटी जो है वो कैसी थी और इसमें किस तरीके की चीजें थी इसको हम समझेंगे यहां किस तरीके से मतलब चीजें चल रहे हैं अभी हम लोग जो पार्ट कबर करें इस प्रॉम दी अर्ली मेडिवल इंडिया ठीक है इसके बाद फिर हमारे दो और इंपोर्टेंट हिस्से आएंगे जिसमें हमारा देली सल्तनत आएगा बेसिकली और फिर मुगल एंपायर और व इसमें मुहमद इम्रान आपने कहा है अर्ली मेडिवल में जो तीन डाइनस्टी के बारे में हैं आपने नहीं कहा हाँ यह जो है यह हम लोग कवर कर चुके हैं जो रिपर टाइट स्ट्रॉगल था करनौज के लिए जो युद्ध था उसमें हम उस चीज को आल्रेडी कवर क चुके हैं बहुत सारे स्टूडेंस यो कि इस सीरीज में हमारे साथ नहीं जुड़े हैं वो पिछले तीन चार्ड लेसंस जो हूए हैं वो शायद नहीं देख पाय होंगे तो अगर आपने नहीं देखे हैं तो इसी पर्टिकुलर चानल की प्लेडिस्ट में आप देखिए क्योंकि अभी हम लोग जो chapter cover कर रहे हैं ये chapter number 5 है सती शंद्रा का इसके पिछले जो lessons है वो हम cover कर चुके हैं तो आप उसको देखिए एक बार और फिर आप जो है मेरे ख्याल से ये doubt से निकल पाएंगे बाकी और कोई question होता है तो आप पूछ सकते हैं महमूद प्रॉपर कहां से था ये भी question पूछा गया है तो महमूद जो है वो गजनी से ही था और उनका कोई ऐसा अलग से रूट बनाने की भी जरुरत नहीं है क्योंकि गजनी एक इंडियन सब कॉंटिनेंट के बहुत ही नेबरिंग पार्ट पर ही स्थित है तो जरुरत नहीं है कि बहुत ज़ादा मेहनत करनी पड़े और अलग से कोई रास्ता बनाना पड़े इसके लिए क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर आप देखें मैप में यह है गजनी तो यहां से अगर भारत आना है तो यहां पर कई सारे passes है और वो sufficient है तो इसमें कोई अलग से नया रास्ता create करने की इसमें जरुत नहीं है ठीक है और इसमें जितने भी जैसे कि यहां पर एक और question मैं देख सकती है मुहम्मद का है कि सोमनात पर attack क्यों किया था और इसके main reason क्या थे लेकि main reasons जो हैं वो दो हैं पहला तो जब भी किसी भी इलाके पर attack हो रहा है या किसी भी temple पर attack हो रहा है तो यह सिर्फ religious reasons से नहीं है religious reasons तो थे ही लेकिन इसके अलावा सबसे बड़ा जो reason है वो यह कि कभी भी कोई जो capital होती है या temple होती है वो राजा की power को दर्शादी है कि ruler कितना जादा बड़ा है जो राजा जितना बड़ा है जितना important है उसका जो मंदिर होगा वो उतना ही विशाल होगा उतना ही बड़ा होगा और उतना ही जो है उसमें धन होगा तो एक बार को अगर temple का attack देखते हैं या किसी भी capital का attack हम देखते हैं तो वो राजा को challenge करना उसकी authority को challenge करना और उस particular ruler के खिलाफ जाना इसको दर्शाता है इसलिए that's why वो attack कर रहे थे उसके बाद और मैं questions देख सकती हूँ यहाँ पर कि यह invade क्यों कर रहे हैं तो मैंने आपको बताए religious reasons और political reasons दोने हैं यह muslim धर्म को भी पैलाना चाह रहे हैं और इंडिया को जीतना भी चाह रहे हैं ठीके? And thank you so much Nisar for your beautiful comment अच्छा कई सारे students जो है comments जब करते हैं तो मैं आपको बता दूँ guys जब भी मुझे आपके answers देखने होते हैं तो या questions देखने होते हैं आपके जो भी आप लोग बोलते हैं comments में तो उसके लिए मुझे थोड़ा वीडियो को रोब करके जैसे अभी हमने break लिया है अभी मैं comments पढ़ रही हूँ तो अगर कभी मैं discussion करती हूँ और आपका कोई question ना देख पाऊँ आपका कोई सवाल ना देख पाऊँ या आपका कोई comment मुझे मिस्स हो जाए तो ऐसा नहीं कि मैंने उसको ignore किया है आप ये समझे कि actually मैं मैं जब slides पढ़ती हूँ और आपके साथ discussion कर रही होती हूँ तो इस time मैं comments नहीं देख पाते हैं तो हमारे पास ना साथ-साथ देखने का option नहीं होता तो हमें phone से अलग से open करके tab फिर हम आपके comments पढ़ते हैं इसलिए अगर कभी भी ऐसा लगे आपको कि आपके कोई doubts है तो आप comments में लिख दिया करें और जैसे ही हम लोग जैसे रुकेंगे topic cover करके break लेंगे तो फिर मैं जब आपके comments सारे पढ़ती हूँ तो उस time में मैं आपका doubt देख पाऊंगी ठीक है और फिर मैं आपके doubts का answer कर पाऊंगी ओके ओके welcome मोहमद ओके ठीक है I hope सभी doubts clear हो चुके हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम और next part पर जो है चीजों को discuss करते हैं तो अब तक हमने जो part cover किया है इसमें हम overall understanding ले चुके हैं चीजें कैसी थी तो राजपूत society जो थी इसका अगर हम देखें the basis of राजपूत society इसमें आप देखें ये एक clan है clan का मतलब क्या होता है particular group है और इसको ले करके कई सारी बाते हैं यहां मैं आपको सभी को एक चीज समझाना चाहूंगी कि जब हम early medieval Indian history देखते हैं तो इसको ले करके कई सारे students के अंदर एक रोश एक जो है गुस्सा भी देखने को मिलता है क्योंकि कई बार वो उसको religiously समझने की कोशिश करते हैं या religious lines पर उसको पढ़ने की कोशिश करने लग जाते हैं या अपने personal level पर उस चीज को सोचते हैं तो तब आपको यह चीज थोड़ी सी you know problematic लग सकती है उसमें आपको conflict हो सकता है कुछ चीजों में हम दोनों के बीच में भी conflict हो सकता है आपको सकता है कुछ चीजों से आपको लगे कि जो मैं कह रही हूँ आप इस चीज से सहमत नहीं है तो हाला कि उसमें कोई दिक्कत नहीं है बट यहां मैं आपको बताना चाहूंगे कि जब भी हम कुछ पढ़ रहे होते कोई topic होता है तो वो मेरी personal राय नहीं होती या personal opinion नहीं होता मतलब जो हमारे historians ने मैं जस्ट उसको explain कर रहे हूँ तो राजपूत रूलर्स के बारे में भी कई सारे historians ऐसा लिखते हैं कि इनके origin को लेकर के चीज़ वड़ी conflict में है कि basically कैसे origin हुआ इसको लेकर के कई सारी बाते कई सारी theories है तो इनको अगर आप देखे तो land से इनकी attachment फैमिली से इनकी attachment इनका मान, सम्मान यह सब राजपूतों के characteristics थे बहुत ही brave और बहुत ही जादा वीर और friendly relations maintain करते थे काफी honest होते थे काफी brave होते थे तो आज भी जो है राजपूतों की जब भी बात होती है तो यह माना जाता है कि यह राजपूत स्टेट जो है उसे राणा या रावत जो है वो रूल किया करते थे और वो अपने chiefs के साथ यानि कि अपने अंदर जो उनकी authority होते हैं officers होते हैं मिल करके समहला करते थे तो राजपूत जो है वो war को एक खेल की तरह मानते थे इनके लिए बड़े से बड़ा युद्ध जो है एक खेल की तरह था जिसे कि वो sport की तरह असपे खेलते जीत लेते थे land के लिए जो एक struggle होती है cattle के लिए जो struggle होती है उसी वज़े से continuous warfare होती रहती थी और various राजपूत states के बीच में आपस में भी लड़ाईयां चलती रहती थी यह हिंदूइज्म के champions माने जाते हैं और इन्होंने जैनिस्म को भी patronize किया उन्होंने कई सारे donations और land grants दिये थे ब्राहमन्स को और मंदिरों को और माना जाता है कि यह protectors है हिंदूइज्म के हिंदूओं की तरफ से main defenders है और जो privileges है ब्राहमन्स की उसको लेकर के इन्होंने काफी protection दिया caste system को भी बढ़ावा दे रहे थे कही न कहीं अगर देखे तो यह बहुत equalist nature के नहीं है caste discrimination and gender discrimination आपको इसमें भी देखने को मिलेगा जिसमें आप महिलाओं को लेकर के एक suppression देखेंगे बहुत सारे अलग-अलग प्रकार की चीज़ें आप देखेंगे जो की महिलाओं के खिलाफ है और इतनी empowering situation नहीं है जैसे की सती system का हो जाना या महिलाओं को politically, economically rights ना देना, जादा उनको पढ़ने लिखने के अधिकार ना देना परदा system जो है रखना और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो की आप देखेंगे की जो की anti feminist जो है आपको नेजर की मिलेंगे एक बार आप इस map को analyze कर सकते हैं तो यहां पे आप देख सकते हैं कि कि लाहौत तो यहां आप देख सकते हैं तो यहां अभी हम इसमें देखेंगे किस पर कजनी का इलाका है। जो का इलाका है कैसे यहां से अटाक होगा तो temple architecture actually में समय में बहुत तेजी से ग्रो हो रहा था तो 8th century के बाद आप देखते हैं कि बहुत तेजी से 10th and 12th century के बीच में मंदिरों का विकास बहुत जादा तेज हुआ और जो temple building activity है North India की वो अपने climax पहुँच गई इसमें जो North India के जो temple architectures हैं उनको हम the nagar style of temple architecture कहते हैं इसके अंदर भी 3 और sub parts है Do you know the 3 sub parts of nagar style of temple architectures अगर हम इसको देखें तो east, central and west ये 3 हिस्सों में अलग-अलग type के schools थे जो develop हुए तो अगर ये 3 sub parts का आपको याद हो तो temple architecture मैंने आपको नेतन सिंग घानिया के course में भी पढ़ाया था तो सबसे पहले western side में जो था, वो था सोलंकी school of temple architecture जो की nagar style का ही एक sub part है सोलंकी school of temple architecture में आप देखेंगे कि मंदिरों के अंदर सूर्य कुंड बनाया जाता था और बहुत अच्छे से मंदिरों के अंदर जो है एक particular जो है एक ऐसा step well के जैसा एक area होता था जिसमें छोटे-छोटे मंदिर जो है steps पर भी बनाये जाते थे और बाकी के दो कौन से थे ? who will tell me ? okay I can see comment section में yes हां यहां पर एक question है कि caste system जो है कहां से grow हुआ था ? caste system बेसिकली जो है लेटर वैदिक एरा में हम देखते हैं इसको grow होते हुए caste is based on profession यानि कि आप कौन सा particular profession follow करते हैं ? यह सबसे जादा rigid हुआ था गुपता एरा के टाइम में क्योंकि जब foreign invasions इंडिया में जादा होने लग गए थे ? तो गुपता एज में caste system काफे rigid हो गया था ? हाना कि इसकी शुरुवात लेटर वैदिक एरा से ही हो चुकी थी ? यानि कि अगर हम इसको पूरी तरीकी से properly देखें तो इट वाज आफटर 1000 BC और प्रॉपर डेवलाप्मेंट हुआ अराउंड आपका 600 BC और बहुत ही जादा जो है डिजिट कंडीशन में आया जब गुपता रूलर्स इसमें रूल करते हैं इंडिया पे और इसके अलावा हाँ नागर स्टाइल येस तो नहीं नहीं ट्रवीडियन स्टाइल इस दे रॉंग आंसर देखे द्रवीडियन स्टाइल जो है दाट इस इन दे साउथ हिंडिया ठ तो ध्यान रखिए कि चलो मैं एक और बता देती हूं आपको सेंट्रल वाला बता देना तो थ्री सब पार्ट्स थे यहां पे जो चंदेला रूलर्स थे वो इसको पैटोनेज दे रहे थे जिसमें आपको काफी सारे अलग-अलग पार्ट्स देखने को मिलते हैं एक्चुल जो वो पसंद करते हैं जो वो खुद जो बता है और बता देखो के आपको आपको की आपको देखने को मिलते हैं तो खजुराहो टेंपल में आप काफी erotic sculptures देखते हैं और काफी जादा different kind of उसमें जो architectures हैं उसका हमें निर्मान देखने को मिलता है तो एक और जो है वो है खजुराहो स्कूल मुझे लेकिन किसी ने भी right answer नहीं दिया तो I don't see right answer from anyone no problem तो सोलंकी स्कूल, खजुराहो स्कूल and उडिसा स्कूल ये तीन स्कूल्स थे जो की हमारे नागर स्कूल आफ टेंपल आकिटेक्चर के अंतरगत आते हैं और इन तीनों स्कूल्स के अंदर जो है अलग-अलग प्रकार के शिखर्स और स्टाइल्स देखने को मिलते हैं जिन लोगों ने ख्लासेज नहीं देखी हैं नितिन सिंगानिया वाले कोर्स की वो देख सकते हैं तो जो नागर स्टाइल आफ टेंपल कंस्ट्रक्शन है उसमें हम देखेंगे कि इसके जो में कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं वो खास इसमें जो बाते थी वो थे spiral roof जो की बहुती टॉल है और curved है और ये जो है ये गर्बग्रिया के ऊपर है वाट इस गर्बग्रिया ये main ऐसा एक room है जो की जो dt है मतलब जो की main dt है वो उनका कमरा होता था और माना जाता था कि ये जो सबसे main shrine है उसके उपलक्ष में बनाया जा रहा है जैसे कि अगर मान लीजे कि अगर Krishna temple है तो गर्बग्रिया में Krishna की मूर्थी होगी उसके अलावा subsidiary steins भी हो सकते हैं तो उसमें दूसरे gods की भी मूर्थियों को रखा जा सकता है लेकिन जो गर्बग्रिया है उसमें जो main principal deity है उनकी मूर्थी रखी जाती थी और एक मंडब जो है वो added था to the sanctum sanctorum sanctum sanctorum का मतलब गर्बग्रिया होता है और sanctum sanctorum या गर्बग्रिया जब भी लिखते तो ये एक ही बात है और मंडब का मतलब होता है assembly hall so assembly hall means जहां पर जो सारे दर्शनार्थी आते हैं वो लोग एकटा हो सकें और दर्शन करने के लिए वहाँ जोड़ सकें तो यहां आप देखेंगे कि मंदिर को बहुत high wall से enclose किया जाता था और इसके gates भी हुआ करते थे तो बड़े बड़े wall और gates को use करके मंदिर को enclose किया जाता था तो example के लिए जिसकी खजुरा हो जो कि मंदिर प्रदिश में थे भुवनेश्वर उडिसा में जो temple है खजुरा हो मंदिर भुवनेश्वर मंदिर परसवनाथ temple, विश्वनाथ temple, किंद्रे महादेव temple जो खजुरा हो का है और कुछ दूसरे मंदिर जो इस period में है उसमें लिंगराज temple 11th century में बनवाया गया था उडिसा में जो sun temple है कोनाक का वो 13th century में बनवाया गया था और सबसे famous जो जगरनाथ temple है पूरी का वो भी इसी period में बनवाया गया था जो राजपूत रूलर्स थे वो आर्ट और लेटर्स को काफी patronize करते थे यानि कि आप देखेंगे कि इन लोगों का सिर्फ expansion पर ध्यान नहीं है आर्ट, कल्चर, पेंटिंग, साकिटेक्चर, महल, फॉर्ट, ये सब भी ये लोग बनवाते थे तो इनकी कई सारी समय में कई सारी रचनाएं हमें देखने को मिलती हैं जैसे कई सारी किताबे हैं, कई सारे plays हैं जो की संस्रित में लिखे गए थे इस period में और इनके patronage में वो काफी तेजी से develop हुआ वास्तूपल जो हैं इस time में एक famous minister हुआ करते थे जो की चालुक्यन ruler के अंदर रहा करते थे चालुक्यन ruler भीम जो हैं वो इस time में थे, गुजरात है तो ये बहुत बड़े एक writer थे और इन्होंने बहुत सारी अच्छी अच्छी रचनाएं लिखी थी और इन्होंने कई सारे beautiful jain temple जो हैं बनवाए थे जिसमें से एक बहुत ही beautiful jain temple है जो की माउंट आबू में हमें देखने को मिलता है उजयन और धारा का जो इलाका है ये परमा रूलर्स की capital था और ये बहुत important trading centers भी थे उस time में संस्कृत learning के भी ये center थे तो आप देख सकतें कि राजपूत रूलर्स संस्कृत को भी patronage दे रहे हैं और संस्कृत literature को भी आगे बना रहे हैं अपबरंश और प्राकरत जो है इसमें हम देखते हैं कि ये वो भाशाएं हैं जो इस region में उस time में use होती थी और modern जो North Indian languages हैं जिसमें हम Hindi, Bengali, Marathi का जो rise है वो देखते हैं वो इसी समय में हुआ तो आप देखते हैं कि basically इसे हम कहते हैं Indo-Aryan languages तो Indo-Aryan languages के तीन हिस्से हैं basically तो इसमें हम सबसे पहले जब इसको early time में देखते हैं तो इसमें सिर्फ Sanskrit थी उसके बाद medieval time में इसमें फिर प्राकरत आ जाती है और फिर modern जो time है Indo-Aryan language का जो कि around 12th century AD देखने को मिलता है उसमें आपको Hindi, Marathi, Bengali ये सब जो modern आजकल की जो भाशाएं आप भारत में नौर्थ इंडिया में सुनते हैं उनका development हुआ Early, medieval and modern Indo-Aryan languages इसको हम कहते हैं तो early में ध्यान रखिये कि Sanskrit है और medieval में प्राकरत है यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है प्राकरत और modern में जो है Hindi, Bengali और Marathi है Indo-Aryan language family खुद एक बहुत बड़ी language family का हिस्सा है जिसे हम Indo-European language family कहते हैं ये एक बहुत बड़ी language family है एक बहुत बड़ी language की ये भाशा है तो Indo-European language family अब हम जो है बात करेंगे जो Turkish conquest हुआ North India में तो इसमें आप देखेंगे की एक process है interaction का between Islam and Hindu religion और जो society थी इसमें आप देखते हैं की जो गजनवित conquest है वो होता है और वो पंजाब तक हो जा रहा है तो पहले भी ये हुआ था पर बीच में इसमें कुछ दिक्कतें आई जब महमूद की death हो गई लेकिन अब दुबारा पंजाब तक इन्होंने control किया है लाहौर इनके Arabic और Persian language और literature का एक center बन चुगा था तो लाहौर एक बहुत बड़ा center है and middle of 12th century में आप देखेंगे की दो नई powers बहुत तेजी से grow हुई थी और इनकी जो है प्रामिनन्स हमें देखने को मिल रही है एक है खौरिजमी empire जो की इरान में बेस था और दूसरा था घुरीद empire जो की घुर यानि की नौर्थ वेस्ट अफगानिस्तान में बेस था ये आपके लिए बहुत important है क्योंकि यहीं से एक अगली नई battle की शिरुवात हम देखेंगे तो नौर्थ इंडिया के दूसरी तरफ हमारे जो rulers हैं वो चौहान हैं और चौहान जो हैं वो बहुत तेजी से grow हो रहे हैं इन्होंने कई सारे तुर्की rulers को मार डाला और इन्होंने राजिस्थान में जो भी तुर्की rulers invade करने की कोशिश करते थे उनको हटा देते थे और बाकी जो भी पंजाब साइट से कोई भी attack होता था तो चौहान उसको जो है control करते थे इन्होंने देली को capture किया था और इसको दिल्ली का ये कहा करते थे और तूमर से इन्होंने देली को capture किया था around the middle of this century और इसके बाद इन्होंने जो है अपनी power पंजाब तक expand की थी जब पंजाब में ये पहुँचे तो आप देख सकते कि पंजाब में जो है गजनविक भी पहुँचे हुए हैं तो इनकी अप डिरेक्टली गजनविक से गजनियों से लड़ाई शुरू होगी तो गजनी के उस समय में जो representative थे जो ruler थे वो थे मुहम्मद गौरी जिनका पूरा नाम है मुईजद्दीन मुहम्मद गौरी तो मुहिजद्दीन मुहम्मद गौरी या अगर आप शौर्ट में इसको गौरी भी बोलें तो ठीक रहेगा तो इनकी लड़ाई अप रत्विराज चौहान से होती है तो इनकी जो है लड़ाई हो रही थी कि जो ताबर हिंद का इलाका है उस पे उपर कौन क्लेम करेगा पहली जो battle हुई थी उसमें गौरी हार जाता है तो मुहिजद्दीन मुहम्मद गौरी की हार हो जाती है in the first battle of the Ryan इसमें जो घौरीद forces है घौरीद मतलब की जो घौर है ना उन्हीं को घौरीद बोला जा रहा है तो घौरीद forces के ही ये representative है मुहिजद्दीन मुहम्मद गौरी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसके बारे में मैंने जैसे कि आपको बताया कि जो घौरीद empire है जो नौर्थ वेस्ट अफगानिस्तान में बेस था तो आप ये देखेंगे कि जो मुहम्मद गौरी है इसमें हार जाते हैं और पृत्वी राज चौहान बहुत ही अच्छे से जीत हासिल करते हैं और पृत्वी राज चौहान ने ये जो इलाका था तबरहिंद का इसको जो है कैप्चर कर लिया है कंकर कर लिया है और बारा महिने तक इसको सीज़ करके अपने अंदर रखा गया है इसके बाद इनों ने जो है यहाँ एक कल्ती की आप कह सकते हैं कि प्रित्वेराद चौहन ने मुईजददीन मुहम्मद कौरी को हरा तो दिया लेकिन जिन्दा छोड़ दिया और जैसे कि एक शेर होता है उससे भी जादा खतरनाक होता है एक घायल शेर और प्रित्वेराद चौहन ने यहां पर यह चीज जो है यहां वो चुके उन्होंने प्रपोजल दिया कि तुम जो है पंजाब को छोड़ दो और पंजाब का इलाका जो की गुरीद रूलर्स की पोजिशन में है उसको छोड़ करके चले जाओ लेकिन मुईजद्दीन मुहमद गौरी ने इस प्रिपोजल को रिजेक्ट कर दिया अगले साल अपनी आमे को तयार करके वो वापस लोटा और सेकंड बैटल ओफ दरायन हुई 1192 में जिसके अंतरगर मुहमद गौरी की जीत होती है और मुईजद्दीन मुहमद ने इस जगह को कैप्चर फिर कर लिया होता है ये इंडियन हिस्ट्री का एक टर्निंग पॉइंट माना जाता है सेकंड बैटल ओफ दरायन क्योंकि यहाँ पर इसकी स्ट्रेंथ काफी बढ़ चुकी थी इनके जो फोर्से वैसे दोनों साइड में थे लेकिन आप देख सकते हैं कि इस बैटल में जो है मेंली जब यह लड़ाई होती है तो कैविलरी की लड़ाई होती है तो कैविलरी का मतलब होता है घुर सवार सैनिक तो दोनों तरफ के घुरसवार साइनिक लड़ रहे थे, चौहान की तरफ से भी साइनिक है और सुपीरियर औरगनाइजेशन था, स्किल, मूवमेंट, स्पीड, हर चीज का ध्यान था सबसे अच्छी बात यहां पर देखने को मिलते हैं कि घोड़े जो हैं उनको बहुत बढ़िया तरीके से प्रयोग किया गया है और जो तुरकिश केविल्री थी, उनके घोड़ों की नसल काफी अच्छी थी और घोड़े उनके काफी बढ़िया होते थे और मतलब उनकी घोड़े के उपर चल करके निशाना लगाना, युद्ध लड़ना इसके लिए उनको ये बड़े हैबीचुल भी थे तो उनकी हैवी केविल्री और सब चीजों के वज़े से जीत हासिल हो गई उनने और कई सारे इंडियन सूल्डर्स इसमें जो है मारे गए थे पृत्वी राच चौहान जो है वो यहां से निकलने की कोशिश करते हैं लेकिन इनको जो है सरवस्थी सिरसा के पास कैपचर कर लिया गया था और उसके बाद जो है तरकिश आमीज जो है इन्होंने जो हनसी का इलाका था जो किला था हनसी और सरसती वाला उसको जो है सिरसा वाला इलाका समान वाला इलाखा वो सारा इन्होंने capture किया और उसके बाद इन्होंने अजमेर में attack किया पत्विराज जो है उसमें उनको allow किया जाता है to rule over अजमेर इस time जो है कहा जाता है कि उन्होंने कुछ time rule किया लेकिन after this पत्विराज च्वाहन को मार दिया गया था and he was executed and इसके लिए भी कहा जाता है कि इसके लिए भी एक मतलब बहाना बनाया गया था कि उन्होंने कुछ conspiracy की है और फिर पृत्वी राज के जो बेटे थे वो उनके उत्रादिकारी बनते हैं अब ये जो पार्ट है ये बहुत conflict वाला पार्ट है इसमें आप देखोगे कि कई ही सारे इसको लेकर कहानिया और बाते हैं कुछ कहते हैं कि नहीं पृत्वी राज जोहान को battleground में ही मार दिया गया था कुछ का मानना है कि नहीं वो वहाँ से भाग निकले थे जैसे कि आप देखते हैं कि जब एक कहानी लिखी जाती है और एक historian जब किसी चीज़ को लिखते हैं तो कभी-कभी उसमें एक religious angle भी होता है और कई बार ये जो हिंदू होते हैं और हम सभी जो हिंदूों के अंदर जो भावना होती है वो इस चीज़ को लेकर के accept नहीं करना चाहते कि एक पृत्वी राज जोहान जैसे एक महान राजा जो है वो कैसे इस युद्ध में हार गए तो इस चीज़ को accept करना बहुत मुश्किल होता है जिसकी वज़े से historians इस चीज़ को अलग-अलग तरीके से लिखते हैं और इसमें आपने जो है सुनी भी होगी कविता जिसमें की चार अंगुल उपर जो है मच्चू को चौहान वाली लाइन आती है तो वो जस्ट एक कविता है इन रियालिटी ऐसा कुछ नहीं हुआ था तो ये आपको पता होना चाहिए कि ऐसी कविताएं होती है जिसमें की गलोरिफाइ किया जाता है रूलर्स को पर जरूरी नहीं है कि वो कविताएं पूरी तरीके से सत्ते हों तुरकिश कंकेस जो है वो अब आगे बढ़ता है और ये गंगा रिवर के पास तक पहुँच जाते हैं बिहार और बेंगॉल का जो इलाका है तो तराइन की युद्ध के बाद अब जो है मुईजद्दीन मुहम्मद गौरी जो है वो कजनी वापस लोटा क्योंकि वो काफी लंबे समय से कंकेस्ट कर रहा था और काफी लंबे समय से चीज़ों को देख रहा था अब उसे आगे की प्लानिंग करनी थी तो उसने इन सारी चीज़ों को खुद्ध बुद्धिन एबग के हाथ में सौंपा जो कि उनके सबसे ट्रस्टेट स्लेव थे और गवर्णर थे तो स्लेव जो है अब जो है डूल करेंगे इंडिया पे और स्लेव डाइनस्टी के शिरुवात हो जाएगी तो स्लेव डाइनस्टी क्यों हम इसे कह रहे हैं क्योंकि स्लेव जो है वो यहां पे ruler, सुल्तान के रूप में हमें देखने को मिलते हैं basically एक slave जो है वो ruler कैसे बन सकता है एक जो दास है वो राजा कैसे बन सकता है क्योंकि एक दास के अंदर अगर उसके अंदर personal capabilities हैं qualities हैं और Islam क्योंकि equality के concept को follow करता है तो वहां पे वो लोग slave को राजा भी बनवा देते थे बलकि slave से अपनी बेटियों का विवा भी करवा देते थे कई बार सुल्तान तो जैसे कि हम देखते हैं कि अलाउदिन खिलजी का विवा जो है करवा दिया गया था तो ऐसे ही बहुत सारे slaves थे जिनको की आगे हम उनका development देखेंगे और अगले दो सालों तक जो तुर्क्स हैं उन्होंने अपर दोआप का जो इलाका है यानि कि गंगा यहुना दोआप का जो इलाका है दोआप मतलब कि दो नदियों के बीच का जो हिस्सा होता है उसको इन्होंने कंकर कर लिया और इनको कभी भी किसी से कोई opposition नहीं मिला और जो गढ़वाल थे गढ़वाली रूलर उन लोगों ने कोई opposition नहीं किया क्योंकि उनको पता था कि इनसे जीतना बहुत मुश्किल है 1194 में मुईजद्दीन गौरी जो है वो इंडिया वापस आया फिर अगली उसने battle लड़ी जिसमें की जो है मुईजद्दीन और जैचंद्र लड़ते हैं और ये चंदवार की battle थी जो कन्नौज के पास हुई इस battle में जो है अगीन मुखंद्द गौरी की जीत हो जाती है जैचंद्र को मार दिया गया था और उनको एक तीर से मारा गया था और उनकी आमी टोटली हार गई थी तो इस तरीके से जो तुर्क है मुईजद्दीन के अंतरगत एक बहुत बड़े territory के उपर अपना hold कर लेते हैं जो कि बिहार तक उसकी borders जा रही है तो ये जो battle आफ तरायन और battle आफ चंदवार थी इसकी वज़े से तुर्किश रूलर्स की foundation नौर्थ इंडिया में आखिर रखी गई और आगे अब आप देखेंगे कि जो इनका base है वो दो आप तक जा चुका है इन्होंने series of raids फिर neighboring area पे डाले बार बार अलग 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 जगाओं को लूटा फिर कुतुबद्दिन एबक ने जो है कालिंजर, महोबा, खजुराहो यानि की उडिसा तक का जो पूरा इलाका है उसको चंदेल रूलर से जीत लिया और इसके बाद battle हुई थी जिसमें भीम ध्री जो थे उनको हरा दिया गया था जो गुजरात के राजा थे इसके बाद जो है एक खलजी नाम के officer थे बक्तियार खिलजी जिनको की आप देखेंगे कि उन्होंने कई बार frequent rates डाली थी बिहार में और बक्तियार खिलजी ने बिहार को कई बार लूटा और इसके famous बुद्ध मुनेस्ट्री इसको destroy किया, attack किया, नालंदा और विकरम शिल एक बहुत बड़ा rich price है, because इसके अंदर कई सारे resources हैं, और यहां पर foreign trade बहुत तेजी से grow हो रहा है, बहुत यहां पर reputation है, और यह इंडिया के अंदर एक fabulously बहुत important part है, इसलिए उसने यहां पर भी attack करने के और इसको जीतने की भी कोशिशे की थी, बक्तियार खिलजी ने जो है बार बार जो attack की और जिसकी वज़े से कई बार जो कई सारे एरियास थे जैसे कि कई सारे जो pilgrim places थे उसको भी certain attack मिला और इसके जगब पर आप देखेंगे कि कई सारी problems इसके वज़े से emerge हो रहे हैं, तो इसमें नदिया एक pilgrim center हुआ करता था सेना rulers का, और लक्षमन स जो है नोंने ये एक palace बनाया था, इस पे भी attack किया था, ये जो एक palace है, इसके उपर हमला किया गया था, बक्तियार खिल जी के द्वारा, तो आप जानते हैं कि जो सेना rulers हैं, वो बिंगॉल के बहुत बड़े इलाके पर rule कर रहे थे, और सेना rulers ने बिंगॉल में कई सारे मं दिनों का निर्मान भी किया था, जितनी भी ये rulers की wealth है, इस पेशली जो राजा होते थे, उनकी कई सारी पत्निया भी होती थी, तो उनकी पत्नियों को भी, उनके बच्चों को भी capture करके दास बना लिया जाता था, और बक्तियार खिल जी ने कई सारे expeditions किये, जो कि फिर ब् rulers हैं, वो तुरकिश आमीज जो हैं, उनको उन्होंने allow किया कि जो हैं वो आएं और जितना जहां तक आ सकते हैं आएं, इसके बाद इनोंने काफी retreat किया, और समझोते से फिर ये लोग आगे चले, फिर भी इनोंने बार बार असमीज आमी को harass किया, और धीरे धीरे वहां पर भी इनोंने अपने आपको control कर लिया था, बार बार इनोंने जो है, मतलब आप देखें कि इनकी जो hunger है, वो ये है कि इनको बार बार मतलब battle भी मिल रही है, हर को इन से लड़ भी रहा है, असमीज आमी भी इनको बार बार attack कर रही है, ये भी attack कर रहे हैं, लेकिन ये रुकत भी जेलते हैं, इसके बाद फिर बक्तियार जो है, वो वापस कुछ मैनों बाद कुछ और followers के साथ आता है, और फिर कुछ समय तक वो वहां पर mountain area में आता है, और कुछ जो उसके followers थे जिसमें की कुछ mountain tribes ने भी उसकी help की थी, वहां तक वो आया, और लेकिन वाद में उसकी last में death हो गई थी, तो वहां तक जो है, नौर्थ एस्ट में जो है, वो as such उतने तेजी से अपने conquest को नहीं ले जा पाया, और उतनी जादा लूट मार फिर आगे वो नहीं कर पाया, क्योंकि उसकी मृत्य हो जाती है, तो इन सारी चीजों में राजपूत रूलर्स क्यों हार गए, weakness क्या थी Indians की, सबसे बली जब जो इनकी weakness थी, इनके अंदर एक organization जो है, उसकी कमी थी, सामाजी ग्रूप से ये जो है बड़े हुए थे, और feudal system, सामंतवादी system जिसमें local landed elements होते थे, उसकी वज़े से इनका administrative structure और military organization भी हो गया है, military में उतना discipline नहीं है, और इसी Indian states जो है, छोटे-छोटे हिसों में टूटे रहें, जो tribal structure तुर्कों का होता था, तो तुर्क के अंदर इक्ता, यानि की इक्ता क्या होता है, इक्ता मतब एक province को कहते हैं, जो की एक काम होता है, जिसका इलाका होगा, जो एक इक्तादार होगा, जिसका वो इक्ता होगा, वो की रूलर को सर्विस देगी in case of war और emergency, तो जब भी रूलर या सुल्तान लड़ाई लड़ने जाएंगे, तो ऐसे जो इक्तादार थे, वो राजा को अपनी आमी प्रोवाइट करेंगे, तो खलीसा सिस्टम भी इसमें होता था, जिसमें सुल्तान जो है, डिरेक्ली खलीसा रैंड से जो रिविन्यू है वो लेते थे और वो उनके रॉयल पॉपस से यूज होता था, रॉयल पॉपस में जो भी मतलब खर्चा है उसके expenses के लिए यूज होता था, दो सिस्टम इसमें आप देखेंगे कि इनेबल हुए, एक तो सबसे बड़ी बात है कि इनके पास बह जम्बे समय तक रेजिस्ट नहीं कर पाते थे और कई सबार जो है उनको हार झेलनी पड़ी, राजपूत्स के अंदर जो है strategic एक विजन नहीं था, इसमें आप देखेंगे कि काबुल लाहर का इलाका है, जब बात बीच में ये तुर्कों के हाथ से निकल भी जाता है, तो उस टाइम में भी इन्होंने कोशिश नहीं की कि हम उसको recover कर लें, वहां पर जाएं और थोड़ा से effort लगाएं, थोड़ा आगे बढ़ें, ये हमेशा defensive रहते थे, तो इसलिए मतलब इन्होंने का कि अगर हम पर attack होगा तो हम लड़ेंगे वरना नहीं लड़ेंगे, तो कभ सारी दिक्कते हुई थी, तो वहां पर ये लोग कुछ कर सकते थे, लेकिन ये इन्होंने कभी किया नहीं, ये भारत में ही अपने आपको confine करके चल रहे थे, तो यहां पर हमारा ये chapter complete हुआ, अब हमारा जो अगला lesson है वो है दली सल्तनत, हाई काईज, आईए जानते हैं हम काफी helpful होंगे 2021, 22 और 23 के जो aspirants है उसके लिए काफी जादा helpful है, ultimate UPSC CSE 2022 का ये बैच हिंदी, English, Bilingual सभी भाशाओं में available है, जो कि 10th मार्च से शुरू हो रहा है, complete syllabus coverage by top educators, NCRT, plus other standard books, पूरा coverage, मतलब आपका prelims, mains, interviews, सब कुछ कवर होगा, इसके अलावा हमारा जो ये बैच ह ये अलग-अलग भाशाओं में है, तो आप अपने convenience के accordingly, अपनी timing के अनुसार कोई भी बैच देख सकते हैं, एक बार अगर आपने subscription ले लिया, तो आप सारे batches का access ले लेते हैं, आप सभी batches को देख सकते हैं, इसके अलावा हमारा जो ये prelims का 2021 का बैच है, ये भी Hindi, English, Bilingual तीनों भाशाओं में available है, ये prelims focused batch है, इससे आपका prelims easily crack हो जाएगा, 2 year का batch भी है हमारे पास, ये UPSCCC 2023 के अपरेंस के लिए है, ये जो है, ये एक बहुती lengthy, बहुती complete coverage वाला बैच है, इन batches को join करने के लिए यूज कीजे कोट ARMLIVE, ARMLIVE के इस कोट से आपको मिलेगा 10% का extra discount, साथी साथ unacademy combat है guys, जो कि prelims के test series के accordingly बनाया जाता है, questions बहुत ये अची quality के होते हैं, जो कि आपको UPSC level पर तयार करते हैं, इसमें 1 क्रोर का scholarship pool है, आपको अपने share का scholarship इसमें मिलता है, और ये हर Sunday होता है, यानि कि अगर आप चाहें तो इसे next Sunday 14th March को 11 बज़े join कर सकत तो code use कीजिए arm live और इसके द्वारा आप enroll कर सकते हैं, इन सारे नए batches का link और combat का जो link है, वो नीचे description box में दिया गया है, आप link पर click करके इसे join कर सकते हैं देली सल्तनत जो है, इसमें हम क्या क्या कवर करेंगे, देली सल्तनत के अंदर पांच dynasties ने रूल किया, उन पांचों के बारे में हम जानेंगे, हम शिरुवात करेंगे को तो बुद्दिन एबख से, और देखेंगे कि कैसे इनोंने जो है अपनी slave dynasty को आगे बढ़ाया थ इसके बाद इल्तुतमिशाय, रजिया, यह सब हम लोग कवर करेंगे, तो बेसिकली है क्या, मैं आपको शौर्ट में बता देती हूँ, कि यह जो डेली सल्तनत हम लोग अभी कवर कर रहे हैं, इसमें शिरुवात हो रही है slave dynasty, slave dynasty, इसके बाद आएगी आपकी खिलजी dynasty, फि क्या काम हुआ, किसने expansion किया, और कैसी उनकी policies थी, especially अगर उन्होंने art and culture में कोई योगदान दिया है, तो वो आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, कि art and culture में उन्होंने क्या क्या किया था, तो शुरुवात होती है slave dynasty से, कुतुबुद्धि नैबक ने इसको किया था, इसके बाद आप देखेंगे कि Khilji dynasty शुरू हुई, जिसे जलाल उदिन Khilji ने शुरू किया और अलाउदिन Khilji ने उसको expand किया, फिर अलाउदिन Khilji के ही एक, उनके अंतर रहने वाले एक warden थे, जिनका नाम था गाजी मलिक, और उन्होंने फिर Tughlaq dynasty की फिर Sayyad dynasty देखेंगे, Sayyad dynasty में आप देखेंगे कि कुछ खास expansion नहीं हुआ, आलम शाह, आखरी राजा थे, जिन्होंने अपना सारा सब कुछ जो है, वो बहलूल खान लोधी के हाथ में सौपा, और उसके बाद वो रिटायर हो करके बदा यूँ चलेता है, फिर सुरू होत और उसके बाद फिर बाबर आ जाएंगे, फिर बाबर, हमायों और इस तरीके से फिर मुगलों का काल शुरू होगा, तो आज की जो क्लास है, इसमें अभी हम लोग मुगल्स नहीं डिसकस कर रहें, सिर्थ हम लोग देली सल्तनत डिसकस करेंगे, ठीक है, तो चलिए और ये बात हो रही है, थर्टीन सेंचुरी की, एक स्ट्रगल शुरू होता है, कि कौन जो है, एक स्ट्रॉंग मुणाकी को स्टाबलिश करेगा, तो स्लेव प्राइडिस्टी की शुरुवात की कुतुबुद्धी नैबक ने, ये कैसे हुआ, इससे पहले की क्लास में हम ल कौतुबुद्धी नैबक, तो मुहमद गौरी को मुईजुद्दीन के नाम से भी जाना जाता था, और उन्ही को आगे, उनके जो सकसेसर है, या आपके सकते उत्रा धिकारी जो है, वो है कौतुबुद्धी नैबक, तो ये तुरकिश स्लेव थे, 1206 में उन्होंने आगे इस डाइनस्टी को स्टार्ट किया, और ये जो है, आपने देखा कि ये शुरुवात होती है, सेकेंड बैटल ओफ तरायन के बाद, क्योंकि सेकेंड बैटल ओफ तरायन जब हुई थी, उसमें भी, हुद्धुद्धिर एवग ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमी का निभाई थी, और वहीं से ये काफी फेमस हो गए थे, और उन्होंने तुरकिश सल्तनत का बहुत ज़ादा एक्सपांशन इंडिया के तरफ किया, इसके अलावा और भी स्लेप्स थे, जैसे कि जो मुईजुद्धिन के जो स्लेप थे, मुईजुद्धिन के, उसमें जो कि गजनी को सक्सीड करते हैं, और फिर वो गजनी को रूल करते हैं, गजनी के उपर पूरा क्लेम करते हैं, और उसके बाद फिर वो जो है कोशिश करते हैं कि दिल्ली के उपर भी रूल कर रहेंगे, और करने की ये पारे में वो क्लेम भी करते हैं, हाला कि एहबक की जो इनकी मृत्य हो गई थी ये घोडे से गिर गए थे और गिर करके इनकी मृत्य होई इसके बाद हुआ ये कि जो कुतुबुतिन एभग है उनके द्वारा शुरू की गई ये स्लेव डाइनस्टी जो है ये आगे इल्टुत्मिश ने एकस्पैंड की और इतनी एकस्पैंड की आप देख सकते हो कि यहां तक पूरा एकस्पैंड कर दिया अब आप देखेंगे कि ये पार्ट इल्टुत्मिश ने एकस्पैंड किया था और उस ताहिं में मंगोल्स के द्वारा होते हुए अटाक से भी इल्टुत्मिश ने इंडिया को बचाया था इसको समझेंगे कि कैसे हुआ तो इल्टुत्मिश एबक के बाद आया तो एबक के ये दामाद भी थे और स्लेव भी थे तो पहले स्लेव ते फिर दामाद बने तो कुतुब अबक के ही ये दामाद थे उनके उत्त्रादिकारी बने इल्टुत्मिश जिन्होंने 1210 से 36 के बीच रूल किया और इन्होंने जो है हुआ ये था कि पहले तो कुतुब अबक की जब मृत्य हुई थी तो उनके जो बेटे थे वो आये थे और उनका नाम था आरामबक्ष लेकिन उन्होंने जादा लंबे समय रूल किया नहीं क्योंकि इल्टुत्मिश उनको हटा देते हैं तो एबक के बेट principle of heredity नहीं है क्योंकि आप देख रहे हैं कि एबक का बेटा है लेकिन एबक के बेटी की जगा एबक का जो दामाद है या जो उसका slave है वो रूल कर रहा है ठीक है तो इस तरीके से ये भी एक चीज है जो कि बहुत खास बनाती है देली सल्तनत को कोई आपको एक देटर थे और इनके जब से इनोंने गद्दी सम्हाली उसके बाद से ही आप देखेंगे कि ये बहुत बढ़ियातेजी से ग्रो हो रहा है और इस समय में अली मरदान खान अपने आपको बेंगॉल और बिहार का जो राजा है वो डिकलेयर कर चुके थे और जो कुबाचा है वो एबक के ही एक फेलो स्लेव थे जब एबक स्लेव थे तो उसके साथ कुबाचा भी थे तो उन्होंने कहा कि मैं एक इंडिपेंडेंट डूलर हूँ मुल्दान का तो कुबाचा मुल्दान में रूल कर रहे हैं और ये जो अली मरदान खान है ये बिंगॉल और बिहार के इलाके में रूल कर रहे हैं इसके अलावा जो क्वारिजमी एंपायर हुआ करता था जो कि उस टाइम में सेंट्रल एशिया का सबसे बड़ा एंपायर माना जाता है वो बहुत तेजी से ग्रो हो रहा था और वो भी इस्टन फ्रेंटियर में एक्स्टेंड हो रहा था इंडस नदी तक जो है एक्स्टेंड होने की कुशिश कर रहा था और ऐसा लग रहा था कि ये जो है बहुत जल्दी आगे बढ़ करके भारत तक आ जायेगा लेकिन ये हो नहीं पाया क्योंकि 2012-20 में क्वारिजमी जो इंपायर था इसे मंगोल्स ने डिस्ट्रॉई किया और मंगोल्स ने एक नए तरीके से यहां पर एक्स्टेंशन शुरू किया तो चाइना से लेकर पूरा जो मेडिटेरिनियन सी के किनारे हैं वहां तक ये फैले थे और कैस्पियन सी से जो रिवर जैकेर्ट्स है वहां तक ये फैले हुए थे तो आप इस मैप में अगर ध्यान दे तो आप देख सकते हैं कि यहां पर मंगोल्स जो हैं फैल चुके थे यहां तक ये लोग पहुँच चुके थे इल्तुत्मिश जो हैं मंगोलों से कभी लड़े नहीं लेकिन उन्होंने टिपलोम ऐसी ऐसी निभाई कि मंगोलों के साथ उनका कभी भी डिरेक्टी कोई कनेक्शन नहीं हुआ या कोई लड़ाय नहीं हुई कोई konflikt नहीं हुआ इल्तुत्मिश ने खुद ही अपने बेटों के मुकाबले अपनी बेटी को जादा बहतर माना और रजिया जो उनकी बेटी थी उसे अगला साशक नियुक्त किया तो 12.36 से 39 बहुत ही कम समय के लिए रजिया ने रूल किया क्योंकि एक तो सबसे बड़ा चैलेंज था उनके सामने की वह एक फीमेल थी और नोबल्स इनके खिलाब थे तो ये नोबल्स कौन है नोबल्स का मतलब क्या है नोबल्स का मतलब है चलीसा और इल्तुत्मिश को कभी नहीं लगा कि उनके बेटे कद्दी समाल पाएंगे तो उन्होंने पाइनली अपनी डॉर्टर रजिया को नॉमिनेट किया और नोबल्स के सामने उनको कहा कि भई जो है नोबल्स इनको हेल्प करेंगे सम्हालेंगे तो नोबल्स कौन होते हैं यह जो है उच्चवर्ग के तुरकिश मिलिटरी लीडर्स होते हैं और इनका बड़ा दबबा होता है कई बार नोबल्स को इतना लगता था कि हम ही किंग मेकर्स हैं चाहेंगे वही होगा और इसके अलावा उलेमास जो होते है टेउलाजीएंजों होते है जान की जो आप कह सकते हैं कि जो मुस्लिमों के वो जो गुरू होते हैं वो भी अग्री करते हैं कि ठीक है चलौ रजिया सुलतान आ जाएंगी तो आएंगी लेकिन चलेंगी नोबल्स के हिसाब से सब को ये लगता था हाला कि जो ये रजिया हैं उन्होंने बहुत कुछ किया कोशिशें की कि वो अपने भाईयों के खिलाफ आगे आ करके सब कुछ करके समाले चीजों को लेकिन हर कोई इनके भाई भी इनके खिलाफ हैं और जो पावरफुल तुर्किश नोबल्स हैं वो बिन के खिलाफ हैं इसलिए रजिया केवल तीन साल तक ही रूल कर पाई इस बीच में हमने एक नई शुरुआत देखी एक नया स्ट्रगल देखा जो कि मुनाकी और सुल्तानों के मुनाकी और नोबल्स के बीच में यानि कि सुल्तानों और नोबल्स के बीच की लड़ाई कि कौन उपर है मुनाकी उपर है या नोबल्स उपर है तुर्किश चीफ्स जिनकों की हम नोबल्स कह रहे हैं या जो ये चालिस लोगों की एक पूरी group होते थी, इस group के अंदर होता क्या था कि ये Turkish chiefs होते थे, ये उच्चवर्ग के लोग होते थे तो कई भार इनको the 40 भी कहा जाता है, 40 कह जाता है या चाहलकनी कहा जाता है तो ये जे Turkish chiefs थे, ये चाहते थे कि हर छीज़ इनको control में रहे और ये लोग हमेशा जो चाहें वैसा हो मतलब ये लोग ना puppet की तरह राजा को रखना चाहते थे कोई भी सुल्दान आए चाहे रजिया हो चाहे कोई भी हो वो हमारे अनुसार चले उसको हम control करें हम जैसा उसको कहें वो वैसा करें तो रजिया जो है ये अटेम्ट करती है कि वो एक ऐसे नोबल्स की जो है ग्रूप बनाए जो उसके तरफ लॉयल रहें और नौट तुर्की हों जो की मतलब एक तरीके से उसको हेल्प करें और कोई भी उसको जो है रजिया को थोड़ा सा आगे बढ़ाए लेकिन ये जो चीज है ये हो नहीं पारती है इसके बाद आप देखते हैं कि जो तर्किश नोबल्स थे वो रजिया को बहुत ज़ादा नापसंद करते थे क्योंकि पहली बात तो वो एक स्त्री है और वो बिल्कुल भी फेमिनिन तरीके से नहीं रहती थी नहीं वो अपने चेहरे को कवर करती थी और कोर्ट में भी विल्कुल एक सुल्तान के तरह एक प्रिंस के तरह आ जाती थी और यकूत खान जो है वो एक अबिसीनियन नोबल थे एक स्लेव आप कह सकते हैं जो कि हमेशा रजिया के साथ रहते थे और रजिया हमेशा यकूत को हमेशा साथ रखती थी उनकी मदद लेती थी और उनके साथ जो है साशन में आगे बढ़ रही थी लेकिन होता ये है कि इस बीच में भटिंडा के गवर्नर थे जिन्होंने एक rebelion किया था रजिया के खिलाब उनका नाम था अलतूनिया तो अलतूनिया ने जो है याकूत खान को भी मार डाला था ये एक internal rebellion हुआ था रजिया के खिलाब और रजिया को तबर हंद में बंद कर दिया गया था रजिया को जेल में डाल दिया गया था ये अल्टूनिया ने किया था ये सारा काम अल्टूनिया ने किया था हाला कि रजिया अल्टूनिया के उपर विजय हसिल करती हैं और अल्टूनिया को समझाती है उसके बाद अल्टूनिया और रजिया का विवा हो जाता है अल्टूनिया और रजिया जो की दुश्मन थे जिसके खिलाफ अल्टूनिया ने मतलब रेबेलियन किया था वही अल्टूनिया रजिया से शादी कर लेते हैं और उसके बाद फिर ये खोशिश करते हैं कि दुबारा दिली वापस जा करें एक नए तरीके से साशन को शुरू करें लेकिन रास्ते में ही इनको मार दिया जाता है तो इनको मतलब जाहिर सी बात है कि नोबल्स इनको पसंद नहीं करते थे तो नोबल्स नहीं मतलब गुंडे वेगरा भिजवा दिया थे, तो रजिया ने काफी अच्छे से काफी ब्रेवली लड़ाई लड़ी थी, लेकिन उसको हरा दिया गया और उसको जंगलों में ही मार दिया गया था, इसके बाद फिर जो है, वो नहीं बच पाई, अब आप द देख रहे हो, यह सारी पाउंडरी थी, और यह मंगोल इन्वेशन का मैक्सिमम एक्स्टेंट आपको देखने को मिलेगा, कहां तक मंगोल इन्वेशन इंडिया में हो रहा था, ठीक है, तो मंगोल इन्वेशन जो है, होता है, और जो मैं रेड-रेड कलर से भी मार्क कर कि यहां यहां पे मंगोल इन्वेशन के कोशिश करते थे और दबदबा कायम करने के लिए बार बार अटैक करते थे, अब होता है कि रजिया के बाद बलबन आते हैं, जो कि 1246-87 के बीच में रूल करते हैं, इसमें एक बहुत बड़ा स्ट्रगल शुरू होता है मुनाकी के लिए कि भई राजा उपर है या नोबल्स उपर है, यानि कि जो मुनाकी है और जो तुर्किश चीफ्स हैं, उनके बीच में कौन उपर है, तो अब इसमें होता किया एक जो है तुर्किश चीफ थे जिनका नाम था उलुक खान, उन्होंने बाद में टाइटल लिया बलबन कि जो जो पुजीशन है वो एक नायब की पुजीशन थी एक教ory मतलब वो एक डिप्टी थे नसरुद्धिन महमध के अंतरगत, नसरुद्धिन मुहमध एक्चोली इल्टुत्मिश के छोटे बेटे का नाम था तो अब हुआ कि बलबन ने बहुत हेल्प की थी नसरुद्ध में लेकिन इसके बाद फिर बल्बन को लगने लग गया कि मैं खुद साशक बन चकता हूँ और इसलिए 1265 में उन्होंने साशन सभाला बल्बन के जो काम करने के तरीके थे वो बहुत हार्श थे बहुत अंडेजारेबल थे क्योंकि जब से उन्होंने गद्धी समाली तो वो अपनी मनमर्जी से चलते थे और एकदम सेंट्रलाइस्ट, स्ट्रॉंग सेंट्रलाइस्ट कॉर्मेंट पसंद करते थे इनको लगता था कि कोई भी सुल्तान के अनुसार चले सुल्तान के कामों में कोई हस्तक्षिप ना करें जैसा सुल्तान चाहते हैं वैसा ही होना चाहिए अपने आपको अपने इस क्लेम को स्ट्रेंदन करने के लिए उन्होंने ये डिकलेयर किया कि भई वो जो है वो इरानियन किंग अफरासियाब के डिसिडेंट है उन्हीं के वहीं से आ रहे हैं एक्चली ये बहुत बड़े लेजेंड थे इरान के राजा जिनका नाम इन्होंने लिया अफरासियाब और इनका बहुत उस समय में नाम था तो इस चीज़ को बलबन ने बहुत ज़्यादा जोड़ शोड़ से डिकलेयर किया कि मैं उन्हीं के डिसिडेंट से हूँ मैं उन्हीं के वनशद से हूँ और वो अपने क्लेम को और ज़्यादा प्रूव कर रहे हैं कि मैं जो है मैं नोबल बलड से आया हूँ मैं जो है मैं राज घराने से बिलॉंग करता हूँ और वो कई बार जो है कोशिश करते थे कि जो तरकिश नोबिलिटी है उसको अपने अनुसार चलाएं और हर किसी को अपने कंट्रोल में रखें उन्होंने कहा कि मैं जो गौर्मेंट पोस्ट है उसमें किसी को नहीं रखूँगा मैं खुद उसको समझा लूँगा और उन्होंने कहा कि जो भी इंपॉर्टन गौर्मेंट पोस्ट होती है जो कि नोबल फैमिली से नहीं तालुकात रखती उसको वो नहीं लेना चाहते थे बल्बन ने फाइनली जो एक चाहल गनी वाली पावर है जो चैलीसा वाली पावर है इसको ब्रेक किया और उसने कहा कि मुझे किसी तरकिश नोबल के जरत नहीं है और administration, justice, सब कुछ मैं खुद जो है maintain करूँगा और बिल्कुल किसी तरीकी का भेदभाव नहीं होगा लेकिन आप देखेंगे कि बोलने की बात अलग है बट्टी ये बहुत भेदभाव करते थे जो इनके अनुसार चलता था उसको ये बख्षते थे अधरवाईज ये किसी को नहीं बख्षते थे इन्होंने हर जेगा जासूस लगाए हुए थे हर इक department पे इनके जासूस थे बहुती centralized रामी थी internal disturbance को deal करना है या कुछ भी करना है तो ये करते रहते थे खास करके मंगोलों से इनकी बहुत लडाईयां होते थी बहुती serious attacks भी हुए उसमें बहुत अच्छा performance भी बल्बन ने नहीं किया लेकिन इनको लगने लगा कि मुझे एक ऐसे department की ज़रुए थे जो अलग से पूरा military को समा ले इसलिए इनोंने रियार्गनाइज किया था military department दिवाने अर्ज को ये पहली बार हुआ इंडिया की हिस्ट्री में जहां आप मेडिवल हिस्ट्री के किसी सुल्तान को देखेंगे कि वो military department अलग से बना रहा है और ये इसलिए ताकि ये जो एक इनकी policy थी blood and iron की उसको आगर लेकर चले ये blood and iron की policy क्या है इस policy का मतलब है कि कुछ भी होगा वो चाहे खुन खराबा करना पड़े चाहे कुछ भी करना पड़े बहुत हाश तरीके से ये इसको लेकर के चलेंगे तो ये मिवातीज जो थे उनके खिलाफ इन्होंने रखा था और ये चाहते थे कि जो लोग है nobles है या कोई भी है वो उसके बराबर नहीं है nobles जो है वो नीचे है और सुल्तान उपर है इसके लिए इन्होंने एक नया जो है सिस्टम शुरू किया जिसे सजदा या पाइबॉस कहते हैं इसमें जब भी सुल्तान कोट में आएंगे तो सभी लोग जुकेंगे और उनके सामने एक रिस्पेक्ट जाहिर करते हुए उनके जो फीट है उनके जो पैर है उन फीट को किस करेंगे किसिंग दो मोनाक्स फीट और शो करेंगे कि मोनाक कितने उपर है वो तो सुल्तान है वो तो अल्ला की परशाई है 1286 में बल्बन की मृत्य हुई लेकिन हाँ ये बात बिल्कुल सही है कि उन्होंने गौर्मेंट और इंस्टिटूशन के काम करने के तरीके को बहुत अच्छी तरीके से मैनेज किया और वो इसके मेन आर्किटेक्ट रहे लेकिन इस समय में मंगोल्स का इंवेशन बढ़ने लग गया था चंगेज खान मंगोल के लीडर थे ये अपने आपको कहते थे कि मतलब मैं ही हूँ आई दस कॉर्ज ऑफ कॉर्ट और मंगोल कॉरिजमी इंपायर को अटाक कर चुके थे 1218 मौर्स को कैप्चिर कर चुके थे साथ ही उन्होंने जो जैक्सरेट्स की फ्लरिशिंग सिटीज थी कैस्पेंसी और पूरा जो गजनी से इरान तक का इंपॉर्टेंट इलाका था सब को कबज़ा कर लिया था ये मतलब बहुती बारबरस थे जान बूज करके ये लोगों को डराते थे ताना शाही तरीकें से चलते थे ये जब भी कहीं पर भी जाते थे तो सिर्फ लड़ते नहीं थे ये लूटना, मारना, काटना बहुत गलत तरीके से इनका तरीका था बहुत ही जादा किलिंग और बहुत ही जादा हार्श तो मंगोलों ने जो है इंडिया के उपर अटाक करना शुरू किया और ये थ्रेट शुरू हुआ 1221 से जैसे ही उन्होंने कौरिजमी के रूलर को खड़ाया जो उनके क्राउन प्रिंस थे जलाल उद्दीन उसके बाद से उनको लगने लग गया कि बस अब तो भई इंडिया के उपर कभी भी अटाक हो सकता है इसके बाद इलतुतमिश्यों कि उस टाइम में दिल्ली में रूल कर रहे थे उनके पास शरन लेने के लिए जलाल उद्दीन आये थे क्योंकि जब क्राउन प्रिंस जलाल उद्दीन यहाँ पर ध्यान दीजिए यह जलाल उद्दीन अलग है ठीक है यह जलाल उद्दीन अलग है तो आप इसको कन्फ्यूज नहीं करेंगे खिलजी डाइनस्टी से, दोंट कन्फ्यूज इट, ये जो जलाल उद्दीन है न, ये ख्वारिजमी के रूलर है, इसको ख्वारिजाम भी कहा जाता है, तो मैं आपको एक पर मैप में दिखा के समझाती हूँ, आप देखिए यहां पे, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं न और यहां पे रूलर थे जो जलाल उद्दीन, इनके क्राउन प्रिंस, वो भाग करके, इंडस नदी क्रॉस करके इंडिया आए, और इन्होंने इलतुत्मिश से सर्शरन मांगी कि आप मुझे बचाईए, मेरे पीछे मंगोल पड़े हुएं, लेकिन इलतुत्मिश ने मना क कर रहे थे, क्यों मना किया, बोला कि आपके पीछे पीछे मंगोल भी आ जाएंगे, और फिर मंगोल इलतुत्मिश पे अटाक कर सकते थे, इसलिए उसने बहुत ही पुलाइटली रिफ्यूस किया जलाल उद्दीन को, कि मैं आपको जो है असाइलम नहीं दे सकता, मैं आपक त factories किया और 1245 में जो मंगोल थे, उन्होंने मुलतन का इलाका अपने अंदर ले लिया था। मुलतन को फिर बाद में बल्बन ने रिकवर किया, लेकिन फिर भी वह प्रेशर में था । मुलतन का इलाका जो है उसमें मंगोलों का प्रेशर हमेशा बना रहता था। ।। उसको रिपेर करना शुरू किया भटिंडा, सुनम, समाना यानिकि वो सारे इलाके जो बाउंडरी में लग रहे हैं तो वो North Western Frontier प्रूविंस का जो पूरा बाउंडरी वाले इलाके है उसके किला बंदी करना शुरू किया और वहाँ पे force खड़ी कर दी ताकि अगर मंगोल 20 नदी को cross करेंगे तो वैसे ही cross करते करते ही उनको खतम कर दिया जाएगा हाला कि बल्बन की मृत्य हुई 1286 में लेकिन उनकी जो strategic और diplomatic arrangement थे वो आगे बहुत सारे rulers के काम आये और उसको use करके आगे देली सल्तनत के कई सारे rulers ने बहुत आगे तक चीजों को संभाला मंगोल्स ने कई सारे serious campaigns लाँच किये थे ताकि वो rule जो है देली के उपर establish कर सकें और बहुत बड़ी इनकी सेना थी यानि कि ये लाखों की सेना लेकर के आ जाते थे अंडर, कुतलुग, ख्वाजा मंगोल्स ने जो है दिल्ली के साथ कई सारे communication कई बार cutoff भी किये थे और neighboring areas के साथ वो कोशिश करते थे आने किये लेकिन बार बार ये हार भी जाते थे हर कोई वैसे मंगोलों से डरता था सिवाए एक इनसान के और वो थे अलावदिन खिलजी अलावदिन खिलजी ने जो है जब वो दिल्ली पे रूल करते हैं उन्हें डिसाइड किया कि मंगोलों का दिल्ली से बाहर निकालेंगे और कभी उनको घुसने ने देंगे और इसमें कई बार अलावदिन खिलजी की जीत हुई उन्होंने मंगोल की सेना को कई बार हराया जो अपने आप एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है थर्टीन हंडर्ट्री में मंगोल जो हैं वो दुबारा आते हैं अपने फोर्स लेकर के और इस बार इनकी पास एक लाग बीस हजार लोगों की सेना थी अलावदिन खिलजी इस टाइम में जो है कैम्पिन कर रही थे राजबुताना के अगींस चित्तौर में थे वो लेकिन जैसे उनको पता चला कि मंगोल आ गए हैं तो वो फटा फट गए और उसके बाद फिर उन्होंने जो है किलाबंदी के साथ अपने आपके इनका एक नया कैपिटल था जहां पे उन्होंने किलाबंदी करवाई थी इनका जो नया कैपिटल था वो सिरी में था जो की सिरी फोर्ट जो है दिली के पास वहाँ पर ये डुके थे तो इस पूरे 13 सेंचुरी में आप देखेंगे कि जो डेली सलतनत है उसको बार-बार नॉर्थ वेस्ट के इलाके से मंगोलों का डेंजर और सीरियस इन्वेशन छेलना पड़ रहा था बाद में अलाओ दिन और इसी वज़े से और आगे चीज़ों को कैप्चर करने में उनको दिक्कत भी रहती थी तो इंटर्नल रेबिलियन्स जो हुए इस समय में अगर उसको देखा जाए तो जब आप देखते जो ये इलबरी तुर्क्स थे जो कि अपने आपको ममलूग बोलते हैं या स्लेव रूलर्स बोलते हैं तो इस स्लेव डाइनस्टी के अंदर जो दिल्ली के सुल्तान थे इनमें इंटर्नल ही बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी रहे इंटर्नल रेबिलियन्स बहुत हुए तो कुछ तो rebellion उनके द्वारा हुए जो कि खुद ही मुस्लिम चीफ थे और अलग अलग जगा established थे वो चाहते थे कि हम independent हो जाए हमें अपनी autonomy मिले और वो उलेमा थे और वो चाहते थे कि हम अलग से रहें और कुछ जो जादा तर हो रहे थे वो राजपूत राज़ा और जमिंदारों के द्वारा होते थे क्योंकि वो तुर्किश इंवेडर को बाहर निकालना चाहते थे अपनी रेडरी से और खुद जो है वो राज़ा या जमिंदार की जो पोजीशन ने इसको बनाए रखना चाहते थे और तुर्कों के वो खिलाफ थे, साथ ही राजपूत आपस में भी बहुत लड़ते थे, तो जाधा तर ये जो रेबिलियन है वो दिल्ली के सुल्तान के खिलाफ होते थे, और वो जो इस्टन रीजन है इंडिया का, वहां से बहुत जाधा आते थे, ताकि इन लोगों को दिल नहीं हमें दिल्ली के तरफ मुड़ना है, इल्तुत्मिष की शरण लेनी है, तो वो अपनी कन्वीनियन्स के अकॉर्डिंगली जुड़ते रहते थे, हटते रहते थे, बिहार में जेंडरली आप देखेंगे कि कंट्रोल था लखनौती का, और बिहार पे लखनौती कंट्र पेंगल का इलाका है राधा, वहां तक गया हुआ था, उडिसा और काम रूप जो असम का इलाका है वहां तक भी पहला हुआ था, तो लखनौती भी कम नहीं थे, लखनौती भी बहुत दूर दूर तक पहले हुए थे, 1244 में जो उडिसा की रूलर थे, उनको आप इसके बाद ही बल्बन का में राइस हुआ था, और इसके बाद आप तेखेंगे कि जो बर्बर हैं उन्होंने पूरा बिहार और बिंगॉल अपने अंदर ले लिया, हाला कि जो दिल्ली है वह कभी उसको पूरी तरीके से प्रॉपर्ली कंट्रोल नहीं कर पाई बिंगॉल दूसरे एलागों को लेकिन येस कोशिश रही तेखो दिल्ली जो है यहां पे इसका क्या मतलब दिल्ली कुड नॉट कीप कंट्रोल ओवर दे बिंगॉल मतलब कि जो सुल्तान है वो पिंगॉल तक बहुत लंबे समय तक कंट्रोल नहीं कर बना पा रहें तब बार बार कुछ कोश्टिंज भी देख रहे हैं अनमोल ने पूछा है कि मैम आपके पीडियेफ ही पढ़ने या बुक भी पढ़ने पड़ेगी पीडियेफ आप पढ़ सकते हो बिल्कुल और पीडियेफ में सारी अप्लोड कर दूंगी जो हमारे टेलिग्राम चैनल है इसका नाम है अनकाडमी आर्टिकुलेट तो आप अनकाडमी आर्टिकुलेट के टेलिग्राम चैनल पर आईए और वहां से आप सारा पीडियेफ डाउनलोड कर सकते हैं सफीशिंट है वह भी मतलब मैंने काफी ब्रीफ ली और बहुत अच्छी तरीके से बनाया हुआ है और यह आपका क इसके लिए हम लोग एक फ्री जो है टेस्ट करवाने वाले हैं और वो जो फ्री टेस्ट होगा उसमें अगर आप जॉइन करते हैं तो जो टॉप हमारे लर्नर्स रहेंगे उनको हम यह देंगे इसका नाम है अनकाडमी अस्पायर इस इस फुल लेंथ टेस्ट फोकेसिंग इस फेलों इंटायर स्लेवर्स जो कि आपके लिए एक स्कॉर्ट के थू तयार किया गया है इस पर आल इंडिया रांकिंग आपको मिलेंगी और जो टॉप 50 रांकर्स होंगे जो टॉप 50 रांकर्स होंगे शुरू के उनको हम लोग जो है एक्साइटिंग प्राइज दे रह कि आपको कुछ प्राइज मिल रहा है तो इस तरीके से हो जाता है और आपको कुछ ना कुछ सीखने को तो मिलता ही है मौक्तेस जब आप लेते हैं तो राइट और उसको मतलब कोई डाउट नहीं है उसमें यू आलवेज इंजॉए दाट ओके तो चलिए फिर बांकी बाते फिर बाद में हम आगे डिसकस करते रहेंगे येस गोड इवनिंग गाईस आई होप यू अला डूइंग वेल थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिग नाओ अब मैं आपके जो डाउट से आप साथ साथ अगर कुछ होता है तो पूछ लीजेगा कॉमें मैं अभी डिसकसिन शु उसके बाद इलतुतमिश, रजिया सुल्तान और फिर बल्बन ने यहां पर राज किया अब बल्बन की मृत्यों के बाद सब कुछ बदल जाएगा क्योंकि बल्बन की मृत्यों के बाद स्लेव डाइनस्टी के अंदर कोई बहुत जादा इंपॉर्टेंट उत्तरादिकारी नहीं बजा था कोई ऐसा नहीं था जो इस डाइनस्टी को आगे बढ़ा पाए तो अब जो है एक नई डाइनस्टी है जो कि आ गई है हमारे सामने वो है खिलजी डाइनस्टी तो खिलजी डाइनस्टी और तुगलग डाइनस्टी यह सबसे दो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हों ने डेली सल्टनेत में सबसे ज़ाधा expansion किया और ये South India तक भी expansion कर लेंगे तो देखिए कैसे कैसे expansion होता है बहुत सारे reforms इस टाइम में आये हैं जो कि आपको याद रखने हैं क्योंकि उस पे आपको ज़ाधा ध्यान देना है क्योंकि prelims और means की perspective से basically reforms कब कब कौन से launch हुए थे किसने क्या reform किया और साथ ही क्या art and culture का contribution रहा development रहा patronage रहा वो आपको पता होना चाहिए तो अब जैसा कि आप जानते हैं कि आखरी जो राजा जिनके बारे में हमने discuss किया था last class में हमने बलबन के बारे में बात कि थी अगर आपने पिछले वीडियोज नहीं देखे हैं तो playlist में आप देख सकते हैं प्लेइलिस्ट में आपको सारे पुराने वीडियोज का लिंक मिल जाएगा आपको मेरे नाम से सतीष चंद्रा की playlist दिखेगी इसी चैनल के playlist पर आप देखिएगा तो बल्बन जो हैं वो आँखरी राजा थे इनकी मृत्य हो गई थी 1286 में और यहां ये slave dynasty की आँखरी ruler आप मान सकते हैं अब फिर से confusion हो गया कि अब कौन देली को समहा लेगा क्या होगा तो बल्बन जो है इन्होंने जो है एक इनका successor चूजन successor था जिसका नाम था प्रिंस मोहमद लेकिन इसकी ना मृत्य हो जाती है एक बार इसमें हुआ क्या कि बल्बन जो है ना मतलब उन्हीं के द्वारा एक successor में उन्हें चून लिया था कि मेरे बाद यह तरह दिकारी है तो मोहमद प्रिंस मोहमद थे लेकिन प्रिंस मोहमद जो थे ये जो है ये मंगोलों के साथ एक battle में मारे गए तो जब battle हुई और ये जब मारे गए तो अब समझ नहीं आ रहा था कि कौन आगे जाएगा इनके एक और बेटे थे second son बुगरा खान तो वो कहा जा रहा थे कि चलो वो rule करेंगे बेंगौल पर बिहार पर और हाला कि उनको invite भी किया नोबल्स ने कि आप आईए डेली में assume कीजे power को और चीजों को समझा लिए तो वो आए भी लेकिन फैर वो बहुत जादा समय तक उसको समझाल नहीं पाए उसके बाद फिर जो उनके पोते थे बलबन के उनको भी बोला कि आप आईए डेली में जो है rule कीजे वो आए इंस्टॉल किया गया उनको डेली में लेकिन बहुत सारे जो non-turks थे जैसे कि खिलजी थे और बहुत सारे और भी इंवेडर्स थे वो इंडिया में आने लग समय तक आते आते जो है गुरीद इंवेशन के समय में और भी दूसरे पावरफुल रूलर्स की नजर पड़ जो कि थी भारत पर क्योंकि वो एक खुली तिजोरी के जैसा है जहां पर अभी कोई राजा कोई रूलर का जो है ऐसा कोई प्रॉमिनेंट पावर नहीं है और जो होंगी तो आप देखेंगे कि जो खिलजी थे शुरुवात में इनको कभी भी जादा दिली में रिकॉगनिशन नहीं मिला था तो वो लोग बेंगॉल भिहार की तरफ अपॉर्चनिटी के लिए आगे बढ़ते जा रहे थे लेकिन अब आप देखेंगे कि धीरे धीरे यहा खिलजी डाइनस्टी के अंदर आ जाता है तो आप देख सकते हैं कि मुल्तान लाहौर यह सारा जोथ वो राजपूर्थ का पूरा इलाका यह पानीपत दिली का पूरा इलाका यहां हाजिपूर यहां पे गौर जो हैं यह सारा इनके अंदर आ जाएगा इस गुप के जो लीडर फे उनका झाल अंदर आ करना जोरा कीमुटेण सेठ क पूरा इल्चर सि角 उतर है इनके उफ खिलजी ने 1290 के समय पर इस नई डाइनस्टी को शुरू किया जिसे हम खिलजी डाइनस्टी के नाम से जानते हैं अब जो खिलजी हैं इनकी जो पावर है वो काफी तेजी से इंक्रीज हो रही थी लेकिन इनके वज़े से आप देखेंगे कि जो पुराने तुरकिश का मतलब क्या हुआ जिजो ये तुरकी रूलर हर जगा पे फैले हुए थे ना यानि कि जो इससे पहले स्लेव डाइनस्टी के रूलर थे वो ते तुरक से आये थे वो तो तुरकी थे वो तो अब वो खतम हो गए उनकी जो हाई आपिसेस पे मोनोपॉली है वो अब खतम हो मतलब ऐसा नहीं कि वो ऐससे पिलकुल खतम हो गए सारे रूलर्स खतम हो गए उनकी मोनोपॉली खतम हो गई है यानि कि अब वो सिर्फ एक अकेले नहीं है बलकि और भी डाइनस्टी का राइज आप देखेंगे तो जलाल उद्दीन खिलजी जो है ये 1290 से 1296 AD के बीच में रूल करते हैं तो केवल 6 साल का ही समय है आप देख सकते हैं ये पहले रूलर थे देली सल्तनत के और बहुत लिब्रल हैं और काफी जादा पैट्रोनेज भी देते थे आर्टेन कल्चर के लिए तो इनका जो है इनकी पॉलिसी किया थी ना बहुत डिप्लोमेसी से चलना और पीस बना के रखना शांती से साशिन करना और एक जैसे होता है एक बहुती ठहरा हुआ इनसान जिसकी में जो थे कि भई अपना एक तरीके से अराम से जो है रूल करना है डिप्लोमाटिकली आगे बढ़ना है उस तरीके के जो है ये थे तो बहुती लिब्रल थे जादा जुला करके लेके चलना है तो जलाल उद्दिन का मर्डर हो गया था जो इनके दामाद ने किया इनका मर्डर जो कि 1296 AD में किया तो इनके दामाद थे अलाउद्दिन खिल जी वो इनके दामाद भी थे इनके भरतीजे भी थे आप कहिए कि इनके जो है एक तरह से स्लेव भी थे तो बहुत सारा रिलेशन था अलाओ दिन खिल जी और जलाल उद्दिन का बट बेसिकली आप मान सकते हैं कि he was son in law तो अब जो है इनके साथ जो है अलाओ दिन खिल जी और उनके निफ्यू यानि की जो इनके भतीजे थे इस conspiracy में शामिल थे तो वो इसमें इनका मडर कर देंगे अब अलाओ दिन खिल जी जो है वो रूल करेंगे आज अलाओ दिन खिल जी जो है अपने अंकल को मारने के बाद वो बहुत बड़े तरीके से राइज करेंगे और ये जो है ये सारे की सारे nobles के उपर अब दब-दबा कायम करके बोलेंगे अब मैं ही तुम्हारा leader हूँ, सारे nobles और soldiers को इन्होंने अपने control में लिया और ये बहुत जादा gold का use करते थे और बहुत जादा सब को cash payment करते थे और सारे जगह जो है इन्होंने सब खूब मेंसे करवेगरा किया और इन्होंने देखा कि भई जो मंगोल हैं वो भारत पर अटाक कर दे तो मंगोलों को हडाना बहुत जरूरी है मंगोलों से इनको बड़ी दशमेनी थी और इन्होंने कई सारे वॉर्ट्स लड़े मंगोलों के खिलाफ। बहुत जादा मैसे करवेगेरा देखा था जो मंगोलों के वज़े से हो रहा था और इस ताइम में आप देखेंगे कि मंगोलों में से कपल अफ थाउजन्स अफ देम कुछ हजारों ओफ मंगोल जो हैं वो दिली में सेटल हो रहे थे और देख रहे थे कि वो इसलाम को फॉलो कर रहे हैं और जलाल अद्दिन के समय में ही वो लोग आने लग गए थे तो अला अद्दिन को समझ में आ गया कि यहां पे कुछ जो है ध्यान देने के जरत है और इन लोगों को निकालने के जरत है तो बहुत सरे रिगुलेशन्स इन्हों ने किये थे अला अद्दिन ने कि जो यह ऐसे बड़े बड़े नोबल्स यहां पे आ रहे हैं और जो इनके खिलाफ कॉंस्पिरेसी कर रहे हैं वो कोई कर ना पाए इसी सुल्तान की पर्मिशन के कोई कुछ नहीं कर सकता था मतलब कोई ना किसी से दोस्ती करेगा ना दुश्मन नहीं करेगा ना कोई अलाइन्स बनाएगा ना किसी से कोई हेल्प लेगा इन्होंने का कि कोई पार्टी वार्टी नहीं होगी फेस्टिवल पार्टी यहां वहां सब सब कुछ बैन कर दिया, इन्होंने बोला कि वाइन्स का कोई यूज नहीं करेगा, इन्टॉक्सिकेंट्स का कोई यूज नहीं करेगा, तो ये सब इन्होंने किया था और ये चाहते थे कि कोई इनके खिलाफ कुछ ना करे कोई ग्रूपिंग ना हो और कोई इनके खिलाब कुछ ना कर सके अलाओ दिन खिलजी के खिलाब कोई rebellion आप नहीं देखेंगे अब इसके बाद आप देखेंगे कि इन्हों ने जो जासूसों की पूरी forge तयार की थी वो अलाओ दिन खिलजी को information देते रहते थे कि भई सुल्तान जो है सुल्तान जो है उनके बारे में सबकी क्या राय है नोबल्स लोग क्या बाते कर रहे हैं आपके ओफिसर्स लोग क्या conspiracy कर रहे हैं तो सब इनको पता रहता था इनकी मृत्यों के बाद जो 13-16 में इनकी मृत्यों हुई उसके बाद गदी पर बिठाया और कहा कि मैं आपको हेल्प करूँगा रूल करने के लिए लेकिन आप देखेंगे कि ये जो है माइनर संजो अलावदीन के थे उनको जे देख रहा था कि ये जो है मैं इसके थू रूल करूँ और इसको पहले पपिट के तरह बना करके देखूँ मलिक काफूर को लगा कि अगर मैं इसके बेटे को अंधा कर दूँ इसकी आँखे निकाल लो और उसके बाद अगर मैं खुद चाहूँ तो रूल कर सकता हूँ और सुल्तान बन सकता हूँ तो मली कफुर ने किया क्या Wyatt अलाउदिन खिलजे के जो माइनर छोटे बेटे थे वो मतलब अभी माइनर मतलब क्या होता है कि जो जवान भी नहीं हुआ है बहुत ही छोटे एज के थे उनको जो है इन्होंने उनकी आँखें निकलवा के उनको जो है बन कर दिया जेल में और बाकी जो बेटे थे उनके साथ भी यही किया और जो है काफूर ने उसके बाद जो है एक पैलेस गार्ड जो था उसको भी मार डाला उसके बाद जो ये पैलेस गार्ड था वो एक्चुली एक हिंदू था जो की कनवर्ट कर चुका था उसका नाम था खुसराओ उसको देखा और उसको भी इसने जो है मार दिया था आप देखेंगे कि जो मलिक काफूर है ये बहुत जादा एक डेंजरस तरीके से आगे बढ़ रहा था सभी को समझ में आ चुका था कि मलिक काफूर जो है ये एक ऐसा बंदा है जो की बड़ी ही प्रॉब्लमाटिक तरीके से इस वर्टिकुलर डाइनेस्टी को खतम कर सकता है एक्चुली में पहले वो दास था और अब जब क्योंकि अलाउदिन खिलजी नहीं बचे हैं तो उनको खतम करना बहुत जरूरी है इसी लिए जो है खुसरो ने सोचा कि अब मैं जो है इसको खतम करूँगा खुसरो ने उसके बाद काफूर को मार डाला और खुसरो ने जब काफूर को मारा और खुदगर्दी हासिल की तो उसने कुछ समय रूल किया लेकिन वो बहुत लंबा समय रूल नहीं कर पाएगा क्योंकि एक warden थे यहाँ पर जिनका नाम था गिया सुद्धिन तुगलक जो आएंगे और इस particular सारे problem में से निकल के rise होकर के एक ruler के रूप में emerge होंगे और अगली dynasty को फिर आगे बढ़ाएंगे तो 1320 में एक पूरा group of officers था जिसे गिया सुद्धिन तुगलक लीट कर रहे थे एक वार्डन का काम भी कर रहे थे और इन्होंने देखा कि भाई एक open rebellion हो रहा है सब लोग लड़ रहे है capital के बाहर इनकी लड़ाई भी हुई और खुसरो जो बंदा था जिसने मारा था काफुर को उस खुसरो को defeat किया गया जिया सुद्धिन तुगलक के द्वारा और खुसरो वाज डिफीटेड और वाज गया सुद्धिन तुगलक जो है वो अगले ruler बने जहां से तुगलक डाइनेस्टी हमारी शुरू होती है तो यह जो तुगलक डाइनेस्टी है यह 1320 से 1412 के वीच में चरेगी इसमें गया सुद्धिन तुगलक ने अपनी यह नई डाइनेस्टी जो शुरू की इसमें यह 1412 तक rule करेंगे इसके अंदर तीन सबसे important जो rulers थे वो कौन थे सबसे पहले तो गया सुद्धिन और फिर इनके बेटे मुहम्मद बिन तुगलक और मुहम्मद बिन तुगलक के अलावा इनके एक भतीजे थे जिनका नाम था फिरोज शाह तुगलक तो यह तीन सबसे important है जिनके बारे में हम एके करके समझेंगे मुहम्मद बिन तुगलक ने 1325 से 51 के बीच में रूल किया फिरोज शाह तुगलक ने 1351 से 88 के बीच में रूल किया और फिरोज शाह तुगलक की मृतियों के बाद जो देली सलतनत है वो डिसिंटिग्रेट हो जाएगी और आप देखेंगे कि तैमूर का इन्वेशन होता है इस टाइम में मैं भी आपको तैमूर के बारे में भी बताऊंगे कि ये कौन थे और ये क्या कर रहे थे कैसे कैसे तैमूर आया और इनके एक बंदे ने फिर यहां पर सहीर डाइनस्ति शुरू की थी खेर वो हम आभी आगे देखेंगे अभी के लिए इतना समझे कि फिरोश्या तुगलग जो है उसके ट्रेथ के बाद देली सलतनक जो है वो तूट जाती है उसके अंदर जो एक पावर है उसको आप डिकलाइन होते हुए देखेंगे और नॉर्थ इंडिया छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा अगें छोटे-छोटे जो सीरीज ऑफ स्मॉल स्मॉल स्टेट्स है वो एमर्ज होंगे हाला कि जो तुगलग है वो 1412 तक रूल कर रहे हैं लेकिन इस स्पीच में तैमूर का इंवेशन हो चुका था तो तैमूर ने 1398 में इंवेशन क दिश्च किया था अ क्रिया इसके बाद आप देखेंगे Г tip यहां से तुगलक इंपायर का अंत शुरू होता है यहां से मान सकते हैं कि it was something जिसने एंड किया तुगलक इमपायर को तो यह आप देख अपे हैं यह है तो पूरा would the का पार्ट है यहां तक यह पहल जाता है सो यू कें सी सच वास्ट इंपायर ड्वास सच वास्ट इंपायर काफी वास्ट है ठीक है और मेजर सिटी आप देख सकते हैं सारा लाहॉर आ गया इनके अंदर दिल्ली आ गया एमदाबाद आ गया दौलताबाद आ गया मदरास आ गया ठीक है तेंकवाबार आ गया आप यह देखेंगे कि यह जो दौलताबाद है इसको सेकेंड कैपिटल बनाएंगे महम्मद बिन तुगलब ठीक है अभी मैं आपको सबके पॉलिसी और रिफॉर्म्स भी पढ़ाऊंगी कि किसने क्या क्या पॉलिसी अपनाई थी तो अब आप देखें कि यह देली सल्तनत का एक्सपैंशन वेगरा जो किया है वो कैसे हो रहा है जो सर्दन और वेस्टन राजिस्थान था वो तो हमेशा इनके कंट्रोल से थोड़ा बाहारी रहता था स्वेशली जो रन्थामबूर का इलाका था वो इनसे बाहर रहता था लेकिन जो तुरकिश रूलर्स थे वो कैसे मालवा और गुजरात के पार्ट में जा रहे थे और क्या वहाँ पे चल रहा था एक्चली यह जो है यह बड़ा फॉल्टाईल और पापुलस इलाका था मतलब यह मालवा गुजरात इलाका समझ रहे आप इस वाले पार्ट की बात हो रही है ठीक है यह वाले पार्ट की बात हो रही है तो जो यह वाला पार्ट है यहाँ पे क्या चल रहा है कि बहुत जादा लोग रहते थे जो Western Sea Port है यहां पे यह लोग कंट्रोल करते थे क्योंकि यहां पे क्या है कि बहुत जादा व्यापार होने के चांस जाँज आए जो भी बाहर से से और काफी सारा सोना जो है वो लोग यहां से लाते थे सोना और चांदी यहां पे लाया करते थे अब सुल्तान जो थे दिल्ली के उन्होंने अपना पावर जो है कैसे गुजरात तक स्टाब्रिश किया और कैसे बहां तक यह पहुंच रहे थे यह क्यों जा रहे थे क्योंकि cavalry को support करेंगे और cavalry को अपनी और ज़्यादा strength provide करेंगे तो अरवी इराकी और तुर्की horses को ये लोग इंडिया लाते थे और ये western सीपोर्ट से यहाँ पर ला करके इनको अपने सेना में भड़ती करते थे और ये एक बहुत ही important item होता था ट्रेड का और एट सेंसरी से ऐसा नहीं कि अभी से हो रहा है एंशन टाइम से ही यह चीज चल रही है हम लोग अरब साइट से जो घोड़े हैं वो खरीदा ही करते थे क्योंकि वहां के घोड़ों के नसल बहुत अच्छी होती है तो यह चल रहा था अर्ली 1299 में एक जो है आम मालिक काफूर जो कि आप देक्ते हैं बाद में मारा गया था यह जो है मालिक काफूर जो है इसने बाद में साउत इंडिया में इन्वेशन भी किया था हाला कि यह क्यापचर कर लेता है और गुजराद जो है बाद में दिली के अंदर कंत्रोल में आ जय का जाता ए सो और इसके बारे में आपको पता ही है कि एक कैसी यहां पर इसे कहानी होती है और दिया है 干ा कि बूरा ज से जाता है और पूरा ग्राफिक इसक का में तिर्ग इसका ने था है बहुत closely लड़ाई होती है लेकिन last में जो है आप जानते हैं कि जोहर हो जाता है और पहली बार जो है हम इसमें देखते हैं कि Persian language के literature में सारे में ये जोहर की कथा लिखी गई है ये जो ceremony है वहां की महिलाओं ने किया था क्योंकि उनको पता था कि भई अंत में उनके लिए जो कि उनके सारे के सारे जो उनके पती थे उनकी death हो चुकी थी तो उन लोगों ने जोहर कर लिया था तो इसमें जो है हम देखते हैं और जितने भी मंगोल्स थे इसमें आप देखेंगे all the मंगोल्स टू वो भी इस लड़ाई में हार जाते हैं राजबुतों के साथ तो ये event बहुत बड़ा जो है हुआ था 1300 की ये बात है ये बहुत बड़ा इवेंट था अलाउदीन जो है इसके बाद फिर जब कोशिश करते कि चित तौर की तरफ जाएंगे और रतन सिंग को जो है वहां पर उसके खिलाफ लड़ेंगे रतन सिंग को मारना चाने थे वो तो यहां पिर आखिर उन्होंने जो चित तौर का फोर्ट है उसके उपर हमला किया 1300 C में ये हमला हुआ था और यहां पर भी फिर जो उनकी लेडी थी उन्होंने फिर से यहां पर भी जोहर किया था और चित तौर जो है उसके बाद अलाउद दिन खिलजी का जो एक माइनर बेटा थ जो है वहां पर पोस्ट कर दिया गया कि जो मुस्लिम एक बंदा था जिसको वहां पर ध्यान देना है चीजों का कुछ टाइम बात फिर यह जो है रतन सिंग के कजन जो थे उसको हैंड ओवर कर दिया गया था क्योंकि वह इस एरिया को सम्हाल नहीं पा रहे थे फिर अगर स अलाओद 1 चर्ड कॉ्त कापूर ने खुत किया और आयर 12 एंपिया झालियं को गजह पकी थे थे खिलाफ तो यह जो है भी जने कॉड़ों के ठहूर सहने जा जानी कुख एकरन के सथे खुरम में गती चीजाए कश्ट का दिया जाता है तो यह अलाइन की ठोड़ते हैंगान और उन्होंने गिफ्ट दिया था 1 लाक टंकास का मतलब यह बहुत बड़ा अमाउंट था और यह जो है गिफ्ट ऑफ 1 लाक टंकास वास गिवन तो हिम और इसके अलाबा जो है गोल्डन कलर की एक कैनपी उनको दी गई थी एक सिंबल मतलब रूलर्शिप की सिंबल की रूप में यह सब दिया था तो मलिक काफूर के यह जो कैम्पिन्स रहे वो काफी अच्छे रहे पर साउथ इंडिया में मलिक काफूर ने और भी कुछ कैम्पिन्स किये थे जो कि 1309 से 1311 के बीच में रहे तो पहला वारंगल के खिलाफ था तेरंग तेलंगना के एरिया में यहां माबार जो है नाम के रूलर थे तो यह जो है मॉडरन अभी कामाट का मदूराई तमिलनाडवाले लाके में आ जाता है और 1324 देली सल्तनत है वो मदूराई तक पहुंच जाती है मतलब एक्स्ट्रीम साउथ तक यह लोग आ चुके हैं और जो लास्ट हिंदू प्रिंस्पा कि अलाओ दिन खिलजी ने बहुत सारे रिफॉर्म्स किये थे एक्चली यहाँ पर तीन प्रकार की रिफॉर्म्स हम देखते हैं मैं आपको शॉर्ट में बता देती हूँ ठीक है थ्री रिफॉर्म्स थे आमी रिफॉर्म्स मार्केट रिफॉर्म्स and revenue reforms ठीके तो army reforms, market reforms and revenue reforms तो army का क्या था यहाँ पे इन्होंने दाग और हुलिया system शुरू किया था और cash payment देना शुरू किया था market reform में इन्होंने inflation control करने के सारे prices वेगे रहे हैं, सारे dam जो हैं सारी चीजों के वो fix किये थे और revenue reform में इन्होंने proper revenue taxation हो साके इसके लिए सारे lands का measurement करवाया था तो यह दो तिनना reforms इनके थे अभी इसको ब्रॉडली समझेंगे कि यह कैसे था यहाँ तक सारे चीज़े clear है यहाँ तक कोई doubt, anything you want to ask let me know, मैं comments चेक कर लेती हूँ मैंने अभी तक doubts वेगे रहाँ मैंने देखे नहीं थे एक break ले लेते, let's take one minute break and कोई doubt है तो आप मुझे बताएए तो मैं देख सकती हूँ, अभी तो मुझे यह से कोई doubt नहीं दिख रहा है ठीके एक doubt दिख रहा है कि Garrison की क्या meaning होती है देखे एक Garrison जो होता है एक group of soldiers होता है जो की जैसे बहुत सारे bodyguards के group के जैसा होता है और वो एक इलाके में रहते हैं, एक down या building को जो है protect करके रखते हैं आप चैस कह सकते हैं, एक छोटी सी सेना की टुकरी होती है ठीके चोटी सी सेना की जो टुकरी होती है उसको Garrison कहते हैं I think ये world कहीं पर आया था, इसलिए आपने पूछा होगा, भी I think कहीं लिखा था ये तो सेना की चोटी सी टुकरी को बोलते हैं ठीके और एक doubt और दिख रहा है मुझे, let me check यहां पर एक question पूछा है कि फिरोशा तुगलक नहीं कुत्व मिनार को reconstruct कराया था नहीं नहीं, reconstruct नहीं, देखो फिरोशा तुगलक उन्होंने जो पांच भी मंजिल है वो बनवाई थी और बांकी का काम उसने आगे बढ़ाया था एक्चिली क्या था कि शुरुआत तो कुतुबुद्धी नहीं नहीं की थी लेकिन वो पूरा नहीं कर पाए इल्दुत्मिश ने आगे के फिरोशा तुगलक ने बनाया हाँ अभी हम यह लोग सारे रिफॉर्म्स देखेंगे एक कोशन और करन ने पूछा है कि माम मेडिवल का अप्रोच कैसा होना चाहिए ज्यादा कोशन कंपेर टू एंशेंट और मॉर्डन पूछते तो नहीं है अभी तो जाधा नहीं पूछते हैं लेकिन अब पूछने लग गए अब बढ़ गया है तो इसके लिए क्या है कि आप क्या करो थोड़ा सा आर्ट अन कल्चर और रिफॉर्म्स वाले पर ध्यान दो मैंने इसके लिए पहले भी बताया ही था आपको कि जो मेडिवल इंडिय हिस्ट्री है इसमें से जो कोशन्स आपके आते हैं जाधतर वो आते ही कि कौन से रूलर ने किस प्रकार के रिफॉर्म्स किये थे उनकी एड्मिस्ट्रेटिव पॉलिसीज किया थी और उन्होंने अगर आर्ट अन कल्चर में कोई डेवलाप्मेंट हिया आर्ट अन कल्चर म आपको पता होना चाहिए और तो इसके अलावा कोई ऐसी चीज होती नहीं है यही बाते हैं जो आपको ध्यान में रखनी है अब नहीं आपने बोले कि मैम आप से कॉंटाक्ट कैसे होगी आप मुझे कॉंटाक्ट करने के लिए अनकादमी आर्टिकुलेट के टेलीग्राम को जोइन कर सकते हैं वहां से आप मुझे कॉंटाक कर सकते हैं अर अकडमी के आर्टिकुलेट के जो चानल है टेलीग्राम पे वहां से आप जोड सकते हैं हमारे साथ ठीके और lecture के PDF इस पूरे course के end में मिलेगा प्रांजली प्रांजली ने पूछा है कि lecture का PDF कम मिलेगा यह जब पूरा course हमारा complete होगा तब मैं PDF अप्लोड करूँगी अभी यह series चल रही है इसलिए अभी हमने PDF अप्लोड नहीं किया है ठीके end में I will upload it मतलब आप मानके चलो की Sunday को मैं upload कर दूँगी आज मतलब अभी Thursday चल रहा है न तो Sunday मैं upload कर दूँगी ओके चलो आगे बढ़ते गईस फिर तो अगर हम बात करें internal reforms and experiments की तो जो allowed दिन खिल जी थे जब यह गद्दी पर बैठते हैं तो इनकी जो position है वो काफी अच्छे से आगे बढ़ती है और आप देखते हैं कि इन्होंने दिली के सुल्तान के रूप में बहुत जादा portion को consolidate किया था और अपर गंगा वैली और इस्टर राजिस्थान तक यह लोग चले गए थे जो यह सुल्तान है इन्होंने काफी कोशिश की थी की cultivation improve हो तो खेती बाड़ी पर भी इनका ध्यान था यह basically agriculture पर भी ध्यान दे रहे हैं और manufacturing sector पर भी ध्यान दे रहे हैं तो cultivation को improve करने के लिए यहाँ पर welfare के काम करवाए और citizens के लिए इन्होंने बहुत जादा जो है कोशिश की rapidly इन्होंने टाउन्स को expand किया और हाला कि इनके सारे कोई जितने भी measures थे यह successful नहीं थे बर जो यह Turkish state था इसने बहुत जादा मतलब stability देखी थी और पहली बार मतलब इस समय में आप देखेंगे कि बहुत अच्छे से law and order maintain हो रहा है जादा कोई concern नहीं है मतलब warfare में ही यह concern है और मतलब सारी चीज़ों को maintain करके चल रहे हैं पर stability है stability बहुत है जैसे कि अब मैंने आपको बताया कि इन्होंने बहुत सारे reform किये थे तो allowed in khilji क्या चाहते थे कि inflation control हो उसको इन्होंने fix कर दिया for this purpose and he set up three markets at Delhi तीन इन्होंने market बनाए एक food grain का market था दूसरा इन्होंने costly clothes के लिए market बनाया था और तीसरा होडों के लिए slaves और cattle के लिए तो इनके हर एक market में जो rate है वो fix चलता था कि इतने rate का यह समान मिलेगा उसमें कोई अगर dishonest shop की पर होगा या किसी ने अगर कुछ भी बेमानी करने की कोशिश की तो उसको बहुत जादा harsh punishment मिलती थी इसलिए कोई मतलब कोई सपने में भी गलती करने के बारे में नहीं सोचता था हर एक market जो है एक बहुत बड़े officer के control में होता था जिसको हम शाहना कहते थे और ये सारा registration रखते थे कि कौन जो है merchant है कौन जो है यहाँ बिजनसमें आया किसने क्या बेचा किसने क्या खरीदा सारी चीजों को बहुत ही strictly control करके रखा जाता था और देखा जाता था कि कोई भी shop के पर फाल्तू के prices increase ना करे ensure किया जाता था कि जो है बहुत ही सस्ता cheap food grain की regular supply होती रहे क्योंकि खाने पीने के कमी नहीं होनी चाहिए ना ही आमे को और ना ही आम लोगों की तो इन्होंने यह कहा कि जो land revenue है वो दोआब के region से लिया जाएगा और जो land revenue दोआब से आएगा दोआब याने की जो area है ना मेरट के पास यह मुना और गंगा नदी के बीच का उस जगव से लिया जाएगा क्योंकि यह जो इलाका है ना बहुत फॉर्टाइल था तो यहां से बहुत taxation यह लोग लेते थे तो यह जो area है वो मेरट से जो है निकल करके कारा अलाबाद जो है कारा अलाबाद के पास यह जगह है कारा उसके पास तक जाएगा और यहां पर बहुत ही strictly जो है इस जगह से revenue यह लोग लेते थे सारा land जो है नोने measurement किया हुआ था तो उनको पता था किसके पास कितनी जमीन है किसको कितना tax देना है किसको कितना पैसे देना है इनको सबसे पता होता था कि हमें कौन से नोबल से कितना पैसे निकलवाना है तो यह जो है village area को सारे area को maintain करके रखते थे यहां पर किया है कि किसी को एक्ताधार नहीं बनाया गया था कोई middleman नहीं था डिरेक्ली यहां से collection जो है करवाया जाता था land revenue को raise भी कर दिया था यानि कि आप कहिए कि production भी बढ़ रहा है तो land revenue को भी यह बढ़ा रहे थे कौन कहां क्या कर रहा है और बहुत harsh punishment ठीक है जब भी कुछ ऐसा होता था तो बहुत ही harsh punishment यह देते थे अगर कोई shop की पर ऐसा होता था कि जो जादा price ले रहा है या try कर रहा है cheat करने की या जो है false weight and measures का use कर रहा है तो ऐसा किया जाता था prices जो होते थे horse के और हर चीज के यह लोग जो है control करके रखते थे और यह बहुत important था सुल्तानों के लिए कि वो जो है army की efficiency को maintain करें और जो horses है उनकी supply को उसकी position को ध्यान में रखें और इसके लिए improve किया गया था sources की supply को आपको पता है कि जब से गुजराग को इन्होंने जीत लिया था इनको तो पूरा का पूरा के वेल्री को कंट्रोल करने का मौका मिल गया था और के वेल्री को कंट्रोल करना अब इनके लिए बहुत जादा आसान भी हो गया था तो अलाव दिन जो है वो पहले सुल् का दो घृंट जो इस सवार मेजरे मिल्달का था उस जगह फिर सींन थे जो ही हृं है कहार का चाहिए पनी को में पंथंकना पैसा है लिया जा सकते और इसंगा कि जादा मंद नहीं बু आ दो इसे क्या होता है कि जो जीतना जादा हम ट्र curious वीन लेके तो यहां पे होता कि व उसे टाक्स लिया जाता था चाहते थे कि वो जादा टाक्स दे और वैसे ही आम आद्मि साम डेता है तो यह नहीं मार्करणड अच्य थे लेकिनודה उवह भूत अच्छे थे लेकिन ये सब चीजें आधंद धांग लाउदीन के यह बहुत एक इंपोर्टन स्टेप था क्योंकि रूरल एरियास में इससे रिलेशनशिप अच्छा रहा और इनके सक्सेसर्स ने भी इस चीज को आगे जो है बना करके रखा इवन आप देखोगे कि अग्रेरियन डिफॉर्म सेम जो है शेर शाह ने अकबर ने भी आगे जा करके किये थे फिर मोहमद तुगलक ने भी बहुत एक्सपेरिमेंट किये क्योंकि उनको लगता था कि मैं भी जो है आगे कुछ करूंगा इन्होंने खूब रिलीजियन और फिलॉस्वी की स्टड़ी की थी बहुत क्रिटिकल माइंड के यह बहुत ओपन माइं कि जीन प्रभू सुरी थे एक जैन संत जिन से इनका मिलना जुलना होता था लेकिन यह बहुत हैस्टी और इंपेशन थे मतलब इनमें यह नहीं था कि पेशन से कोई चीज को रखे मतलब फटा-फट यह क्या है कि एकदम से कुछ सोचते थे तो उनको अभी एकदम इस्टे चलिए देखते हैं तो सबसे पहला जो बहुत ही कॉंट्रवर्शल था और बहुत ही अजीव लगता है सुनकर के वह यह था कि इन्होंने सोचा कि कैपिटल का ना ट्रांसफर करेंगे दिल्ली से देवगिर देवगिरी दौलताबाद में इन्होंने सोचा था क्यूं ताकि स पहले कोई इतना ट्रांसपोर्ट और चीज़ों के साथ दरनी थे कोई रेल गाड़ी कुछ ऐसा नहीं है तो लोगों को पैदल पैदल चलना होता था बहुत कर्मी का भी मौसम ता यह सारे काम हुआ यह समर सीजन में किया यह नहीं कि विंटर सीजन में कर दिया तो कुछ सा कि ही अबार राएं नहीं में साथ फायदा नहीं मिल रहा है और डिल्ली में आदा था तो फिर को बो credit नहीं नहीं चलो फिर अभम साथा Mac' को ध्यान देना डिल्ली नहीं करना दुट स्विच करणा बहुत मुश्किल होता है तो यह थो आप सेय फसी में रहाँ तो साू23 को लोग पहली बार साउथ में गए और साउथ इंडिया के लोग नौर्थ की तरह आ रहे हैं तो इस चक्कर में ने क्लोजर रिलेशनशिप आए पहले से जो है कॉम्निकेशन इंप्रूव हुआ और एक नया पॉसे शुरू हुआ का बिट्वी नौर्थ और साउथ इंडिया ठीक है क्योंकि साउथ इंडिया के अंदर इट्सेल साउथ इंडिया जो लोग है वह एक दूसरी से जादा मिलना जुलना इंट्राक्शन ट्रावलिंग नहीं कर रहे मट अब लोगों को लगा कि इसुए है इसा हो चकता वैप यहां है देवगिरी दौलताबाद और यहां यहां है डेली यहां को आप त्याइन करें गष्ट पर theme तो अब यहां से लोग यहां आ रहे हैं तो क्या हो रहे कि ऐसी बहुत बड़ा चीज हुई इत्राक्षण हुई मतलब भारत के लोगों ने बारत के दूसरे लोगों से और जंता से मुलाकात की और मिलना जुलना हुआ एक नया प्रकार का एक यूनो बहुत लोगों के लिए कल्चरल शॉक भी था तो ये एक नई चीज यहां पे हुई इसके बाद इन्होंने token currency का introduction किया था जिससे कि क्योंकि इनको और क्या हुआ था ना silver की बरी shortage हो रही थी तो silver की shortage जब हो रही थी 14th century में तो ये पूरी दुनिया भर में हो रही थी कई rulers ने token currency वेगरा experiment किया और successfully किया भी ऐसी बात नहीं है कि इन्होंने ही किया सब लोगोंने किया तो महम्मद उगलक ने बोला कि चलो हम लोग भी ब्रॉंज coin वेगरा लेकर के आते हैं कि बिल्कुल silver tanka की value का होगा लेकि इसमें क्या problem हो गए कि जो ट्रेडर्स थे उनको समझ में नहीं आए कि कैसे काम करें और जो common man है उनको भी समझ में नहीं आए कि कैसे इसको accept करें तो comment जो है वो समझ नहीं पा रही थी क्या किया जाए लोगों ने किया है कि नकली सक्के बनाना शुरू किया जो forgery होती है ना वो forging coins जो है इनों नहीं शुरू कर दे अब लोग नकली सक्के बना के बेच रहे हैं अब यहां वहां काम चल रहा है तो इस चक्कर में हुआ कि inflation बहुत जादा हो गया तो market में इस currency की devalue हो गई फाइनली महमद तुगलक ने फिर सारी token currency को withdraw किया और उसके बाद फिर इन्हों ने बोला कि जिन जिन लोगों ने bronze coins खरीदे हैं उसको मैं exchange करके silver के जो pieces हैं वो दे दूँगा तो अब जैसे कि बहुत लोग फिर बाद में पर उने लग गई कि अरे राजा आप ऐसा कर रहे हैं हम लोगों के पास तो सारा यही पैसा बचा हुआ है अगर आप यह बोल दोगे कि यह सिक्का खतम हो गया है तो हम क्या करेंगे तो उन्होंने भोला कि exchange कर लो तो आप देखे यह बिल्कुल आप इस चीज को ऐसे समझ क रहे जैसे नोट बंदी जब हुई थी तो आपको याद हो क्या हुआ था उस टाइम में डी मॉनेटाइजेशन जब हुआ था तो क्या बोला कि नोट चेंज कर सकते हो आप एक स्टेंज कर सकते हो कि भई अब जो है जो पहले आपके नोट चलते थे मानलो हजार रुपे का था अब वो खतम हो किया अब आपको 2000 रुपय का नोट मिलेगा तो आप यू है अपने 1000-1000 के नोट जमा करवा दो हमारे से 2000 वाला नोट ले जाओ ये बोल रहे थे ना गॉर्मेंट तो लोगों ने क्या किया अपने पैंक में सारा पैसा जो नोट है वो सब डेपॉसिट करवाना शुरू कर दिया तो आप देखिए जो 2000 के नोट नया चीज आया तो यहां पर चीजे क्या है कि गॉर्मेंट ने समा दी लेकिन देखो इसमें लोगों का लॉस भी बहुत होता है दिक्कते भी बहुत होती है और पहले तो इतना अच्छा सिस्टम भी नहीं था आज इतना अच्छा हमारा बै गारीन फॉर्मेंट पर दो जो और मुहरीने कोई लेकिन लेकर के एक्शेंज पापर लो नहीं किया तो लोगों ने तो कही सारे नकली नकली सिक्ञें बना के भी एक शेंज कर लिए तो मतलब यही हैं कि इन्होंने समा धीजीं पा रहे थे पिका करना है कि कैसे करना है ये इनके साद दिक्कत होई थी ठीक है सरी बर्वार कहा जाते कि जो फॉर्ज कोइन इसको एक्ष्चेंज यहीं किया था लेकिन बहुत सारे प्राइं दिन बरनी नाम के एक रूलर थे वो कहते हैं कि यहां पर तो बहुत सारे सालों तक यह सिक्के पड़े रहे थे मतलब को इसको टच भी नहीं कर रहा था ऐसी बिथरे पड़े रहते थे ब्रॉंज के चिक के ठीक है इतने बहुत सारी प्रॉब्लम हुई मुहम्मद बिन तुग कुछ खास अच्छे नहीं है लेकिन आगे जा करके और खराब हो जाएंगे जब फिरोश्या तुगलग आएंगे इस टाइम में मंगोलों के जो लीडर थे उनका नाम था तर्माश्रीन वो मेरट तक महुँचिया था और 65 किलोमेटर फ्रम देली है मेरट के पास था और मौ मौहमद दुगलग की बहुत बड़ी जीत थी आप जैसे कि आप देखते होंगे काईस की जब आप हिस्ट्री में नाम सुनते हैं तो मौहमद बिन दुगलग का नाम सुनते होंगे तो लोगों से आप से सुना होगा कि भई ही वह वो कुछ भी करता था लेकिन लोग अगर अगर मानलो आप सौ चीज़ अच्छी करोगे और एक चीज़ गलत करोगे तो लोग आपकी वो एक गलती जो है ना वो एक मिस्टेक वो याद रखेंगे पर आपकी सौ अच्छाईयों को भूल जाएंगे यही चीज़ था मौहमद बिन दुगलग के साथ भी हुई है उनकी गलतिया थी उनके बहुत इक्सपेरिमेंट फेल हुए लेकिन अट लीस्ट पॉलसी पैरलिस्स तो नहीं था न वो काम करते थे वो कोशिशे करते थे उनके नहीं चले लेकिन इसके चक्र में लोग उनको आज मैड रूलर बोलते हैं तुगलक बोलते हैं कि बहुत बुरा थ लेकिन जो सौ अच्छाईयां थी उन्हें जो इतने पढ़े लिखे थे उन्होंने इतने अंबीशियस थे मंगोलों को हराया और अग्रिकल्च्रल रिफॉर्म इनके बहुत अच्छे थे मतलब खेती बाड़ी में इन्होंने बहुत अच्छा गाम किया था वो सब कोई नहीं उस टाइम में उससे बचाया था इमाल लियास को और मोहम्मद तुगलक ने जो है कांगरा हिल्स तक एक्सपेडीशन किये थे और इस एरिया को भी फुली से क्योर किया था तो मोहम्मद बिन तुगलक कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है कि भाई ठीक है कि वो हमेशा हार रह है वो थे इनके अग्रेजन रिफॉर्म इसमें लोन ने एक चीज़ शुरू की थी तकवी लोन ठीक है तकवी लोन क्या होता है Do you know what is तकवी लोन? बताएए कौन बताएगा मुझे कॉमेंट सेक्शन में Let me check who will tell me the right answer Can you tell me? What do you mean by तकवी लोन? मैं देख रही हूँ कि कौन-कौन सही आंसर दे रहा है Okay अभी तक मुझे सही आंसर नहीं आया है I don't see it yet आप थोड़ा और ट्राइ करो You guys are very near to it, ट्राइ देखो गलत आंसर देखेंगे तो फिर सही आंसर तक भी पहुंच सकते हैं गलत आंसर बोलते बोलते What do you think? Okay नहीं ये जो काजल आपने बताया है ये चीज जो है ये ठीक नहीं है इसके बारे में थोड़ा और आगे चलना है Yes, प्रसन्न कुमार ने राइट आंसर दिया है Agricultural Loans थे ये लेकिन इसमें होता क्याता है जैसे आज कल आप देखते हो ना किसान भीमा यूजना आती है फसल भीमा यूजना आती है उस तरीके की भी एक यूजना आती है इसमें क्या होता था? किसानों को जो है लोन दिया जाता था ताकि वो खेती बाड़ी का जो समान है उसे खरीज सकें और उसमें कुछ अच्छा जो है कर सकें और उसमें अगर उनको लोन की ज़रत है तो तो मोहमध तुगलक ने जो है ये कुछ मेजर्स लिये थे जिसके द्वारा अग्री कल्चर को इंप्रूव किय जा सकें मोस्तली दोआपके एलाखे में क्योंकि दोआपके एलाखे से क्या आता था न सबसे जादा टाक्स यहीं से आता था तो इन्होंने कुछ यहां पर स्कीम लांच की कि कल्टिविशन को और इंप्रूव किया जाए और उन्होंने जो है एक सेपरेट जाए जो हुआ लिगन को अक्सटेंड करें भाइ गिविंग लों फो दी कल्टिवेटर्स को एड कल्टिवेट करें तो यहां पर उगा रहा है उससे और मार्गे टेबल सर्प्लस वह उगा सके तो यह सब चीज़ने की बिनकी प्रॉब्लम क्यां थे कि यह नोबल के इसाब से नहीं चलते तो ये ज़्यादा उन लोगों को इंटरटेन नहीं करते थे जो nobel की फैमली से आ रहे हैं और nobel family से आ रहा है अगर कोई कुलीन वर्ग से आ रहे हैं तो मैं उनको काम दूँ और उनको है reservation दूं यह सब इनका नहीं था यह सब को मतलब एक साथ लेकर के चलते थे लेकिन बात में जब फिरोशा तुगलक आये तो वो इस चीज़ को समाल नहीं पाये तो अब डिकलाइन शुड़ू होगा देली सल्तनत के अंदर ठीक है यह जादा नहीं जास तीन चार स्लाइट से यह में फटाफट कवर कर देती हो आज की तो जो मोहमद बिन तुगलक थे इस समय में मतलब डिली अपने पीक पर पहुंच चुकी है इन्होंने मतलब बहुत अच्छा काम किया और इस टाइम में कई सारे रेबेलियन्स भी हुए थे कई सारे नएने इंपायर साय जैसे की विजन अगर इंपायर बहामानी इंपायर आया मुहमद बिन तुगलक की डेथ के बाद इनके कजन थे फिरोशा तुगलक जो की आगे सारी चीजों को समालते हैं फिरोशा तुगलक को बहुत प्रॉबलम हुई क्योंकि इस टाइम में डेली सल्टनायत में तूठ फूट हो चुकी थी और इनकी पॉलिसी भी अच्छी नहीं थी क्योंकि नोबल्स के रिकॉर्डिंग ली चलते थी ये नोबल्स के हातों बंदे रहते थे और इंटॉलरेंट भी थे ये तो नोबल्स आमी अपने हिसाब से चलती थी और ये मतलब थे ओलोजियन का मतलब क्या होता है गईस थे लॉजियन का मतलब होता है जब रिलिजिस लीडर सत्ता समाल लेते हैं और अपने अनुसार सत्ता को चलाते हैं तो अब जो है इनकी authority बस नाम किये ये नाम के ruler है लेकिन ये puppet ruler की तरह है तो अब ये administration उतने अच्छे से कर नहीं पा रहे हैं और अब सब कुछ center के हाथ में आ चुका है इन्होंने कुछ campaign किये थे जैसे कि इन्होंने जो उडीसा में जजनगर है वहाँ पे campaign किया उसके अगे पेटल कर जाता है उसक अगर कोई noble मालो कोई officer है उसकी मृत्य हुई तो उसके बेटो बेटे को उसकी जगह दे दी जाते था निया इसके बेटे को या उसके पेट को दे दिया जाता था और आमी में यह चीज़ कर दी गई थी यानिशित सकते निपोटैस्म हुई तो यह जो सोल्जर्स थे यह कैश में पेविंट नहीं होता था इनको ना लांड असाइन्मेंट दे दिया जाता था कि देखो हर महीने मैं तुमको सालरी दूँगा इससे अच्छा किया है मैं तुम एक जमीन दे देता हूँ इस जमीन पर तुम जो है सम्हालो सारा लॉय एंड ओर मेंटेन करो और जो पैसा आएगा वो तुम रख ले ना और कुछ हिस्सा उसका मुझे दे दे देना यानि कि ज आप सबको सालरी दोगे हर महीना तभी तो लोग काम करेंगे लेकिन आपने क्या सुचा कि सालरी देने से अच्छा है कि जो कोई एक इलाका है वो मैं एक ऑफिसर को दे देता हूँ और वो ऑफिसर क्या करेगा उस इलाके को मेंटेन करेगा लॉएंड और सम्हालेगा और व यह लोग अन-इस्लामिक मानते थे यह लोग उने जजिया टैक्स वेगरा भी लगाना शुरू कर दिया था और जो प्रैक्टिस होती है मुस्लिम वुमेन की जिसमें की वो बाहर जाती थी और वर्शिप करती थी वो सब इन्होंने मना कर दिया और जो जजिया है वो इन्हो मुस्लिम लोगों को पे करना होता है तो फिरोस शाह तुगलख जो है यह ब्राम्मन को नहीं चोड़ते थे सब को टैक्स देना पड़ेगा और यह जो है मतलब जो लोग डिजेबल हैं जो कि जिनके पास कमाई का कोई साधन नहीं हैं बच्चे हैं बहिलाएं हैं किसी को भी यह नहीं चोड़ते थे सबसे लोग टैक्स लेते थे यह पहले रूलर थे जिन्होंने की जो है हिंदू रिलीजेस वर्क्स को संस्कृत में जो लिखी हुई किताबें थी रचनाय थी उसको पर्शियन भाशा में ट्रांसलेट किया कई सारे किताबें जो की म्यूजिक, मेड को बैंक किया था इन्होंने हॉस्पिटल्स बनवाए थे गरीबों के लिए पूर लोगों के लिए फ्री ट्रीटमेंट शुरू किया था और यह लोग जो है अगर कोई गरीब है वो दहेज नहीं दे सकता है बेटी को तो उसकी तरफ से यह खुदी दोरी दहेज दे दिया क करते थे एकोनामिक इंप्रूव्मेंट कंट्री में कर रहे थे बहुत सारे पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट इन्होंने शुरू किये थे और इन्होंने कई सारा मतलब प्रोग्राम स्टार्ट किया था बहुत सारे जो है कैनाल को कुओं को इन्होंने खुदवाया था सार फिरोशा इन्होंने बनाया था जिसे आजाब में सार के नाम से जानते हैं जो मौडन हर्याना के अंदर है और फिरोशा बाद जो की मौडन उत्तर प्रदेश में है वो इन्होंने यह बनवाया था बहुत सारे स्लेवस इन्होंने जमा किये थे लगबग 1,80,000 स्लेवस थे इनके पास 1,80,000 slaves were there जो कि इनके साथ थे फिरोशा तुगलक की 1388 में death हो गई थी और फिर बाद में बहुत जादा administrative or political problem आए nobles बहुत strong हो गए और जो provinces के governors हैं उन्होंने अपनी सतंतरता घोशित कर दी और वो अपने आप में ही small small area में खुद ही राजा बन गए डेली सलतनत बहुत जादा week हो गई तैमूर का invasion हुआ दिल्ली के अंदर अटाक हुआ और इसके बाद जो है पूरा का पूरा जो area है तैमूर ने अपने अंडर लिया उसने जो है पूरा अपना rule जो है सीरिया से लेकर ट्रांस औक्षियाना से लेकर सदन रशिया से इंडस तक पैला लिया तैमूर के invasion ने बहुत जादा पैसे जान और माल की हानी भारत में पहुँचाई जिसके वज़े से भारत से बहुत सारा पैसा गोल्ड सिल्वर जुइलरी ये सब लूटा गया भारत के कई सारे लोगों आमेमेन और राजाओं को मार दिया गया बहुत जादा जो है ये एरिया आप मान के चलिए कि बहुत एक बहुत ही प्रॉब्लमाटिक एरिया था जो एक स्ट्रॉंग रूल है दिल्ली के सुल्तानों का वो यहां से खतम हो गया इसके बाद फिर आप देखेंगे कि और भी प्रॉब्लम रही थी डेली सल्तनत में तो अब आगे की कहानी हम continue करेंगे next lesson में आज के लिए इतना ही अब जो आपके कोई doubts हैं तो आप पूछ सकते हैं is there any question anything you want to ask तो आज की class आपको कैसी लगी guys I hope सारी चीज़े clear हैं आपको कोई doubt वेगेरा तो नहीं है हाँ मैं इसके compilation telegram पे डाल दूंगी हर्ष बिल्कुल ठीक है and इसके बाद फिर हरी मोहन आपने पोछा है कि this session will be in parts or a single complete session यह parts में होता है हरी हम daily 6 to 7 p.m मिलते हैं live and daily we do this तो 6 to 7 p.m यह चलता है यह series है जो आप मुझे न डेली 6 से 7 बजे मिल करके इस series में चीज़ों को join कर सकते हैं तो आपने क्या करना है daily मुझे 6 p.m जोइन करना है मैं daily 6 p.m क्लास लेती हूँ ठीक है तो अब कर 6 बजे शाम को मिलेंगे इस वीडियो को like जरूर करें और फिर हरी मोहन न बोला है कि मैं सेंटेंस को पहले पढ़ कर फिर समझा हो अच्छा मतलब मैं एक एक सेंटेंस रीड करूंगी तो it will take a lot of time और उसके बाद फिर जो है आरोप लगता है कि teacher slide reading करते हैं इसलिए हम एक एक सेंटेंस नहीं पढ़ पाते हैं हरी और थोड़ा crash course type का है तो इसलिए ऐसा नहीं करते हैं लेकिन अगर बांकी student भी इस चीज के डिमान करेंगे तो मैं यह consider जरूर करूंगी और प्रंजली ने पूछा है कि मैं मलावदीन खिल जी के टाइम में land grants होते थे क्या देखे अलावदीन खिल जी के टाइम में भी land grants होते थे land grants अभी के टाइम में रहे हैं depend करते हैं कि वो किसको land grants डे रहे हैं, क्या वो land grants religious purpose से दिया जा रहा है, क्या वो land grants ब्राम्मणों को दिया जा रहा है, वो देवधन है या वो ब्रह्मधेय है तो वो depend करता है, लेकिन हां सबने अपने अपने तरीके से किया था. हाई गाईज आईए जानते हैं हमारे नए UPSC CSE batches के बारे में जो कि अनकार्मी प्रस पर 10th मार्च से शुरू हो रहे हैं इन batches में खास बात ये है कि ये सभी aspirants के लिए काफी helpful होंगे 2021, 22 और 23 के जो aspirants है उसके लिए काफी जादा helpful है Ultimate UPSC CSE 2022 का ये batch Hindi English Bilingual सभी भाषाओं में available है जो कि 10th मार्च से शुरू हो रहा है Complete syllabus coverage by top educators, NCRT plus other standard books, पूरा coverage मतलब आपका prelims, mains, interviews, सब कुछ cover होगा इसके अलाबा हमारा जो ये batch है ये अलग-अलग भाषाओं में है तो आप अपने convenience के accordingly अपनी timing के अनुसार कोई भी batch देख सकते हैं एक पर अगर आपने subscription ले लिया तो आप सारे batches का access ले लेते हैं आप सभी batches को देख सकते हैं इसके अलाबा हमारा जो ये prelims का 2021 का batch है ये भी Hindi English bilingual तीनो भाषाओं में available है ये prelims focused batch है इससे आपका prelims easily crack हो जाएगा टू येर का batch भी है हमारे पास ये UPSCCC 2023 के aspirants के लिए है ये जो है ये एक बहुती lengthy बहुती complete coverage वाला batch है इन batches को जोईन करने के लिए यूज़ कीजे code arm live, arm live के इस code से आपको मिलेगा 10% का extra discount साथी साथ unacademy combat है guys जो कि prelims के test series के according भी बनाया जाता है questions बहुत ये अची quality के होते हैं जो कि आपको UPSC level पर तयार करते हैं इसमें 1 crore का scholarship pool है आपको अपने share का scholarship इसमें मिलता है और ये हर Sunday होता है यानि कि अगर आप चाहें तो इसे next Sunday 14th March को 11 बज़े जोईन कर सकते हैं 11 a.m. every Sunday तो code use कीजे arm live और इसके द्वारा आप enroll कर सकते हैं इन सारे नए batches का link और combat का जो link है वो नीचे description box में दिया गया है आप link पर click करके इसे join कर सकते हैं यहां आप इस map में देख सकते हैं कुछ important चीजों की location तो ये जो पूरा आप ये yellow वाला पार्ट देख रहे हो ना ये वाला पार्ट ये आपका Bahamani kingdom है तो आप देखे ये पूरा आपका Bahamani kingdom है इसमें बीजयापुर, गोल कोंडा, बिदार, एहमद नगर बहुत important है तो Bahamani kingdom जो है ये Muslim धर्म को follow करता है और ये Muslim rulers हैं यहां पर और ये जो विजय नगर empire है इसकी capital है यहां हमपी में ये आप देख सकते हैं मैसूर बहुत important यहां है यहां आप देख सकते हैं मदुराई है, ये तन्जोर है, ये कांची है extremely important तो ये पूरा पार्ट रहा करता था तो विजय नगर empire ये green वाले पार्ट में है, ये Hindu kingdom है, ये Hinduism को follow करते हैं इन दोनों के बीच में बहुत लड़ाई है, विजय नगर empire के बीच में और बाहमानी kingdom के बीच में ठीके काफी लड़ाई है, आप इस map को ये जो particular data है इसके साथ थोड़ा देखने के कोशिश करेंगे तो आप ये देखते हैं कि विजय नगर empire ये बहुत तेजी से rise करता है actually होता क्या था कि यहाँ पे हरीहर और बुक्का, ये दो लोग थे जिनोंने सारी foundation रखी और initial सारा जो काम है वो किया, तो विजय नगर empire ये इसका जो foundation है वो शुरू होता है और इसका conflict शुरू होता है बाहमाने kingdom के साथ और ये जो है हरीहर और बुक्का के द्वारा ये दो लोग थे जिनोंने बहुत अपनी समझदारी और डिप्लोमेसी के जरिये इस empire को स्टार्ट किया था तो ये संगम dynasty के थे, actually इसमें अलग-अलग dynasties ने रूल किया था विजय नगर empire में तो संगम, सुलुवा, तुलुवा और अराविदू ये चार dynasties थी, मैं यहां लिख देती हूँ पहली जो है, वो है संगम, फिर है सुलुवा, ठीक है, संगम, सुलुवा, तुलुवा और अराविदू ये चार dynasties थी जिन्होंने विजय नगर empire पर रूल किया जैसे कि डेली सलतनत के लिए हम बात करते हैं, तो डेली सलतनत में हम क्या देखते हैं कि पांच dynasties का रूल था slave dynasty, फिर हमने देखा कि खिलजी dynasties आई, फिर तुगलद dynasties आई, फिर सेयद dynasties आई, और फिर लोधी dynasties आई तो वैसे ही यहाँ विजय नगर empire में भी यह चार dynasties हैं, यह जो संगम dynasty है, यह संगम dynasty है, यह एक family को बोला जा रहा है, इस नाट संगम age, संगम age जो ancient history का है, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है वो एक अलग age था, संगम age एक अलग बात है ये संगम एज नहीं है, ये संगम डाइनस्टी है, एक पर्टिकुलर फामली का नाम है ये, तो आप इसमें ये देखते हैं कि ये संगम डाइनस्टी आती है, और 13-36 में हरीहर बुक्का ने ये शुरू किया था, ये जो है ये विलॉंग करते थे एक फामली से, जो कि फामली फाइव ब्रदर्स थी, उसे से कहलाते थे ये संगम डाइनस्टी वाले, तो ऐसा माना जाता है कि एक्चली हरीहर और बुक्का ये फ्यूडल लॉट्स के रूप में काम करते थे, ये फ्यूडेटरीज थे, फ्यूडेटरीज क्या होते हैं, ये सामंतवाद होते हैं, तो सा सामंत के पास कई सारे फिर बहुत सारे विलेजिस होते हैं, एरिया होते हैं, जिसको वो मिंटेन करता है और टैक्स करेक्ट करता है, तो सामंतवादी विवस्था के अंतरगर्ट जो सामंत होते हैं, वो ऑफिसर्स के रूप में काम करते हैं, राजा के लिए और फ्यूडल बन गए थे और कमपिली के kingdom में ये लोग minister बनके काम कर चुके थे modern करनाटका में तो इन लोगों को ना मतलब इन्हों ने ये सब important empires में काम करके भाब लिया था चीजों को और ये बस एक समय का wait कर रहे थे कि कब वो right opportunity मिले और हम अपना खुद का empire set up करें तो ये जो date हरी हर ने जब ये शुरू किया ये जब असिहासन को सम्हाला वो 1336 में था और book का उसके बाद वो अपने brother को succeed करते हैं 1356 में और उसके बाद वो 1377 तक rule करते हैं इस तरीके से ये dynasty चलती है अब विजे अगर empire जो है ये हिंदुस्म को बहुत follow करते थे इनका खुद एक विजे अगर का इनका अपना temple architecture भी था तो विजे अगर empire के temple architecture में आप देखेंगे कि multiple gates बनाए जाते हैं multiple assembly halls बनाए जाते हैं temple में और geometrical pattern का बहुत यूज होता था जूमेट्री का बहुत अच्छा यूज था विजे अगर empire के temples में तो विजे अगर empire जो है इसकी लडाई बेसिकली हो रही है बाहमाने kingdom से और यहां पे ये जो है जो मदुराई के सुल्तान थे उनसे भी इनका conflict था बाद में इनोंने इसको capture कर लिया था तो सुल्तान अफ मदुराई से भी इनकी लडाईया होती थी तो विजे अगर और मदुराई के जो सुल्तान है इनकी लडाई 40 साल तक हुई 4 decades तक ये लगबग लड़े थे और 1377 में जो सल्तनत है मदुराई की वो पूरी तरीके से wipe out कर दी गई थी पूरी त ठीके आप देख सकते हैं और इसकी लड़ाई हो रही थी विजे अगर इंपायर के साथ तो फिर विजे अगर इंपायर ने मदुराई को हरा दिया और इसको अपने विजे अगर इंपायर में मिला लिया कब किया ये काम ये किया 1377 में ठीके ये इस तरीके से हुआ इसके ब 1447 में यह स्टार्ट हुआ और इसके जो फाउंडर थे वो थे अलाउदीन हसन तो अलाउदीन हसन ने बाहमाने किंडम शुरू किया और बाहमाने किंडम मुसलिम आइडिलोजी पर है तो अब यह लोग एक्सपांशन के लिए लड़ेंगे देखो बाउंडरी टच हो रही है तो बाउंडरी टच हो रही है तो एक्सपांशन के लिए लड़ाई होगी ही तो बहुत लड़ाई होती रहती थी इनके बीच में आप देखेंगे कि यह जो बाहमाने किंडम है इसकी आइडिलोजी और भी जादा हार्श हो जाएगी और यहां पर आप देखेंगे कि इनके जो पॉलिटिकल एडवाईजर थे महमूद गवन वो बड़े जो है चालांग थे और बहुत ही अच्छी डिप्लोमेसी से बाहमाने किंडम को वो राइज करवाएंगे अभी मैं आपको महमूद गवन के बारे में और जानकारियां दूंगी तो अभी के लिए इतना समझे ह जो यह बाहमाने किंडम है यह 1347 में आ चुका है और यह जो है इनके बीच में भी क्लाश बहुत हो रहा था बेसिकली जो तुंग बंदरा का इलाका है वहाँ पे दुआप में क्लाश था कृष्णा गोदावरी डेल्टा के पास क्लाश था और मडाट वाड़कंडरी में भ जो सुल्तान है वो लड़ते थे अच्छा मिलिटरी कॉन्फिक्ट इनका बहुत चलता था विजयनगर इंपायर का क्योंकि यह लोग डेगुलरली लड़ते रहते थे इनकी आमी जो है विजयनगर इंपायर की जो आमी है और जो बाहमाने किंडम की आमी है वो आपस में मिलता है कि इनकी जो आर्टलरी थी दोनों तरफ की वो इस बैटल में यूज की गई थी और बहुत ज़्यादा वेपन्स यूज किये गए थे एक बैटल में और जो बाहमाने सुल्तान है वो बहुत ज़्यादा परफॉर्म कर रहे थे बहुत सुपीरियर थे और एक बार ज सुल्तानों के जो घोडी थी जो उनकी केविलरी थी वो बेटर थी और वो उनके पास जादा तोप वारूद भी जादा थे और इनकी एफिशियन केविलरी थी तो होता क्या है कि साउथ में जो इन्होंने अपनी पोजीशन है वो बहुत अच्छे से स्ट्रेंदन की हुई आपको तो पता है कि विजन अगर इंपायर ने जो साउथ इंडिया का मदूरही तक का इलागा है अपने अंदर ले लिया था तो अब विजन अगर इंपायर को लगा कि भाई पूरा साउथ तो मेरे पास आगे अब मैं नौर्थ की तरफ चलूं और एक्स्पांशन करूं तो अब जब यह और इस्ट साइड में जा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं तो इनको दिक्कत आ रही है क्योंकि बाहमानिक इंग्डम है तो बाहमानिक इंग्डम से तो इनको लड़ नहीं होगा तो इनकी जो पॉलिसी ऑफ एक्स्पांशन थी बेसिकली अंडर हरी हर सेक आगे बढ़ नहीं पाते थे यहां से बाहमानिक इंग्डम भी जो है वो बना हुआ था तो इस बीच में जो हमारे इंपॉर्टेंट टूलर्स आए वो थे एक तो देवरया वन और दूसरे थे देवरया सेकंड तो देवरया वन जो हो हरी हर टू के बाद आए और इन्होंन को हारे थे बाहमानी रूलर्ट पिरोश शाह अंद के जब हर होती है तो एक हर का मतलब यह कि चलो आप हर गए आप जा सकते है और आगे को चीजे से है शान्ती हो जाएगी जब भी हार होती है तो अंत्विन एक संधी होती है ट्रीटी होती है समझोता करना पड़ता है और इस समझोते के अनुसार जो है देवरया वन को 10 लाक हंस जो है 10 लाक ऑफ हंस और पर्ल्स और एलिफेंट देनी पड़ी थी यानि कि वार इंडिम्निटी के रूप में जैसे य युद्ध के बाद जो हार जाता है उसको पैसा देना पड़ता है तो जो युद्ध में खर्चा हुआ जो नुकसान हुआ उसके वज़े से तो इनको काफी सारा पैसा देना पड़ा 10 लाक ऑफ हंस देना पड़ा और बहुत सारे मोती देने पड़े और बहुत सारे अलिफे क्योंकि इससे हुआ है कि इन्होंने जो खेती बाड़ी है उसके लिए बहुत बड़ी सिचाय के सुविधा उपलब्द करा दी इस कैनाल के थू जो है सिटी के अंदर जो पानी की कमी है वो कमी खतम हो गई ये जो डाम है ये बहुत काम का रहा ये मल्टी पॉपस प्रोजेक्ट जो है ये खेती को बढ़ाता है फिशिंग को बढ़ाता है और इन्होंने एक जो डाम है वो हरिद्र रिवर के उपर भी उधर बनवाया था ताकि सिचाय की सुविधा हो सके इसके बाद जो है देवरया सिकेंड आए और ये कहा जाता है कि ये सबसे बड़े ग्रेटेस टूलर थे इस पूरी डाइनस्टी के तो ये जो विजेनगर इंपायर है उसके सबसे बड़े राजा है देवरया सिकेंड सबसे पहले बात इन्होंने जो आमी है उसको बहुत अच्छे से रियॉर्गनाइज किया इन्होंने देखा कि भई कैसे हम आमी में जो है उसका बेस्ट उसको यूटिलाइज करेंगे और बहुत सारे मतलब सीरीज ओफ कैपेबल रूलर्स इस टाइम में आपको देखने को मिलेंगे विजेनगर में और काफी वेल्दी स्टेट के रूप में यह हुआ था और बिजेनगर इंपायर जो है इस टाइम दुनिया का सबसे आप कहो कि अमीर और एकोनॉमिकली जो स्टेवल इलाका होता है वैसा था तो फर्स थाफ और फिफ्टीम सेंचुरी में यह काफी तेजी से ग्रोव हो रहा था इस टाइम में बहुत सारे ट्राबलर आए थे जैसे एक इटली से ट्राबलर आए थे जिनका नाम था निकॉलो कॉन थी इन्होंने बताया है कि विजेनगर इंपायर जो है यह इसका एक बहुत ही अच्छा अकाउंट देखने वो मिला है इन 1420 ही अच्छा अकाउंट उफट आते हैं कि विजेनगर इंपायर बहुत ही जादा लगजीरियस पार्ट ऑफ दुनिया में आ जाता था यहां के जो मंदिर हैं और जो आर्किटेक्चर्स हैं सोशल और एकनॉमिक लाइ होती है तो विजेनगर इंपायर की लड़ाई जो है होती है और यह कॉन्फिक्ट रहा जब तक देवरया सकेंड की डेथ के समय तक में रहा और इस टाइम में एक और ट्रावलर भी आये थे पर्शिन ट्रावलर जिनका नाम था अब्दुर्रजाक और अब्दुर्रजाक न एक था विजेनगर इंपायर यह जो सिटी है यह ऐसे बनाई गए थी कि जैसे की सेवन सीटर डिल्स यानि की आप मानों की सीटर डिल मतलब अपर लेवल आप चो टाउन है और बहुत सारे वाल्स है साथ दिवारे हैं जो इसको इन क्लोज किये हुए है एक दूसरे को और ब ना देवरया वन को देवरया वन वस डिफीटेड बाइ बाहमानी रूलर फिरोज शा भी हमने यह कवर किया तो अभी मैं इनके बारे में आपको थोड़ा बताती हूं कि बाहमानी किंग्डम जोते फिरोज शा के अंदर क्या कर रहा था तो बैसिकली इंद्क्रिमिनेशन न लेकिन जो एक स्ट्रगल है न कि भई कौन कृष्ण को दावरी बेसिन पर जाएगा कौन उसको डॉमिनिट करेगा यह एक स्ट्रगल जो है चलता रहा और इसके वजह से बैटल्स भी होती रही और विजय नगर इंपायर के साथ इनकी लड़ाई चलती रही तो आप खुद देखे कि फिरोशा बाहमानी जो है उन्होंने अपनी बेटी की शादी भी करवादी थी जबकि देवरया सेकेंड के साथ पर फिर भी इनके साथ लड़ाई होती है फिर भी इनके साथ बैटल होती है तो आपको याद हो गए कि देवरया सेकेंड इस बैटल में हार भी गए तो देवरे सेकेंड वस डिपीटेड बाहमानी रूलर फिरोश शाह और बदले में उनको बहुत जादा पैसा भी देना पड़ा था पॉर्ल एलेफिंट यह सब भी उनको देना पड़ा था तो काफी जादा चीजें हुई थी तो अब देखिए यह जो बेसिकली मैरेज वाली देखिए अपनी बेटी यह मैरेज करवा देते हैं और वारंगल जो है इन्होंने लूज कर दिया था वामानी किंडम से तो साउथ इंडिया के अंदर जो बैलन्स ओफ पावर है वो बिगड़ जाता है तो इस टाइम में हुआ था ना वारंगल जानेंगे ठीके उसको भी ह तो विजन अगर इंपायर का मतलब क्लाइमेक्स देखे कि कैसे इसका डिसिंटिग्रेशन होता है और फिर जो पॉर्टगीज आये थे उनके साथ इनका जो किस तरीके से मतलब एक इंट्रक्शन होता है यहां तक कोई चीज कोई डाउट हो तो आप बता सकते हैं गाईज यहां पर एक कोई प्रॉबलम होते हैं तो आप मुझे बता सकते हैं यहां पर एक कोशन पूचा है कि माम चैप्टर एट क्यों नहीं किया है तो चैप्टर एट में अच्छिरी क्या है ना वो ओवराल डिस्कुशन है इंडिया अंडर देली सल्टनत और और किस तरीके का मतलब उनका एड्मिस्टेशन और पॉलिसी था तो क्योंकि यह क्राश कोर्स है ना तो हमारे पास सिर्ट 10 आर्स ही हैं इसलिए हम इसमें जो major core topics हैं मेडिवलिस्टी के सिर्फ वही कवर कर रहे हैं वो हम लोग comprehensive course में कवर करेंगे आगे जब हम लोग कभी comprehensively start करते हैं जैसे इस course को then there we will cover it in more comprehensive manner ठीके तो इसलिए हमने उसको अभी skip किया है राइट ओके तो मैं देख सकती हूँ कि सामन्त is like जमिनदार नहीं सामन्त is not like जमिनदार सामन्त is bigger than the जमिनदार actually चीके जमिनदार जो है उसके पास तो एक जमीन का जो मालिक होता है उसको कहते हैं जमिनदार तो जमिनदार तो एक छोटा एरिया होता है तो सामन्त बहुत पावर्फुल होते हैं दियार पावर्फुल दिन्दी जमेंदार ठीक है और थैंक यू सो मच अनमोल अलसो फोर दी ब्यूटिफुल कॉमेंट तो मैं देख सकते हूं कि यहां तक और कोई ऐसे डाउट नहीं है प्लीज लाइक बताव वीडियो गाईस और फिर जो है हम आगे बढ़ते हैं तो मैं देख सकते हूं कोई डाउट नहीं है तो मैं आगे बढ़ते हूं और फिर आप और आप एंड में जो पाके कि यह क्यों एसे कोई वीज़पे डाउट होते हैं तो आप वो पूच कि मैं गद्दी को समालूंगा, मैं समालूंगा, कई सारे तो जो सामंद थे वही लड़ने लग गए थे कि मैं ही पावर में आ जाओंगा, बहुत सारे सामंदों ने अपनी इंडिपेंटेंस डिकलेयर कर दी थी, जो मिनिस्टर थे वो बहुत पावरफूल हो चुके थे, तो वो लोग और जादा टैक्स लगाने लग गए लोगों पे, हर जगा डिस्ट्रेस हो गया, और रूलर्स जो है वो आप मान के चलिए कि वो समझ नहीं रहे थे कि किस तरीके से जो किंग और मिनिस्टर है, उनके वीच में एक कॉर्डिनेशन मना के रखा जाए, तो सलुआ ज फाउंडेड अन्यू डैनिस्टी, सलुआ ने जो नई डैनिस्टी शुरू की, उसको हम तुलुआ डैनिस्टी कहते हैं, तो बेसिकली तुलुआ डैनिस्टी जो है अगली आया थी जो लास्त थी, जिसे कृष्ण देवरया रूल करते हैं, और बहुत सारी सीरीज ओफ और कृष्ण रिवर तक ये लोग जो है पहुँच गए थे, तो बेसिकली कृष्ण देवरया ने आगे लड़ाई लड़ी और बीजापूर के रूलर को 1520 में हराया, और विजय नगर इंपायर दुबारा स्ट्रॉंगेस्ट मिलिटरी पावर के रूप में एमर्ज हुआ स इंडिया के अंदर, कृष्ण देवरया जो है इन्होंने बहुत जादा आर्किटेक्चर के डिवलाप्मेंट पे ध्यान दिया था, तो इन्होंने कई सारे ने ने शेहर बसाए, बहुत सारे टांक्स इन्होंने खुद बाए और इडिगेशन परपसे बहुत सारा काम करवा यह खुद जो है तेलगू और संस्क्रेट में बहुत सारी रचनाएं लिखती थे बहुत कुछ लिखते थे इनको खुद ही बहुत कुछ लिखने पड़ने का शौक था और इसे माना जाता है कि यह जो रीन है यह एक नया एरा था इन्होंने तेलगू लिटरेचर इन्होंन के बहुत बड़े प्रोटेक्टर थे उन्होंने बहुत सारे मंदिरों के लिए पैटोनेज दिया था और बहुत सारे स्कूल्स खुलवाए थे बहुत सारे मठ खुलवाए थे बहुत सारा मतलब इन्होंने जो है डेवलाप्मेंट किया था फिर जो है जब कृष्णे देव ये जो हैं सम्हालते हैं लेकिन जो रियल पावर थी वो राम राजा के हाथ में रही तो राम राजा बहुत जो है इंपॉर्टेंट है जिन्होंने चीजों को सम्हाला फिर सीरीज ओफ वार हुई लास्ट में नोंने कम्प्रीटली पीजा को रूलर को हरा दिया था और उसके नगर की भी उसके बाद एक बैटल अफ काली कोटा हुई थी ये जो है इसे बैटल अफ रक्ष तंगडी भी कहा जाता है इसमें राम राज जो हैं उनको घेर लिया गया था और उनको जो है जेल में बंद कर दिया गया था और इसके बाद फिर उनको मार डाला था उसके बा के से हार गया था तो ये एक माना जाता है कि दिस वस दे एंड ओफ दी ग्रेट एज ऑफ विजे नगर फिर धीर धीर इस एरिया को पॉर्टगीज कैप्चर कर लेते हैं और गोवा का इलागा हो गया वांकि सारा जो एरिया था जो कि पहले विजे नगर इंपायर में था वो स काउंसल ऑफ मिनिस्टर के साथ काम कर रहे हैं सो किंग जो है उनको एर्वाइस किया जाता था बाई काउंसल ऑफ मिनिस्टर और बहुत बड़े बड़े नोबल्स जो है इस टाइम में रहा कर दे थे जो किंग्डम है वो डिवाइड था इन्टू राज्या यानि की अलग- फिर ग्राम में डिवाइड है तो जैसे कि अब भी हमारी कंट्री है दे कंट्री इस डिवाइड इन्टू स्टेट्स दें स्टेट इस डिवाइड इन्टू दिस्टिक इस डिवाइड इन्टू ब्लॉक्स और फिर ब्लॉक्स जो है वो डिवाइड इन्टू मेंनी विलेज कहीं सारे villages को मिलाके एक block बनता है क यी सारे locks को मिलाके दिस्टिक बनता है कहीं सारे डस्तिक डिस्टिक को मिलाके एक राज्य बनता यहソ。 यह division है तो वैसे यहाँ पे भी इनका जो पूरा country है वो country क्या है पूरा area जो है वो है विजयनगर empire तो पूरा का पूरा empire किसमें divided है state में तो यह लोग state को क्या बोल रहे है राज्य ठीके और राज्य डिवाइड़ है नाडू में नाडू divided है स्थलाज में और स्थलाज divided है ग मतलब है और इस समय में आप देखो गए जो provincial governor होते थे ना उनको बहुत autonomy दी जाती थी मतलब उनका अपना provinces में उनका जैसे कि हर एक state में अपना high court होता है ना आजकल वैसे ही हर एक जगह पे उनके हर एक area में उनका खुद का court होता था उनके खुद के officers appointed होते थे उनके खु जो है खुद के coins भी इनको allow किया गया था कि आप अपने area में खुद के सिक्के भी issue कर सकते हैं और बहुत अच्छे से centrally controlled area हुआ करता था राजा जो है वो grants दिया करते थे जिसे हम अमारम कहते हैं या territory कहते हैं जो कि एक fixed revenue वाला area होता था और एक military chief को वो दे दिया जाता थ कि भई तुम इस जगह को territory को maintain करोगे जो ये सब chief लोग होते थे इनको पल्लय या पेलागर कहते थे या जिसको आप नायक कह सकते हो नायक मतलब एक पिल्कुल chief minister के जैसा जो कि chief minister के role को play करता है उसके पास कुछ सेना के लोग होते हैं कुछ पैदल सेनिक होते हैं कुछ साथ ही होते हैं और इनका काम होता है state को service देना याने की राज़ी की सेवा करना अब जो है इसी बीच में Portuguese का advent हुआ तो यह जो Portuguese है यह इंडिया में आये और यह तब आये जब European जो हैं थे और इस टाइम में होता क्या है कि European economy बहुत तेजी से grow हो रही थी तो European economy was growing rapidly and बहुत increase था of trade and internal and external trade बहुत तेजी से increase हो रहा था और Roman time से ही हमने यह देखा कि एक silk की बड़ी demand थी ठीक है there was the steady demand for silk from China तो चाइना सिल्क की supply करता था और बहुत time से तो चाइना ने किसी को यह disclose ही नहीं किया था कि silk कैसे बनाते हैं सिल्क के बारे में चाइना ने किसी को नहीं बताया था तो Roman time से ही जो है sil्क की बहुत demand थी और जो spices and drugs हैं वो इंडिया से खरीदा जाता था and South East Asia से खरीदा जाता था और यह जाता था यूरोप में तो जो pepper होता है काली मिर्च होता है वो जो है लेकर के जाते थे लेवांत में एजिप्ट में and जो black sea के ports हैं वहाँ पर ले जाते थे और इंडिया and South East Asia से यह लोग खरीदते थे तो अब क्या होता है कि जो Ottoman का Ottoman Turks का Empire है वो power rise होती है तो Ottoman Turk मतलब कि यह Muslim ruler है तुर्की ruler है और जब यह rise हुए तो इन्होंने सारा इलाका जो है Constantin Pole का यानि कि Istanbul वाला वो सब इसको इन्होंने घेर लिया था तो 15 सेंचुरी में इस अब इन्होंने घेर लिया और यह सारा का सारा इरिया इनके कंट्रोल में आ गया और इन्होंने जो है Constantin Pole यानि कि Istanbul इसका मतलब कि Constantin Pole means Istanbul यह Istanbul इन्होंने 1453 में capture किया Syria एजिप्ट सारा इन लोगोंने capture किया तो Muslim rulers ने basically जो major major land areas थे जहां से land का trade route निकलता था तो जितने भी trade route थे जो land trade route थे वो सारे important land routes को इन्होंने capture कर लिया 1488 में जो बार्तलोमियो दियास थे उन्होंने जो है कोशिश की आने की और वो केपफ गुड होग तक आये लेकिन उसके बाद वो वापस चल गए लेकिन हां उन्होंने जो है कोशिशे की उन्होंने मतलब एक basis शुरू किया direct trade links का between Europe and India लेकिन main जो काम किया वो वासको डिग जो है वो कैलिकट पहुंचे थे यह साउथ में एक पोर्ट थी कैलिकट यहां के राजा थे जैमोरेन तो यह 1498 की घटना है जब यह हुआ तो वासको डिगामा के आने के साथ main जो अब मतलब आप है कि काऊगी कि डिरेक्टर रिलेशन चुरू होगा तो वासको डिगामा को तो पहले बहुत जादा मतलब खुशी से वेलकम किया गया जैमोरेन ने बहुत वेलकम किया कि भई आईए आपका बहुत स्वागत है और उनको कहा कि आप बिल्कुल आपको अलाउड है कि आप यहां से जो भी समान करीना चाहते खरी दिये तो इन्होंने खुब यहां से का अलबी करक आए तो अलबी करक जो है एक्चली यह गवर्नर के रूप में जब आते हैं और पॉर्टगी इसके तरफ से जब साक्षन को देखते हैं तो इन्होंने एक पॉलिसी शुरू की थी डॉमिनेशन की इसमें इन्होंने का था कि जितना भी कॉमर्स का पार्ट है यान के हैं उसको किलाबंदी कर लो और सारे स्ट्राटिजिक प्लेसेस को जो एशिया और अफरिका के हैं उसको अपने अंदर रखो और इन्होंने एक नई पॉलिसी शुरू की थी जिसमें गोवा और वीजापूर को वीजापूर से गोवा को यह लोग कैप्चर कर रहे थे और हमान चेहां प्लम्हें लेखे हैं जहां से उप कर सकते हैं तो इन्होंने फिर गोवा को अपने भेस और धीले अपने निवा हीजिँ वी टृट किता उम जो एक्स्टर्नल चैलेंज मिले थे वह एक तो तुर्क से मिल रहे थे क्योंकि Muslim rulers यह सब देख रहे थे कि Portuguese बड़ा आ रहे हैं और बड़ी तेजी से च्छा रहे हैं तो इसलिए थोड़ा सा हुआ अगर आप चाहे तो आप मेरा lesson भी देख सकते हैं मैंने अन अकाडमी पे बन तो इस तरीके से इनका ना फिर conflict शुरू हो जाता है basically तो जो तुर्किश पावर है वह बहुत तेजी से क्रोव हो रही थी और यह जो रेट सी का इलाका है और पर्शन गल्फ का इलाका है वहां पे इनका बहुत मतलब conflict शुरू हुआ और तुर्क्स और पॉर्टिज जो है क पॉर्टिज इसके पास बहुत अच्छे resources थे और बहुत अच्छे इनके पास ship थे इनके जो जहाज थे ना उन जहाजों के उपर तोप लगी हुई थी तो जहाजों के उपर तोप लगे होने के वज़े से ये war भी कर सकते थे जहाजों से तो इसलिए फिर western part और जो इंडि पॉर्टिज को हरा दिया था और हटा दिया था रेड़ सी के अलाके से लेकिन अल्टिमेटली आप देखोगे कि लास्ट में पॉर्टिज सारा अरिया कैप्चर कर लेते हैं लेकिन तुर्क्स ने ये चीज जो है 1529 में की थी जब जो है सुलेमान रईस जो है उनके अंतरग बहादुर शाह को मतलब बहादुर शाह ने भी इस चीज में बहुत हैल्प किया था तर्की रूलर्स को तो बहादुर शाह ना गुजरात के रूलर थे उस टाइम में तो गुजरात में एक्चली पॉलिटिकल यूनिटी इंडिया के अंदर हुआ कर देती और कहीं लड़ाई भी लड़ी पॉर्टिकीज को हिंडिया से हराने की कोशिश की इंडिया के वॉर्टर्स में से निकालने की कोशिश की और सुलिमान पाशा ने कमांड भी सम्हा ली थी 1551 में फिर पेरी रईस आये उन्होंने जो है जैमोरिन के साथ मिलकर के कैलिकट में अटाक कि किया था पॉर्टिकीज फोर्ट पर जो मुसकत है जो और मुस का इलाका है वहां पर लेकिन तब तक पॉर्टिकीज बहुत पावर्फुल हो चुके थे लास्ट में पॉर्टिकीज ही सब को हरा देते हैं और इन्होंने दमन को अपने अंदर से क्योर किया था 1566 में करेंगे अरब सीज में फिर ओटोमन फिर वो शिफ्ट हो गए वहां से वो लोग चले गए और उनका फिर यह हो गया कि वो लोग समाल नहीं पारे थे चीज़ों को और फिर वो लोग जो है इस जगह पर कॉन्फलिक्ट नहीं करते हैं और पॉर्टिकीज ने धीरे धीरे ट् हो जाते हैं और इंडिया को जीत लेते हैं और इस इलाके के फिर वो जो है एड्मिस्टेटर बन जाते हैं और फिर अल्टिमेटली ब्रिटिशर्स के द्वारा वो हारेंगे और ब्रिटिशर्स फिर उनको यहां से निकाल देंगे ठीके तो यह सारी कहानी थी यहां पर हमार एक आप देखोगे कि एक नहीं होड शुरू हो जाती है नएने सी रूट्स को ढूनने की नएने डिस्कवरीज करने की तो सबको लगता है कि हम और जाद से जादा डिस्कवरी करें और जाद से जादा एरियाज को कैप्चर करें ठीक है more and more lands को अपने अंदर जो है कंट्रोल करें अपने कंट्रोल को अपने expansion को increase करें हर कोई यही चाह रहा है तो आप देखें ये अपना है इंडिया यहाँ पे और ये आप देख सकते हो ये रोप तो आप देखें कैसे ये लोग आएंगे और बीच में कुछ important areas हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है ये Alexandria इसे आप Egypt भी कह सकते हो ये है आइडन, very important part ये है Ormuz ठीक है and यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से monsoon help करेगा इंडिया तक पहुँचने के लिए क्योंकि monsoon की discovery was a very very important part जो कि हमारे modern Indian history की शुरुवात कर देता है कहीं न कहीं और बांकि आप यहाँ देख सकते हैं Madagaskar island को और ये Maldives है ठीक है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे जो है ये पूरा part था और you would understand कि how this part was you know captured by the Portuguese तो ये जो पर्शी आप देख रहे हो इसे आप कह सकते हो ये इरान है और इरान का पहले जो है यहाँ के rulers का पूरा दबदबा था और ये जो आप part देख रहे हो सारा Alexandria का ये जो part आप देख रहे हो Ethiopia ये सब जो है पूरा important part सारा capture कर लेते हैं Turks तो तुर्की ruler के अंदर आ जाएगा और जो direct Red Sea से जो रास्ता आता था इंडिया की तरफ यहाँ से आता था वो रास्ता एक्चुली इंडिया की तरफ तो ये Red Sea यहाँ से जो है ये एक shortcut था जहां से कोई इंडिया आ सकता था यहाँ Red Sea है ठीके तो यहां से कोई इंडिया डिरेक्ली आ सकता था लेकिन अब यह रास्ते को किस ने capture किया हुआ है आरपस ने capture किया हुआ है तो यह मैप हम लोग समझेंगे कि क्या है और किस तरीके से चीजें होने वाली है तो नाओ लेटस अंडेस्टाइन क्या होता है क्यूंकि रोमन इमपाईर जो थाना बहुत बड़ा EEKO हुआ करता था यह यूरोब में तो एंशिंट यूरोब का यह बहुत famous और बहुत बड़ा empire था जिसे हम लोग Roman Empire के नाम से जानते हैं तो Roman Empire decline हुआ कब 7th century में decline हुआ और जब ये decline हुआ उसी समय में Islam का उदै हुआ और जो Arabs हैं आप देखेंगे इन्होंने अपना domination हर जगा पे establish करना शुरू किया Arabs जो थे ये जो rulers थे ये बहुत बड़े पतलब power के रूप में emerge होंगे and Egypt में, Persia में हर जगा ये लोग पैल जाएंगे and इनका जो है आप देखो कि direct contact आपको देखने को मिलेगा between Europeans and Indians जो की decline हो रहा है तो actually ये contact पहले तो बहुत ज़ादा था like Romans के साथ तो इंडिया का काफी ज़ादा trade होता था and जो silk route था especially that silk route was extremely important और वहां से आप मान के चैने की काफी सारा trade होता था बहुत मतलब important रास्ता था पर जितने भी land routes है ना वो सारे के सारे land routes अब Arabs ने अपने control में ले लिये हैं तो अगर मान लो कि आपको कुछ भी मंगवाना है कहीं से तो आपको Arab intermediaries के थ्रू मंगवाना पड़ेगा और जो middleman होता है वो तो commission लेता है तो अभी आप इनको commission दोगे हर चीज में they will take their commission तो इस चकर में क्या होगा कि profit का जो margin है वो reduce हो जाएगा profit का आपको जादा margin नहीं मिलेगा तो जादा margin मिलना चाहिए यतना जादा profit का margin होगा उतना maximized profit आपके पास आता है जो कि Europeans हो या कोई भी trader को यह चाहता था और इंडिया के समानों को खरीदना चाहते हैं साथी monopoly स्थापित करना चाहते हैं that's the most important part here monopoly यह लोग monopoly भी स्थापित करना चाहते हैं तो direct contact शुरू होगा Europeans and Indians के बीच में और आप देखेंगे कि यह जो direct contact रहा between the Europeans and the Indians आप देखोगे कि धीरे धीरे यह decline हो रहा है due to the rise of Arab intermediaries क्योंकि Arab rulers का बहुत तेजी से rise हो रहा था और इसी कारण जो easy accessibility थी जो भारतिय समान easily accessible था Roman Empire के लिए और बांकि Europeans के लिए अब वो बहुत मुश्किल से वहां तक पहुँचेगा अब वहां पे वो इतने असानी से नहीं जा पाएगा वो easy accessibility अब reduce हो जाएगी जैसे कि spices, calicos, silk, बहुत सारे various precious stones ये सब की बहुत जादा डिमांड होती थी ते वर greatly in demand अब इनके डिमांड effect होने लगी अब इनकी डिमांड जो है बहुत हट तक इस पे प्रभाव पड़ेगा और एक बहुत बड़ा event हुआ 1453 में जब इस्तांबुल का इलाका Ottoman Turks के कबजे में आ गया Constantin pole यानि के Istanbul fell to the Ottoman Turks तो अब क्या हुआ कि यहां पे Muslim rulers का कबजा हो गया और ये जो Constantin pole है Istanbul है इस पार्ट वाज एक्स्ट्रीमली important बेकाज ये strategically बहुत important location पे है Istanbul और वो दुनिया का एक तरह से center of trade था उस टाइम में सारा trading route आप कहीं पे भी आना चाहो जाना चाहो Istanbul से होकर के ही होता था तो ये अगर area किसे ने capture किया तो मतलब वो trade के सारे यूनो व्यापार को as a whole उसके center को capture कर लेता है तो that's why ये एक बहुत बड़ी achievement थी Ottoman Turks के लिए इसके बाद जो भी वस्तुएं थी जो भी merchandise थे जो कि इंडिया से जाते थे वो Europe तक पहुंच तो रहे हैं देखो as such ऐसा नहीं है कि अब European भारत का समान खरीदी नहीं पाएंगे खरीद पाएंगे European market में जाएगा लेकिन वो Arab intermediaries के through हो करके गुजरेगा और जो Red Sea का trade route था वहाँ पर state monopoly जो है शुरू हो जाएगी किसकी monopoly शुरू हो जाएगी Islamic rulers की monopoly शुरू हो जाएगी जिसकी वज़े से उनको काफी जादा पैजा मिला काफी जादा taxes काफी सारी revenue मिली इन्होंने अपना monopolis थापित कर दिया है क्योंकि Red Sea का route कोई और use नहीं कर सकता अगर कोई वहाँ से जाएगा आएगा तो पहले इसको tax देना पड़ेगा permission लेनी पड़ेगी Islamic rulers वहाँ पे किसी को भी नहीं आने देते थे और जो land routes से जितने भी अगर उनका कोई अभी सबसे बड़ा दुश्मन है तो वह कौन है तेल मी इन दे कॉमेंट सेक्शन कौन है अभी Europeans के लिए सबसे बड़ा दुश्मन जो उनके लिए हर जगा problem खड़ी कर रहा है जो उनके लिए हर जगा road art का रहा है जो कि उनका profit खराब कर रहा है कौन है वो enemy आप समझ रहे हो यहाँ तक क्या discussion चल रहा है कुछ idea है ओके मैं देख सकते हूँ comments में guys आप लोग like किया करिए share किया कीजिये video को please subscribe to the channel अगर आपने अब तक नहीं किया है तो okay मैं देख सकते हूँ कुछ answer सार है मेरे पास सभी को good evening guys काफी सारे नए students आज हमारे साथ जोइन हुए है सभी को good evening अरुन, रामकुमार, बिस्वजीत I hope you guys are well right answer काजल काजल ने सब को पीछे छोड़ दिया है भई आप लोग थोड़ा समल जाओ competitor आपका बहुत तेज है very good काजल yes, Arabs are the main जो enemy है, दुश्मन बने हुए right, Vinod and Pranjali also you guys are correct right, तो यही वो लोग थे जो कि इनके दुश्मन है, तो अभी Arab लोग क्या चाहेंगा, Arabs का क्या मतलब intention है, कि हम अपना profit रखें, जितना भी आप ये सारा trade route देख रहे हो, सारा इन्होंने अपने कबजे में लिया हुआ है तो अब क्या हो गया, कि Arabs को हमेशा जो भी ये, देखो ये Red Sea का route था, ये जो मैं अभी कर रहे हूँ ये जिग-जाग जो बना रहे हूँ ये route की बात हो रहे है, ये Red Sea का trade route है, यहाँ पे हो गई है, मोनोपॉली यहाँ पे क्या हो गई है, मोनोपॉली हो गई है तो कोई भी अगर इंडिया तक आना चाहता है तो उसको, या तो एक तो देखो अगर यूरोप से कोई आएगा, मान लो तो यूरोप से कैसे आएगा, मैं आपको ये Erase करके बताते हूँ देखो, अगर मान लो ये यूरोप रहा आपका ये इंडिया रहा अब यहां से आना है, तो क्या रास्ता है? एक तो है ये भई सिल्क रूट वाला रास्ता राइट? याद होगा आपको सिल्क रूट? एक तो ये रास्ता है लेकिन ये कैप्चर कर लिया अरब्स ने दूसरा क्या रास्ता है? यहां पे पहले बगदाद में आ जाओ जी और उसके बाद यहां से आ जाओ इंडिया पहुंच जाओ लेकिन यहां पे क्या प्रॉब्लम है? कि ये और्मूज पे कबजा कर लिया अरब्स ने फिर दूसरा क्या रास्ता है? कि अच्छा चलो ठीक है पहले यहां से यहां आ जाओ एजिप्ट तक और यहां एक जेंडिया से उसके बाद फिर यहां से रेड सी से होते होते इंडिया चले जाओ यह भी शॉर्ट कट है पर यह भी जो है यहां पे भी अरब्स ने अपनी मोनोपॉली की हुई है तो अब बताओ कौन सा रास्ता बचा इंडिया तक आने का जो भी शॉर्ट कट थे जो भी लांड रूट था या छोटा मोटा सी रूट था अब वो तो बचा नहीं आप कहां से आएंगे बाइ दे केप ओफ गुड होप ठीक है केप ओफ गुड होप से आएंगे कैसे आएंगे देखिए यहां से ऐसे आएंगे यह है आपका केप ओफ गुड होप ठीक है यह जो टिप है ना आपकी ध्यान दीजे यह जो टिप है आपकी साउथ अफरिका की वहां से वहां से पहुंच के फिर इधर से आएंगे क्या हेल्प हो है एक जागरण हुआ जिसे हम पुना जागरण कह सकते हैं या रिनाइसेंस कह सकते हैं यहाँ पिसे तो रिनाइसेंस हो जाता है रिनाइसेंस क्या है किसी चीज को दुबारा जगा देना नई जागरती लाना उसमें नए तरीके से उसके अंदर जो है जोश लाना एक नया उत्साह लाना जैसे की नएने चीज़ों को हम डिस्कवर करें नए-ने इन्वेंशन्स करें टिकनॉलोजी की तरफ आगे बढ़ें तो ये अभी ही क्यों हुआ इससे पहले क्यों नहीं हुआ रिनाइसन्स मतलब 15 सेंचुरिय में क्यों वाय नॉट बिफोर दाट क्योंकि उससे पहले लोग जो है बहुती सूपरस्टीश थे पॉलिटिकल जो स्टेबलिटी है वो नहीं थी और एक ऐसी ससाइटी में लोग हैं जहां पे डाक एज है और लोग धर्म के अनुसार चल रहे है धर्म ने लोगों की आंके बंद की हुई है लोग नए-ने डिसकवरीज और इन्वेंशन्स को समझ नहीं पा रहे हैं उसकी इंपॉर्टेंस क्या है लेकिन 15 सेंचुरी में जो रूलर्स थे वो बहुत पैटो ने इस देने लग ने नेविगेशन के लिए पैटोनेज देंगे अलग अलग तरीके से पैटोनेज देंगे तो 15 सेंचुरी में यह जो यूरोप है यहां पर रिनाइसन्स की एक स्पिरिट हमें देखने को मिलती है अब यह लोगों के अंदर पोना जागरन हो गया यह एक्स्प्लोर करना चा पडिए और यूरोहज आए वह बहुत ज़रादा आडवांसमेंट करेगा श्प बैसन्स बेलडिंग में अब इनकी श्पिफ बैड़िंग बहुत अच्छी थी इनके शिपस की कॉल्री बहुत बढ़िया थी क्या रिजन था कि इनके से AgainstLO पक्राटी बहुत अच्छी थि क् आइडिया? येस बिलकुल सही स्पेशल बात जो है वो ये है कि एक तो इनके शिप जो है जिस मेटीरियल से बनी है वो मेटीरियल बहुत अच्छा है ठीके जो इनकी शिप है जिस मेटीरियल से बनी हुई है वो मेटीरियल बहुत अच्छा है इनकी जो लकडी है वह बहुत बढ़िया क्वालिटी की है ठीक है कौन सी लखडी थी डू यू नो दिखिए ये प्रिलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टनेंट है बफरिंग हो रही है Am I audible and visible now? अभी पॉफेक्ट है Just give me one minute Let me check it from my side I think yes it is fine now ठीक है पहले religion को constitution मानते थे That's right religion was equal to constitution बिल्कुल सही ठीक है अभी तो बिल्कुल ठीक आ रहे तो yes मेरे side से तो सब कुछ सब कुछ ठीक है गाईस कर अमी कुछ मार्ट ответ देद스 व्लस ब6ए कुछ भॉर्प बाप झाल झाल नहीं अभी ठीक है काईस बिल्कुल सही है बढ़िया है I have checked it from my side It's working fine Yes, so the answer is timber ठीक है तो timber जो है वो एक material है timber की लकडियो थी और ये बहुत ही अच्छा होता है ship building के लिए अच्छली ये बहुत मजबूत होता है ship building के लिए तो ये जो ship building का material है timber वो इनके पास था और दूसरी चीज़ खास ये थी कि इनके जो ship होती थी इनके जो जहाज होती थी उसके उपर cannons लगे होए थे तो ये दो बाते थी जो इनके जहाज में खास थी ये दो speciality थी इनकी जिसकी वज़े से ये सब को हरा देते है तो आप देखेंगे कि बहुत eagerness है all over the Europe ठीके बहुत adventurous sea voyages हो रहे हैं लोग समुतरी रास्तों को ढूंड रहे हैं नए नए रास्तों को तलाश करके दुनिया के unknown corners में जा रहे हैं चलो यहां पर पूरा अरबस है पर यहां से अगर घूम की आएंगे तब तो अरबस कुछ नहीं कर पाएंगे ना लेकिन देखो रास्ता कितना बड़ा है और इतना बड़ा अगर रास्ता तैय करना है उसमें कितना जादा खर्चा आएगा पैसा चाये और समय चाहिए बहुत सपोर्ट किया था तो जो एकोनॉमिक टेवलाप्मेंट है वो युरोप के कई सारे लाखों में देखने को मिलता है बहुत अच्छी प्रोग्रेस आपको देखने को मिलेगी काफी अच्छा एक्सपांशन आपको देखने को मिलेगा और जो लैंड है उसको के लोग क्रॉप रोटेशन कर रहे हैं क्रॉप मैनेजमेंट कर रहे हैं और साथ जो मीट उसकी सप्लाइअ इंक्रीज वही तो अब इनको और जहादा स्पाइस के जरुए पर डे थी झाय जो कूटिस कहां से आएंगे इंडिया से आएंगे तो इनको श्पाइस चाहिए you know consume these non-vegetarian stuffs without spices and preservations तो यह सब चीजों की अब इनको ज़रत थी तो अब जो European है वो यही सब काम करने लग गए तो अभी तक हमने क्या समझा हमने समझा कि 7th century में Roman Empire उसका decline हो गया अरब अपना domination है जगा जो है established कर लिया Egypt में, Persia में 1453 में Ottoman Turk जो है उन्होंने Istanbul का इलाका capture कर लिया हर जगा अरब Muslim intermediaries फैल चुके है Renaissance हो चुका है Europe में, Ship Building Advance हो चुकी है Economic Development हो चुका है और सब कुछ बहुत ही तेजी से ग्रोव हो रहा है अब जो है तीन ships थी जो की आखिर इंडिया पहुंची वासको डिगामा के अंदर त्री ships थी जो की वासको डिगामा के अंदर आई और इसको जो है लीड कर रहे थे गजराती पाइलेट जिर का नाम था अबदुल माज़द तो वासको डिगामा से पहुंचा इंडिया और यह सबसे पहले क्यालिकट पहुंचे साउथ इंडिया में एक पोर्ड था जहां का राजा था जैमुरें तो यह समय था मैं 1498 में यह जब आये तो इससे इंडिया की हिस्ट्री अब बिल्कुल बदल जाएगी तो यहां पे एक हिंदू रूलर का राज था और उनका नाम था जैमुरें यानि की सामुत्री और हाला कि अगर आप देखें तो जो यूरोपियन्स थे शुरुवात में उनका कोई ऐसा इंटेंशन नहीं था कि हम इसे इंडिया में आएं यहां पे बस केस को कैप्चर करें य इनका कोई और ऐसा कुछ इंटेंशन नहीं था वैं तो अब कि आय लौड कि जो प्रस्पारिटी है उसको देख करके जो वास्को डिगामा है वह बिल्कुल चौण कुग था और उसको लगा कि भई कैलिकर्ट की पोजीशन जो है वो तो बहुत अच्छी है बहुत बढ़िया पोजीशन है तो चलो इसके साथ थोड़ा फ्रेंड्री लिलेशन बनाते हैं दोस्ती करते हैं और उन्होंने जो है दोस्ती करने की कोशिश की जैमुरिन ने उनको दोस्त अरफ ट्रेडर्स यह सब चीज़े देख रहे थे लेकिन अरफ ट्रेडर्स अब इतनी टेंशन नहीं है क्योंकि अरफ ट्रेडर्स कुछ मोनोपॉली करने के बारे में नहीं सोच रहे थे तो इनका जो है बहुत अच्छा बिजनस था अन्दम अलबार कोस्त तो यह लोग मल अपने दुनिया में व्यस्त हैं और खोए हुए हैं लेकिन धीरे धीरे जो पॉर्टगीज हैं वो अपना होल्ड इंक्रीज कर रहे हैं देवर गेटिंग गूड होल्ड है और कुछ ही समय में आप देखेंगे कि जो ट्रेडिंग सिस्टम है इंडियन ओशन का उसमें कई सा सब लोग जो है यहां पर रूले कर रहे हैं ऑर ट्रेड कर रहे हैं बेसिकली इस्टी से हैं आतल qJust तो करना चाहता था जादा से जादा जो है प्रॉफिट कमाना चाहता था लेकिन कोई वी ऐसा नहीं था कि भही मैं अपनी मोप्रॉटे मैं division करोटिंगर करना धी वहाहत थ कर लो पर Portuguese ये चीज पहली बार सोचते हैं पत्र प्रॉफिट चाहते थे दूसरे के प्रॉफिट को वो hamper नहीं कर रहे हैं अपना प्रॉफिट भी कमा रहे हैं दूसरा भी प्रॉफिट कमा रहे है तो कमाने दो लेकिन Portuguese को लगा कि क्यों ना हम इस एरिया को capture कर ले और monopoly stop it करें वो लोग monopoly करने के चक्कर में थे तो पॉर्टगीज जो है इस चीज को change करेंगे वो चाहते थे कि नहीं सिर्फ व्यापार क्यों सिर्फ profit क्यों monopoly क्यों नहीं अगर monopoly हो जाए तो और भी ज्यादर profit होगा और भी huge profit होगा तो वासको डिगामा जो है वो यहां रहे थ्री मंद्स तक रहे और उसके बाद फिर वो पॉर्टगाल वापस गए बहुत सारा समान लेकर के काफी जादर profit होगा तो जब उनको इतना profit होगा तो उनको लगा कि भाई अगर मैं थोड़ा सा समान लाया हूँ और यह इतना बिग गया इतना profit हुआ है तो अगर मैं और जादर लेया हूँ तो फिर तो मुझे और भी जादर इससे पायदा होगा तो paper trade में इनोंने जो है access किया और यह चाहते थे कि अब जो है कुछ ऐसा हो जाए कि हम जो है बिना Muslim middleman के समान खरी रहे क्योंकि पहले इनको क्या हो रहता है कि Muslim middleman से हर चीज़ लेनी पड़ रही है चाहे कुछ भी है मसाले लेना है कुछ भी लेना है तो उस चक्कर में इनका margin बहुत गिर जाता थ तो इनको लग रहा था कि हम क्या करें कि जो है पेपर वेगरा जो है उसमें मतलब 10 टाइम्स हमें देना पड़ है 10 गुना जादा ताम देना पड़ रहा है हर चीज़ का वह हमें ना देना पड़े तो एक चीज हुई थी 4097 की यह बात है जिसे हम कहते ट्रीटी आफ तॉर् 1994 में पूर्टगाल और स्पेन के बीज में जिसमें की इन्होंने जो पूरा नॉन क्रिश्टन वर्ल्ड है इसको एक इमाजनरी लाइन के द्वारा जो है पूरे दुनिया को दो हिस्सों में बाढ़ दिया था इतलांटिक में जस्त ऐसे इन्होंने इक इमाजनरी लाइन गमा फिर जो अब्दिलमाजीद के द्वारा wyel김 हुए यहां पर इन्होंने ट्रेडिंग फैक्टृरी शुरू कि अगर हम बात करें फ्रैंसेस्को डी यल्मीडा की तो यह वो पहले गवर्नर थे जिन्होंने की यहां पे अपना काम शुरू किया पॉर्तगीर्टी की साइज से तो 1505 की बात है यह जिन्होंने की इंडिया में तीन साल के लिए गवर्णर को भेजा और कहा कि भई तुम्हारे पास सफीशेंट फोर्स रहेगी तुम्हें सब कुछ मिलेगा तुम्हें पॉर्टेकिस इंट्वेस्ट को प्रोटेक्ट करना है तो फ्रांसिसको ड जियान से देख रहे थे अरब तो अरब इनसे बदला लेने की पूरी कोशिश करेंगे और इनको यह भी कहा था कि पॉर्टेकिस का तो ट्रेट बढ़ाओ पॉर्टेकिस की तो पॉजिशन जो इसको बढ़ाओ और जो मुस्लिम ट्रेट है उसको खतम करो डिस्ट्रॉई दे सीजिंग धी अडइन, औरमूर्बस, मलका अडइन, औरर मलका, बढब अर मलका का जो इलाका है उसको कियाप्च cafe करो तो एक पर आप मेप में देख यह यह देख सकते हैं आप add in ठीक है यह देखिए आप almost और यहां देखिए मलक्का मतलब यह ही maintain रास्ते हैं जहां से भारत के अंदर आया जा सकता है मैं यह रब करके दिखाती हूं आपको यह देखिए add in, almost, मलक्का ठीक है यह तीन रास्ते हैं इन तीनों रास्तों को capture करने का काम दिया गया ठीक है कि यह जो रास्ते हैं कि इसने capture कर लिया मतलब उसने पूरा Indian Ocean अपने control में कर लिया ठीक है यह इनको एक प्रकार से challenge दिया गया था कि तुम्हें यह काम करना है किसको फ्रांसिसको डी अलमीडा यह पहले गवर्णर इसके बाद पिर अलबू करका है उसके बाद पिर निनो दिकुन आए उनके बारे में भी हम जानेंगे तो अब इनको यह एडवाईस किया गया कि भई तुम जो है यहां पे किला बंदी वेगरा शुरू करो तो इन्होंने आंज़ा दिवा कोचिन करना नोर किलवा इन सब जगा पर किला बंदी करना शुरू की अब अलमीडा को लगा कि जैमुरिन उनको रोकना जा रहा है जैमुरिन जो है उसको लगा कि यह लोग यहां आ रहे हैं किला बंदी कर रहे हैं फैक्टरी खोल रहे हैं बिना मेरी पर्मिशन के कुछ तो गड़गड है इसका मतलब इनके अंदर कोई ना कोई इनके मन में कुछ तो चल रहा है तो जैमोरिन ने रोकने की कोशिश की तो इस चक्कर में जैमोरिन से लड़ाई हुई ठीक है और जैमोरिन को लग रहा था कि ऐसे में तो भई ये फ्रांसिसको डी अलमीडा पूरा एरिया कैप्चर कर लेगा दूसरी तरफ इजिप्ट के जो सुल्तान थे उनके तरफ से भी खत्रा था अलमीडा को क्योंकि एजिप्ट के सुल्तान ये नहीं चाहते थे कि भारत के उपर जो अरब्स का कबज़ा है वो खत्म हो तो अब जो है यहां पे आप देखेंगे कि वेनिस के जो मोचेंट्स हुआ करते थे वेनिस सिटी जो है उस शेहर के जो बिजनसमेन हुआ करते थे उनको बहुत पैसा मिलता था तो उनको एक रिस्क होता था कि भाई ये पॉर्टगीज जो हैं हमेशे इंटरफेरेंस कर रहे हैं तो इसी लिए जो एजिप्ट के लोग हैं वहां के जो एजिप्शियन हैं उन्होंने सोचा कि ये जो रेड़ सी का इलाका है वहां पे कैसे हम पॉर्टगीज को रोकें और रेड़ सी को अगर हम रोक वहां से पॉर्टगीज को रोक देंगे और वहां के एरिया से पॉर्टिगीज को आगे नहीं जाने देंगे तो पॉर्टिगीज कुछ कर नहीं पाएंगे इस चक्कर में एक लड़ाई हुई 1507 में एक नेवल बैटल हुई जिसमें पॉर्टिगीज जो है उनकी नेवी ने उनके जहाजों ने हरा दिया था कमबाइंड नेवी को एजिप्शियन और गुजराती नेवी इसको ठीक है तो एक्चुली में पहले तो नहीं हराया था पहले तो जब लड़ाई हुई थे तो पॉर्टिगीज एक्चुली हारे थे और दे वर डिफीटेड एक्चुली बट नेक्स्ट येर इसका बदला अलमीडा ले लेता है तो अलमीडा का जो बेटा है ना वो पहली वाली लड़ाई में मारा गया था तो यह जो एक्चुली में बैटल हुई थी विच इस नोन अस बैटल ऑफ दियू क्योंकि भई दियू के इधर हुई थी ना आप देखो माप देखो यह देखो बैटल ऑफ दियू यह दियू है ठीके यह दियू है तो यहाँ पर किया है इसमें गुजरात के जो रूलर से उस टाइम में उन्होंने भी इस चीज में सपोर्ट किया था ठीके और यहाँ पे जो रूलर हैं यहाँ पे आपको मान के चलो की इजिप्ट का जो है साशन हुआ करता था तो इन लोगों को लगता था कि भई हम इस एरिया को कैप्चर करके रखेंगे तो यहाँ से यह लोग जो है लड़ेंगे और इस बैटल के अंदर पहली बैटल में तो भई अलमीडा का बेटा मारा गया था अगले साल ही इसका बदला ले लिया अलमीडा ने और टोटली सारी नेवी उसको खतम किया एजिप्ट की नेवी को, गुजरात की नेवी को, और उसके बाद उसने एक प्रन्ड लिया कि मैं ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू करूँगा, तो कैटर सिस्टम यहां पर शुरू किया, कि पूरा का पूरा पूरा जो इंडियन उशन का इलाका है, उसको घेरूँगा, और ब कि कौन जो है इंडिया नोशन का एरिया कैप्शुर करेगा यहां से फिर ब्लू वाटर पॉलिसी शुरू की गई यहां तक सब कुछ क्लियर है एक बार रिवाइस कर लेते हैं तो जैसे कि आपको मैंने बताया तीन गवर्नर्स आए फ्रांसिसको डी अल्मीरा अल्पॉन्जो डी अल्विकर कैनी नियति कुनहा तो फ्रांसिसको डी अल्मीरा जो है फिफ्टीन हंडेट फाइव के बीच में इधर आये थे और इनको कहा था कि भई पॉर्टीकीज की पुजिशन को अच्छा करो और मुस्लिम ट्रेट को डिस्टॉय करो आटन और मुज और मलक्का को कैप्चर करो तो इन्होंने यही किया फिफ्टीन हंडेट सेवन में जो बैटल हुई थी इसमें उन्होंने जो है पॉर्टीकीज ने लड़ाई लड़ी बट वो हार गए थे क्योंकि एजिप्ट और गुजरात की नेवी साथ में थी अल्मीडा का बेटा मारा गया लेकिन अगले ही साल अल्मीडा ने इस हार का बर्दा लिया और ब्लू वाटर पॉलेसी शुरू की ठीक है तो आई होब य इस क्लियर टू यू ओके ठीक है गाईज ओके वेल्कम काजल ग्रेट ग्रेट ठीक है गाईज तो चलिए अब आगे नेक्स्ट पार्ट को समझते हैं अलपॉन्जो डी अल्वी कर्ग को तो अल्वी कर्ग जो है यह अलमीडा के बाद आए वो मतलब एक उत्रादिकारी के रूप में आगे आए और अब वो पॉर्टगी गावरणर बने और इनको ना रीयला फाउंडर बोला जाता है क्यों बोला जाता है क्योंकि इन्होंने वो सारा काम complete किया एक पूरा base बनाया जो Portuguese के लिए required था इन्होंने मतलब बहुत ही अच्छे से strategy control किया था Indian Ocean पर और इन्होंने क्या शुरू किया था जो भी sea पे entrance होने के जितने भी रास्ते थे सारे entrance पर इन्होंने कंट्रोल किया और जो भी रास्ते आते थे इस्ट अफरिका से रेड़ सी से और मूस से मलबार और मलक्का से सबको इन्होंने अपने कंट्रोल में लिया था और इन्होंने जो है यहाँ पर एक permit system शुरू किया था मतलब यह क्या करते थे टोल कलेक्ट करते थे जैसे कि आप देखते होगे यह से आप highway से जाते हो एक जगह से दूसरी जगह तो आप toll tax देते हो तो यहाँ पे इन्होंने ऐसा ही permit system शुरू किया था जिसमें कि भाई अगर कोई भी इन्ही लाकों से ज जायेगा किसी कभी जहाज आना है जाना है तो उसको पहले tax देना पड़ेगा तो यह permit system था जो कि शुरू हुआ और यह major ship building जो center इस region के वहाँ पर शुरू किया गया और इससे क्या हुआ कि भाई यह आगे होने लगे और सबसे बड़ी problem क्या थी ना कि इनके जो दुश्मन थे उनके पास timber नहीं है timber की लखड़ी तो आपको पताईए क्यों important है जहाज बनाने के लिए तो timber की ना availability नहीं थी गल्फ में और red sea वाले इलाके में जहां पर मतलब Arabs लोग रहते थे जहां पर Muslim rulers रहते थे वहां पर लखड़ी नहीं है timber की लखड़ी है ही नहीं तो क्योंक और गौवा को अक्वाय किया था जो बीजापूर के सुल्टान थे उनके पास बौवा था तो आपको तो यह पता है यह बीजापूर के सुल्तान के बारे में last class में कल हमने cover किया था in the last class भी covered about the बाहमानी kingdom and the Vijay Nagar Empire तो अगर आप लोगों को नहीं इसके पुराने वीडियो उस नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में देखिए आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे ठीक है do watch it so fifteen hundred ten में जो है यह इससे बहुत असानी से इनोंने गौवा को capture कर लिया अब जो है यह इनका में पोर्ट बन गया तो जो सुल्तान ओफ वीजा पोर्ट थे उनके हाथ अब जो इंडियन टेरिटरी है वो पहली बार मतलब यूरोपेंस के अंदर आई है मतलब अलेक्जेंडर के बाद यह पहली बार हुआ जब अलवुकर्क ने एक पूरे लाके को capture करके अपने पास कंट्रोल किया हुआ है and interesting feature यह है कि इसने सती को abolish किया था पहली बार सती प हो यहां रुको और यहीं पे जो है शादी ब्या करके यहां पे घर बसाओ यहां की local wives के साथ रहना है और यहीं पे जो है अपना जो है रहना है तो encourage किया जाता था इन लोगों को यहां पे रहने के लिए तो इन लोगों को अपने घर से जादा इंडिया अच्छा लगने ल लोग थे इनको मतलब भारत में यहां पर गोवा और यह सारा इलाका जो है इतना बड़िया लगने लग गया कि यह खुद अपना जो पौर्टगी पूर्टगाल है उसको भूल गए ठीक है यह उतने ही खुश थे जितने खुश आज हमारे जो पंजाबी हैं वो पंजाब से जादा खुश होते हैं कैनेडा जा करके तो बिल्कुल वैसे ही समझ लो कि यह लोग यो हैं अपने घर को अपने देश से जादा खुश है यहां भारत में आके गोवा में इनको बड़ा मजा रहा है ठीक है तो यह बोल रहे हैं यहां पर रहेंगे यहीं खाएंगे और बहुत अच्छे से मतलब इन्होंने जो है नए रोट्स और इर्रिगेशनल वर्क्स करवायें नए रोड बन वारे हैं और केनाल खुद वारे हैं सिचाई की सुविधाय करवारे हैं मतलब यह नहीं एकि विलिज लांडलॉड बन गए तो नाम के हैं मतलब काम भी कर रह लिख ऊसरा भूत अच्छ ऊनः नारील का चल का चल कर चाहता है चैसे जीन से रसियां चटाइण है बहुत सारा जया है कानगा चल कोरटेज को हीरोनड चूरी इप theme है वो सब तो इसको कोई रिगिंग एंड कॉर्टेज कहते हैं यानि की जो कोकोनट के छिलके होते हैं उसे चीज़े बनाना तो यह सब हुआ गोवा और कोचीन का जो शहर था वो इनके पास आ चुका है यहां पर मतलब यह बहुत अच्छे से आर्टीशन थे इन्होंने जो है मेटल का काम करवाना शुरू किया और यह जो पूरा पार्ट था मतलब इनका घर बन गया है और यह मतलब अपना जो रियल घर है पुर्तेगाल देर हूम बहुत आट देजस्ट वांटेट तो सेटल है और यही पर इनको सेटल करके यहां पर रह करके अच्छा लगा तब त सेंटर्स को कंट्रोल कर लिया है अब जो आंखरी थे वो थे नीनो दिको नहां ही वस दलास्ट वान ठीक है यह आंखरी है अभी इनके बारे में बात करेंगे लेट मी चीक है तो नीनो दकुनहा ही अजियूम्ड ऑफिस नौ तो जो कवर्णर थे पॉर्टगीज के यह अगले हैं यह तीसरे हैं यह नौवेंबर में आये थे 1529 में तो यह जो है यह आये और इसके बाद जब यह आये तो इन्होंने न कोची से गोवा में अपना जो हेड़कॉर् का वो शिफ्ट कर लिया और जो बहादूर शाह थे गुजरात के इस ताइम में मुगल एंपररर हुमायूं से लड़ रहे थे मैं आपको ना इसके बारे में नेक्स क्लास में पढ़ाने वाली हूँ जो मुगल्स हैं उनके बारे में और तो आपको मैं बताऊंगी कि मुगल एंपररर क्या कर रहे थे और उनका क्या मतलब सीन था उसमें आप यह देखेंगे कि हुमायूं जो है न वो इस्ट में जब शेर्शा सूरी से लड़ने के ले गए थे तो शेर्शा सूरी से लड़ाई कर रहे थे यह एक तरफ और दूसरी तरफ जो बहादूर शाह थे गु शेर्शा सूरी से इन्होंने ट्रीटी जो है की संधी की और जैसे तैसे करके फिर यह वापस गए ठीक है उसके बाद जो है यहां होता क्या है कि यह जो बहादूर शाह है इनको पॉर्टगीज से बहुत हेल्प मिल रही थी 1534 में और इनका एक जो बसीन का पूरा इनका रिलेशन बाद में खराब हो गया था पॉर्टगीज के साथ पहले तो बहुत अच्छा था लेकिन बाद में खराब हो गया और इतना खराब हो गया कि बहादूर शाह को दावत पे बुला करके इनकी हत्या कर दी गई थी तो ऐसा जो है पॉर्टगीज कर देते इनके और हुमायू जो है उसके बाद फिर गुजराद से चला जाता है 1536 में और फिर 15 साल के लिए जो हुमायू है वो एक्जाईल हो गए थे उनका कुछ पता नहीं था उस बीच में सूर इंटर्ग्रिम चल रहा था इंडिया में और शेर्शा सुरी का साशन था ठीके इसके बाद पहादुर्शा बोलते थे कि मैं एक दिवार बना दूंगा गुजराद के एरिया में बीच ओ बीच पार्टिशन कर दूंगा और पॉर्टगीज चाते थे कि ऐसे दिवार ना बने पॉर्टगीज उनके साथ नेगोशेट कर रहे थे लेकिन पहादुर्शा ने बात नहीं म पहाद बना लेते हैं और इसी वज़े से जो है मुगल्स इनसे नराज हो जाते हैं और फिर मुगल्स कोशिश करते हैं कि यहां से निकाला जाए और इनको हटाया जाए ठीक है लेकिन पॉर्टगीज इतने तेजी से कैसे जीत रहते हैं ऐसा क्या हुआ कि पॉर्टगीज ज बात थी क्योंकि काफी सारा एरिया ये लोग जीते जा रहे थे एक के बाद एक और बहुत सारा पार्ट इन्होंने क्याप्चर किया था तो फेवरेवल कंडीशन जो थी पॉर्टगीज के अंदर इंडिया में वो क्या थी कि भई सबसे पहरी बात इंडिया में कोई भी तो गुजरात को छोड़ करके पूरा इंडिया डिवाइड है गुजरात में क्या था कि बहुत पावरफुल महमूद बेगारा नाम के रूलर थे जो कि 1458 से 1511 के बीच में रूल करते हैं पर इनको अगर आप छोड़ दो तो पूरा नौर्थ पार्ट जो है इंडिया का वो लग कर लिया था कोई ऐसी पावर नहीं थे जिसके पास नेवी नाम के लिए भी नहीं थी ठीक है नेवी तो थी और कोई कोशिच भी नहीं कर रहा था कि हम अपनी नेवल्स प्रेंट को डेवलब करें पौर्टगी से कुछ सीखें कुछ मतलब नहीं है दूसरा चाइनीज इंपरेलर भी अपना लिमिटेड थे वो अपना नेविगेशनल रीस जो है वो चाइना के पास ही लेकर जाते थे उनको चाइनीज अपना सी और वहीं तक जो है काम था अरब मर्चेंट्स और शिपोर्नर्स जो थे वो इंडियन ओशन के ट्रेड में बहुत जादा बहुत अच्छी स्ट्राटेजी से जलते थे और बहुत बढ़िया तरीके से मतलब देखो दुश्मन से सीख भी सकते हैं अगर पॉर्ट की इतना अच्छा काम कर रहे थे तो इसमें यह नहीं हुआ इंडियन रूलर्स को कि हम देखें कि भई यह लोग इतना अच्छा काम क करें और एक तरह से कुछ सीखें हम जो इसा त्रॉय कई करें लेकिन इंडियन रूलर्स ने जो एम ग post ने किसी अवी मतलब को आगे बढ़ाएं युरोपियन जा रहे थे के भारत बरेंश डैनिश talkinill मृसल्ट को लग लोगों को रोकना चाहिए उसी रोकते या उनको एक स्ट्रॉंग मेसेज देते तो इनकी इतनी मती नहीं होती कि भारत को कॉलोनी बनाया जाए और कुछ ऐसा करते तो जो पॉर्टगी इसने के पास कैनन थे कैनन का मतलब तोप लगे हुए थे इनके जो शिप्स हैं उसके उपर तोप लगे थे ठीक है तो य के लाके में शिप बिल्डिंग जो है उसके लिए अलबुकर्क ने जो है गोवा एक्वाइर कर लिया है वीजापूर के सुल्तान से लोकल वाइप्स को लेने के लिए एंकरेज कर रहा है अलबुकर्क सबको विलेज के लैंडलोड बन गए है नए ने रोड बन रहे हैं इर उसके बाद जो पॉर्टगीज है उनको फेवरेबल कंडिशन क्या-क्या मिली इंडिया डिवाइड़ है बाहमानिक इंग्डम डिकलाइन हो रहा है किसी के पास भी अच्छी ने भी नहीं है और जो पॉर्टगीज की और्गनाइजेशनल यूनिटी है उसका कोई माच नही हूँ कोई डाउट हो तो आप बता सकते हैं ठीक है हाई काईज आईए जानते हैं हमारे नए यूपी एसी सी एसी बैचेस के बारे में जो कि अनक आर्मी प्रस पर 10 मार्ट से शुरू हो रहे हैं इन बैचेस में खास बात ये है कि ये सभी एस्पेरेंस के लिए काफी हेलफ सभी भाशाओं में एविलेबल है जो कि 10 मार्ट से शुरू हो रहा है कम्प्रीट स्लेबस कवरेज बाइ टॉप एजुकेटर एंसी आर्टी प्लस अधर स्टांडर्ड बुक्स पूरा कवरेज मतलब आपका प्रेलिम्स मेंस इंटर्व्यू सब कुछ कवर होगा इसके अला इसके अलाबा हमारा जो ये प्रेलिम्स का 2021 का बैच है ये भी हिंदी इंग्लिश पाइलिंग्वल तीनों भाशाओं में एविलेबल है ये प्रेलिम्स फोकस पैच है इससे आपका प्रेलिम्स इजीली क्रैक हो जाएगा टू यर का बैच भी है हमारे पास ये ये यूपी आद में कॉमबाट है जो कि प्रेलिम्स के टेस्ट सीरीज के अकॉर्डिंग भी बनाया जाता है कोश्टिंस बहुत ये अच्छी क्वालिटी के होते हैं जो कि आपको यूपी एसी लेवल पर तैयार करते हैं इसमें वन क्रोड का स्कॉलर्शिप पूल है आपको अपने शे इसका लिंक और कॉमबाट का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिया गया है आप लिंक पर प्लिक करके इसे जोईन कर सकते हैं तो मुगल इंपायर का राईज कैसे हुआ है तो ये जो पूरा फाउंडेशन रखा गया ये बाबर के द्वारा रखा गया तो बाबर जो हैं ये 1526 में आए और इन्होंने लड़ाई लड़ी थी फिर्स्ट पैटल ऑफ पानी पर विद इब्राहिम लोधी तो 1526 से 1530 के बीच में ये रूल करते हैं तो केवल फोर इयर्स का छोटा सा रूल था इनका चार साल का एकदम छोटा सा साशन था लेकिन इंपोर्टन्ट क्यों है क्योंकि इन्होंने फाउंडेशन रखी थी और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये फाउंडेशन रखने में इतने व्यस्त थे और इनीशल इन्होंने सारा इतना वर्कलोड समाला था कि ये कोई आर्ट इन कल्चर में बहुत ज़ादा ध्यान नहीं दे पाए एक सीरीज होता है जब भी आप हिस्ट्री में देखेंगे कि कोई रूलर है जो आर्ट इन कल्चर को बहुत टाटोनेज दे रहे हैं या बहुत ज़ादा जो है किसी चीज़ को लेकर के बहुत कॉंट्रिब्यूशन है उनका तो वो तभी पॉसिबल है जब पॉलिटिकल स्टेबल नहीं होगी और अगर जो है राजा को हमेशा डर रहे का अपने साशन को बजाए रखने का या उसको बहुत सारे कॉंट्रिक्ट में रहना है तो बहुत सारे जब कॉंट्रिक्ट होते हैं तो उस कॉंट्रिक्ट के बीच में आर्ट इन कल्चर के लिए डिवलापम development होता है और economy rise करती है और पैसा आता है क्योंकि patronage देने के लिए जेब में पैसा होना चाहिए राजकोष अगर राजा का खाली रहेगा तो वो क्या patronage देगा तो पहले तो राजकोष भरा हुआ होना चाहिए कि भई आक्सेज आ रहे हैं regular revenue आ रहा है और सारा maintenance हो रहा है फिर जो extra पैसा बचा तो उससे हमने कुछ patronage दे दिया कुछ चीजे कर वा ली ठीक है क्योंकि वो सब चीजे एक luxury है तो economy तभी राइज होगी जब quality stable होगी और economy जब rise होगी तो जिस भी समय में economy rise होगी आप देखेंगे coins बहुत अच्छे variety के आएंगे सोने के सिक्के आपको देखने को मिलेंगे आपको बहुत सारा variety of architecture देखने को मिलेगा आपको बहुत सारा जो है literature का development देखने को मिलेगा आपको जो है यह देखने को मिलेगा कि सुसाइटी में अलग-अलग प्रकार की occupations और professions डेवलाप हो रहे हैं तो यह सब चीजें जो है डेवलाप होती है तब जब राजगोश हो राजगोश में कुछ होना चाहिए तब ही होगा तो अब यह बाबर आएं हैं तो बाबर तो एक मतलब इनीशियल फेज में सारा कुछ शुरू ही कर रहे हैं तो जो बंदा शुरुआत कर रहे हैं उसके कंदे पे बहुत बोज होता है अब वो अब बहुत बड़ी नीव इनोंने डाल दी थी इनका ओरिजणल नेम था जहरुद्दीन मुहम्मद यह जो है तैमूर से डिलेटेड है तैमूर कौन है लास्ट भी मैंने एक बार यह आपको तैमूर के बारे में बताया था आई होप यूरेमेंबर तैमूर के बारे में हमन पिरोशा Tuglaq जो की नोबल के अंदर कंट्रोल में रहते थे उस समय में टैमूर का इन्वेशन हुआ था इंडिया में और टैमूर के इन्वेशन के बाद जो है बहुत जादा लूटा गया था देली को काफी जादा डामेज हुआ था और तेमूर जो है वो इनके फादर की साइट से थे मतलब आप ग्रेट ग्रेट ग्रांट फादर मान लो उनको तो वो उनके फादर की साइट से थे और चंगेज खान जो है वो मदर के साइट से थे तो चंगेज खान भी इनके जो है एंसेस्टर्स मे आ रहे हैं तो बाबर जो है वो चंगेश खान और तैमूर के वनशत ये हैं चंगेश खान मदर साइट से ठीक है मा के साइट से तो ये अपने जो है ना बाबर है जो और बाकी जो मुगल्स है वो अपना ना पूरा जेनियोलोजी दिखाने के लिए अपना एक पिक्टोग्रा तो एक दम ऐसे माने की भई वो तो तो तेमूर के वंशत के हैं तेमूर का नाम एक famous एक popular ruler के ग्रूप में देखा जाता है इरान साइड में Central Asia की साइड में तो उस तरीके से तेमूर ने expansion किया था इसलिए they always wanted them कि हम लोग जो उनको ऐसे तेमूर के हिसाब से करें अच्छा military conquest देखिए उनके होता किया है कि जब बाबर इंडिया आए हैं तो उस समय में भारत में पाँच prominent है Muslim rulers और दो prominent है Hindu rulers तो सबसे important पाँच प्रमुख Muslim rulers कौन कौन है दिली के सुल्तान है जिनके साथ battle of पानी पत हुई थी इब्राहिम लोदी, गुजरात के सुल्तान है, मालवा के सुल्तान है, बेंगौल के सुल्तान है और डेकन सल्तनत में सुल्तान है तो ये लोग थे और दो prominent Hindu rulers कौन है दो prominent Hindu rulers में है राना सांगा ओफ मेवार और विजय नगर इंपायर तो अब ये जो राना सांगा ओफ मेवार वाले हैं ये मेवार बड़ा important है क्योंकि मेवार अपने सर जो है जुकाने के लिए तयार नहीं होता प्रित्वी राज चौहान निकल गया लास में देली सल्तनत पढ़ाय था अब ये तक मेरे धिमाग में वही सारे characters घूम रहे हैं प्रित्वी राज चौहान महाराना प्रताब तीक है मैं या लिख देती हूं आपके लिए महाराना प्रताब जो हैं ये मेवार के ruler थे आगे जाकर के अकबर के समय में इनका युद्ध होगा battle of हल्दी घाटी तो वो हल्दी घाटी के बारे में भी आपको मैं बताऊंगी कि वो क्या battle थी और कैसे कैसे हुआ था तो उस टाइम में अकबर थे और महाराना प्रताब थे तो मेवार जो है ना last time तक मतलब सारे राजपूत rulers जो थे almost सबने अकबर के सामने सर जुका लिया था लेकिन मेवार जो है वो नहीं कर रहे थे दोस्ती और इन्होंने बोला कि नहीं हम तो दोस्ती नहीं करेंगे तो खेर इसके बारे में भी बात करेंगे हम लोग और विजन अगर इंपायर का क्या होता है कि automatically ये खुद ही decline हो जाता है तो अराब इदू डाइनस्टी जो है लास डाइनस्टी थी विजन अगर इंपायर की वो कुछ खास कर नहीं पाते हैं वीक सकसेसर होते हैं तो फिर ये occupy हो जाता है area और basically जब Portuguese आ गए हैं तो Portuguese भी अपनी तरफ से फैल रहे हैं ये जो समय है 1526 आप ये मान के चलो कि Europeans पहले आये हैं मुगल से actually जब हम लोग medieval history पढ़ते हैं या history को देखते हैं तो हमारे दिमाग में आता है डेली सलतना तो उसके बाद directly हम लोग मुगल्स के बारे में सोच रहे हैं लेकिन बीज में European पहले ही आ गए थे बलकि European history जो है वो पहले ही शुरू हो चुकी है तो 1525 के अंत तक होते होते हुआ क्या कि जो बाबर हैं ये काबूल से start करते हैं अफगानिस्तान साइट से आये थे उसके बाद इंडिया को इन्होंने कंकर करना था तो पहले तो लाहोर बहुत easily इन्होंने occupy किया क्योंकि लाहोर में इनकों कोई रोकने वाला है नहीं क्यों पर जो दौलत खान लोदी था ना लाहोर का गवर्णर वो बहुत असानी से हार जाता है तो अब क्या हुआ आगे बड़े एक बार मैप में देखिए और अच्छे से समझेंगे आप ये आप देखिए ये पहले समर कंट में रूल कर रहे हैं फिर काबूल आए उसके बाद पर लाहोर आए उसके बाद यहां फिर पानी पत में इनके लड़ाई हुई फिर अपने बेटे को आगरा भेजा कि जाओ भई आगरा को जाके कैप्चर करो ठीक है तो इध्यान से इस मैप को देखेंगे और जाधा क्लिरली समझेंगे फिर आप यहां तक कोई डाउट है कुछ पूछना चाहते हैं अगर तो मैं जो है बीच बीच में जब डिसकुशन करते हूं तो कॉमेंट्स नहीं देख पाती हूं बट मैं फिर बाद में अलग से उपन करके देख लेती हूं तो अभी कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं येस हेलो नमस्ते गाईस सभी को गुड इवनिंग ठीक है चलिए यहां तक सब कुछ क्लियर है कोई डाउट तो देख नहीं रहा है अभी तक मुझे तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं नेक्स पार्ट पर तो अब हम लोग जो है मुगल इंपायर का पार्ट डिसकस कर रहे तो हमने एक इसका राइस देख लिया कि मतलब कैसे यह स्टार्ट हो रहा है तो बाबर से हमने देखा अब हुआ यह कि फिर दिल्ली के तरफ आगे प्रोसीड करते हैं तो इनके लड़ाई होती है इबराहिम लोधी से तो फॉर्स पैटल ऑफ पानी पत इबराहिम लोधी के हार जाते हैं तो यह हुआ 21st April 1526 को तो होता क्या है कि इबराहिम लोधी वस वेरी आरोगेंट काइंड ऑफ परसन यह बड़े आरोगेंट थे और यह न हमेशा बहुत ही जादा सबका मजाग बनाते रहते थे तो यह से होते न बिगड़े हुए नवाब टाइप तो वैसे यह इबराहिम लोधी इन से सभी लोग बहुत दुखी आ गए थे मतलब एक तरह से आप को कि इम्मोरल काइंड ऑफ परसन थे अब इनको कोई पसंद नहीं कर रहा था इसी लिए दौलत खान लोधी ने बाबर को इन्वाइट भी किया था ऐसा कहा जाता है और जब यह फर् प्रानीपत तो मैंने आपको बता है बांकी बताओ और किस किस के बीच में हुई थी फर्स बैटल सेकेंड बैटल और थर्ड बैटल किस किस के बीच में हुई थी दू यू नो देखो फर्स पैटल ऑफ पानीपत जो है वो हुई इबराहिम लोधी और बाबर के बीच में ठ थर्ड बैटल ऑफ पानिपत किसके बीज में हुई है थर्ड बैटल ऑफ पानिपत हुई है मराठा एक बहुत इंपोर्टन्ट अफगानी बंदा था जिसके साथ लडाई होती है Do you know Who will tell me the right answer चलो ये लास्ट का आप बताओ तीसरा वाला मराठा इसका किसके साथ हुआ था यूट सबसे पहले सही आंसर कौन देगा ओके हाँ अफगान आमी थी बट कौन उसको लीट कर रहा है एहमद शाह अबदाली या एहमद शाह दुरानी भी कह सकते है ठीक है एहमद शाह तो कौन जीता था एहमद शाह जीत गया था थर्ड बैटल में ठीक है और यहाँ पे बाबर जीते थे यहाँ पे अकबर जीते थे ओके तो गाईस अगर आप लोग मेरी क्लासेज एंजॉइ करते हो तो आपको पता ही है कि यह सीरीज खतम होने वाली है फिर अगर आप चाहते हो कि मैं आपके लिए कोई न्यू सीरीज लेके आऊँ तो फिर आप इस वीडियो को लाइक कीजेगा ताकि पता चले कि हाँ स्टूटेंस पसंद कर रहे हैं आर्थी मिश्रा माम के लेसंस देखना चाते हैं तबी तो फिर मुझे लेसंस लेने के लिए इंकरेजमेंट मिलेगा तो यहाँ पर एक चीज पूछी है काजल शेजावर ने कि माम इब्राहिम लोदी वोस ग्रांट सन उफ सिकंदर लोदी यहाँ पर पहले तो आपके जो है बहलूल खान लोदी आये थे सिकंदर लोदी आये थे तो इब्राहिम लोदी पने यहाँ उत्रादिकारि क्योंकि इब्राहिम लोदी विस जो कि उस चीज को समहाच सकते हैं अट उसको आगे बढ़आ सकते हैं ठीक है और आपने यहाँ गोली कि सिकंदर लोदी के जाए भ़एality actually wrong father थे वो ठीक है grandfather थे grandfather नी father थे मतब Sikandar Lodhi was the father so he was not the grandson but he was the son of Sikandar Lodhi आप कह सकते हो ठीक है he was the son of Sikandar Lodhi इनके जो है father का नाम था Sikandar Lodhi ओके हाँ प्रंजली ने सबसे पहले सही answer दिया था एहमद शाब दाली वाला well done great प्रंजली चलिए फिर आगे बढ़ते हैं guys तो यहां तक का discussion हमारा यह रहा कि भई यह जो लडाई हो रही है 21st April 1526 में 1st Battle of Pani पर इसमें जो है बाबर इब्राहिम रोधी को हरा देते हैं इब्राहिम रोधी यहां पे हार गया और मारा गया और इसके बाबर की एक बहुत बड़ी success है लेकिन बाबर की इतनी बड़ी success हुई कैसे यहां पे दो बाते discuss करेंगे कि सारे जो important युद्ध हैं वो पानी पत में क्यों हो रहे हैं ठीके इतनी सारी historic जो battles लड़ी गई है वो पानी पत में ही क्यों और बाबर की success के पीछे का reason के है तो पहली बात देखो पानी पत में इसलिए क्यों कि जो पानी पत है उसके आप location देखिए मैं आपको ना कलर चेंज करके दिखाती हूँ पेंद का ये देखो आप पानी पत की location ये हो जाता है देली के बाहर ठीके दिली जो capital है जस्ट उसके बाहर इसकी location है तो पानी पत जो है ना यहाँ पे अगर लड़ाई होती है तो एक तो बहुत अच्छा battle ground था यहाँ पे खाली खाली पूरा battle ground था और दोनों तरफ की आमी को वार equipment मिल जाती है क्योंकि यहाँ पे जो nearby market area था वहाँ पे सारा equipment वेकर समान की supply होती थी और जब भी बारिश का मौसम है तो यहाँ पे जादा बारिश भी नहीं होती थी तो कम बारिश होती थी कीचर भी जड़ नहीं होता था तो लडाई लडने के लिए मतलब एक जो है अच्छी एक ground में जाती थी यहाँ पे और जब लडाई होती थी तो इससे capital जो है वो अपना different जो है safe रहता था कोई capital के अंदर घुजबी नहीं रहा है और बिना capital में घुज़े ही लडाई हो जा रही है तो इसलिए पानी पत को choose किया जाता था और बाबर की success होई थी दो कारण से एक तो बारूद और दूसरा उनके घोड़े cavalry and artillery इनके पास ना बारूद था बारूद का इन्होंने पहली बारी बहुत बड़िया यूज़ किया था तो वो जो बारूद का इन्होंने यूज़ किया था वो इनकी success का सबसे बड़ा कारण मनता है और इनके पास बहुत अच्छे घोड़े थे तो बाबर ने फिर देली को occupy किया और अपने बेटे को जो है भेजा हुमायू को कि तुम जाओ और आगरा को seize करो और बाबर ने अपने आपको जो है एक टाइटल दिया यहां से और कहा कि अपसे मैं जो है हिंदुस्तान का बादशाह हूँ Emperor of हिंदुस्तान और बाबर ने ये सारी बाते जो है उन्होंने अपनी एक memoir में लिखी है उनकी एक रचना है जिसे हम कहते हैं तुजुक के बाबरी तुजुक के बाबरी जो है ये तुजुक जो है ये बड़ी important है क्योंकि इसमें बाबर ने तुर्की language में सारा पूरा अपना जो एक ruler के रूप में अपने आपको establish करना अपने initial struggles का पूरा जो है पूरी व्याक्या लिखी है और खुद अपनी खुद की language में बहुत ही simple तरीके से बहुत ही normal तरीके से इन्होंने लिखा है और सब कुछ इन्होंने बता है सारा detail इन्होंने दिया है कि भई मैं कैसे जो है आया और क्या क्या किया कैसे बतलब जो है मैंने साशन कीता क्या क्या मेरे चालेंजिस रहे हर चीज इन्होंने लिखी है तो इसमें बहुत बड़ा अकाउंट देखने को मिलता है खुद बाबर की लाइफ का और इंडिया के बारे में भी तो इंडिया के उपर भी ये काफी अच्छा एक अकाउंट है तो जो के बाबरी तो बाबर की ये रचना थी और ये तुर्की भाषा में लिखी गई थी तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसके बाद इनके बेटे थे हुमायू तो हुमायू जो है इनके सबसे बड़ी लाइफ में गलती ये रही कि इन्हों ने अपने पूरे इंपायर को भाईयों के बीच में बाट दिया और यही इनके लिए सबसे बड़ा ब्लंडर हो गया क्योंकि इनके भाईयों ने कभी इनका साथ ही नहीं दिया ठीके तो हुमायू डिवाइड़ इंपायर अमंग हिस ब्रदर्स बट दिस प्रूब तो बीच ब्लंडर यह बहुत बड़ा ब्लंडर रहा तो कामरान जो है वो उनको जो है काबुल और कंदाहर का इलाका दे दिया गया तो अब जो हुमायू है यह लड़ाई लड़ रहे थे तो एक बार की बात है हुमायू जो है वो बहुत बिजी थे अफगान से लड़ने के लिए इन दे इस्ट अब आब बोलोगे अफगान से इस्ट अफगान तो अफगानिस्तान में होगा तो अफगानिस्तान तो western side में है तो यह east में क्यों हो देखो अफगान, इन the east मतलब कि कुछ अफगानी rulers थे जो कि भारत के eastern part में आ चुके हैं तो यहां पे अफगान आ चुके थे और वो फैल रहे थे वो develop हो रहे थे तो इनके साथ लडाई होती ह हुमायों की eastern part of India में इसलिए अफगान in the east लिखा हुआ है तो हुमायों was busy with the fighting और जब वो लड़ रहे थे तब ही उनको क्या news आई कि जो बहादुर शाह है गुजरात का वो दिल्ली पहुँच रहा है ठीक है बहादुर शाह जो है वो दिल्ली के तरफ कि भाईया मैं अफगानियों से तो बाद में निप्टूंगा पर पहले मैं जाके अपना साशन जो है अपना सिहासन जो है उसको तो समालू क्यों कि हुमायों जो है वो अगर यहां लड़ते रहेंगे और उधर से उनका खुद का ही जो उनकी जो खुद की सत्ता है दिल्ली है अगर वही उनके हाथ से चली गई तो क्या फाइदा तो अब जल्दी बाजी में उन्होंने बोला कि अब तो यह लड़ाई खतम करनी पड़ेगी तो अब ऐसे तो आप लड़ाई छोड़के आनी सकते अब जो लड़ाई अगर हो रही है और अगर आपको उस लड़ाई से निकलना है लड़ाई छोड़ना चाते तो आपको एक संधी करनी पड़ेगी तो जल्दी बाजी में यहां पे इन्होंने कर ली संधी और यह जो संधी होगी जाहर से बात है कि जो शेर खान है अफगान लीडर जिने हम शेर शाह या शेर शाह सोरी के नाम से जानते हैं यह उनके फेवर में होगा क्योंकि देखो संधी करने के लिए मजबूरी किसकी है कौन मजबूर है हुमायू मजबूर है तो हुमायू तो इस ताइम में जाधा नेगोशेट करनी पाएगा ना जो मजबूर होता है इनसान वो नेगोशेट नहीं कर सकता है उसको मजबूरी में जो मिलेगा जैसा मिलेगा उसको ले कर गे संतुष्ट होना पड़ेगा उसको जाना पड़ेगा तो अब यहाँ पे इन लोगों ने कर लिए ट्रीटी तो जो अफगान लीडर है शेर खान जिनको हम लेटर शेर शाह या शेर शाह सूरी के नाम से जानते हैं वो अब गुजरात की तरफ प्रिसीड करते हैं तो अब जो है इनसे इन्होंने मतलब ट्रीटी की और उसके बाद कि हमारे हुमाईओं हैं वो गुजरात की तरफ प्रिसीड करते हैं तो गुजरात में गए और गुजरात में जाकरके उसको क्याप्चर किया और बहादुर शाह को समझा दिया कि देखो तुम तो है अपने ठोड़ा समहल के रहो क्योंकि जिस तरीके से तुम यह कर रहे है बहुत गलत है लेकिन यहाँ पर एक चीज़ समझने वाले है यह बहादुर शाह को किसकी बैकिंग मिल रही थी जो यह इतना जो है confidence में था कोई न कोई तो होगा बहादुर शाह के पीछे इसको किसी न किसी के तो support मिल रहा है क्योंकि यह जो है हुमाईयों को टकर देने निक हां यह तो जो कि बाबरी राइट आंसर आदर्श बिल्कुल सही नो प्रॉब्लम काजल कोई बात नहीं अभी आपकी confusion दूर हो गई है अब तो चलिए बताईए मैं तब तक पानी पीती हूँ आप थोड़ा मुझे बताईए किसको बहादुर शाह की दोस्ती मिली हुई थी प्रांजली राइट आंसर प्रांजली ने सही बताया पॉर्टगीज लेकिन फिर बाद में पॉर्टगीज क्या करते हैं इनके साथ यह दोस्ती बाद में दुश्मनी में बदल जाती है जब बहादुर शाह बोलते हैं कि हम गुजरात में दिवार खड़ी करेंगे येस एक्चुली होता क्या है कि जो बहादुर शाह है हाँ इनको दावत में बुलाके मार डाला था येस राइट आंसर काजल बिल्कुल सही तो काजल ने सही आंसर दिया है चलो काजल आप रेगुलर आ रहे हैं तो इसका कुछ फायदा हो रहा है रेगुलर आने से क्या है रिवीजन भी हो रहा है और आप एक सीक्वेंस मेंटेन कर रहे हो तो सभी को regular आना चाहिए, क्या होता है न, यह सिर्फ मैं अपनी class के लिए नहीं बोल रही हूँ, मैं normally आपको बजा रही हूँ, जैसे आपको यह online series करते हो, तो बहुत अच्छी चीज़ आप लोग काजल से सीख सकते हो, कि she is like कि जब वो एक series join करती है, तो वो first day आई है, तो होता है, ऐसा है नहीं, actually online study में आपको फायदा मिलेगा जब आप एक normal daily basis पे sequence में आओंगे, और कोई भी course अगर आप एक बार शुरू करते हो, उसको पूरा देखते हो, time पे आकर के एक class में आप जो है daily basis पे अच्छे से पढ़ाई करते हो, तो यह बहुत अच्छा रहता है very nice, well done, तो चलिए आगे बढ़ते हैं फिर हम बात कर रहे थे हुमायों के बारे में, तो हुमायों जी जो है, इन्होंने गुजरात को capture किया बहादुर शाह से, और बहादुर शाह को जो है बताया कि देखो तुम समल के रहो, यह सब जो तुम कर रहे हो गलत बात है, और उस असकारी बहुत वीक और डर्पोक किसम का इंसान है, तो बहादुर शाह जो है फटा फट वापस आए, और एक ही बार में असकारी को हराया, असकारी वहाँ से भागे, और फिर बहादुर शाह ने अगेन गुजरात को capture कर लिया, तो इतनी जो इन्होंने खिचडी पकाई, उसका नतीजा क्या निकला, क्या नतीजा है, हुमायों गए, उन्होंने गुजरात capture किया इतने मुश्किल से, फिर वहाँ पे असकारी को बिठा दिया, और असकारी वहाँ से भाग गए, तो गुजरात में जो इतना इन्होंने महनत की सारी महनत बरबाद, और दूसरी पाइदा किसको मिल गया, यह सारे जो कन्फ्यूजन है, इस कन्फ्यूजन का फाइदा मिल गया शेर्शा सुरी को, क्योंकि शेर्शा सुरी को टाइम मिल गया, तो शेर खान कहले या शेर्शा सुरी कहले वह पावरफुल हो गए, अब वह इस्ट में उनको कोई disturbance नहीं है, देखो, उनको तो पूरा focus मिल गया है न, वो अपना focus से काम करेंगे अब, तो अब क्या है कि हुमायू जो है, इनके against march भी करते हैं, battle होती है, battle of chausa, battle of chausa हुई थी 1539 में, और इस battle में हुमायू हार गए, शेर्खान ने पूरी तरीके से मुगल आमी को destroy किया, और हुमायू क किसी तरीके से वहां से भागे, अब हुमायू कहां जाएंगे, भाग करके जाएंगे कहां, कोई तो होना चाहिए, जो इनको help करे, तो कोई अपना है यहां पे, भाई बिलकुल, हुमायू के भाई हैं आपको यादी होगा, कि इनके जो brothers हैं, दोस्ती की हुई थी नोने भा भाईों के साथ और भाईों को बड़ा help करते थे हमेशा, जब भी कुछ होता था तो भाईों को सबसे पहले याद करते थे हुमायूं, लेकिन इनके जो भाई हैं, वो इनका साथ नहीं देते हैं, और ये help नहीं करते हैं हुमायूं की, तब ही तो हम कहते हैं, हुमायूं ने ये बहुत बड़ा blender किया था अपने भाईयों पे उसने अंधा भरोसा गिया था ठीके तो ये भागे भागे गए आगरा आगरा मैं अपने भाई से पूछा कि भाई देखो तुम मेरा साथ दो थोड़ा चलो मेरे को help करो मेरा शेर खान ने पूरी आमी डिस्ट्रॉय कर दिये तो इनके भाईयों ने बोला कि नहीं भई हम तो ये सब नहीं कर सकते ये लोग कॉपरेट नहीं करते तो हुमाईयों के पास अब क्या रास्ता बचा था उन्होंने बोला ठीक है अगर ये लड़ाई में कोई मेरा साथ नहीं देता तो मैं अकेले ही चलूँगा और अकेले बार लड़ लूँगा दुबारा हुमायू ने कोशिश की देखिए हुमायू जो है न एक चीज बहुत अच्छी है हुमायू से सीखने के लिए एक बहुत अच्छी चीज है उनका मनोबल तोड़ना असान नहीं था उनका विल पावर बड़ा स्ट्रॉंग है बार बार हारते थे और बार बार वापस आजाते थे मतलब कभी भी इनके ओपर अटाक होता था तो यह मतलब ऐसा नहीं है कि बंदा प्रेशर में आ जाएगा या जो है परिशान हो जाएगा देखो जब भी हम लोग हिस्ट्री बढ़ते हैं ना तो जब हम देली सल्टनत के बारे में हैं तो बहुत सारी स्टूडेंस जो हैं वो थोड़े अंदर से नराज हो जाते कि क्या मैं मैं आप इनको ग्लोरिफाय कर रहे हो और देखिए मैं ग्लोरिफाय नहीं कर रहे हैं इसको आप रिलीजियसली मत देखिए अगर कोई बंदे के अंदर कुछ भी अच्छा चाहे व स्टूडेंट की तरह थोड़ा सा समझेंगे तो आपको भी सुनने में मज़ा आएगा अगर आप इसको रिलीजियसली देखोगे तो आपको फिर सुनने में मज़ा नहीं आएगा आपको अंदर से कुछ और आफसोस पर रहोगे तो don't think like that think like कि भाई हुमायू का willpower लड़ने तो चले गए लेकिन हारना तो जाहिर सी बात है हारना तो थाई क्योंकि जब यह अकेले लड़ने गए यह बैटल ओफ बिलग्राम थी 1540 की यह बात है इसको जो है बैटल ओफ कनौज भी कहते हैं इस बैटल में हुआ यह कि हुमायू बहुत बुरी तरीके से हारे क्योंकि हुमायू ने कोशिश तो की लेकिन देखो आप सिर्फ एंबीशियस हो पर आपके पास एक्विप्मेंट्स नहीं है प्रॉपर प्लानिंग नहीं है प्रॉपर रिसोर्स नहीं है तो कुछ फायदा नहीं होगा प्रॉपर रिसोर्स भी तो होनी चाहिए ना लड़ा बाइयों के पास जा सकते थे वापस क्योंकि भाईयों ने तो पहले ही हाथ खड़े कर लिये थे ना इनके पास अपना कुछ पचा था तो अब हुमायू हो गए अंडर ग्राउंड हुमायू जो है ना एक्जाइल हो गए और वो बिल्कुल 15 साल तक कुछ पता ही निये कि हुम की मदद करें क्योंकि उनके पास ट्राटेजी थी वो वापस आना चाते थे दुबारा से मुगल डैनेस्टी को शुरू करना चाते थे अगेन मुगलों का जो एक यूनो शाशन है उसको दुबारा से दिन्यू करना चाते थे लेकिन उसके wants कि जरूँ ऑर वो मदद इनको इ पंद्रा साल में क्या हुआ जब मुगल नहीं है तो भारत में कौन है इस पंद्रा साल के वीच में 1540 से 1555 जब हुमायूं गायव हो गए हैं तो उस समय में कौन था जो यहां रूल कर रहा था क्या चल रहा था यहां 15 साल 15 एर्स एक बहुत ही बढ़िया साशन शेर शासुरी ने किया था और हर किसी को हरा दिया था पूरा नौर्थ इंडिया देखो आप ये मैप देखो धियान से यह मैप आप देख रहे हूं ये पूरी जो ग्रीन बाउंड्री है पूरा आप देखो बिहार जार्खन पिंगॉल असम आयोध्या कुमाउँ कांग्रा सिंध ये سारा इलाका जीत लिया था शेरशा सुरी ने इन अ वेरी शॉर्ट स्पान अफ टाइम बहुत जल्दी तो यहां पे सूर डाइनस्टी की शुरवात हुई हुमायू के जाते ही शेरशा ने अपना साशन शुरू किया शेरशा का ओरिजनल नेम था फरीद और अब हमने अल्रेडी देखा हुआ है कि भई इसने कैसे हुमायू को हराया हुआ था तो हमने देखा है कि हुमायू भी इनसे बैटल अफ चौसा में हा रहे थे बैटल अफ करनौज में हा रहे थे अब जो है यह बन गए दिल्ली के रूलर और 1540 में यह रूल करना शुरू करते हैं 15 साल का साशन रहा खूब लडाईयां लड़ी खूब लडाईयां लड़ी राजपूत इंद के जो हैं लडते हैं राजपूतों को हरा दिया अपना इंपायर काफी एक्स्टेंट किया पंजाब, मालवा, सिंद, मुल्तान, बुल्देन, खंड सारा इलाका इनके अंदर था और इनके इंपायर में पूरा नौर्थ इंडिया था मतलब असम, नेपाल, कश्मीर और गुजरात को छोड़ करके असम, नेपाल, कश्मीर और गुजरात को छोड़ करके पूरा था इनके अंदर यहाँ पे देखो आप यह असम जो है इसके अंदर नहीं है कश्मीर इनके अंदर नहीं है गुजरात इनके अंदर नहीं है और नेपाल इनके अंदर नहीं है ठीक है इन चारों इलाकों को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी सारा का सारा इनके पास और आप यहां देखे यह है गजनी ठीक है जहां पर लास्ट क्लास में मैं आपको बता रही थे ना गजनी से आ रहे थे महमूद ऑफ गजनी फिर महम्मद गौरी तो वो था और यह आप देखो यह है काबुल तो मैं आपको थोड़ा सा ध्यान डखने से क्या होता है न कि आप को काफी हेल्प मिलती है आगे चीजों को समझने में अच्छा आप यहां पर देखो यहां पर है आदिल शाह अब्दाली बीजापूर वाले ठीक है यह गोल कोंडा है ठीक है यहां पर साउथ में देखे यह डेकन के बड़े इंपॉर्टेंट रूलर्स थे और नीचे जो ह अपना साशन कर रहे थे शेर शासुरी का इड्मिस्टेशन बहुत बढ़िया था हाला कि इन्होंने जो है पांच साल तो रूल किया उन्होंने ब्रिलियंट एड्मिस्टेटिव सिस्टम किया इनकी सेंट्रल कॉर्मेंट बहुत अच्छी थी कई सारे डेपार्टमेंट्स चार इंपॉर्टन मिनिस्टर्स इनके पास थे लैंड रिबेन्य इड्मिस्टेशन और लैंड सर्वे इन्होंने करवाया था ठीके और इन्होंने लैंड को अलग-अलग हिस्से में डिवाइड किया था जैसे की गुड है या मिडल है या बैड है कितना कल्टिवेशन हो र इन्होंने एक नया सिल्वर का कोईन जो है दाम उसे शुरू कराया था और यह सर्कुलेशन में 1835 तक रहा मतलब शेर्शा सुरी के जाने के बाद भी 1835 तक रहा है और शेर्शा ने बहुत अच्छा कॉम्निकेशन इंप्रूव किया था इन्होंने चार इंपॉर्टन्ट हा आगरा से बुरहमपुर का एक हाइवरे है जोधपूर से चित्तौर तक का एक हाइवे है और लाहोर से मुल्तान तक का एक हाइवे है तो आप समझ सकते हो कितने बड़िया बड़िया हाइवे इन्होंने बनवाए थे अलग-अलग rest houses इन्होंने बनाये थे आश्रम करते थे और पुलिस जो है वो efficiently जो है reorganized थी और crime बहुत कम हो गया था इनके time में crime जादा नहीं था military administration बहुत अच्छा था efficiently organized था शेरशाह ने कई सारे ideas जो है दिये थे जो की अलाउदिन खिलजी से लिए हुए थे तो अलाउदिन खिलजी ने military reform में क्या किया था horses की branding की थी तो वही काम शेरशाह ने भी किया था branding of the horses इससे क्या होता है ना कि illegal sale नहीं होती है illegal sale जो है horses की नहीं होगी उसको रूपने के लिए ये किया जाता था और शेरशाह जो है इनके अगर estimate को देखें तो मलिक मुहमद जैसी जो की थे समय में उन्होंने एक बहुत अच्छी हिंदी work लिखी थी पदमावत और ये जो पदमावत है इसमें जो है वो कहानी है जिसम अलाओ दिन खेल जी पदमावती को देखना जाते थे और आफ्टर शेरशाह डेट 1545 में एक्चुली पांच साल बाद इनकी डेथ हो जाती है तो फिर इनकी सकसेसर ने रूल किया दिल्ली को जो की 1555 तक रहा उसके बाद फिर हुमाईू वापस आ गया और हुमाईू ने र साथ देता है वापस मुगलों को स्थापित करने के लिए ठीक है यह अभी हम लोग जाने के यहाँ तक पहले कोई डाउट है तो पूछ लो यहाँ तक सब कुछ क्लियर है एनी डाउट ठीक है अभी तक तो मुझे कोई कॉमेंट्स में डाउट नहीं दिख रहा है तो मैं आगे बढ़ती हूँ नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं तो मैं आपको बता रही थी हुमाईू के बारों में तो हुमाईू ने क्या किया था 1540 में इंडिया छोड़ा था अब इन्होंने जो है शादी की हमीदा बानू बेगम से तो हमीदा बानू बेगम से इनकी मुलाकात हुई थी जब ये सिंद की तरफ जा रहे थे और उसके बाद फिर इनकी शादी हो गई ये कुछ समय के लिए अमर कोट में रहे अमर कोट जो ने हिंदू किंडम था जिसको राना रूल कर रहे तो वहाँ पे ये रहे और यहीं पे अकबर का जन्म हुआ और अकबर के जन्म होते ही गोल्डेन पीरियड मुगल इंपायर का शुरू होता है ठीक है गोल्डेन पीरियड क्यों भई क्यूंकि अभी तक मुगल एकदम खो गए थे सब भूल भी गए थे कि पर बदल जाएगी हुमायूं जो है इसके बाद इरान गए और वहां पर इनको help मिल गई इरान से इनको help मिली वहां के राजा ने इनको मदद की आमी दी पैसा दिया रिसोर्सेज दिये और फिर यह वापस आए सबसे पहले मायूं ने अपने भाईयों को खताया रास्ते से क्योंकि अब इनको समझ में आ गया था कि भाई ही हैं जो की सबसे बड़े बतलब इनको दिक्कत कर रहे हैं तो इन्होंने अपने भाईयों को कामरान और असकारी को बचे थे तो तब तक डिकलाइन होई गया था तो उसको भी कैप्चर करके हुमायों ने साशन शुरू किया तो 1555 में हुमायों ने जो अफगान्स के बचे कुछे गवर्नर थे उनको हटाया और रिकवर किया मुगल्स उनको और वापिस आखिर मुगल्स को स्थापित हिया छ बंदा जब से आया मतलब जैसे शाशन करना श्रू किया है तब ही से कोई न कोई दिक्कत रही कॉन्फट रहा बाहर से ऐसे थे म cortar रहा कॉल्स उनको इसको एंज्श। प Пॉर्सन तो ऐसा इनके साथ हो गया था ufrom 1556 में जो है यह हुआ और इनकी मृत्ति हुई क्योंकि यह जो है Library की सीडियों से गिर गये थे तो Library की सीडिय उसे गिर करके इनकी 0 1 जिस बड़ी अजीब बात है अब हाँ जो भी है खेर हुआ और हुमायो जो है कहा जाते हैं ये बहुत बड़े जनरल या warrior तो नहीं थे लेकिन ये बहुत ही kind थे बहुत ही generous थे जो है दान देना लोगों को बहुत ही kind रहते थे ये और ये बहुत बढ़े लिखे थे इनको mathematics, astronomy, astrology की जानकारी थी यह पोईटरी भी लिखते थे तो इन्होंने हाला कि जो लिखा उनका बहुत सारा वर्क इतना सवाइव नहीं कर पाया लेकिन हाँ बहुत सारी चीज़े हैं तो हुमायों को लिखने का बहुत सारा यहां पर आपको मैं बात बताना चाहूंगी यह जितने भी आप मुगल्स के बारे में पढ़ोगे आप एक चीज़ देखो कि इनको राइटिंग का जैसे पोयम लिखना कहानी लिखना यह सब चीज़ों का बड़ा शौक हुआ करता था यह या तो खुद लिखते थे अपने बारे में जैसे अपनी खुद की जैसे उन्हें अपनी आपनी आटो बायोग्राफी लिखी या किसी से अपनी बायोग्राफी यह लोग लिखवाते भी थे तो ये सब चीज़ें करने का इनको बड़ा शॉक था ये लोग प्रिजर्व करना चाहते थे एक्चुली इंडिया के अंदर जो इनका साशन है अपने आपको मतलब इतिहास में याद रखवाना चाहते थे जो की एक चीज हमें पहले इतना देखने को नहीं मिली इनचेंट इंडिया में आप देखोगे कि जो रूलर्स हैं उसमें बहुत ही कम रूलर्स के अंदर आपको ये चीज देखने को मिलेगी और बह। ही कम रूलर्स है इस तरीके कि जहादा राइटिंग और लिट्रेट्रेशस चीजों में इतना दिल्चसपी one जैसे कुछ तो थे जैसे कि हर्ष चरित भी है जो कि हर्ष वर्दन की लिखी गई है तो थोड़ा बहुत है ऐसा मैं नहीं कहूंगी कि बिल्कुल कम है लेकिन जितना जादा मुगलों के टाइम में था उतना किसी ने इस लेवल पर इतने बड़े लेवल पर रचनाय नहीं क्योंकि इन्होंने डिप्लोमेशी भी बहुत देखी है और बहुत जादा समझदारी से चल रहे थे तो इन्होंने जब थ्रून को सक्सीट किया अपने पुद्पिता हुमायों के डेथ के बाद तो तब यह बहुत चोटे थे लैक ही वस अटी नेजर के थे यह बहुत कम उ था और हेमु ने चार्ज लिया हुआ था तो हेमु के साथ इनकी बैटल हुई इन दे सेकंड बैटल ऑफ पानी पत हेमु को मार दिया गया और उसके बाद दुबारा जो है अकबर आ गए ठीक है और इसमें अकबर का जो साथ है वो उनके जो है बहुत इंपोर्टेंट एक वोरणर ने दिया था बैराम खानने तो बैराम वाज जो की अकबर को हमेश ersबने तेते शाथ देते थे लेकिन 5 साल बाद ही अकबर ने उनको खटा दिया था क्योंकि उनको लगने लगग रिगया कि जो बैराम हैं वह बहुत जादा हर चीज में हस्तक शेप करते हैं थो प अकबर के पीछे रहता है अकबर का राइट हेंड है और अकबर ने आगे अपने काफे मिलिटरी कंकिस्ट कीए चीजों को समाला और अपने कंदों पर सारी जिम्मेदारी ली इन्होंने जो नदर्न इंडिया है उसको कंकर किया आगरा से लेकर गुजरात तक का पूरा डेकन का एरिया जो है वहां तक ये चले गए थे साउथ तक जाने कि इन्होंने कोशिश की थी तो आप देख सकते हैं कि ये जो यलो यलो पार्ट देख रहे हैं ये सारा अकबर का जीता हुआ है फूरा अफगानिस्तान पाकिस्तान वलूचिस्तान गुज्रात ये पूरा हिंदोस्तान का इलाका ये सारा का सारा अकबर के अंडर था this summer all these यून इर्डियाज वर अंडर हैं तो जैसे कि मैंने आपको बदाए कि इनकी फिर जो है बैराम को तो मार दिया गया था फिर अकबर ने देकिन तक जो है जाने की कोशिश की फिर आप जो यह वाला पार्ट देख रहे हो ना यह जो रेड रेड पार्ट है यह जो पार्ट देख रहे हो आप जो यह ब्राउन कलर से है यह expansion किया था शाह जहां ने ठीक है और और अरंग जेब ने तो यह बीजापूर के सुल्तानों को और सब को हराएंगे गोल कुंडा वीजापूर इन सब को अपने अपने अंडर कंट्रोल में फिर यह लोग ले लेंगे ठीक है तो यह भी आप देखोगे बेसिकली काफी भी बढ़िया रहे गा यह तो यहां तक का हमने जो है काफी कुछ कवर कर लिया है तो एक पार्ट और कवर कर लेती हूँ मैं फिर देन आई विलेंड दे सेशन एक पर मैं अकबर तक का ना पार्ट पूरा पढ़ा देती हूँ आपको तो उसके बाद फिर जहांगीर और और अगर राजपूर एक हो गए क्योंकि अब एक्छुली है क्या है कि राजपूथ ना अपस में लड़ते रहते थे लेकिन अगर राजपूर एक हो गए तो फिर कोई निवज़े और राजपूथ बहुत ब्रेव थे और बहुत ओने बात की बड़े पक्के तो राजपूतों को गुस्सा अगर दिलाया और अगर राजपूतों के अंदर यूनिटी आ गई तो हर कोई जानता था कि फिर इंडिया पे रूल करना किसी के लिए भी संभव नहीं है तो अकबर जानते थे कि ये राजपूत आपस में लड़ते हैं और बहुत ब्रेव भी हैं लेकिन इनमें यूनिटी नहीं है तो अकबर ने जो है डिपलोमेसी का सहारा लिया राजपूतों के साथ अच्छी दोस्ती की क्योंकि राजपूत अपने वादे के पक्के होते थे अपनी बोली के पक्के होते थे अपने जुबान के पक्के होते थे और बहुत ब्रेव होते थे तो इनकी जो राजपूत की जो पॉलिसी थी वो बड़ी नोटेबल है आपे अकबर ने राजपूत प्रिंसेस दॉर्टर ओफ राजा भरमाल से भी शादी की थी और राजा भगवान दास राजा मान सिंग जैसे हिंदूओं को बहुत ही सीनियर कोजिशन पर इन्होंने रखा था अपने एड्मिस्टेशन में तो आप देखोगे कि इस समय में इंडिया में इतना जादा हिंदू मुस्लिम का भेदभाव नहीं है बेसिकली आगे भी इतना नहीं था दिवोल्ट ओफ 1857 में भी हमने देखा कि हिंदू मुस्लिम यूनिटी थी और बेंगॉल का जब पार्टीशन हो रहा था तब भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी थी और ब्रिटिशिर्स के बाद ये हुआ था बेसिकली वरना मुस्लिमों ने कभी भी अपने आपको अलग नहीं देखा था हाँ देली सल्तनत के अंदर जो है थोड़ा रहा था डिस्क्रिमिनेशन लेकिन अकबर के टाइम तक आते आते चीज़े काफी सेटल होने लग गई थी और बहुत बड़े लेवल पे नहीं है राजा लोग अगर लड़ भी रहे थे तो कॉमन लोगों के मन में इतना भेदभाव नहीं है तो एक जो है टॉलरेंट नेचर था इनका आप देखेंगे कि जो अकबर है इनके administration में इन्होंने कई सारे हिंदूओं को जो है जगर दी थी और अकबर ने एक मंदिर भी बनवाया था वरिंदावन में और आप देखो जबकि बाकी Muslim rulers के बारे में हम यही सुनते कि इन्होंने मंदिर तुडवाया थे यह किया था वह किया था लेकिन अकबर ने actually मंदिर भी बनवाया था तो one by one all राजपूच स्टेट submitted to अकबर हर किसी ने अकबर से दोस्ती कर ली उसके सामने सर जुका लिया था धीरे धीरे और सब को लगने लग गया था कि अकबर से लड़ना जो है कोई समझदारी की बात नहीं है इस समय में जो पॉर्टगीज है वो इंडिया आ चुके थे और बहुत सारी चीजें होने लग गई थी ठीक है लेकिन जो रानाज थे ना मेवार के रानाज ऑफ मेवार वो अभी भी कंटिन्यू कर रहे थे अभी भी वो अकबर के सामने जो है सर नहीं जुका रहे थे जैसे कि मैंने स्टार्टिंग ओफ द वीडियो में महाराना प्रताब के बारे में में बात की थी तो महाराना प्रताब ने बोला कि हम लड़ने के लिए तयार हैं तो बैटल ओफ हल्दी घाटी हुई तो राना प्रताब सिंग या महाराना प्रताब सिंग आप कहे ये जो है ये लड़ते हैं लेकिन इनकी आमी इसमें हार जाती है और मुगल आमी को इस सामने आये थे एक दूसरे के साथ बैठे थे एक दूसरे के साथ उनका इंट्राक्शन भी हुआ था तो बहुत बार ये चीज जो है इस्टॉरिकल या अलग अलग चीजों में हमें देखने को मिलती थी खेर जो भी हो मुगलामे को लीट कर रहे थे इस टाइम में तो आप देख सकते हैं अकबर खुद जो है नहीं जा रहे हैं लैक अकबर जानते थे कि मैं खुद नहीं इन्वाल्व हो सकता हूं उनको नहीं था कि मैं राजपूतों के खिलाफ कुछ भी करूं कहीं से भी राजपूतों को भड़काना नहीं चाहते थे तो 1576 में यह सब कुछ हुआ इसके बाद जो मेवार को डिफीट मिली यह बहुत बड़ी डिफीट थी इसके बाद तो जो बचे कुछे कोई थोड़े बहुत जो उन लोगों ने भी समिट कर लिया क्योंकि सब ने समझ लिया कि जब मेवार जो है वो उसकी आमी जो हार सकती है तो फिर अब जो है अच्छा है कि अकबर की सुजरांटी को एकसेप्ट कर लो और अकबर की यह राजपूत पॉलिसी कमबाइंड है जिसमें कि रिलीजिस टॉ और पिल्ग्रिम टैक्स जो था जजिया का वो अबॉलिश कर दिया गया था कहा गया था कि कोई पिल्ग्रिम टैक्स नहीं लगेगा कोई जजिया नहीं लगेगा तो जजिया क्या होता है कि या तो तुम मुसलिम बन जाओ या तो टैक्स दो तो जो भी हिंदू होंगे या जो भी नॉन मुसलिम लोग होंगे जो की मुसलिम नहीं हैं जो इसलाम को कबूल नहीं कर रहे हैं तो उनको टैक्स देना बढ़ता था तो या तो उनको इसलाम कबूल करना पड़ेगा या तो टैक्स देना पड़ेगा तो इसको जजिया कहते थे और पिल्ग्रिम टैक्स जो ह उपर जो है प्रेशिडाइज नहीं करना है और अकबर की राजपूत पॉलिसी बढ़िया रही अकबर के लिए और राजपूतों के लिए भी कही ना कहीं क्योंकि इससे पीस रही ओवरॉल पीस मैनेजमेंट हो गया इंडिया में यूनिटी रही इंडिया के अंदर और अच्छा स्ट्रॉंग पोजीशन रही तो इस तरीके से यूनिटी के एक्चुली इंडिया को जरुवत भी थी एक स्टेबल पॉलिटी की जरुवत थी 1575 में इन्होंने इबादत खाना का कंस्ट्रॉक्शन करवाया था जिसे हम हाउस ओफ वर्शिप कहते हैं और ये इनकी नई कैपिटल पतेपुर सिक्री में हुआ था एक्चुली अकबर बहुत परिशान थे इनको कोई संतान नहीं हो रही थी जबकि इनकी कई सारी रानिया थी लेकिन इनको संतान नहीं हो रही थी तो आखिर इन्होंने जो है जहां गीर जो है इनके जो बेटे हैं उनका फिर्चानम होता है तो उसी खुशी में इन्होंने नई कैपिटल रखवाई थी और इनको जो है एक सूफी संथ का अशिरवाद मिला था ऐसा कहा जाता है तो अकबर ने जो है कई सारे लर्ण स्कॉलर्स को अलग अलग धर्म से जो जुड़े हुए रिलीजियस टीचर्स होते हैं धर्म गुरू होते हैं उनको बुलाया था और वो अबादत खाना में सबसे मिलते थे जैसे की हिंदुईज्म जैनिज्म क्रिश्यानिटी जोरो एस्ट्रोनिज्म हर प्रकार के धर्म के लोगों से इनका वारतलाब होता था और इसका नतीज़ा ये रहा कि इन्होंने मिला जुला करके एक नया धर्म बनाया था जिसे हम दीन इलाही कहते हैं तो मैं आपको दीन इलाही के बारे में भी बताऊंगी हाला कि अकबर को कभी भी religious matters को जो है polity में घुसाना पसंद नहीं था वो अपने religion को और polity को हमेशा अलग रखना चाहते थे उनको interference बिल्कुल भी पसंद नहीं था muslim olimah का जो muslim olimah बार-बार इंटर्फेयर करते हैं political matter में या अलग अलग प्रकार के matters में वो चीज जो है बिलकुल भी अगबर बसंद नहीं करते थे 1579 में इन्होंने जो है एक चीज शुरू की थी Inflability Decree इसका मतलब यह है कि जो Religious Powers है उसको लेकर के इन्होंने दिखाया कि देखो मैं सारे Religious Powers के बीच में जो है एक शांती चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि सभी लोग जो है रिस्पेक्टफुल नेचर से रहें टॉलरेंट रहें 1582 में इन्होंने जो है ये दीन इलाही का नया धर्म शुरू किया जिसके अंदर एक गॉड एक सिंगल भगवान को मनने की बात होती थी करने आपको इसमें मतलब इनका ये था कि जो अलग अलग धर्म हैं सब अल्टिमेटली एक ही बात कह रहे हैं तो जो बैस्ट है जो कॉमन चीज़ें उसको मिला करके इन्होंने ये नया धर्म बनाया था हाला कि उनका ये नया धर्म चला नहीं है फिजल आउट हो गया क्योंकि जैसे इनकी डेथ हो जाती है तो उसके बाद फिर कोई इसको अपनाता नहीं है और कोई इसको इतना आगे ले करके चलता नहीं है बहुत ही कम मतलब केवल 15 ही इसके फालोवर थे, खुद बीड़ बल थे, अकबर थे, कुछ इनके कोड़ के लोग थे जादा लोग उने इसको फालो किया नहीं अकबर ने कभी किसी को कमपल भी नहीं किya कि तुम इस धर्म को follow करो दीनेला ही है ये नया धर्म है इसका कोई उन्होंने promotion propagation कभी किया भी नहीं मतलब जैसे आप देखते हैं न कि जो अशोका थे अशोका दग्रेट उनको आप देखते हैं कि यो है वो बहुत promotion करते थे अपने धर्म का धम का बहुत प्रचार प्रसार करते थे लेकिन अशोका ने ऐसा कभी कुछ नहीं किया अकबर ने ऐसा कुछ नहीं किया सौरी अशोका तो काफी कर रहे थे अशोका के तो pillar addict में rock addict में सब जगा हमें देखने को मिलता है लेकिन अकबर को इतना इन सब चीज़ों में interest नहीं आ रहा था अकबर को आप देखो कि कईना कईना वो किसी भी चीज़ को pressurize करवा के करना पसंद नहीं करते थे अकबर का था कि किसी को मानना है तो मानू नहीं मानना नहीं मानू मतलब ये हर चीज़ में ऐसे थे चाहे कुछ भी हो ये जादा किसी के उपर pressure बनाना पसंद नहीं कर रहे थे अकबर ने कुछ experiment land revenue administration में भी किये थे और इसमें इनको help की थी राजा टोदर मलने ये इनके न revenue officer थे basically तो इनका जो land revenue system था अकबर का इसको जबती system या बंदो बस system के नाम से जाना जाता है इसमें जो revenue है वो fixed था on the average yield of land और इसमें जो basis था वो past 10 years के basis पे ये assessment किया गया था तो इसमें क्या था कि जो land है वो चार categories में divided था it was divided into four categories polish जो की हर साल cultivated होगा cultivated everywhere परोती once in two year जो की साल दो साल में एक बार cultivate किया जाएगा चार्चर once in three or four years बंजर जो की once in five or more years होगा तो जो payment होती थी revenue की वो generally cash में की जाती थी तो ऐसे करके इनोंने हरेके के जो है land को category में बांट दिया था जैसे कि शेर्षा सुरी ने अलग-अलग category में बांटा था ना वैसे इनोंने भी किया था तकी मतलब पता चले कि कि किस लैंड से कितना मतलब production आ रहा है जिस लैंड से जितनी जादा production है उस लैंड से हम उतना ही जादा टैक्स लेंगे ये मतलब अकबर का मानना था इस तरीके से ये चल रहे थे इनका एक मनसबदारी सिस्टम भी था ये मतलब मैं लास्ट एक मनसबदारी सिस्टम आपको पढ़ा देती हूँ और फिर बाकी जो जहांगीर से जो बाकी की स्टोरी है जो जहांगीर का काम रहा और उन्होंने जो जो चीजें कि वो मैं आपको next class में बताऊंगे ठीक है तो जहांगीर और और अरंग जेब और लेटर मुगल्स और वाँ की सब चीज़े हम लोग कल कवर कर लेंगे अभी हम लोग मनसबदारी का अभी का जो है ये इतना कवर कर लेते हैं तो अकबर जो है इन्हों मनसबदारी सिस्टम इंटर्यूज किया था अपने administration में और इसमें क्या हर एक officer को रांक दी जाती थी जैसे कि bureaucrates होते हैं वैसे उनको रांक मिलते हैं यहां पर भी इनको रांक मिलते हैं रांक मतलब मनसब तो सबसे जो कम रांक है वो थी 10 सबसे जो highest rank थी 5000 ठीके nobles के लिए यह rank हुआ करती थी और जो royal blood के princes होते थे न यानि कि जो कि मतलब तालुकात होता था जिनका राजघराने से तो राजघराने वाले जो प्रिंस होते थे राजकुमार होते थे उनको हमेशा उंची रांक दी जाती थी तो मतलब जाहिर सी बात है थोड़ा नेपोटेज्म तो होता ही था इन सब चीजों में तो यहां पे भी है थोड़ा सा और आप यह देखेंगे कि जो ranks है वो दो तरीके की होती थी एकोती थी जात और एकोती थी सवर जात क्या है अच्छुली वो एक personal status है कि किसी इंसान के कितनी उपर की जात है मतलब कितना घोड़े मेंटेन करने कितने घोड़ सवार उसको रखने होंगे तो जो है हर एक मतलब बंदे को कम से कम minimum दो घोड़े तो रखने ही होते थे आला कि यह जो घोड़े हैं जो मेंटेन करने हैं वो दो होर्से होंगे और यह मंसब की rank हरिट्टरी नहीं होती थी इसमें कोई ऐ disappointments होते थे promotions होते थे dismissal होते थे वो directly after our to you know Akbar थे बाद्शाथ थे वो यह D It करेंगे कि भई उनको क्या promotion करना रहान किसको भगा किसको क्या देना थो ये कोई given that this was known as his money that this was known as Man प्रिंस सलीम या तेन सलीम और आनारकली वाले सलीम नहीं वह और नहीं थी सुर्थ वह स्ट एक hist कहानी नहीं रहें लेकिन सलीम जो है इनका असली नाम था इन्होंने टाइटल लिया था जहांगीर का तो सलीम सक्सीड़ेट इन्होंने जहांगीर का मतलब क्या होता है तो भई नाम बड़े और दर्शन छोटे मतलब कुछ खास इन्होंने नहीं किया मतलब जो है ऐसा कुछ नहीं है कि सचमुच में इन्होंने पूरे जहान को जीता या ऐस सच ऐसा कुछ हुआ था नो 1605 में जो है ये जो है रूल करना शुरू करते हैं 1605 से 1627 के बीच में इनका रूल रहा तो नूर जहां जो है 1611 में आप देखेंगे कि नूर जहां इन सब चीजों में बड़ी डॉमिनेटिंग है नूर जहां जो जहांगीर की वाइफ हैं उनको आप महरू निसा भी कह सकते जहांगीर ने जो है महरू निसा से शादी की थी 1611 में और उसके बाद से जो ये इनकी वाइफ थी महरू निसा वो काफी जादा डॉमिनेटिंग है कोर्ट में कब कहां क्या होना चाहिए कैसे होना चाहिए वो सारी चीज़े डिसाइड करती थी महरू निसा तो महरू निसा को ही नूर जहां के नाम से जाना जाता है यानि की light of world तो इनके जो पिता थे नूर जहां के पिता थे उनका नाम था इतमादु दौला इतमादु दौला इनके पिता थे और ये बड़े respectable person थे इनके पिता कौन थे इनके पिता जो है इस मुगल के टाइम पे जहांगीर के समय में ये चीफ दिवान थे यानि कि रेवेन्यू आफिसर थे ठीक है रेवेन्यू आफिसर थे ये इनको चीफ दिवान की पोस्ट जो है दी गई थी और नूर जहां बहुत ही डॉमिनेटिंग थी इन्होंने मतलब सारी चीजों को समारा हुआ था रॉयल हाउसोल्ड में क्या होगा कैसे होगा इन्होंने एक नया फैशन भी स्टार्ट किया था जो कि पर्शियन ट्रेडिशन के उपर बेस्ट है इनको पर्शियन आर्ट पर्शियन कोस्ट्यूम पर्शियन डान्स बहुत पसंद था तो ये पर्शियन ट्रेडिशन के उप काफी पसंद करती थी इन्होंने Persian आर्ट और कल्चयर को कोर्ट में काफी एंकरेज किया हुआ था और Constantly ये जहांगीर के साथ हर जगा जाती थी और चाहे जहांगीर जो किसी बी जगह जाएं कहीं भी जाहें हमेशा उनके साथ नूर जहां प्रेजन्ट रहती थी और इवेन जब जहांगीर हंटिंग के लिए जाते थे यानि कि जब शिकार पर वो जाते थे तो वहां पर भी नूर जहां इनके साथ जाती थी आफ्टर जहां की इस दिर, जहांगिर की मृत्यों के बाद तो सब को लग रहा था कि कहीं नूर जहां ही रूलर ना बन जाये और शायद जो है चीजें अलग तरीके से होंगी लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि 1627 में जैसे ही जहांगिर की मृत्यों हुई तो शाह जहां जो है आगरा पहुंचे शाह जहां इनके बेटे थे वो आए और उने बोला कि अब मैं अगला रूलर बनूंगा इसके लिए शाह जहां को नोबल्स ने भी सपोर्ट किया था नोबल्स एंड डी आमी तो ये नोबल्स कौन है आपको याद होगा लास्ट जो है हम सब जब बाते कर रहे थे तो हमने चालीसा की बाते की थी जो चालीसा थे चालीस जो सोलजर्स थे तरकिस सोलजर्स मिलिटरी कमांडर्स का ग्रूप बनाया गया था इस तुतमिश के समय में ये चीज़े शुरू हुई थी और धीरे धीरे ये आगे डेवलाप होने लग गया था तो ये जो नोबल्स होते हैं ये लोग वो होते हैं जो आप समझ लो काउंसिल आफ मिनिस्टर की तरह है जो की राजा के लिए बड़े important होते हैं उनके जो है बिल्कुल उनके साथ रहते हैं उनके तलबदार होते हैं तो ये जो नोबल्स हैं आमी हैं अगर वो support करती है किसी एक बंदे को तो जाहिर सी बात है कि वो बंदा ruler बन जाता है तो नूर जहां जो है इनको कहा गया कि भई आप पेंशन लीजी और पेंशन लेकर के शांती से रिटायर हो जाएए और उसके बाद नूर जहां रिटायर लाइफ जीने लग गई और उसके बाद 18 साल बाद इनकी भी फिर मिलतिय हो जाती है तो ये थी नूर जहां की स्टोरी अब यहां पे एक चीज बताना जाओंगे आपको नूर जहां के जो पिता थे न ये इत्मादु दौला इनका न टॉम बनवाया गया था ठीके इनका न टॉम बनवाया गया था जो कि पूरा का पूरा वाइट माबल का था ये पहला architecture था जो white marble का बना था काफी अच्छा architecture था उसी से inspire होकर के आगे जो है आप देखेंगे ताज महल जैसे और भी architecture बनवाए जाएंगे तो आप देखेंगे कि जो शाह जहां ने ताज महल बनवाया वो पूरा white marble का जो ताज महल है एक्चुली में इससे पहले white marble के use से ऐसा ही एक बिलकुल जाली वर्क वाला एक बड़िया सा architecture बन जुगा था जो की tomb of इतमादुद दौला है ठीके that is also very important अच्छा चले अब शाह जहां के बारे में बात करेंगे 1627 से 1658 के बीच में शाह जहां का rule रहा इनकी जो decan policy है वो बड़ी successful रही मतलब ये south में गए और south में जा करके इन्होंने जो decan सुल्तान थे उन सब के साथ संधी sign की उन सब के साथ treaty sign की इन्होंने जो है एहमद नगर की सुल्तान को भी हरा दिया इन्होंने बीजापुर औ गोल कोंडा की सुल्तानों को भी हरा दिया और उनके साथ इन्होंने जो है treaty यानि की संधी sign की शाह जहांने ये जो पूरा area है decan provinces का जिसमें आपका खान देश, बिरार, तेलंगना, दौलताबाद ये सब आ जाता है इसको इन्होंने मुगल की province के अंदर मिला लिया और यह इसे की मानलो की this is the map of India अगर यह आपका इंडिया का मैप है तो south में कौन बैठे हुए औरंग जे इनके चार बेटे थे शाह जहां के और चारों बेटे चारों बेटे को आप देखोगे चारों दिशाओं में ठीक है तो शाह जहां जो है ये बाद में क्या हुआ इनकी ना तब्यत खराब रहने लगी ये बुड़े हो गए थे तो अब इनके चारों बेटे लड़ने लग गए पहला बेटा था दारा शिकौन जो की crown prince था युवराज था तो यहां पे north में थे दारा शिकौन ठीक है तो दारा शिकौन नॉर्थ में थे शूजा जो है वो governor of Bengal ते ठ मुराद बख्ष तो आप देख सकते हैं मुराद बख्ष हो गए आपके west में शूजा हो गए east में दारा शिकौन नॉर्थ में और अरंग जेब south में ठीक है चारों बेटों बेटों को चारों दिशाओं में शामिल कर दिया गया है वो अपना-पना समाल में और 1657 के nth में आ समाल दिया गया औरंग जेब ने बोला कि भई आप जो है अराम से घर में रहिए आपको अब साशन में कोई हस्तक शेप नहीं करना है मैं साशन समालूंगा और जेब ने अपने भाईयों को हरा करके मुगल गदी को हासल किया और अगले मुगल रूलर के रूप में अपने मुगल किंग सबसे ज़्यादा एकस्पैंशन किया है आप देख सकते हैं यह मैप ओफ इंडिया पूरा का पूरा यह पार्ट ओरंग जेब का इंपायर है अम्पायर इतना बड़ा है लेकिन ओरंग जेब को हम ग्रेट नहीं बोलते हैं, जैसे कि अशोका ग्रेट बोलते हैं, अकबर को ग्रेट बोलते हैं, ठीक है कृष्ण देवरया को ग्रेट बोलते हैं, समुद्र गुपता को ग्रेट बोलते हैं, औरंग जेब को ग्रेट क्यों नहीं बोलते हैं, क्योंकि आप देखो तो जब सबसे जो बड़ा empire है, सबसे जो बड़ा expansion किया हुआ है वो औरंग्जीब ने किया है इतना बड़ा expansion किसी ने नहीं किया था मतलब ये मौरियाज के अंदर था, चंद्रगुप्त मौरिया था ग्रेट ने किया था बड़ औरंग्जीब को great नहीं बोलते है, वाई, क्या reason है कुछ तो बात होगी भाई, क्या बात है बताईए क्या लगता है आपको, क्या reason हो सकता है इसका, is there any reason for this ओके मैं देख सकती हूँ, आपके comments और कुछ-कुछ doubts भी मुझे देख रहे है चिंता ना करें गाई, आपके जो भी questions है, उस पे भी मैं आऊंगी और जिनके भी side से buffering हो रही है न, वो लोग एक बार refresh कीजे क्योंकि मेरे side से तो बिल्कुल जो है बड़िया चल रहा है देखिए काजल बोल रहे है कि मैं आपने विपिन चंद्रा और स्पेक्ट्रम के लिए भी बोला था देखो विपिन चंद्रा के लिए तो मैंने गभी नहीं बोला था ये तो गलत बात है, मतलब गलत जूटा इल्जाम लगा रहे हो आप स्वेक्ट्रम के लिए बोला था स्वेक्ट्रम होगा next week स्वेक्ट्रम शुरू हो रहा है स्वेक्ट्रम के लिए मैंने बोला था और स्वेक्ट्रम बिल्कुल मैं continue करूंगी YouTube वाला जो हमने start किया है स्वेक्ट्रम शुरू करने का कोई मतलब नहीं है ठीक है ओके और मैं बिल्कुल बढ़िया हूं गाइस thank you so much for asking तो बताईए भई क्या लगता है और अग्रेट क्यूं नहीं है मतलब आप मुद्दे की बात करो ना थैंक यू सो मच की जेन ओके सो क्या लगता है भई I'm not getting the right answer अभी तक कुछ मुझे सही answer नहीं मिला है कुछ तो reason होगा अच्छा बताओ आप एक great ruler कौन होता है कौन से राजा को great बोलता है अगर हम किसी को बोल रहें कि भई ये जो ruler है ये एक great ruler है तो एक great ruler बनने के लिए क्या चाहिए इतना बड़ा expansion कर लिया इतना बड़ा great बताओ बताओ Halloween आने वाला है पताओ औरंग जेप का घोस्ट आएगा फिर बताओ वही क्यों great नहीं है सही answer दो because of his harsh and inhuman behavior okay harsh religious policies बोल सकते हैं ठीक है और he killed many innocent people okay अच्छा कोई ruler great कैसे बनता है देखिए कोई ruler को हम great तब बोलते हैं जब वो ruler एक overall development करे ना कि सिर्फ वो ये सोचे कि मैं कैसे जादा से जादा expansion करूं पर वो ये सोचे कि मैं जादा से जादा विकास कैसे करूं चाहे वो social development हो economical development हो art and culture का development हो political development हो administrative convenience हो infrastructure का development हो trade and commerce का development हो हर प्रकार का development जो करने की सोचता है woman development, woman empowerment, education ये सब चीज़ें एक अच्छा ruler ये सब चीज़ों में ध्यान देता है वो art and culture में भी उतना ही ध्यान देगा वो economy में, polity में, society के development के लिए भी ध्यान देगा सबसे बड़ी बात वो ruler tolerant होगा कोई भी ruler जो great ruler है वो सब tolerant है ठीक है वो सारे जो rulers है वो tolerant होंगे अब जो है औरंग जेब ने इतना बड़ा सिहासन तो बना लिया ये आप देख सकते हो सचल वास्ट इंपायर बटी ये वही वाली बात हो गई कि एकदम luxury वाली कार खरीद लिये हमने और उसमें petrol डलाने के पैसे भी नहीं है औरंग जेब की हालत ऐसी थी इतनी बड़े इंपायर को कर लिया भई हाथी पालने वाली बात है आप जब उसको maintaining नहीं कर पा रहे आपने इंपायर तो बना लिया पर वो अंदर से तूटा हुआ है कोई unity नहीं है कोई integrity नहीं है सारे मनसफदार अपने आपको independent घोशित कर चुके हैं राजकोश खाली हो चुका है तो इतने बड़े इंपायर का क्या करेंगे उसका कोई फायदा नहीं है राइट ओके ओवराल development हो जनता की problem को समझे उनके लिए rules and regulations बनाएं येस बिलकुल सही बिलकुल सही you are right तो ये सारी चीज़े बहुत important है तो भाई जिन जिन लोगों ने वीडियो को like नहीं किया है वो सभी जो लोग great है इस वीडियो को like करें तो ओरंजेव जो है वो one of the ablest of the mughal kings है बहुत ही बढ़िया है बहुत ही able है लेकिन great नहीं है able किस चीज़ में है expansion करने में able है इन्होंने title लिया था आलमगीर आलमगीर का मतलब world conqueror जो दुनिया को जीतता है इनके जो military campaign हुए थे first 10 years में शुरू के जो 10 साल में इनके military campaigns हुए थे वो बहुत ही successful रहे चीज़िक है वर a great success इन्होंने कई सारे छोटे छोटे जो minor revolts हैं उनको भी suppress कर दिया उनको भी दबा दिया पर इनको काफी सारी difficulties भी face हो रही थी क्यों difficulties face हुई क्योंकि इन्होंने revolts को suppress किया था उसको सुलजाया नहीं भाई अगर कोई revolt कर रहा है तो क्यों कर रहा है कोई problem है तो वो problem क्या है उस problem का solution निकालना चाहिए उस problem को समझने की कोशिश करनी चाहिए उसको ignore नहीं करना चाहिए तो जो जात थे सतनामी थे सिख थे हर कोई औरंगजेब की खिलाफ revolt कर रहा था ये सारे जो revolt थे वो इसलिए हो रहे थे क्योंकि औरंगजेब की जो religious policies थी वो बहुत जादा harsh religious policies थी लोग उनसे परिशान थे सबसे बड़ी बात ये जो decan kingdom है ठीक है decan kingdom में इन्होंने पूरा destruction कर दिया था south में जा करके और ये इनका political blunder था क्योंकि ये जो decan kingdom था ना इनी के अंदर जो marathas थे वो काम किया करते थे अब decan kingdom खतम हो गया तो marathas के पास अब कोई काम नहीं है तो marathas अपने आप में independent power के रूप में grow हो जाएंगे और जो एक barrier था ना between the mughals और marathas वो barrier अब खतम हो गया अब ये दोनों directly एक दूसरे क आमने सामने आ जाएंगे और directly अब लड़ाई शुरू हो जाएगी जो decan campaign था उसमें इतना खर्चा हुआ इतना जादा खर्चा हुआ औरंग जेब का जो राजकोश है वो खाली हो गया राजकोश खाली हो चुका है और जो इनके religious policy है वो ऐसी है बिल्कुल orthodox औरंग जेब अपनी personal life में एक orthodox muslim थे इनका ये सपना था कि ये भारत को ये एक Islamic state में convert कर दे 1679 में इन्हों ने जजिया और pilgrim tax को re-impose कर दिया अकबर ने ये taxes हटा दिये थे क्या होता है जजिया tax what is जजिया जजिया is जो tax non-muslim rulers को देना पड़ेगा sorry non-muslim लोगों को चाहे कोई भी वन्दा हो अगर तुम या तो Islam को कबूल करो या नहीं तो tax दो Islam को नहीं कबूल करो के तो tax देना पड़ेगा तो non-muslim जो लोग हैं उनको ये tax देना पड़ता था और pilgrim tax जो है दाशनिक थलों पर लगाया गया था तो जो भी religious centers हुआ करते थे वहाँ पर ये tax लगाया गया तो ये इसलिए क्योंकि Aurangzeb के अंदर सबसे बड़ी problem थी कि वो tolerant नहीं है he was not tolerant और ऐसा नहीं कि हिंदूओं के लिए बुद्दिज्म के लिए जैनिज्म के लिए या किसी और के लिए tolerant नहीं है ये muslimों के लिए भी tolerant नहीं है जो दूसरे muslim sect हैं उनके तरफ भी tolerant नहीं है जो मुहर्म का celebration है वो रुकवा दिया था Aurangzeb ने और Aurangzeb ने डिकन सुल्तानों के खिलाफ जो invasion किया था वो उसका एक reason ये भी था क्योंकि जो डिकन सुल्तनत्स थे वो शिया थे शिया मुस्लिम तो शिया और सुन्नी इनके लड़ाईयां तो होती ही जाती हैं तो Aurangzeb शिया मुस्लिमों से नफरत करदा था वो सिक्खों के भी अगींस था उन्होंने नौवे सिक्ख गुरू तेज बहादूर को भी मरवाया था और इसी के वज़े से सिक्ख जो है वो एक वारिंग कॉमूनिटी में तबदील हो गए थे बहुत जादा सिक्खों ने डिवोल्ट किया था इनके अंतरकत खालसा का डेवलप्मेंट फिर तेज हो जाएगा अब देखेंगे बाद में जो औरंग जिव की रिलीजिस पॉलिसीज हैं उनके वज़े से राजपूत्स, मराथा, सिक्ख हर कोई इनका दुश्मन बन चुका है अकबर ने सबसे क्या की थी? दोस्ती की थी अकबर ने क्या किया था? हर किसी के साथ दोस्ती करने की कोशिश की थी कि भई हमें सब के साथ मिला करके चलना है और औरंग जिव ने बिल्कुल उसका उल्टा किया दुश्मनी ही दुश्मनी और इसी वज़े से मुगल इंपायर के कई सारे दुश्मन हो गए? कि आगे जाकर भी कोई मुगलों से दोस्ती नहीं करना चाहेगा हर जग़ रेविलियन हो रहे हैं हर जग़ जाट्स जो है मतुरा के वो भी रेविलियन कर रहे हैं मेवार के सतनामी भी रेविलियन कर रहे हैं इसलिए औरंग जेब को मुगल इंपायर के डिकलाइन के लिए responsible माना जाता है बत आप मुझे बताईए कि क्या सिर्फ औरंग जेब की policy ही है जो मुगल इंपायर के decline के लिए sufficient थी या और भी कोई reasons हो सकते हैं मतलब ठीक है ये एक reason हो सकता है कि औरंग जेब की policy बहुत खराब थी बट क्या ये ही अकेला कारण था क्या सिर्फ औरंग जेब की policy के वज़े से ही ऐसा था क्या आगे के rulers में कोई कमी नहीं थी अगर हम देखे तो जो आगे के rulers आए वो भी तो कम नहीं है वो भी weak successors है अगर वो चाहते तो वो चीजों को सम्हाल सकते दे अगर हम याद करें तो पिछली class में हमने क्या cover किया था याद कीजे जो अपनी last class रही थी उसमें मैंने आपको बताया था हुमायूं के बारे में हुमायूं एक ऐसा बंदा जो 15 साल के लिए exile हो गया लेकिन 15 साल बात भी वापस लोटा और एकदम zero से start किया दुबारा re-establish किया चीजों को तो जो आगे के successors आए वो उन गलतियों को उन problems को खतम करके एक नई शुरुवात कर सकते थे पर अगर वो capable होते तब न capable होना भी तो जरूरी है capable भी तो होना चाहिए बंदा तो मैं देख सकती हूँ comments में की काजल ने बोला है की spectrum के बारे में spectrum कराईए आपकी classes बहुत ही अच्छी होटी है and history समझने में कोई problem नहीं आती है thank you so much काजल for your beautiful comment बिल्कुल ठीक है मैं जरूर spectrum भी ले रही हूँ next week आपको spectrum ncrta सबका course दुबारा मिलेगा बिल्कुल सही की jane you are right तो ये जो है weak successor ये बिल्कुल सही answer दिया की jane आपने weak successors जो हैं वो हैं और इन्होंने army को भी demoralize कर दिया देखो army बहुत important होती है अगर आपकी army आपका साथ नहीं देगी तो कोई मतलब नहीं बनता तो इनकी मुगल army जो है वो बहुत जादा weak हो चुकी है empire इतना जादा vast है कि आप इसको कहेंगे कि इसको सम्हालना मुश्किल हो गया है देखो कोई भी चीज ऐसी होनी चीए कि जिसको आप maintain कर सको सम्हाल सको जो चीज आप maintain नहीं कर सकते जो आप सम्हाल नहीं सकते उसको खरीदने का क्या फायदा तो जितनी मतलब capacity हो उतना ही काम करना चीए बन देगो financial difficulties होने लग गई क्योंकि ये लोग revenue का ठीक से collection नहीं कर रहें continuous war हो रहें और जो sea power है वो इन्होंने neglect कर दिये नेवी के नाम पर इनके पास कुछ था क्या नेवी के नाम पर मुगलों के पास क्या था कुछ भी नहीं इससे बढ़िया तो पाउथ के चोलाज चेराज और पंडियाज थे at least उनके पास एक port ताउन तो होता था port भी होते थे उनके पास इनके पास क्या है नेवी के नाम पर इनके पास कुछ भी नहीं है भाई European ships आ रहे हैं Portuguese आ रहे हैं French आ रहे हैं इनको कोई मतलब ही नहीं कि हम भी जहाज बना ले इन्होंने कभी कोई नेवी नहीं बनाए जो मुगल्स हैं इन्होंने कभी सोचा ही नहीं कि देखो भाई European आ रहे हैं सेटल हो रहे हैं इनके साथ कुछ किया जाए और लेटर मुगल्स तो और भी गए गुजरे औरंग्जेब के बाद जो रूलर्स आए हैं उनको हम लेटर मुगल्स कहते हैं और अफगान से यहां पे नादिर शाह और एहमर शाह अबदाली आये थे जो कि और ज़दा वीक कर देंगे मुगल स्टेट को नादिर शाह और एहमर शाह अबदाली ने जो भारत में रेट डाली इसकी वज़े से बहुत बार भारत को इन लोगों ने लूटा और कोई मुगलों के अंदर इतनी शम्ता नहीं थी कि वो डाकूओं को रोप पाए इस चक्कर में मुगल इंपायर का डाउन पॉल हो गया तो कॉम्बिनेशन है गाई इस कॉम्बिनेशन है याँ पे औरंग जेव अकेले ही रिस्पॉनसिबल नहीं है हाँ वो रिस्पॉनसिबल है लार्जली पार्शली हम कह सकते हैं बट पॉलिटिकल, सोशल, एकोनॉमिकल हर फैक्टर्स रिस्पॉनसिबल हैं मुगलों के डाउन पॉल के लिए इसके बाद आप देखेंगे कि इंडिया अंडर दा मुगल कैसा कर रहा था पांचाल बोल रहे मैं विदाउट इंपॉमिंग आप लाइब आ गये अच्छा ठीक है अगली बार से मैं पर्मीशन ले लूँगी मुझे माफ करें ठीक है पांचाल जी ऐसा है कि मैं 6 पीम तो लाइब आई रही हूं मतलब छे बजे लाइब तो आई रही हूं डेली लगबग छे बजे तो मैं लाइब आई जाती हूं छे सबा छे तक तो आ जाती हूं मतलब पता है मुझे खुड़ा बहुत में लेट हो जाती हूं पर छे पांच तक तो आई जाती हूं लाइब मैं रोज लाइव आती हूँ लेकिन आज हमारे स्कोर्स का अखरी दिन है ठीक है इस वीडियो को लाइक जरूर करेंगा ही जो लोग अभी हमारे साथ जॉइन होए ठीक है तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इंडिया अंडर दा मुगल्स इसको समझेंगे अब हम एकनॉमिक और सोशल लाइफ की अगर हम बात करें तो जो ये मुगल पीरिड है इसमें बहुत अच्छे सोशल और एकनॉमिक डेवलप्मेंट्स हुए इनीशेली काफी अच्छे हुए लेकिन लेटर मुगल्स के टाइम में चीज़े खराब हो जाएंगे तो ध्यान दीजे अभी हम लेटर मुगल्स की बात नहीं कर रहे है अभी हम औरंग जेव से पहले की कहाने डिसकस कर रहे है तो जो मुगल नोबल्स से उनको काफी जादा हाई सैलरी मिलती थी और उनके खर्चे भी बहुत हाई होते थे हर एक नोबल्स के पास कई सारे नौकर चाकर होड़े हाथी हुआ करते थे जो नोबल्स से वो बहुती लगजीरियस लाइफस्टाइल को फॉलो करते थे रूरल मासेस के अगर हम बात करें तो गाओं के लोगों की आम जंता की हालत कोई बहुत जादा अच्छी नहीं है लेकिन उसमें डिस्क्रिमिनेशन बहुत है कुछ लोग तो बहुत अमीर हैं तो जो अमीर हैं वो तो सिल्क और कॉटन के कपड़े पहनते थे पर जो गरीब हैं उनके पास बहुत कम होता था खाने पीने के लिए पहनने के लिए और insufficient clothing जो है उसमें उनको रहना पड़ता था इवें सर्दियों के मौसम में भी गरीबों के पास proper कपड़े नहीं हुआ करते थे तो बहुत कम कपड़ों में ही इनको रहना पड़ता था तो जो लोग मतलब की मुगल राजाओं के साथ associated हैं जो की मुगल नवाबों के साथ associated हैं उनको तो काफी पायदा हुआ लेकिन जो भई बंदा सरकार के साथ associated नहीं है वो सही नहीं है मतलब सरकारी नौकरी का चलन यहां से ही है एकी नहीं सरकारी नौकरी मिल जाया तो बंदे की लाइफ बन जाएगी ऐसा जो हम वोलते हैं यह जो बाते होती हैं हमारे इंडियन सुसाइटी में वो शायद यहां से शुरू हूई होगी क्योंकि लोग यहां पे देख रहे हैं भई सदियों से चली आ रही है भई यह परंपरा कि भई जो बंदा सरकारी काम में है जो भई राजा के साथ बाश्या के साथ काम कर रहे है उसके पास तो पैसा है वो तो वेल्डी है नौकर चौकर सब कुछ है उसके पास और जो नहीं कर रहा है उसके पास खाने पीने के लिए बेसिक जो नीट्स होती है वो भी पूरी नहीं हो रही है एगरिकल्चर की अगर हम बात करें तो विराइटी ओफ क्रॉप्स इस टाइम में हमें देखने को मिलते हैं तो लाज़ विराइटी ओफ जैसे की वीट, राइस, ग्राम, बाडले, पल्सेज ये सब कल्टिवेट किए जाते थे परमर्शियल क्रॉप्स जैसे की कॉटन, इंडिगो, शुगर केन, ओयल सीट ये भी कल्टिवेट किये जाते थे अगर हम agricultural technique की बात करें तो कोई भी नए प्रकार की agricultural technique को introduce नहीं किया गया था और अगर आप ध्यान दें तो ये लोगों को technique को introduce करना तो छोड़ो ये भारत को बिलकुल आप देखिए कि कट्या हुआ है भारत दुनिया भर में internationally क्या हो रहा है इंडस्ट्रिल revolution हो रहा है economy का कोई अंदाज़ा ही नहीं है हाँ crops उगाये जा रहे हैं ये सब जो crops है cotton, indigo, sugar के इन्वाइन से उगाये जा रहे हैं सही बात है पर क्या हम इसको एक बड़े scale पर उगा करके बड़े level पर business कर पा रहे थे क्या हम इसको ले करके manufacturing कर पा रहे थे क्या हमारी manufacturing जो है वो एक बड़े level of industry को grow कर पाएगी ये एक सोचने वाली बात है हम self sufficient थे हमारे पास सब कुछ था पर हम लोग confined थे हम अपने एक comfort zone में थे हम आगे कोई बड़ा revolution नहीं कर रहे है industrial revolution नहीं कर रहे है हम लोगों की अंदर यही सबसे बड़ी problem थी तो new agricultural techniques जो है इसको introduce किया गया था spirit में लेकिन नहीं किया गया है देखिए थोड़ा बहुत कोशिशे हुई है जैसे कि अगर मैं याद बताऊं आपको तो last class में हम लोगों ने बात किती मोहमद बिन तुगलक की और तुगलक के लावा फिरोश्या तुगलक जो थे उन्होंने भी irrigation में चीज़े की थी उन्होंने तक भी लोन भी शुरू किया था तो कुछ-कुछ चीज़ें हुई है पर वो sufficient नहीं है basically बहुत बड़े level पर कोई technique नहीं आई है और इंडिया जो है self sufficient है कई सारे food items को वो export भी करता था जैसे की rice, sugar, neighboring countries में वो भेशता था अच्छा इस टाइम में जो trade है overall अच्छा है हमारा मतलब जो balance of trade है वो positive है positive balance of trade तब होता है जब आपका import बहुत कम हो और export बहुत जादा हो आपका export जादा होना चाहिए तो जो Indian trading classes है वो काफी बड़ी थी इस time में और इनका जो number है throughout the country spread it था बहुत ही well organized थे काफी जादा ये लोग professional थे ठीक है तो इसमें जो set थे, set का मतलब आप सुनते हो न, set है set का मतलब क्या होता है ये word तो सुना ही होगा आपने चीक है तो set मतलब जैसे मैं को याद आ रहे है वो जो बच्पन में हम poem कहते थे मोटू set, पलंक पर लेट, काड़ी आई, काड़ी का number 88 करके तो set मतलब ये all understand की set मतलब बहुत बड़ा businessman है जो भी मतलब काफी उसका tummy-wummy निकला हुआ है राइट बहुरा traders, बहुरा भी बहुत बड़े जो है ये लोग businessman हुआ करते थे और ये किस चीज में specialised थे, इनका trade इसलिए अच्छा जलता था क्योंकि ये बहुत long distances travel करते थे बहुत जादा दूर दूर तक ये लोग trade करते थे, लेकिन जो local traders होते थे, उनको हम लोग बनिक कहते थे ठीके, यानि कि बनिक या बनिया ठीके, ये word भी आप सुनोगे बनिया और एक classly traders की जिसको बन जारा कहते थे ये लोग जो है बल्क में goods ले जाके दूर दूर तक बेशते थे Bengal से चीनी का export होता था, चावल का export होता था, ठीके, और एक बहुत ही पतला सा cotton का कपड़ा होता है, बहुत ही पतला, बहुत ही soft सा एक cotton का कपड़ा आता है, जिसे हम कहते हैं muslin बहुत ही delicate होता है यह बहुत ही पतला सा होता है इसे muslin कहते हैं यह muslin का कपड़ा भी export करते थे silk भी हम लोग export करते थे यानि की हम भेजते थे जो हमारा south में Coromandel coast है वो textile production का center था उस time में और गुजरात foreign goods के लिए entry point बन चुगा था बहुत ही अच्छे quality की जो textiles और silk है वो नहीं से north India से होते हुए फिर जाती थी हम लोग indigo भी उगाते थे हम लोग food grains भी उगाते थे और उसको हम लोग export करते थे from north India गुजरात के थूर export होता था और बहुत सारे इसमें जो है centers जो थे luxury के वो उसका distribution था कश्मीर के जो product हैं जैसे की कश्मीरी shawl कश्मीरी carpets यह बहुत famous थे जो major import होता था इंडिया के अंदर वो क्या क्या था हम क्या मंगवाते थे हम कुछ metals होते थे तिन होता था तिन की कमी इंडिया में हमेशा से रही है guys हडपा के समय से हम लोगों को टिन export इंपोर्ट करना पड़ा एक्सपोर्ट नहीं इंपोर्ट इंपोर्ट मतलब कि हम मंगवा रहे हैं तिन जो है न तिन हो गया घोड़े हो गए ठीक है और wine ये तीन चीज़े हम लोग हमेशा मंगवाया करते थे तो टिन, copper, warhorses, luxury item जैसे की ivory, हाथी दांथ ये सब और जो balance of trade है उसको maintain किया जाता था by the import of gold and silver gold और silver के import के जरिये जो balance of trade है उसको maintain किया जाता था so the balance of trade was maintained by import of gold and silver ठीक है तो ये सारी चीज़े थी इसके अलावा आप देखेंगे कि अगले आएंगे हमारे marathas तो जो हमारे marathas हैं इनका rise आप देखेंगे और इसके लिए बहुत सारे factors हैं जिन्होंने marathas के rise को contribute किया in 16th and 17th century जो physical environment था marathas country का वो इतने अच्छे से क्यों shape up हुआ क्योंकि geographically जंगलों के इर्द गिर्द ये मौजूर थे पहाडों से इनका इलाका घिरा हुआ है और बहुत घने जंगल हैं इसलिए इनको जंगलों के अंदर gorilla tactics को use करके warfare करना आता था बहुत ये brave soldiers हुआ करते थे पहले तो ये लोग जो हैं बहामाने kingdom के अंदर डेकन सुल्तानों के अंदर काम किया करते थे और बहुत ही brave soldiers थे ये लोग इनको gorilla tactics आती थी यानि कि जैसे एकदम पीछे से war कर देना ठीके छुप करके दुश्मन के उपर ग्रुप से war करना और ये लडाई के लिए हर चीज करते थे कहते न साम, दान, दन, भेद, हर चीज मतलब ये जीतने के लिए कुछ भी कर सकते थे इन्होंने कई सारे किले बनाये थे पहाडी लाकों में भक्ती मूव्मेंट के spread में भी इनका बहुत बड़ा रोल रहा माराश्ट्र के अंदर और इसके अंदर कुछ spiritual leaders थे जिनको बहुत patronage मिला है तुकाराम, रामदास, वमन पंडित, एक नाथ ये सब लोग और इसको शिवाजी ने political unity के रूप में आगे बढ़ाया शिवाजी बहुत important है माराथास जो है इनकी position administratively, militarily काफी अच्छी थी और जो डिकन सुल्तान थे बीजापूर के और एहमदा नगर के एहमद नगर तो बीजापूर और एहमद नगर के जो सुल्तान हुआ करते थे उनके अंतरगत माराथास काम किया करते थे और माराथास जो है वो बहुत अच्छे commander हुआ करते थे आप देखेंगे कि इसके अंदर जो है number of influential माराथा families होती थी जैसे कि mores ठीक है mores and nimble कर mores and nimble कर लेकिन reality में ये जो powerful माराथा का kingdom स्टाबलिश किया था वो किया था शाहजी भोसले ने और उनके बेटे शिवाजी ने शाहजी भोसले और शिवाजी जो है ये हमारे लिए बहुत बहुत important है हाला कि आज मैं आपके साथ जादा माराथास की history नहीं discuss कर पाऊंगी लेकिन माराथा anglo-maratha war and all ये सब भी हम लोग आगे spectrum वाले series में करेंगे कबर तो चिंता ना करें ये सब भी कबर होगा लेकिन माराथास का decline क्यों हुआ तो देखिए मुगले पायर के बाद तो majorly माराथा ही थे जो एमोर्ज हुए थे और इन्होंने British power को बहुत बड़ी टक कर दी थी लेकिन इनका downfall इसलिए हुआ क्योंकि ये आपस में ही लड़ते थे जो first एंगलो माराथा war हुई थी वो तो इनके अंदर ही इनके अपने ही बंदे के वज़े से हुई थी रगुनात राओ के वज़े से हुई थी और एंगलो माराथा war में आप देखोगे कि इनके अंदर ये अंदर unity नहीं है इनके family में जो मराठा चीफ थे जैसे की होलकर, स्किन दिया, भोंसले ये सब जो मराठा चीफ सुवा करते थे इनके अंदर यूनिटी नहीं थी ये आपस में खुद ही लड़ते रहते थे और ब्रिटिश आमी बहुत सुपीरियर थी उनके मेठेड बहुत अच्छे थे और सबसे बड़ा इनको सेट बाक कम मिला मराठा पावर को सबसे बड़ा सेट बाक कम मिला सबसे बड़ा सेट बाक मिला इनको थर्ड बैटल ओफ पानीपत में जब ये एहमद शाह अबदाली से हार गए ठीके, एहमद शाह अबदाली ठीके उससे यह हार गए थे इसके वज़े से फिर मराथा पावर डिकलाइन हो गई थे इसके बाद क्या हुआ इसके बाद यूरोपियन्स भारत में आए इंडिया और यूरोप का क्योंकि कॉमर्शल जो कॉन्टाक पुराना चल रहा था जो कि हमारा उक्सस वैली से होता था सीरिया और रिजिप्ट से होता था अब वो खतम हो रहा था क्योंकि यहाँ पे मुसलिम इंटर्मीडियरीज आ गए थे इसलिए इन्होंने नया रास्ता ढूंडा इन्होंने केप आप गुडोफ से होते हुए वास्पोट इगामा ने 1498 में ढूंड निकाला एक नया रास्ता कई सारे ट्रेडिंग कंपनी आई इंडिया में यह आए लेकिन जब यह इंडिया में आए तो आप देखेंगे कि ब्रिटिशर्स फ्रेंच, डच, टेनिस, पॉर्टगीस यह सब आए आपस में इनके बीच में भी बहुत लड़ाई हुई खिके इन्होंने धीरे धीरे हर जगा कॉलोनीज भी स्थापित करना शुरू किया तो जो कॉमर्शिल राइवल्री रही यूरोपियन पावर्स के बीच में उसमें अल्टिमेटली ब्रिटिशर्स जीत गए और उसके बाद ब्रिटिश रूल इंडिया में शुरू हुआ और यहां से शुरू होती है हमारी मौडर्न इंडियन हिस्टरी हाई काईज आईए जानते हैं हमारे नए यूपी एसी सी एसी बैचेस के बारे में जोके अनकाडमी प्लस पर 10 मार्च से शुरू हो रहे हैं इन बैचेस में खास बात यह है कि यह सभी एस्पेरेंट्स के लिए काफी हेल्फुल होंगे 2021, 22 और 23 के जो एस्पेरेंट्स है उसके लिए काफी जादा हेल्फुल है Ultimate UPSC CSE 2022 का यह बैच हिंदी, इंग्लिश, पाइलिंग्वल सभी भाषाओं में एविलेबल है जोकि 10 मार्च से शुरू हो रहा है Complete Slabers Coverage by Top Educators, NCRT, प्लस Other Standard Books, पूरा Coverage मतलब आपका Prelims, Means, Interviews, सब कुछ कवर होगा इसके अलाबा हमारा जो यह बैच है, यह अलग-अलग भाषाओं में है तो आप अपने Convenience के Accordingly, अपनी टाइमिंग के अनुसार कोई भी बैच देख सकते हैं एक बार अगर आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया, तो आप सारे बैचेस का एक्सेस ले लेते हैं 2023 के अस्पिरिंस के लिए है, यह जो है, यह एक बहुती लेंदी, बहुती complete coverage वाला बैच है इन बैचेस को जॉइन करने के लिए यूज कीजे कोड आमलाइव, आमलाइव के इस कोड से आपको मिलेगा 10% का extra discount साथी साथ Unacademy Combat है गाईज, जो कि Prelims के test series के accordingly बनाया जाता है Questions बहुत यह ची quality के होते हैं, जो कि आपको UPSC level पर तयार करते हैं इसमें 1 क्रोर का scholarship pool है, आपको अपने share का scholarship इसमें मिलता है और यह हर Sunday होता है यानि कि अगर आप चाहें तो इसे next Sunday 14th March को 11 जोईन कर सकते हैं, 11 a.m. every Sunday तो code यूज कीज़े arm live और इसके द्वारा आप enroll कर सकते हैं इन सारे नए batches का link और combat का जो link है वो नीचे description box में दिया गया है आप link पर click करके इसे join कर सकते हैं